Hello everyone, इस session से हम start करने वाले हैं class 10th physics का third chapter electricity I know, बच्चों आपके लिए ये chapter कितना important है इतने दिनों से आप demand कर रहे थे कि ma'am In fact class 10th physics को start करने से पहली आप ओर रहे थे कि ma'am start करना है तो electricity chapter से start करिए तो ठीक है भई, आपका ये इंतिजार होता है खतम और इस ही session से हम start करने वाले हैं class 10th physics का third chapter electricity जो आपके exams में आने वाला है, जो आपके लिए बहुत important है जो आपके लिए बहुत difficult होता है तो ये chapter हम start करते हैं आज के इसी session से Basically ये होने वाला है क्या एक introductory video जहाँ पे हम देखेंगे कि कौन-कौन से topics पढ़ने हैं हमें इस chapter के अंड़ कौन-कौन से topics पो cover करना होगा हमें इस chapter में तो भाई इस session का हमें टार्गेट fix कर दिया है कि इस session में हमें देखना है हमारे class 10th physics का जो third chapter है electricity उसका introduction तो जब target fix हैं तो देरीगे इस बात की तो चलिए start करते हैं आज कर ये हमारा session So this is Vibhuti Khare Welcome to Magnet Brains जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost जाने की Magnet Brains में आपको दो chapters परणने के बाद किसी पी तरह का payment करने की या package देने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है Quality Education बिल्कुल free of cost और इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का ये हमारा session जहां पे हम देखने वाले हैं हमारे chapter electricity का introduction ठीक है? देखो, first topic जो हम इस chapter में पढ़ेंगे वो होगा electrical charge and current भाई, electric current या electricity के बारे में आपसे मैं पूछू कि क्या होता है electric current? क्या होती है electricity? क्या ये कोई ऐसी चीज है? जो पौधों पे उखती है? या ये जमीन से उगी है? या फिर आस्मान से टप करके गिरी है? आखिर ये electricity है क्या? और ये I कहां से है? तो एक बहुत ही classic definition होती है electricity की या electric current की क्या होती है भाई? rate of flow of charge ठीक है? the rate of flow of charge is known as electricity और electric current अब एक काम करते हैं ये जो rate वाला term है इसको अभी हटा देते हैं ये जो flow वाला term है इसको भी अभी हटा देते हैं हम focus करते हैं इस charge के उपर आखिर ये charge है क्या? charge basically किसी भी matter की एक fundamental property होती है just like mass जैसे की mass एक fundamental property होती है किसी भी particular matter की उसी के जैसी charge भी क्या होती है एक fundamental property होती है matter की भाई mass हर चीज में होता है या हर चीज का होता है चाहे आप बात करो एक बड़े से planet की या फिर आप बात करो एक बिल्कुल छोटू से चिन्नू से atom की है ना mass सबका होता है चाहे वो बड़ा सा planet क्यों न हो चाहे वो छोटा सा atom क्यों न हो atomic mass पढ़ा होगा आपने chemistry में वो atomic mass क्या है भाई उस atom का जो mass है भाई उसका atomic mass कहलाएगा mass होता क्या है mass हम बोलते हैं कि इसको एक ऐसी चीज़ से समझते हैं कि suppose मेरे पास क्या है एक ball है अब ये ball किसकी बनी हुई है भाई rubber की बनी हुई है तो जितने amount का rubber लगा होगा इस ball को बनाने में वो amount कहलाएगा क्या इस ball का mass यानि mass क्या है एक particular object के अंदर का जो भी content है उस content का amount उस particular object का कहलाता है mass जैसे ये ball है ये ball बनी हुई है rubber की तो जितने amount की rubber लगी होगी इस ball को बनाने में वो amount क्या हो जाएगा इस ball का mass हो जाएगा बिना mass के कोई भी object, कोई भी particle exist नहीं करता जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक planet ले लो और एक छोटा सा atom ले लो mass दोनों का होगा अब कितना कम है या कितना जादा है वो अलग बात है लेकिन होगा तो जरूर अगर मैंने बोला कि मेरे पास क्या है एक ball है लेकिन उसका mass क्या है zero है क्या ये possible है मैंने आपको बताया कि ये जो ball है मेरी ये bunny है rubber की और जितना rubber लगा है इसको बनाने में वो ही क्या बन गया इस ball का mass बन गया फिर मैंने आप से बोला कि मेरे पास ये ball है जिसका mass क्या है zero है क्या ये possible है कि एक ball जिसका mass नहीं है फिर भी वो ball exist कर रही है mass zero मतलब क्या है उसके अंदर का content बिलकुल खाली कुछ भी नहीं है है ना और जिस चीज की वो बनी हुई है वो है ही नहीं भाई किसी particular चीज को बनाने वाला ही नहीं है कोई चीज तो क्या वो object बन पाएगा नहीं बन पाएगा इसलिए अगर मैं बोलती हूँ कि मेरे पास कोई object है लेकिन उसका mass zero है इसका मतलब क्या वो object exist ही नहीं करता तो आप समझ सकते हैं कि mass कितनी major fundamental property होती है किसी भी matter की सेम चीज मैं यहाँ पे बोलूँगी किस के लिए charge के लिए charge भी क्या है एक fundamental property होती है matter की charge के बारे में हम detail में बात करेंगे अपने इस topic में अभी के लिए मैं आपको यह बता देती हूँ कि charge जो होते हैं वो दो type के होते हैं एक होते हैं positive और एक होता है negative charge वो particles या वो objects जिसके पास क्या है positive charge है उसे हम क्या कहते है अब सवाल यह उठता है चार्ज मैं आपने बता दिया कि charge क्या है एक fundamental property होती है किसी भी matter की जिस तरह से mass important है किसी भी matter के लिए उसी तरह से charge भी important है चार्ज दो type के होते हैं positive और negative जिस particle में positive charges होंगे उसे हम कहेंगे positively charged particle और जिस particle में होगा negative charge याने कि वो क्या कहलाएगा negatively charged particle अब सवाल यह उठता है कि यह positive और negative charges आते कहां से हैं और किसी भी particle को हम positively charged particle कैसे बना सकते हैं और negatively charged particle कैसे बना पाते हैं अगर आप यह समझ लोगे कि charges कहां से आये हैं और positively charged particle या negatively charged particle बने कैसे हैं तो आपके लिए ये जो electricity या electric current की जो मैंने definition लिखी दी ना the rate of low of charge, electric charge ये समझना हो जाएगा बड़ा ही आसान ठीक है? ये समझना हो जाएगा आपके लिए बड़ा ही आसान भाई, charge को हम small q से denote करते हैं और इसकी ऐसा unit क्या होती है? कूलम्स होती है detail में पढ़ेंगे, इसको बड़ अच्छे से समझेंगे ठीक है? तो ये चीज़ आपको समझ में आई सवाल क्या है? कि आखरी charges आते कहां से हैं और किसी भी particle को positively charge particle या negatively charge particle हम कैसे बना पाते हैं? ये सबी चीज़े हम समझेंगे कहा हमारे इस particular topic में जहां पर हमें देखना है क्या? electric charge और electric current फिर इसके बाद में second topic जो हम पढ़ेंगे वो होने वाला है electric potential and potential difference भाई मैंने बोला कि हम एक particle को positively charged particle बनाना पढ़ता है और एक negatively charged particle बनाना पढ़ता है इस बनाने की प्रक्रिया में हमें क्या करना पढ़ेगा? थोड़ा सा काम करना पढ़ेगा याने की हमें क्या करना पढ़ेगा? थोड़ा सा work करना पढ़ेगा जैसे की suppose ground level पे आपके पास क्या है? एक लिटर पानी है उस एक लिटर पानी को आपकी बोर में आपके घर में बोर होगी उस में क्या एक लिटर पानी है उस एक लिटर पानी को आपको कहां बचाना है आपकी बिल्डिंग के उपर जो टैंक लगा हुआ है overhead tank वहाँ पे आपको पहुचाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा उस lower level के पानी को higher level पे पहुचाना पड़ेगा कैसे पहुचाना पड़ेगा? काम करना पड़ेगा या तो आप क्या करोगे? मोटर लगा दोगे मोटर क्या करेगी? वर्क करेगी और उस पानी को नीचे से लोवर लेवल से उपर ले जाएगी Similarly अगर आपको एक पार्टिकल को positively चार्ज करना या negatively चार्ज करना है आपको क्या करना पड़ेगा? थोड़ा सा काम करना पड़ेगा थोड़ी सी महनत करनी पड़ेगी अब ये जो वर्क दन है वो इस पार्टिकल में हो जाएगा जाकर के क्या? स्टोर क्या हो जाएगा जाकर के? स्टोर हो जाएगा और वो basically energy, वो work जो की जाकर की store हो जाता है किसी body में उसे हम क्या कहते है? potential energy तो एक particular object को जब हमने positive या negative ली charge particle बनाया है उसको बनाने में जो काम करना पड़ा है हमको वो काम जाकर की store हो जाता है कहां? उस particular particle में और वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है क्या? electrical potential energy क्या कहलाता है वो electrical potential energy कहलाता है और जब मैं इसी electrical potential energy को मैं ratio में बना दूँ किसके साथ electrical potential energy को मैंने ratio बना दिया है किसके साथ हमारे charge के साथ तो वो क्या बन जाता है वो बन जाता है electric potential यह तो मैं आपको बहुत ही general briefing में आपको करवा रही हूँ कि कौन कौन से topics है जो हमें पढ़ने है हम detail में पढ़ेंगे इन topics को जब हमारे upcoming जो भी lectures आएंगे, sessions आएंगे उसमें ठीक, फिर इसके बाद में उसी तरह से क्या होता है, electric potential difference होता है फिर आएगा क्या, electric circuit आएगा electric circuit में भाई अगर आपको एक bulb में बल्ब को आपको glow कराना है तो आप क्या करोगे उसके लिए आपको एक circuit बिराना पड़ेगा wires लगाने पड़ेंगे, battery लगानी पड़ेगी plug लगाना पड़ेगा तमाम सारी चीजें आपको लगानी पड़ेंगी उन सभी चीजों को मिला करके हम क्या कहते है एक electric circuit कहते है अब उन circuit में बहुत सारे क्या होते है circuit के components होते है और उन components के बहुत सारे उनके अलग-अलग respective symbols होते है उन सभी components को और उनके symbols को पड़ेंगे हम कहा इस topic में ठीक, फिर इसके बाद में next आएगा क्या topic Ohm's law बही, Ohm's law एक ऐसा law है जिसने V और I के बीच में एक relation दिया था V क्या है भई? potential difference है और I क्या है? current है तो V और I के बीच में relation देने वाला कौन था? Ohm's law था और relation क्या दिया था? उनने बोला था कि भई, जो V होता है वो directly proportional होता है किसके I के और अगर मैं ये proportionality का sign हटा दू तो क्या relation बन जाएगा? V is equals to I R R क्या है यहाँ पर? R है resistance Resistance क्या होती है? ये किसी भी conductor की property होती है जो charges का flow होता है उसको resist करने की मैंने आपको बताया था कि electricity की definition क्या होती है? flow of charges जब charges flow करते हैं तो electricity produce हो जाती है हमें अपने घरों में आपने देखा होगा बहुत सारी electrical wiring होती है क्यों? योगि उन wires के तुरू current पास होता है अगर मैं आपसे पूछो कि उन wires की जरुद क्या है? हम खड़े हो जाते हैं switch और bulb के बीच में हम खड़े हो जाते हैं और हम अपने आपसे क्या कराएंगे? electric current को flow करवाएंगे क्या हम ये करा सकते हैं? हमारे लिए possible है क्या? बिल्कुल possible नहीं क्यों? तो क्नड़क्टर्स क्या होते हैं? जो electricity को पास करते हैं electricity कब पास होगी? जब charges flow होंगे ठीक है? तो conductors की भी क्या होती है? प्रॉपर्टी होती है जिसको हम क्या कहते हैं? resistance कहते हैं और ये प्रॉपर्टी क्या करती है? ये प्रॉपर्टी हम बोलते हैं कि conductors के अंदर जो charge का flow हो रहा है उसको resist करती है इसलिए उसको हम क्या कहते हैं? resistance कहते हैं Resistance मतलब होता है किसी चीज़ को रोकना तो यहाँ पर क्या रुक रहा है Charges का जो Flow है वो रुक रहा है किसके अंदर? Conductors के अंदर तो Resistance क्या है? यह Property है Conductor की जहाँ पर वो Flow of Charges जो होता है Conductor के अंदर वो रोकता है I hope यह चीज़ आपको समझ में आ रही होंगी अब एक काम करते हैं अब हम बढ़ते हैं कुछ और Topics की तरफ फिर इसके बाद में Resistance से ही Related हम कुछ पढ़ेंगे Terms Important Terms अब कुछ Factors के बारे में बात करेंगे इसके बाद में जो की Conductors की जो Resistance होती है उसको Influence करती है उसको Affect करती है फिर इसके बाद में आएगा हमारा Topic Resistivity Next Topic क्या आएगा Resistance of a System of Resistors हम कई सारे Resistors लेंगे और उनको अलग-अलग सीक्वेंस में लगा करके देखेंगे कि अब हमारे System का Resistance क्या हो आ रहा है कि सबसे पहले Resistors को हम क्या लगाएंगे Series में लगाएंगे एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक Resistors को हम क्या कर लेंगे फिर बाद में Parallel ही लगा देंगे पहले क्या करेंगे Series में लगाएंगे गेरा एक Resistor गेरा दूसरा गेरा तीसरा दूसरे उसमें क्या होगा, resistors को हम parallel लगा देंगे फिर देखेंगे कि हमारा जो system बना है उसका resistance कैसा निकला फिर इसके बार में application of parallel combination in daily life problems based on combination of resistance series and parallel तो basically हमें resistors के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ना है फिर इसके बार में heating effect of electric current electric current का heating effect मतलब कि electric current heat produce करता है अच्छा, एक काम करो, bulb जब जलता है उसको कभी touch करके देखना गरम गरम लगता है, कहने को तो bulb glow क्यों कर रहा है क्योंकि उसमें electric current की supply आ रही है लेकिन जैसे आप उसको चूओगे, आपको अगर चलो ठीक है अगर लगना ही है तो current लग जाए क्योंकि bulb के अंदर क्या है, electric current आ रहा है लेकिन जैसे आप चूओगे, तो current लगने ने वाला खोड़ा सा गरम लगेगा क्यों? क्योंकि भाई, यह जो electric current है यह heat produce करता है अब सच में जाकर के घर में बल्बे टूलट को चूने की जरवत नहीं है मैं बता रही हूँ कि वाकई में जब आप एक जलते हुए बल्ब को चूते हो तो heat produce होती है और वो बल्ब आपको गरम गरम लगता है चूने की जरवत नहीं है, समझे? फिर इसके बार में calculation of heat generated in a conductor conductor में heat generate होती है, क्यों generate होती है? क्योंकि भाई electricity flow हो रही है उसमें फिर इसके बार में practical applications हमें पढ़ने है heating effect of electric current के, किसमें electrical bulb में, electrifuse में और हमारे इस chapter का last topic क्या होगा? Electric power आए हो, ये topics आपको थोड़े बहुत समझ में आ रहे होंगे कि कौन-कौन से topics हैं, हमें जो इस chapter में cover करने हैं तो भाई इस session के लिए इतना ही, इस session में मुझा आपको सिर्फ एक introduction करवाना था, topic से आपको रूबरू करवाना था कि कौन-कौन से topics इस chapter में हमें पढ़ने हैं I hope आप अच्छी तरह से introduce हो गए होंगे इस topic से आप जो हमारा next lecture होगा, जो हमारा next session होगा उसमें हम सबसे पहला topic cover करेंगे कि भाई, electric current होता क्या है है ना, अभी तो मैंने बता दिया कि charges का flow, the rate of flow of charge लेकिन ऐसे हलके में थोड़ी पढ़ेंगे हम, घुसेंगे, अच्छे से उस topic में घुसेंगे और तभी बाहर निकलेंगे जब तक वो हमें समझ में ना आ जाए तो हम मिलेंगे अपने next session में, अपने next lecture में तब तक आप क्या करेंगे, हमारी जो official website है magnetbrains.com, उसे visit कर लेना जहां पर आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं, arranged form में, याने की playlist में साथी साथ सभी topics के वहां पर आपको होंगे notes भी available So do visit our official website magnetbrains.com, till then keep learning with magnet brains Thank you for watching Hello everyone, very good morning to all So students, आज के इस lecture में, आज के इस session में हम class 10th physics का 3rd chapter electricity finally start करने वाले हैं Previous section में आपने introduction देखा था उसमें देखा था कि हमें कौन कौन से ऐसे topics हैं जो इस chapter के under हमें cover करने हैं, पढ़ने हैं तो इस session से हम start करते हैं electricity chapter का first topic जो की है electric charge और फिर समझेंगे कि आखरी electricity आई कहां से है तो इस session का मैंने target fix कर दिया है कि सबसे पैदे तो हमें समझना होगा कि electric charge क्या होता है और फिर ये electric current या electricity क्या होती है तो जब target हो गया ऐसे, तो फिर देरी किस बात की तो चलिए start करते हैं आज का हमारा session So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost याने कि Magnet Brains में आपको 2 chapters पढ़ने के बाद किसी पी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है Quality Education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का ये हमारा session First topic के साथ Electric Charge and Electric Current या फिर जो आपका मन करें अगर आपको Electric Current बोलना है या आपको Electricity बोल रही है कुछ भी चाहो आप बोल सकते हो ठीक है? सबसे पहले हम समझेंगे भाई हमारे इस Electric Charge को जैसा कि मैंने आपको introductory वीडियो में बताया था कि Charge क्या होता है भाई? Charge होती है एक fundamental property किसी भी matter की अब देखो इस सेशन में मैं आपको जो भी पढ़ा रही हूँ ना उसको बिल्कुल full concentration और focus के साथ समझने की कोशिश करना वरना क्या होता है ना चीज़ें सर की उपर से निकल जाती है बिल्कुल full concentration के साथ समझना Charge क्या होता है? Charge हम बोलते हैं इसी भी matter की क्या होती है? एक fundamental property होती है क्या होती है? एक fundamental property ठीक है? अब अगर मैं इसको बोलू किसके जैसी? तो मैं इसको relate करूँगी mass के साथ mass भी क्या है? एक fundamental property होती है matter की कितनी भी छोटी से छोटी चीज क्यों ना हो? कितनी भी बड़ी से बड़ी चीज क्यों ना हो सभी चीज का एक मास होता है आप बात कर लो एक बड़े से प्लैनेट की उसका भी एक मास है और आप बात कर लो किसी भी मैटर के smallest entity की या smallest unit की that is atom उस atom का भी एक मास होगा atomic mass आपने पढ़ा होगा chemistry में 9 से हम पढ़ते आ रहे हैं थोड़ा बहुत atomic mass के बारे में atom के structure के बारे में तो कहने का मतलब ये है कि कितनी भी बड़ी चीज क्यों ना हो और कितनी भी छोटी चीज क्यों ना हो mass सभी चीजों का होता है अगर मैं बोलू कि मेरे पास एक object है और उस object का mass नहीं है तो क्या वो object exist करेगा भई mass होता क्या है mass हम बोलते हैं कि जिन भी चीजों का कोई particular object बना हुआ है उन चीजों का amount यानि कि कितना amount particular जैसे मिल पास एक ball है है ना मैंने आपको कल भी पताया था introductory video में कि मेरे पास एक ball है वो ball किसकी बनी हुई है भाई rubber की बनी हुई है तो इस ball का mass क्या हो जाएगा जितने amount की rubber लगी होगी ना ball को बनाने में वही इस ball का हो जाएगा mass अब अगर मैं बोर रहे कि मेरे पास एक ball होए लेकिन उसका mass नहीं है mass नहीं है इससे मतलब क्या हुआ कि rubber की जो amount लगी है इसे बनाने में actually amount किती हुई zero हुई यानि कि zero amount लगी है rubber इस ball को बनाने में यानि कि rubber है ही नहीं ball में तो जब भाई rubber ही नहीं है ball में तो ball कहां से exist करेगी तो conclude कैसे करेंगे हम इन सभी चीज़ों को कि जिस तरह से mass सभी object का होता है चाहे वह आप एक planet की बात कर लो sun की बात कर लो moon की बात कर लो stars की बात कर लो और अगर आप दूसरे तरफ लोगे क्या सबसे smallest entity को matter की atom उसका भी क्या होगा एक mass होगा तो जिस तरह से mass सभी objects का होता है चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो उसी समान जो हमारा charge है वो भी सभी matter के पास होता है ठीक है जो charge है वो क्या है ये भी एक ऐसी fundamental property है जो सभी matter के पास होती है अब ये जो हमारा charge है इसे हम represent कैसे करते हैं इसे हम represent करते हैं कैसे क्यूं से ठीक अब charges दो type के होते हैं I hope charges का concept आपको समझ में आया हो की charge होती ही क्या है एक fundamental property होती है matter की जिस तरह से सभी matter का क्या होता है एक mass होता है उसी समान सभी matter का क्या होगा? एक charge भी होगा charges कित्ते type क्यों होते हैं? charges होते हैं दो एक positive और एक negative आपने magnet देखा है magnet के पास क्या होता है भई? magnet के पास होता है एक north pole और एक क्या होता है? एक होता है south pole दो magnets को जब आप आपस में लेकर के आओगे, पास पास लेकर के आओगे जब आप same pole से दोनों को पास लेकर के आओगे यानि कि आपके पास यह है एक magnet जिसका यह रहा north pole, यह रहा south pole एक और दूसरा magnet लेकर के आओ और दूसरे magnet को आप इस magnet के पास लेकर के आओ कैसे पास लेकर क्या होगे कुछ इस तरीके से कि दूसरे वाले मेगनेट का भी North Pole कहां आ रहा हो पहले वाले मेगनेट के North Pole के पास क्या होगा Ripple कर जाएंगे मेगनेट क्या होगे Ripple कर जाएंगे Same poles को अगर आप 2 मेगनेट के साथ में लेकर आओगे अगर आपने North Pole के साथ में South Pole लेके आए हो, दूसरे Magnet का, तो वो attract होंगे Same case यहाँ भी हो रहा है, Charges दो टाइप के होते हैं, एक होता है Positive और एक होता है Negative Same Charges क्या करेंगे, आपस में Ripple करेंगे, हैनि कि एक दूसरे से दूर-दूर भागेंगे और अगर आप Opposite Charge लेके आओगे, एक Positive या एक Negative तो वो attract कर जाएंगे हैनि कि Positive, Positive, Ripple करेंगे, Negative, Negative, Ripple करेंगे, Positive, Negative, Attract करेंगे ठीक, Charges के बारे में इतनी Knowledge आपको काफी है अब मैंने आपसे कहा था कि Charge सभी चीजों का होता है क्योंकि यह क्या है Charge? एक Fundamental Property होती है, किसी भी Matter की Charge सभी चीज का होगा अब हम बात करते हैं, Smallest Entity की, या एक Smallest Unit की, जिससे की कोई भी Matter बना होता है और वो क्या होता है, Smallest Unit या Smallest Entity क्या होती है? तो आप बोलोगे, Atom ठीक है? अब एक जो Atom होता है, उसके पास क्या-क्या Present होता है? आप नाइज में आपने थोड़ी बहुत Chemistry तो पड़ी होगी है ना? थोड़ी Basic Knowledge तो आपको Atom के बारे में होगी ही Atom के बास क्या होता है? एक होता है Nucleus और Nucleus के बाद में उसके पास होते हैं 3 Sub Atomic Particles ठीक है? एक Atom के पास होगा Nucleus और इसके बाद में 3 Sub Atomic Particles होते हैं कौन-कौन से? Protons, Neutrons and Electrons एक होगा Nucleus Nucleus के अंदर कौन present होता है? Nucleus के अंदर present होते हैं 2 Sub Atomic Particles Proton and Neutron और बाहर की तरफ शेल्स में कौन घूमता है? शेल्स में घूमते हैं हमारे Electron थर्ड टाइब के Sub Atomic Particles अब मैं आपको बार-बार बोल रही हूँ कि बाई, चार्ज जो होता है वो सभी चीजों का होता है यानि कि एक Atom के पास भी चार्ज होगा ठीक? कि Atom के अंदर क्या प्रेजन्ट है? Electron प्रेजन्ट है? Proton प्रेजन्ट है? तो क्या Electron और Proton के पास चार्ज नहीं होगा? बिल्कुल होगा मैं बार-बार आपसे कह रही हूँ आखिर मैंने चार्ज को मास से रिलेट क्यों किया? क्योंकि मैं आपको बताना चार्य हूँ कि किस तरह से मास और चार्ज किसी भी मैंटर के लिए कितना important है जैसे कि एक मैंटर बिना मास के exist नहीं कर सकता similarly एक मैंटर बिना चार्ज के exist नहीं कर सकता यहाँ पे मैंने बोला यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ smallest entity की, smallest unit की of the matter जो कि क्या है? एक atom है atom के पास है nucleus, nucleus और उसके पास में क्या है? तीन subatomic particles है मैं कह रही हूँ charge सब के पास होता है तो फिर यह electron और proton के पास में charge क्यों नहीं होगा? इनके साथ भेदभाव क्यों? याने कि मैं बोल सकती हूँ कि हमारे subatomic particles electron और proton के पास भी charges होते हैं कौन से charge होते हैं? आपको पता है electron के पास होता है कौन सा charge भई? negative charge और proton के पास क्या होता है? positive charge और जो हमारे neutron होते हैं वो कैसे होते हैं भई? यह होते हैं neutral ठीक है? neutron कैसे होते हैं? neutral होते हैं electron के पास कौन सा charge होता है negative और proton के पास कैसा charge होता है positive I hope यह चीज़े आपको समझ में आई होगी फटा फट से मैं conclude कर देती हूँ कि electric charge क्या है एक ऐसी fundamental property है जो की सभी matter में present होती है अब मैं बात कर रही हूँ हमारे matter की smallest unit की या smallest entity की जिसे हम क्या कहते है atom atom के पास क्या होता है nucleus होता है nucleus के अंदर क्या होते है दो subatomic particles होते है proton and neutron और nucleus के बाहर shell में कौन घूमते है electrons घूमते है तो electron सभी matter के पास charge होते है तो भई हमारे electron और proton के पास भी क्या होंगे charges होंगे electron के पास कौन सा charge होता है negative proton के पास कौन सा charge होता है positive करेंगे positive negative attract करेंगे टीक इलेक्टिक चार्ज के बारे में इत्ती knowledge आपके लिए कासी है अब एक बात बताओ हम किसी भी object को या किसी भी particle को positively या negatively charged कैसे बोल पाते हैं ठीक है यह experiment आप सबने कभी ज़रूर किया होगा balloon लो और उसको तेजी से अपने बालों के उपर रगड़ो और जब आप उसको balloon को उपर उठाओगे न आपको क्या दिखेगा आपके बाल भी balloon के साथ उठते हुए दिखेंगे ये क्यों हो रहा है भाई ये इसलिए हो रहा है क्योंकि आपने charging कर दी है ठीक है charging कर दी है basically मैं आपको यहाँ पर पूछ रही हूँ कि कभी भी एक particular object को या particle को आप positively charged या negatively charged कैसे कह पाते हो जैसे मैंने बोला कि मेरे पास क्या है एक rod है ठीक है ये rod किसकी बनी हुई है भाई प्लास्टिक की बनी हुई है अब ये जो मेरी प्लास्टिक की rod है इसको मैंने बोला ये क्या है ये है positively charged फूटा दिमाग लगाओ अभी अभी मैंने atom के बारे में आपको पताया था कि atom के कि पास electron के पास negative charge और proton के पास positive charge अब ये जो मेरी प्लास्टिक की फीटाइब का सुब-टॉमिक पार्टिकल है. कौन सा प्रोटॉबDay क्यों कि अभी-अभी हमने पढ़ा है कि प्रोटॉबDay के पास positive charge होता है. तो अगर मेरी plastic की rod कैसी है इसका मतलब क्या? कि plastic के अंदर जो उसके atoms हैं उसके पास के वाद 1 फीटाइब का subatomic particle है कौन सा proton और इसी proton के कारण क्योंकि इस proton के पास कौन सा charge होता है positive charge होता है इसी लिए मेरी rod भी positively charge हो गई क्या ये explanation सही है नहीं क्यों क्योंकि भाई ऐसा atom तो possible ही नहीं है जिसके पास सिरफ एक ही type का subatomic particle हो सिर्फ proton ही हो electrons नहीं हो और neutrons भी नहीं हो ऐसा possible ही नहीं है प्लास्टिक की rod के जो plastic atoms होंगे उनके पास electrons भी होंगे protons भी होंगे और neutrons भी होंगे तो फिर आखिर का ये positively charge हो के से पारी है वो इसलिए क्योंकि इस plastic की rod के पास number of protons जादा है ठीक है? यह जो हमारी प्लास्टिक की रॉड है इसमें number of protons जादा है इसके atom के पास, प्लास्टिक की रॉड के atom के पास electrons भी है, protons भी है, neutrons भी है फरक का आ रहा है, फरक का रहा है इस proton के number में number of protons जादा है और proton के ओपर कौन सा charge होता है? तो number of proton जादा है या मतलब क्या number of positive charge जादा है इसलिए rod कैसी बन गई? Positively charge बन गई इसी का अगर मैं reverse कर दूँ तो reverse में मैंने बोला कि मेरे पास एक rod है और वो कैसी है? negatively charge है negatively charge का क्या मतलब होगा? कि यह जो rod है इसमें जो भी atoms present है इसके respective atoms उनके पास nucleus होगा, neutron होगा, proton होगा, electron होगा लेकिन फिर भी यह कैसी है? negatively charge है इसका मतलब क्या? कि electrons का number जादा है हमें पता है कि electron के पास कौन सा चारज होता है? negative charge होता है electrons का number जो कि इस rod में जादा था जिसके कारण इस rod में negative charge जादा हो गया नेगेटिव चार्ज जादा होने के कारण रोड कैसी हो गई नेगेटिव ली चार्ज हो गई ठीक है? इस तरह से आप किसी भी अब्जेक्ट को जो मैंने बोला था ना कि आप बलून जब राप करते हो अपने बालों पे और उसको जब उठाओगे तो आपके बाल भी साथ-साथ उठ जाएंगे क्यों? क्योंकि आपने चार्जिंग कर दी है चार्जिंग आप कैसे कर सकते हो? किसी भी पार्टिकल को, किसी भी अब्जेक्ट को नंबर ओफ इलेक्टरॉन जदो बढ़ा दो या नंबर ओफ प्रोटॉन जदा बढ़ा दो प्रोटॉन जदा बढ़ जाएंगे तो वो positively charge हो जाएगा object Electrons बढ़ जाएंगे तो negatively charge हो जाएगा A body is set to be negatively charged if it gains electron Electron उसने ले लिये यानि कि जदा electrons ले लिये यानि कि जदा negative charge आ गया ठीके इसलिए वो negatively charge कहलाता है Example क्या है A rod rubbed with fur acquires negative charge फिर इसके बाद में A body is set to be positively charged if it loses electron Electron lose कर देगी का मतलब क्या होगा Electron कम हो जाएंगे Electron कम हो गया मतलब कौन जदा हो गया बही atom के पास हो गयावाद दो ही type के charge particles एक उसके पास होता है negative charge एक होता है positive charge Negative charge इसके पास होता है Electron के पास positive होता है proton के पास अगर मैं बोर्डू कि किसी object में Negative electrons चले गए हैं Electrons चले गए मतलब क्या Negative charge चला गया Negative charge कम हो गया तो जादा कौन हुआ positive charge तो इसलिए object कैसा बन गया Body कैसी बन गई Positively charge बन गई A glass rod rubbed with a silk cloth Acquires a positive charge आई होगी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी अब हम बात करते हैं कि इसकी electric charge के बारे में इत्ती अभी इस level पे आपको आज के सेशन में इत्ती knowledge आपके लिए सफिशन्ट है अब एक काम करते हैं हम बात करते हैं अपने दूसरे टॉपिक पे ये वही है कि electric charge को हम represent कैसे करते हैं क्यों से करते हैं और इसकी ऐसा unit क्या होती है Coulombs होती है Coulombs वतलब की capital C ठीक है अब देखो अब एक बात करते हैं हम बात करते हैं electric current की definition के बारे में बाई electric current को आप कैसे define करोगे तो इसकी classic definition होती है the rate of flow of charge ठीक है क्या बोला मैंने the rate of flow of charge क्या कहलाता है electric current कहलाता है इस पूरी definition में से हमने charge word अच्छे से समझ लिया है है ना अभी अभी हमने समझा charge word को हमने बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया है आया क्या दूसरा word दूसरा word आया flow flow का मतलब क्या होता है बहना इसका मतलब कि electric current तब आएगा जब charges flow होंगे charges बहेंगे मतलब समझ रहे हो the rate of flow of charge क्या है एक definition है किसकी electric current की electric current कब आएगा जब charges क्या होंगे flow होंगे जब charge बहेगा जब charge flow होगा उस time पे electric current आएगा ठीक है अब एक सवाल है आपको conductors पता है क्या हותे है आपको inductors भी पता है क्या होते है ठीक है insulators भी आपको पता है क्या होते है conductor क्या है मैं आपसे definition पूछू तो आप बोलोगे कि भाई वोस चीजें जो कि क्या करें अपने आपसे electricity को पास होने दे और insulators क्या होते हैं वो चीजें जो अपने आपसे electricity को पास नहीं होने देते हैं यानि कि electricity को conduct नहीं करते हैं ये चीज़ तो हमें पता है लेकिन आप क्या करते हैं? हम तोड़ा सा अपना level उपर उठाते हैं पर आखर conductors हमारे electricity conduct करते हैं तो क्यों करते हैं? और अगर insulators electricity conduct नहीं करते तो क्यों नहीं करते हैं? हमने बोला कि conductors क्या करते हैं electricity conduct करते हैं और अभी अभी हमने electricity की definition क्या पढ़ी थी the rate of flow of charge उस definition में से अभी rate वाला जो term है उसको हटा दो बस flow of charges के नाम पे charge का जो term है उतना याद रखो हमने बोला कि जब charge flow करते हैं उस समय क्या होता है electric current बहता है जब electric current कब आएगा जब हमारे charges क्या करेंगे flow करेंगे अगर हम बोल रहे हैं कि हमारे conductor के पास conductor क्या कर रहा है? Electric current है उसके पास Electric current को जाने दे रहा है इसका मतलब वहाँ क्या हो रहा है conductor के पास? इसका मतलब यह हो रहा है कि भाई इस conductor के अंदर Charges क्या कर पा रहे हैं? Charges कर रहे हैं Flow तो definition क्या बोलती है इलेक्ट्रिक करेंट की? इलेक्ट्रिक करेंट का बाएगा? जब charges flow करेंगे, जब charges बहेंगे, हमारे जो conductors होते हैं, वो electricity conduct करते हैं, यानि कि उनके तुरू electricity जा सकती है, इलेक्ट्रिक करेंट जा सकता है. और अगर conductor के अंदर electric current है, तो वो electric current हमें क्या बताएगा? electric current के presence हमें क्या बताएगी? कि भई conductor के अंदर हमारे charges क्या कर रहे हैं? flow कर रहे हैं. Charges conductor के अंदर बहे रहे हैं, इसलिए conductor के अंदर क्या है? electric current है. ठीक है? अभी हमने ये नहीं बता रहे हैं आपको मैंने, कि कौन से charges है? अभी मैं आपको सिर्फ इतना दिमाग में बिठाना चारी हूँ, कि अगर हमारे conductors के अंदर charges क्या कर रहे हैं? flow कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है? वहाँ पर electric current है. भई conductors के लिए आपको यहीं तो कहते हैं, basic definition क्या होती है conductors की? कि वो चीज़ें जो कि electricity conduct करें, यानि कि conductor क्या है? एक ऐसा substance, एक ऐसा material है, जो कि अपने अंदर electric current को, electric current को pass होने देता है अपने आपसे, यानि कि उसमें electric current होता है, और electric current कब आएगा? जब किसी भी object के अंदर charges क्या करते हैं? बहेंगे, यानि कि charges flow करेंगे, अब ये चीज़ अगर आपको समझ में आ गई होगी, तो अब मैं आपको बताती हूँ कि conductor के अंदर charge बहरा है, लेकिन charge तो मैंने आपको अभी यह बताया कि कि कितने type के होते हैं? दो, एक positive और एक negative. तो भाई, जब conductor के अंदर charges flow करते हैं, तो कौन सा charge flow करता है भाई? हमारा charge flow करता है negative वाला. Conductors के अंदर negative charge flow करता है, जिसके कारण conductor के अंदर क्या होती है? Electric current होता है. ठीक, ये चीज़ आपको आई समझ में. अब next point हम पढ़ते हैं, कि ये negative charge आखिर आया कहां से? Atom अभी अभी हमने पढ़ा है, उसके सब atomic particles भी हमने पढ़े, electrons के पास negative charge, protons के पास positive charge. तो भाई, हमारा ये जो conductor है, ये किसका बना होगा? ये भी तो atoms का ही बना होगा. Conductor क्या होता है? भाई, material होता है, एक object होता है. और सबी objects, सबी material किसके बने होते हैं? Atoms के ही बने होते हैं. है ना? तो conductor के पास भी क्या होगा? Atom होगा. Atom के पास एक होता है negative charge, और एक होता है positive charge. Negative charge कौन अपने उपर लेके आता है? Electron और positive कौन लेके आता है? अपने उपर proton लेकर के आता है. Positive charge. अब अगर मैं बोड़ रहे हैं कि मेरे conductor के अंदर क्या flow हो रहे है? Negative charges flow हो रहे हैं. तो इस conductor के अंदर atoms present होंगे. Atom के पास कौन सी ऐसी चीज़ है? कौन साइस इसा atomic particle है जिसके पास negative charge है? Electron. यानि कि अगर कोई conductor अपने अंदर negative charges flow होने दे रहा है, इसका मतलब क्या? Negative charge किसके पास होता है? Electrons के पास होता है. यानि कि जो conductors होते हैं हमारे, वो क्या करते हैं? Electricity को कैसे conduct करते हैं? अपने through charges को flow होने देते हैं. कौन से charges को? Negative charges को. Negative charges कहां से आए हैं? वो आए हैं electron से. किसके electrons? तो भाई हमारे conductor भी तो atoms कहीं बने होंगे. उन atoms के पास क्या होगा? Electrons होंगे. तो हम बोल सकते हैं कि हमारे जो conductor होते हैं ना, उसके अंदर, उसके through electric current पास होना कैसे possible है? क्योंकि भाई conductor के अंदर electrons flow करते हैं. Electrons flow करते हैं. और ऐसे वैसे electrons नहीं भाई या, free electrons. एकदम जो focus type के जो electrons होते हैं जिनको कोई काम नहीं होता, जिनको कोई पढ़ाई लिखाई का से मतलब नहीं होता, वही electrons क्या करते हैं? बहते जाते हैं conductor में और electricity conduct करते हैं. I hope या कुछी समझ में आ रही होगी, कि conductor, electricity conduct क्यों करते हैं? क्योंकि भाई, उनके अंदर charges flow होते हैं. जब तक charge नहीं भाएंगे कहीं पे, electricity नहीं होगी. अगर conductor के अंदर electric current है, electricity है, मतलब definitely क्या हो रहा है? Charges flow कर रहा है. कौन से charges? Negative charges. अब इस conductor के पास negative charge कहां से आएगा भाई? तो भाई, atom के electron से ही तो आएगा, क्योंकि electron के पास ही negative charge होता है. हमारा conductor भी क्या है? एक material है, एक object है, जो कि किससे बना होगा, atom किससे बना होगा, atom के पास क्या होगा? nucleus होगा, और 3 subatomic particles होगी, electrons होगी. तो अगर हम बोल रहे हैं कि conductor के अंदर negative charge लो कर रहा है, मतलब कि electrons लो कर रहे हैं, और ये electrons कहां से आए हैं? ये electrons आए हैं भाई, ये कौन से electrons हैं? free electrons हैं. I hope, ये चीज़ आप सभी को समझ में आ गई होगी. अब एक काम करते हैं, ये जो electrons हैं, हमने बोला कि conductor के अंदर free electrons बहते हैं. ये question आता है, कि आखे conductors electricity conduct क्यों करते हैं? तो आपको बोलना पड़ेगा कि भाई, conductors में जो free electrons हैं वो flow करते हैं. Conductors के अंदर free electrons flow करते हैं, जिसके कारण वो electricity conduct करते हैं. लेकिन मेरा सवाल अब आप से ये है, कि आखे इन electrons को free किस ने किया? क्या ये हमेशा से ही free थे? या इनको free कराया गया? ठीक है? इस चीज़ को हम कैसे समझते हैं? हम एक conductor ही लेते हैं, copper, ठीक है? हमारे घरों में जो electrical wiring वगेरा जो होती है, वो किसकी बनी होती है? copper की बनी होती है. याने कि copper क्या करता है? अपने तुरू electric current जो है, वो supply करता है, electricity को अपने से flow कराने देता है, pass करने देता है. तो copper क्या है? एक बहुत अच्छा electric conductor है. copper का atomic number क्या होता है भई? 29. अब अगर मुझे इसका electronic configuration करना होगा, तो मैं कैसे कर सकती हूँ? 2, 8, 18, योगा 20, 28, और योगया 1. copper क्या है? एक दरा का conductor है, हमारे घरों में जो wiring लगी होती है, electrical wiring, वो copper wires की ही बनी होती है. copper एक बहुत अच्छा conductor होता है, electricity का. copper का atomic number क्या है? 29. और इस 29 का, अगर मुझे electronic configuration निकालना है, 2, 8, 18, और 1. यानि कि outermost shell में कितने number of electrons है? सिरफ एक ही electron है. चीक है? यह रहा क्या? nucleus, और यह रहे क्या? different shell. तो outermost shell में आपको कितने number of free electrons दिख रहे हैं? आपको सिरफ एक free electron दिख रहा है. यह outermost shell को हम क्या कहते हैं? याद करो, 9th में हमने पड़ा है. इस outermost shell को हम क्या कहते हैं भाई? valence electron कहते हैं. है ना? sorry, valence shell कहते हैं. outer most shell को हम क्या कहते हैं? valence shell कहते हैं और इसमें जो electron present होता है, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं valence electron. ठीक? अब आपको पताए कि जो nucleus होता है वो electrons पे एक nuclear charge exhibit करता है यानि कि वो electrons को अपने तरफ पकड़ के रखता है जितने पास कोई electron होगा nucleus के उसके उपर उतना ही जादा nuclear charge और कोई electron जितने जादा दूर होगा nucleus से उस पे उतना ही कम nuclear charge अपकोड़ा दिमाग लगाओ कि अगर मुझे इन सभी shell में से copper के एक electron उठाना होगा तो क्या मैं ये first वाले shell से उठाऊंगी नहीं उठाऊंगी क्यों? क्योंकि nucleus इस बहुत कसके पकड़ के रखा हुआ है इस वाले electron पे, first shell के electron पे nuclear charge बहुत जादा है attractive force बहुत जादा है, मुझे यहाँ से अगर electron निकालना है तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी मैं क्या करूंगी? उस shell से निकालूंगी electron को जिस पे की nuclear charge सबसे कम होगा तो मैं क्या करूंगी? यह जो valence shell है ना इस में से इस valence electron को क्या करूंगी? निकालूंगी ठीक है? मैं क्या करूंगी? इस valence shell से electron को, जो valence electron है, outer most shell से जो valence electron है, उसको मैं निकालूंगी कैसे निकालूंगी भाई? मुझे थोड़ी सी energy डालनी पड़ेगी मैं energy डालूंगी, तो यह जो electron है ना अब यह क्या होगा? shell से बाहर निकल आएगा shell से बाहर निकल गया, मतलब यह क्या हो गया? भाई यह हो गया free भाई free अब किसी चीज़ को कब कहते हो? जब वो किसी भी चीज़ से bounded ना हो, बिल्कुल आजाद हो, आजाद परिंदा तो हमने electron को free कैसे करवाया? हमने यह जान लिया कि conductors जो होते हैं वो क्या करते है, electricity conduct कैसे कर पाते हैं? क्योंकि last free electrons flow करते हैं लेकिन भाई यह free electrons आये कहां से है? तो हमने क्या करा? हमने copper conductor का example लिया, copper जो होता है वो بहुत अच्छा conductor होता है हमारे घरों में जो electrical wiring होती है उसमें copper ही use होता है ठीक है अब इस copper का electronic configuration atomic number क्या है 29 electronic configuration कैसे निकालेंगे 2 8 18 और 1 जो outermost shell है उसे हम क्या कहते है valence shell कहते है और उसमें जो electron present होते है उन्हें हम क्या कहते है valence electron होते है nucleus क्या करते हैं सबھی electrons पे एक attractive force लगा करके रखते हैं अपनी तरफ खीचते हैं जो electron nucleus की सबसे ज़्यादा pass होगा उसके उपर nuclear charge उतना ही ज़्यादा force उतना ही ज़्यादा attractive force और जो electron दूर होगा nucleus से उसके उपर attractive force क्या होगा उतना ही कम होगा तो अगर मुझे किसी shell से electron को निकालना है तो मैं क्या करूँगी? पास वाले से नहीं, दूर वाले shell से electron को निकालूँगी क्यों? क्योंकि वहाँ पे मुझे महनत थोड़ी कम करनी पड़ेगी क्योंकि दूर वाले electron पे क्या है? जो nuclear charge जो लग रहा है, वो कैसा है? कम है तो मैं क्या करूँगी? यहाँ पे energy डालूँगी तो जब इस valence shell से, outermost shell से, जब मैं valence electron निकाल लूँगी shell के बाहर कर दूँगी, तो वो electron क्या हो जाएगा? free हो जाएगा तो I hope यह कहानी आपको पूरी समझ में आई होगी इस session के लिए इतना ही रखते हैं आज हमने यह सीख लिया कि किस तरह से conductors electricity conduct करते हैं क्योंकि उनके पास free electrons होते हैं और यह free electrons कहां से आते हैं? यह भी हमने समझ लिया अब next session में हम electric current को complete करने की कोशिश करेंगे इस session के लिए इतना ही देखेंगे की भाई यह electron flow कैसे करता है ठीक है? तो हम मिलेंगे अपने next session में तब तक आप क्या करेंगे? हमारी जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर लेना जाप आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे playlist में साथ ही साथ सभी topics के वहाँ पे होंगे आपको notes भी available So do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnet brains. Thank you for watching Hello everyone, previous session में हमने बात करी थी conductors की और insulators की, तो देखा था कि conductors भाई electricity conduct क्यों कर पाते हैं और insulators क्यों नहीं कर पाते हैं हम भी देखा था कि किस तरह से conductors के आंदर होते हैं free electrons और वही free electrons क्या करते हैं, flow करते हैं और उनके थूँ electricity pass कराते हैं और आज उसी चीज़ को हम continue करेंगे और electric current के बारे में और समझेंगे तो भाई इस session का मैंने target fix कर दिया है कि इस session में हमें समझना होगा electric current को तो जब target हो गया fix तो फिर देरी के इस बात की तो चलिए start करते हैं आज का यह हमारा session So this is विभूती खरे, welcome to magnet brains जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिले वाले हैं, बिल्कुल free of cost याने कि magnet brains में आपको 2 chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost और इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का यह हमारा session जिसमें हम electric current के बारे में कुछ और बाते समझेंगे अब जल्दी से हम करते हैं एक quick recap करते हैं हमने क्या पढ़ा था? charge के बारे में पढ़ा था कि जिस तरह से mass क्या होती है एक fundamental property होती है किसी भी matter की उसी के तरह जो charge है वो भी क्या है? एक fundamental property है किसी भी matter की जैसे mass सभी matter का होता है चाहे वो बड़ा object हो चाहे वो छोटा object हो smallest entity की किसी भी matter की जिसे हम क्या कहते है atom उस atom के अंदर भी क्या होता है? उसका एक charge होता है बही charges दो type के होते हैं एक होता है positive और एक होता है negative atoms के अंदर क्या present होता है? nucleus और तीन type के subatomic particles that are protons, neutrons and electrons मैंने आपको बोला कि जो charge है वो सभी चीजों का होता है तो अगर सभी चीजों का charge है तो फिर हम electron और proton को क्यों छोड़े? तो electron के पास भी क्या होता है? एक negative charge और proton के पास भी क्या होता है? एक positive charge ठीक? अब अगर मुझे आपको बताना है कि मेरे पास एक object है वो positively charge है positively charge वो कैसे बन गया object तो आपको पता होना चाहिए कि भाई जो object है वो भी किसका बना होगा atoms का ही बना होगा सारी चीज़े atoms की बनी होती है अगर मेरे पास एक ball है मैं उस ball के लिए कहले हूँ कि यह कैसा है positively charge है इसका मतलब क्या कि उस ball के अंदर जो atoms होंगे उसमे number of protons जादा होंगे यह मत कहना कि positively charges का मतलब क्या कि वो जो ball है उसके atoms के पास सिर्फ और सिर्फ positive charges है protons है क्योंकि हमें पता है कि positive charges आ कहां से रहे है protons से आ रहे है negative charges कहां से आ रहे है electron से आ रहे है तो अगर ball कैसी है positively charge है तो ये मत कहना कि ball के अंदर जो atoms होंगे उनके अंदर सिर्फ और सिर्फ positive charges है याने की protons है नहीं, electrons, protons, neutrons सब होते हैं, difference कहा होता है, difference होता है proton और electron की number में अगर कोई object, अगर मेरी ball कैसी है positively charge है, इसका मतलब क्या, उसमें number of electrons कम है proton जादा है, proton के अपर charge कौन सा है, positive है, तो अगर proton जादा है, तो positive charge भी कैसा हो जाएगा, जादा हो जाएगा इसलिए वो positively charge कहलाएगा, इसको गुमा दो, उल्टा कर दो, मैं बोर्यूं कि अब मेरी ball कैसी है, negatively charge है तो इसका मतलब यह नहीं है कि उस ball के atoms के अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या है, electrons है क्योंकि हमें पता है कि negative charge कहां से आता है, electrons से ही आता है तो अगर मैंने बोला कि मेरी ball कैसी है negatively charge है, इसका मतलब यह नहीं है कि उस ball के atoms के अंदर सिर्फ electrons है जी नहीं, electrons भी होंगे, protons भी होंगे, neutrons भी होंगे difference कहा होगा? difference होगा electrons और protons के number में ball के atoms के पास electrons का number ज़ादा हो गया है कहां से ज़ादा हो गया है? उसने कहीं से ले लिया है तो भई, electrons का number ज़ादा मतलब क्या? negative charge ज़ादा इसी लिए ball कैसी हो गई? negatively charge हो गई फिर इसके बार में मैंने आपको electric current की definition बताई थी क्या होती है electric current की definition? the rate of flow of charge अभी rate को अभी हटा दो rate अभी हमने पढ़ा नहीं है हमने क्या पढ़ा है? charge पढ़ा है कि opposite charges positive positive charge का करेंगे? repel करेंगे negative negative क्या करेंगे? repel करेंगे positive negative क्या करेंगे? attract करेंगे charge के बारे में काफी हमारे पास अभ information आ गई है इसको हम Q से represent करते हैं और इसकी ऐसा unit क्या होती है? coulombs होती है ची? अब charge जो electric current की definition थी हमारी the rate of flow of charge rate को अदादो दो words अपने पास हैं काम के पहला क्या है charge? जो हमने समझ लिया और दूसरा क्या है flow? याने कि charges क्या करते हैं? flow करते हैं flow करते हैं मतलब क्या? charges बहते हैं याने कि electric current तभी आएगा जब charges क्या करेंगे? flow करेंगे मैंने आपको वजाया था कि conductors और insulators चीक है? conductors और insulators में difference क्या होता है? तो आपने बोला था कि मैं conductors बहुत पहले से बढ़ते आ रहे हैं कि conductors वो चीज़े होती हैं जो कि अपने तुर electric current को या electricity को पास करने दे और insulators क्या होते हैं? यह वो चीज़े होती हैं जो अपने तुर electric current को पास नहीं होने देती हैं वह अगर conductor क्या कर रहा है? electricity को अपने तुर travel करने दे रहा है move करने दे रहा है इसका मतलब क्या है? उसके अंदर conductor के अंदर क्या है? electricity है electric current है और अभी अभी एलेक्ट्र करन्ट को यह जाने दे रहा है कंडक्टर करते हैं लेकिन अब हमें लेबल को थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा अब हमें ये हमको बताना पड़ेगा सामने वाले को कि हमें पता है कि conductors electricity connect करते हैं लेकिन क्यों करते हैं? क्योंकि उनके अंदर charges flow होते हैं और specify करते हैं कौन से charges flow होते हैं भाई? तो उनके अंदर negative charges flow होते हैं कौन से charges flow होंगे? negative charges उनके अंदर flow होंगे ठीक अब जल्दी से मुझे यह बताओ कि negative charge कहां से आता है negative charge आता है subatomic particle electron से हम बोल रहे हैं कि conductor के अंदर एक negative charge flow कर रहा है यह negative charge कहां से आएगा यह negative charge आएगा conductor के अंदर जो atoms है ना उनके electron से आएगा और कौन से electrons भई हम घूमने कब जा पाते हैं हम बहते कब हैं हम flow कब कर पाते हैं बही charge क्या कर रहा है conductor के अंदर घूमी तो रहा है ना flow ही तो कर रहा है हम कब घूम पाते हैं जब हम free होते हैं exam सो चुके रहते हैं पढ़ाई हो चुकी रहती है तब हम मज़े से घूमने के लिए निकल जाते हैं यहां पे हम बोल रहे हैं कि conductor के अंदर electron निकला है घूमने के लिए कब घूमने निकलेगा जब होगा free यानि कि free electrons conductor के अंदर क्या करते हैं flow करते हैं इसलिए हम बोलते हैं कि conductor के अंदर negative charge flow हो रहा है और negative charge के flow होने के कारण हम बोलते हैं कि conductor के अंदर electric current बह रहा है ठीक, स्फिर हमने ये सोचा था, समझा था कि आखिर ये free कैसे हुआ electron ठीक है, हम free कैसे होते हैं, जब अपनी पढ़ाई खतम कर लेते हैं, exam दे देते हैं लेकिन ये electron कैसे free हो गया, तो जब देखो, atom का जो आपको structure है, वो याद करो ठीक है, क्या होता है atom का structure, एक conductor से हमने समझा था, previous session में कौन सा conductor हमने लिया था, copper लिया था, copper क्या होता है, बहुत अच्छा conductor होता है, electricity का हमारे घरों में जो electrical wiring होती है, वो किसकी बनी होती है, copper की बनी होती है copper का atomic number क्या था भाई, 29 था, electronic configuration कैसे निकलेगा इसका, यह रहा copper के atom का nucleus और यह हो जाएगा 2, यह हो जाएगा 8, यह हो जाएगा 18, 18 प्लस 2, 20, और यह हो जाएगा 1 यानि कि copper का जो atom है, एक atom, अभी मैं copper के एक atom की बात कर रही हूँ उसके जो outermost shell है, सबसे बाहर की तरफ जो shell है, उसे हम क्या कहते हैं सबसे पहले तो जो बाहर की तरफ shell होता है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं Valence Shell है na पढ़ा होगा आपने इसे हम क्या कहते है Valanice Shell कहते है और इसके अंगर जो Electron present होता है उसे हम क्या कहते है उसे हम कहते है Valence Electron कहते है तो Copper के Atom का जो Valence Shell है Outer Mose Shell है उसके पास कितने यह Valence Electron है सरफ एक ही है अब मैं क्या चाहती हूँ, अब मैं चाहती हूँ कि मुझे copper की इस atom में से एक electron निकालना है तो मैं कौन सा वाला electron निकालूंगी आपको याद होगा कि nucleus जो होता है अपने जो electrons होते हैं अपने atom के electrons पे एक तरह का attractive force exhibit करता है अपनी तरफ खीचके उसको पकड़ के रखता है जितने जादा पास होगा कोई electron nucleus के उसके उपर nucleus जो force लगाएगा attractive force वो उतना ही जादा होगा और जितना दूर होगा कोई electron nucleus से उस पे लगने वाला जो force है attractive force है वो क्या होगा उतना ही कम होगा तो अगर मैं first shell से inner most shell से एक electron निकालने की कोशिश करूँगी तो मुझे बहुत energy देनी पड़ेगी बहुत काम करना पड़ेगा मुझे क्यों क्योंकि इस अंदर वाले shell के electron के पास nucleus बहुत जादा अपना एक attractive force लगा रहा है तो भाई अंदर वाले shell से तो मैंने decide किया कि मैं नहीं लूँगी electron क्यों क्योंकि मुझे बहुत मैनत करनी पड़ेगी तो हम क्या करेंगे हम ऐसा एक electron लेंगे जिसके उपर nucleus अपना सबसे कम force लगा पा रहा है और वो कौनसा electron होगा जो सबसे दूर होगा कि atom में इसे एक electron उठाना है तो मैं क्या करूंगी valence electron उठाऊँगी ठीक है? क्यक्योंकि इसको atom से बहार निकालना है is easy तो मैं क्या करूंगी? मैं एक energy apply करूंगी ठीक है? मैं force की एक energy apply करूंगी जिसके क vigilant क्या होगा? valence shell से जोई valence electron है यह बाहर जाएगा atom के बाहर आ गया याने कि वो क्या हो गया अब वो हो गया valence electron free क्योंकि shell से बाहर आ गया atom के भाहर आ गया अब वो क्या हो गया free हो गया तो इस तरह से electrons क्या हो जाते हैं free हो जाते हैं और यही free electrons जब क्या करते हैं flow करते हैं किसी भी object में तो वो object क्या बन जाता है? conductor बन जाता है क्यों? क्योंकि हमें पता है कि जब electrons flow होंगे तो क्या होगा? negative charge flow होगा और जब negative charge flow होगा तो क्या होगा? वहाँ पे current flow होगा वहाँ पे electric current आ जाएगा और जो चीज़ें अपने तुरू इलेक्टिक करेंट को पास होने दे उन्हें हम क्या कहेंगे, कंड़क्टर्स कहेंगे ठीक है, तो कंड़क्टर्स के अंदर फ्री इलेक्टरॉंस कैसे आए, यह हमने देख लिया लेकिन अभी तक हमने इन्सुलेटर्स की बात नहीं करी कि भई, कंड़क्टर्स के बारे में आपने बता दिया मैं कि हाँ, कंड़क्टर जो है न, इलेक्टरिसिटी फ्लो करवा देते हैं, यह क्यों इनके पास फ्री इलेक्टरॉंस होते हैं तो यह इन्सुलेटर्स क्यों नहीं कंड़क्ट कर सकते हैं इन्सुलेटर्स में इलेक्टरिसिटी कंड़क्ट नहीं होती है और जहां कंड़क्ट नहीं हो रही, इसका मतलब क्या वहाँ पे चार्जिस का फ्लो नहीं हो रहा है Charges का Flow नहीं हो रहा है ठीक है? Insulators में क्या होता है? Insulators में electricity conduct नहीं कर पाते हैं Insulators क्यों? क्योंकि उनके अंदर Insulator के अंदर Charges का Flow नहीं होता है याने कि कौन से Charge? Negative Charge Negative Charge मतलब क्या? कि Insulators के अंदर Electrons Flow नहीं कर पाते हैं क्यों नहीं कर पाते हैं? वो इसलिए नहीं कर पाते हैं ऐसा नहीं है कि insulator के insulator atom का नहीं बना है कि उसके पास electron नहीं है बिल्कुल भी नहीं insulator भी क्या है एक material है एक object है जो कि किसका बना होगा atoms का बना होगा, atoms के पास electrons भी होगे लेकिन भाई इन atoms यह आपको इमेज दिख रही होगी यह इमेज किसकी है, कारबन के atoms की है, ठीक है कारबन क्या होता है, एक पूर conductor होता है, electricity का यह उसको आप insulator भी बोल सकते हो तो यह जो आपको डाइग्राम दिख रहा है यह आपको बहुत सारे जो circles दिख रहा है ठीक है, यह क्या है यह भाई, कारबन के atoms है, यह बीच में blue color की circles क्या है, यह कारबन atoms के nucleus है तो इतना पूरा जो आपको structure दिख रहा है वो क्या है, एक carbon atom, यह क्या है दूसरा carbon atom, यह तीसरा है, यह चौथा यह फिफ्थ, ठीक है तो insulators में electricity conduct क्यों नहीं हो रही है तो कि वहाँ पे charges flow नहीं हो रहे है कौन से charge, negative charge, negative charge flow नहीं हो रहे है, इसका मतलब क्या, electron flow नहीं हो रहा है, आखर यह electron flow हो क्यों नहीं हो रहा है, तो ज़रा आप इस diagram को ध्यान से देखिए एक carbon का जो atom है उसके अंदर nucleus है और उसके shell में कौन है electrons है, इन electrons को ध्यान से देखिए आप यह electrons दूसरे carbon atom के जो दूसरा carbon atom है उनके electrons के साथ कितने closely bonded है काफी close और बढ़िया packaging है इनकी, इनसे इतनी strong packaging से electron को निकालना बड़ा मुश्किल है है ना, भई आपने octate rule पड़ा होगा कि सभी एक जो atom होता है वो क्या करना चाहता है एक stability acquire करना चाहता है अपने duplet को complete करना चाहता है अपने octate को complete करना चाहता है कैसे हो पाता है यह तो भई, दूसरे atom से अगर किसी atom के पास number of electrons कम हो रहे हैं अपने जो octate है अगर उसका octate कैसा है incomplete है तो उस incomplete octate को complete करने के लिए वो क्या करता है दूसरे atom की जो electrons होते है उसको ले लेता है या तो completely ले लेता है या फिर sharing कर लेता है कि भई, तुम मुझे दो दो मैं भी तुम्हें दो दे दूँगा यहां भी भी क्या हो रहा है electrons की क्या हो रही है sharing हो रही है तो यहां पे आप देख रहे हो कि किस तरह से electrons बिल्कुल काम में लगे हुए है है की नहीं तो यहां पे भई, किसी भी electron को free करवाना बड़ा मुश्किल है काफी energy का काम है इसलिए ये insulators electricity conduct नहीं कर पा रहे है क्योंकि जो इनके electrons है वो बहुत जादा busy चल रहे है है ना, बहुत जादा busy है close packaging में involved है दूसरे atom की जो octate है उसको complete करने में लगे है अपने atom की भी valency को satisfy करेंगे अपने atom के भी octate को complete करेंगे और बाजू वाले atom के octate को भी complete करेंगे इसके कारेंड इनसे free electron इनसे electron free कराना बड़ा मुश्किल है और जब electron ही free नहीं होंगे तो फिर flow क्या होंगे ठीक है आई बात आपको समझ में अब एक काम करते हैं अब आप ये सोच रहोंगे आपको किस तरह से electron flow करता है ये तो बताया ही नहीं तो ये लो ये हो गया electron का flow अब देखो मैंने आपको क्या बताया था कि एक atom से हमने क्या किया energy दी suppose ये क्या है ये है एक copper atom इस copper atom का जो outer most shell था वेलेंस चेल था उस पे मैंने क्या किया energy दी energy के देने के गारण क्या हुआ जो वेलेंस electron था वो free हो गया अब वो क्या बन गया free हो गया और वो atom के बाहर निकल आया ठीक है हमने किसका example ये था copper का example लिया था अब ये जो आपको लंबा सा दिख रहा है ये क्या है एक copper wire है अब जाहिर है copper wire में केवाल एक ही copper atom तो होगा नहीं बहुत सारे copper atoms होँगे तो यहाँ पर आपको एक, दो, तीन, चार, पांच आपको आपको पांच copper atoms दिख रहे हैं ये जो free electron को freedom मिली ये अजादी मिली है ये permanent नहीं होती है कि एक बार energy दे करके क्या हुआ आपने valence electron को उसके shell से, outermost shell से बाहर निकाल दिया अब वो जिन्दी की बार जो है न, बाहर ही रहने वाला है ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा क्यों? क्योंकि भाई, ये जो परोस वाला copper atom होगा न जैसे वो देखेगा कि भाई, इस वाले परोसी atom से जो है electron free हुआ है, तो रंद क्या करेगा? उससे अपनी तरफ दबोच लेगा उससे अपने atom की तरफ ले लेगा अब ये तो गड़बड हो गई कितने मुश्किलों से तो energy दे करके एक valence electron को free electron में convert किया था electron को free करवाय था जैसे वो free electron atom के बाहर निकला परोसी atom में क्या किया? परोसी atom में उसको अपने पास रख लिया फिर क्या करेंगे? लेकिन हमें electron तो free करवा नहीं है अब हम क्या करेंगे? कि second atom पे भी क्या करेंगे? energy apply करेंगे जिसके कारण क्या होगा फिर से जो balance electron होगा वो atom के बाहर निकल के आ जाएगा मतलब वो भी क्या हो जाएगा free हो जाएगा अब जैसी second atom के बाहर electron निकला free हो करके फिर से जो पडोसी वाला atom था atom number 3 copper atom उसने क्या देगा कि अरे पडोसी क्या से एक electron निकला है पड़ से जा करके ले लो तो third atom ने भी क्या किया copper atom ने उस free electron को अपने पास ले लिया और इसी तरह से सिलसला जो है continue रहा एक atom से electron free हुआ दूसरे ने पकड़ लिया दूसरे से free हुआ कैसे free हुआ energy apply करेंगे of course फिर तीसरे ने ले लिया तीसरे से free हुआ तो चौते ने ले लिया चौते से निकला तो फिफ्ट ने ले लिया भले ही क्या हो रहा है कि एक से दूसरे atom के पास जा रहा है फिर दूसरे से तीसरे atom के पास जा रहा है लेकिन इस process में वो flow तो कर रहा है ना आखिर एक atom से दूसरे atom से निकल के बाहर आतो रहा है ना तो इसी flow को हम क्या कहते हैं free electrons का flow है ना आप सोचेंगे कि मैंने flow तो बताए नहीं भाई flow यही है एक atom से निकलके दूसरे atom पे जाना दूसरे से तीसरे में जाना तीसरे से चौते में जाना और इसी तरह से सिलसला continue करना यही क्या कहलाता है यही हम बोलते हैं कि free electrons का flow होता है आप देख सकते हो कि आप किस तरह से electron जो है flow करते करते पहले atom से कहां तक पहुँच गया फिफ्ट तक पहुँच गया ठीक है तो यह क्या हो जाएगा बच्चों यह हो जाएगा हमारे free electrons का flow I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी अब ज़रा definition पर जाओ called electric current charge हमने देख लिया कि charge क्या होता है charge कैसे flow होता है वो भी देख लिया है ना conductors electricity को conduct करा रहे थे तो कैसे करा रहे थे free electrons को flow करके करवा रहे थे अब एक काम करते हैं यह जो charge का flow है ना इसको आपन divide कर देदें किसके साथ time के साथ तो वो क्या बन जाएगा वो बन जाएगा rate किस चीज़ का charge का है ना इसकी definition क्या होती थी electricity की the rate of flow of charge किसी भी quantity की अगर आपको rate निकाल दियो तो आप क्या करोगे उस quantity को divide कर दो time के साथ तो क्या बन जाएगा उस quantity का rate बन जाएगा हम क्या करते हैं electric charge को divide कर देते हैं कि इसकी साथ time के साथ तो वो क्या बन जाएगा electric current बन जाएगा तो ये हो गई electric current की definition complete हम इतनी देर से क्या कर रहे थे हम इतनी देर से ये एक जो आधी line की definition है ना उसको समझने की कोशिश कर रहे थे इतनी सारी चीज़ें हमने पड़ी है previous session से इस session तक वो क्यूं पड़ी है सिर्फ ये एक आधी एक भी नहीं है ये आधी definition को समझने के लिए आधी मतलब ये नहीं कि ये incomplete है आधी मतलब ये चोटी सी है तो ये इतनी चोटी सी definition को समझने के लिए हमने इत्ती सारी कहानी पड़ी I hope अब यह आपको छोटी सी definition समझ में आ गई होगी कि electric current क्या होता है it is the rate of row of electric charge electric charge को divide कर दो आप time के साथ तो क्या आ जाएगा electric current आ जाएगा electric current को अब आप represent कैसे करते हो उसको आप represent करते हो I के साथ तो I is equal to कितना हो जाता है Q by T ठीक है अब देखो electric current जो होता है उसकी ऐसा unit भी होगी charge की ऐसा unit में आपको क्या पताए थी? coulombs, time की कितनी होती है? second, तो coulombs second inverse क्या होती है? ऐसा unit of electric current अब एक scientist है, ठीक है? ampere नाम के उन ampere साब ने बड़ा काम किया था electric current पे तो उनको honor देने के लिए हमने क्या कर दिया? यह जो coulombs per second है इसको हमने नाम दे दिया क्या? ampere ठीक है? इसको हमने क्या नाम दे दिया? ampere नाम दे दिया ठीक है? आई आपको बात समझ में, अब एक बड़ा famous question होता है, NCRT पूछती है हमसे, ठीक है? board exams में आता है कि आपको number of electrons बताने हैं, जो कि एक coulombs charge produce करते हैं एक बड़ा famous question है, यही question है कि आपको number of electrons बताने हैं, जो कि एक coulombs charge produce करते हैं भाई यह charge आता कहां से है? यह charge आता है electron से और electron के ओपर जो charge होता है है ना? यह जिस charge की हम बात कर रहे हैं, यह charge आया कहां से है? यह electron से आया है और electron पे जो negative charge है, उससे आया है जो हम electric current flow करवा पा रहे है electric current जो आ रहा है वो कैसे आ रहा है इस charge के करण आ रहा है और ये charge किस पे depend करता है ये charge depend करता है electrons पे और electrons के उपर जो negative charge होता है उस पे तो मैं इस Q को कैसे लिख सकती हूँ इस Q को में लिख सकती हूँ Q is equals to N into E N क्या है N है बई number of electrons मैं आपको क्या बोल रही हूँ कि charge किस पे depend कर रहा है ये वाला ये depend करता है electrons पे और उन electrons पे जो negative charge है उस पे ठीक है तो मैंने Q को कैसे लिख दिया N into E ये N क्या है N है number of electrons और E क्या है E हम बोलते है कि charge on one electron तो ये value आपको याद रखनी पड़ेगी और ये relation भी आपको याद रखना पड़ेगा ये current का जो formula है I hope ये तो आपको रटने की जरवत ना पड़ी हो क्योंकि हमें electric charge भी पढ़ लिया flow भी पढ़ लिया rate निकालने के लिए हम क्या करते है charge को time से divide कर दो rate आ गया तो ये चीज़ याद करने की जरवत तो नहीं पड़ी होगी याद क्या करना पड़ेगा आपको ये करना पड़ेगा और एक electron पर जो negative charge है उसकी value कित्ती होती है 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb ये होती ही value और इस value को आपको याद करना पड़ेगा ये relation समझ में आया उसी समान ये भी एक relation है इस relation में हम क्या पोलते हैं कि भाई ये जो आप charge की बात करो ना electric current में ये आया कहां से है ये आया है electron से और उस electron के उपर जो negative charge है उससे आया है तो हम इस charge और number of electrons जो negative charge होता है वो है तो कितना होता है 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb और अगर आपसे अब सवाल आ रहा है कि 1 coulomb charge में कितने number of electrons होते हैं तो आप क्या करोगे इस सवाल में आपको क्या निकालना है N की value निकालनी है charge की value दी गई है कितनी दी गई है 1 दी गई है Coulomb charge क्या करते है produce करते है I hope यह चीज़ आपको समझ में आ गई होगी ठीक है चलो Next चीज़ क्या है Next हम बोल रहे है कि ऐसा unit क्या होती है current की वो होती है ampere जो कि एक friend scientist थे Andrew मारी ampere उनके नाम पे दिया गया था यह क्या होती scalar quantity होती है हमारी current क्या होती है scalar quantity होती है हाँ एक साब बार होता है कि आपको 1 ampere current जो है ना define करना है तो बड़ा आसान होता है क्या करोगे सबसे पहले तो current का formula लिख देना क्या होता है I is equals to Q by T अब इन तीनों की क्या रख दो ऐसा unit रख दो और ये जो चीजवनी है ना इसको आप अपने statement में लिख दो कि भाई 1 ampere charge 1 ampere वो current होता है produce जब 1 coulomb charge किसी conductor से पास होता है कितने second में 1 second में क्या बोला मैंने कि when 1 coulomb charge flows through any cross section of a conductor in 1 second जब 1 coulomb charge किसी conductor में 1 second के अंदर flow करेगा तो कितना electric current produce होगा 1 ampere ठीक है तो 1 ampere is equal to 1 coulomb divided by 1 second तो वो हो जाएगी 1 ampere की unit यहने कि 1 ampere आप कैसे define कर सकते हो कुछ इस तरीके से 1 ampere क्या है भाई वो current है जो कि cup produce होगा जब 1 coulomb charge conductor में 1 second के अंदर flow करेगा ठीक है I hope इची सबको समझ में आ गई होगी और इसी के साथ में हमारा आज का यह session होता है complete और इसी session के साथ में electric charge और electric current का topic भी होता है complete ठीक है अब next session जो होगा उसमें हम बात करेंगे electric potential की और potential difference की कोशिश करेंगे कि electric potential और potential difference हम एक ही वीडियो में combine करके आपको मैं पता सकूँ ठीक है तो इस lecture के लिए इतना ही मिलेंगे हम अपने next lecture में तब तक आप क्या करेंगे हमारी जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर लेना जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे arranged form में याने की play list में साथी साथ सभी topics में आपको होंगे notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching Hello everyone इस session में हम solve करने वाले हैं कुछ questions कुछ numericals भाई किस पे based होंगे वो हमारे जो दो topics अभी हमने पढ़े हैं chapter electricity में electric charge and electric current उसी पे based हम कुछ करेंगे numericals solve और कुछ questions solve भाई क्या है ना कि इससे पहले हैं कि हम अपने chapter में थोड़ा और आगे बढ़े है ना electric potential पढ़े potential difference पढ़े इससे पहले हम क्या करते हैं जो भी हमने topics पढ़ लिये हैं उन topics को थोड़ा सा और मजबूत करते हैं अपने concepts को strong करते हैं कैसे कर सकते हैं concepts को strong उन topics पे based numericals और questions को solve करके भाई आपको भी तो पता होना चाहिए ना कि जो अभी topic हमने पढ़े हैं उस पे किस तरह के questions बनते हैं exam में और वो हमें करने पढ़ते हैं exam में एक काम करते हैं सबसे पहले electric potential पढ़ने से पहले questions solve कर लेते हैं तो भाई आज के session का इस lecture का मैंने target कर दिया i said कि आज हमें क्या करना है इस session में कुछ questions solve करने हैं तो जब target हो गया i said तो फिर देरीग इस बात की तो चलिए start करते हैं आज का ये हमारा lecture so this is vibhuti करे welcome to magnet brains जहाँ पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost यानि कि magnet brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की requirement बिल्कुल भी नहीं है magnet brains आप तक पहुँचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost two minutes find the amount of charge that flows through a circuit यानि कि हमको बताया गया है कि एक circuit है जिसमें दो मिनिट के अंदर 150 mAh current जो हैना flow करता है अब उस circuit के अंदर कितने amount का charge flow कर रहा है वो हमें बताना है तो भाई हमने electric current की definition पढ़ी है और उस definition से हमने formula भी derive कर लिया है formula को हमने याद नहीं किया था हमने क्या किया था electric current समझा था उसकी definition समझी थी और उसी से formula derive कर लिया था क्या थी बही electric current की definition जल्दी से याद करो कि electric current क्या होता है the rate of flow of charge यानि कि जो charge है उसको आप rate में convert कर दो तो वो क्या बन जाता है electric current बन जाता है ठीक है यानि कि electric current कहां exist करेगा अगर मैं बोल रही हूँ कि इस circuit में 150 mili ampere current जो है flow कर रहा है मतलब क्या उस circuit में charge क्या कर रहे है flow कर रहे है ठीक है और उसी flow of charge का rate क्या कहलाता है electric current कहलाता है और मैंने आपको सिखाया था कि किसी भी quantity का अगर आपको क्या करना है rate calculate करना है तब क्या करते हो उस quantity को divide कर दो time के साथ बन जाता है वो क्या उस quantity का rate तो यहाँ पे हमें charge दिया हुआ है कितना दिया गया है Q ठीक है तो Q को मैंने divide कर दिया किस के साथ time के साथ यह क्या बन जाएगा यह बन जाएगा rate of flow of charge जो कि किस के बराबर होता है electric current के बराबर होता है अब ऐसा unit क्या निकाली थी हमने current की ऐसा unit होती है सबसे पहले तो charge charge की कितनी होती है coulum होती है और time की कितनी होती है second होती है तो current की ऐसा unit कितनी आ जाएगी है ऐसे करने करनी के लिए हमने प्र सेकिन इसको हमने नाम दे आ क्या? Ampere का. तो current की ऐसा unit क्या हो गई? Ampere. और इसको हम capital A से represent करते हैं. ठीक है? अब क्या होता है? कई सवाल तो बड़े आसान होते हैं. क्यों? क्योंकि उसमे current की जो value है ना, वो directly Ampere's की units में दी जाती है. लेकिन कई बार क्या होता है? direct current को Ampere की units में नहीं दिया जाता. कैसे? इस सवाल के जैसे. देखो ज़रा इसमें current की value क्या direct Ampere's में दी गई है? नहीं. ये दी गई है किसमे? Milli Ampere's में. ठीक है? ये किसमें दी गई है value? Milli Ampere's में दी गई है. अब क्या करना पड़ेगा? अब आपको सबसे पहले तो इस Milli Ampere को Ampere में convert करना पड़ेगा. ठीक है? तब ही आप इस value को जो हमारा formula है current का उसमें put कर सकते हो. तो पहला conversion क्या होगा? 150 Milli Ampere को Ampere में convert करना है. दूसरा conversion भी लगगा है आपे. कैसे लगेगा? या आप time देख रहे हो? time किस में दिया गया है? minutes में दिया गया है. लेकिन हम तो formula में किस में लेते हैं? seconds में लेते हैं. यानि कि आपे एक second conversion भी लगेगा. जो क्या होगा? 2 minutes को हमको seconds में convert करना पड़ेगा. 2 minutes को second में convert करना तो बढ़ा असान होता है. 1 minute में कितने seconds होते हैं 60. तो 2 minutes में कितने हो जाएंगे? 2 into 60 यानि कि 120 seconds. ठीके? तो time को तो आपने convert कर दिया. Minute को आपने किस में convert कर दिया? seconds में convert कर दिया. अब बारी आती है किस चीज़ की? current की. अब हमें milli ampere को ampere में convert करना पड़ेगा. तो भई इसके लिए भी क्या होना चाहिए? एक conversion होना चाहिए. अगर आपको यादो previous session में हमने बात करी थी ये conversion आपको दिखरा होगा. ठीके? एक milli ampere किसके बराबर होता है भई? 10 to the power minus 3 ampere के बराबर होता है. और एक micro ampere किसके बराबर होता है? 10 to the power minus 6 ampere के बराबर होता है. और ये जो conversion है ना इसको बिलकुल भी भूलना नहीं. इसे आप अपनी copy में note down करिए. उसके उपर एक बड़ा सा सुन्दर सा box बना लो और उसके उपर कर लो star mark इसे मत भूलना. क्यों? क्योंकि ये conversion हमें कई सारे questions में काम आता है. तो एक milliampere किसके बराबर हो गया? 10 to the power minus 3 ampere के और 1 microampere किसके बराबर हो गया? 10 to the power minus 6 ampere के. ठीक है? आगे आगे आपको बात समझ में. अब क्या करें? अब आजाते हैं अपने सवाल पर तो time को तो हमने convert कर लिया. तो अब milliampere को भी हमें ampere में convert करना पड़ेगा. क्या सीखा है हमने conversion? एक milliampere किसके बराबर होता है? 10 to the power minus 3 ampere के बराबर. तो 150 milliampere किसके बराबर हो जाएगा? 150 into 10 to the power minus 3 ampere के बराबर. याने हमने क्या कर दिया है? हमने इस M को हटा करके 10 to the power minus 3 रिख दिया है तो इससे क्या हुआ milli ampere current convert हो गया ampere में जब current convert हो गया है time convert हो गया है तो फिर देरी किस बार की फटा-फट से लगाते हैं अपना formula formula क्या है भाई i is equals to q by t ठीक है i कितना हो गया है भाई i हो गया है 150 into 10 to the power minus 3 is equals to q तो हमें calculating करना है हमसे यही तो पूछे कि कितने amount का charge flow हो रहा है तो q तो हमसे पूछा ही है और time कितना हो गया है भाई time हो गया है 120 seconds क्या करेंगे q calculate करने के लिए 120 को हम लेके आ जाएंगे कहा LHS में तो यह कितना हो जाएगा 150 into 10 to the power minus 3 into 120 that is equals to answer आ जाएगा 18 और 18 को आप सिर्फ उसके मलब जो charge आया है उसको आप सिर्फ उसके magnitude के साथ नहीं लिखोगे आपको लगानी पड़ेगी उसकी SI unit SI unit क्या होती है भाई चार्ज की coulombs होती है तो charge कितना आया भाई total charge 18 coulombs आया तो क्या समझ में आया इस चीज़ से हमें कि एक circuit है जिसमें कि 2 minute के लिए 150 mili ampere current flow होता है तो उस circuit में कितने amount का charge भाई कितने amount का charge flow होगा तो 18 coulombs का charge flow होगा ठीक है आगई आपको बात समझ में अब अगर आपको इसके answer का लेना है screenshot तो आप ले लीजे मैं हो जाती हूं screen के बाहर आप इसका screenshot लेंगे on the count of 5 ठीक है So your time starts now 5, 4, 3, 2 and 1 I hope आपने इसका screenshot ले लिया होगा अब अगर नहीं लिया तो कोई बात नी वीडियो को pause कर लेना और फिर ले लेना हम बरते हैं अपने next question पे अपने next question क्या है A total of 6 into 10 to the power 46 electrons flow through a current carrying conductor when connected through an external power supply for 20 seconds find the value of current in the conductor भाई इसमें लगना तो formula ही है ठीक है ये question difficult नहीं है बड़ा आसान है लेकिन क्या है ना थोड़ा इदर उदर जाना पड़ेगा हमें कैसे अभी तक तो हम एक direct formula लगा दे रहे थे क्या लगाते थे i is equals to q by t है ना current निकालना है तो q by t इससे निकाल देना और अगर q निकालना है याने कि charge निकालना है तो i into t कर देना और अगर time निकालना तो क्या करेंगे q by i कर देंगे लेकिन इस question में हमको क्या बोला गया है इस question में हमको current की value सबसे पहले तो हमें क्या calculate करना है यह आपको पता होना चाहिए हमें यहाप ए current की value calculate करनी है जो की एक conductor में flow हो रहा है ठीक है current की value हम कब calculate कर पाएंगे जब हमारे पास होगा क्या q ठीक है जब हमारे पास q की value होगी जब हमारे पास time की value होगी time कितना given है यहां पर time given है हमको 20 seconds लेकिन क्यों हमें यहां पर directly नहीं दिया है इसलिए मैंने बोला कि इस question में हमको थोड़ा इधर उदर जाना पड़ेगा कैसे जाना पड़ेगा formula तो भाई यही लगेगा लेकिन हमें इस formula में क्यों की value calculate करनी पड़ेगी कैसे value calculate करते हैं आपको मैंने बताए दा previous session में क्यों का relation किसके साथ होता है भाई क्यों का relation होता है number of electrons and charge जो कि किसी electron पे होता है उसका product क्या होता है क्यों के बराबर होता है भाई charge आ कहां से रहा है चार्ज आ कहां से रहा है चार्ज electron से आ रहा है और उस electron के ऊपर जो negative charge है उसके कारण आ रहा है तो क्यों को हम कैसे relate कर सकते हैं q is equal to n into e n क्या है यहां पे number of electron है और e क्या है charge on the electron मैंने आपको बोला था कि आपको यह relation हमेशा याद रखना होगा और साथी साथ आपको जो charge on electron होता है यह भी आपको याद रखना होगा इसकी value होती है क्या होती है इसकी value 1.6 into 10 to the power minus 19 Coulomb ठीक है इस value को आप कभी नहीं बूलेंगे ना आप इस relation को भूलेंगे ठीक है तो सवाल क्या था हमको यहां पे current calculate करना है current को calculate करने के रिए हमें charge पता होना चाहिए हमें time पता होना चाहिए ठीक है अब इस case में क्या हो रहा है charge हमको directly given नहीं है हमको क्या दिया गया है भाई हमको time दिया गया है और हमें number of electrons दिये गए है तो भाई हम भी smart है हमें यह relation पता है कि charge किसके बराबर होता है number of electrons into जो electron पे charge है उसके बराबर ठीक है तो इस relation से हम Q निकाल देंगे पिर एक बार अगर Q आ गया तो फिर Q और T की value Q put कर देना formula में I की value भी निकाल आएगी ठीक है तो सबसे पहले क्या होगा यह जो relation है इसमें हम value रख देते हैं किस चीज की या आप इस चीज को ऐसे भी लिख सकते हो formula को आप change भी कर सकते हो जैसे I is equal to Q into T Q divided by T है ना आप क्या करूँ Q की when Q की जगा जो relation है N into E का वो रख तो कितना हो जाएगा N into E divided by T ठीक है अगर directly charge ना दिया गया हो number of electrons दिये गया हो तो आप यह वाला formula भी निकाल सकते हैं formula क्या है भई हमने बस Q की जगा क्या रख दिया है N into E तो रखा है ठीक है अब क्या करेंगे कितना दिया हुए भई नंबर कितना दिया गया है 6 into 10 to the power 46 electrons दिये गये हैं और electron पे charge कितना होता है तो 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb ठीक है डिवाइड कर दो इसको किस के साथ time के साथ time कितना given है आपे 20 seconds अब इस पूरे को आप solve कर देना ठीक है जब आप solve करोगे तो कितना answer आजाएगा आएगा answer 0.48 into 10 to the power 27 ampere या आप इसको 4 को बाहर निकाल दो decimal के बाहर निकाल दो तो क्या जाएगा 4.8 into 10 to the power 26 ampere ठीक है आसान था ना ये वाला सवाल भी आसान था simple क्या करना है आपको यही वाला formula लगाना है current की value calculate करनी थी current की value आप कैसे calculate कर सकते हो जब आपके पास Q होगा यानि कि जब आपके पास charge होगा और जब आपके पास होगा time लेकिन इस case में हमको charge नहीं गेवन था तो हमें क्या गेवन था वह अगर charge नहीं गेवन है तो उसको निकालने के लिए तो कई चीज होनी चाहिए ना क्या गेवन था हमको हमें total number of electrons पता थे जो की conductor के अंदर flow हो तो हम charge को कैसे relate कर सकते हैं charge is equal to number of electrons into multiplied by charge on the electron इस charge on the electron की value कितनी होती है हमेशा ध्यान रखना 1.6 into 10 to the power minus 19 कूलर कई बार सवाल में ये value दी रहती है कई बार नहीं भी दी रहती जाते कि ये सवाल है इसमें value नहीं दी गई थी आपको याद होनी चाहिए ठीके आप क्या करोग कि आप ये वाला जो relation है आप current की formula में रगा दोगे यानि कि Q की जगा आप लिख दोगे N into E अब तो सवाल आसान हो गया N की value हमें given थी कित्ती थी 6 into 10 to the power 46 multiplied by electron के ओपर charge कितना होता है वो भी हमें पता है time हमको given था कितना 20 second formula में हमने formula में हमने अपनी values पुट कर दी जिसके क करान हमारा answer कितना आ गया 4.8 into 10 to the power 26 ampere ठीक है आसान का नहीं सवाल अब एक काम करो अगर इस answer का आगा को screenshot चाहिए है तो screenshot ले लो मैं हो जाती हूं screen के बाहर आप इसका screenshot लोगे on the count of 5 ओके So 5, 4, 3, 2 and 1 I hope आपने इसका screenshot ले लिया होगा अब हम बात करते हैं हमारे next question की और इस session का वो होगा last question सवाल क्या है भई? A conductor carries a current of 0.2 ampere एक conductor है जिसमें 0.2 ampere का current flow हो रहा है Find the amount of charge that will pass through the cross section of the current in 30 seconds how many electrons will flow in this time interval हमको given क्या क्या है भई? सबसे पहले हमको बता दिया कि 0.2 ampere का current किसी conductor में flow हो रहा है Find the amount of charge that will pass through the cross section of the conductor in 30 seconds हमको charge पूछा गया है कि charge कितना flow होगा? 30 seconds में यानि कि यहां पे भी हमारा simple क्या लग सकता है? formula लग सकता है I is equals to Q by T current कितना given है? 0.2 ampere में है अच्छी बात क्या है? ampere में है कोई conversion required नहीं है Is equals to charge हमसे पूछा गया है कब? कितना charge? जब current flow होगा 30 seconds के लिए तो time भी हमको किस में given है? seconds में given है यहां भी हमें कोई भी conversion के requirement नहीं है simple हमने यह formula लगा दिया तो कितना आ जाएगा भाई? 0.2 into 30 is equals to Q तो यह कितना हो जाएगा? 3 to the 6 और decimal है तो यह हो जाएगा कितना? 6 coulomb charge हमेशा unit के साथ लिखना है ना केवल magnitude लिखे मत छोड़ देना value लिखे मत छोड़ देना unit भी लगाना तो charge कितना आया भाई? 6 coulomb आ गया लेकिन इसमें कुछ और भी पूछा गया था हमसे क्या पूछा गया था? How many electrons will flow in this time intervals? और हमसे ये भी पूछा गया कि इस particular time interval पे याने कि 30 seconds में कितने number of electrons flow करेंगे? याने कि इस सवाल में हमसे 2 चीज़ पूछी गई थी पहला जो क्या था? Charge पूछा गया था और फिर हमसे ये पूछा कि इस particular time interval में charge कितने flow करेंगे? स्री, electrons कितने flow करेंगे? तो भाई, आपको Q की value given है? ठीक है? और आपको पता है कि charge से हम number of electrons कैसे calculate कर सकते हैं? क्योंकि हमें Q is equals to N into E का relation पता है Q क्या है? Charge है, N क्या है? number of electrons है, E क्या है? ये E है, charge on the electron तो Q अभी कितना निकाला हमने? 6 कूलम निकाला, number of electrons से हमें calculate करने हैं into, charge कितना होता है ये electron पे? मैंने आपको बोला है, हमेशा ध्यान रखना 1.6 into 10 to the power minus 19 कूलम ठीक है? अब क्या करेंगे? इस N की value निकालने के लिए हम क्या करेंगे? 6 और 1.6 है इसको हम denominator मिलकी आ जाएंगे तिक इतना हो जाएगा? 1.6 into 10 to the power minus 19 ठीक है? अब क्या होगा? 2 से multiply हो सकता है ये 2, 3s are 6 और ये कितना हो जाएगा? 0.8 ये हो जाएगा 0, उपर आ जाएगा ठीक है? तो ये कितना हो जाएगा? 30 by 8 ये हो जाएगा 15, ये हो जाएगा 4 और ये approximately कितना हो जाएगा? 3.75 into ये जो 19 है ये कहाँ चला जाएगा? उपर चला जाएगा अभी तक denominator में ये minus 19 था लेकिन जैसे ही ये numerator में जाएगा उपर sign change हो जाएगा ये कितना हो जाएगा? 10 to the power 19 कूलम ठीक है? ये कितना हो जाएगा? 3.75 into 10 to the power minus 19 कूलम ये क्या आया है भई? ये आया है number of electrons और ये ही तो हमें पता करने थे ये वाला जो सवाल था फोड़ा सा अलग था क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमको दो चीजें निकालने को दो चीजें हमसे पूछी गई थी पहला क्या था? सबसे पहले तो हमको charge calculate करना था दूसरी चीजें हमें क्या calculate करनी थी? कि particular time interval में 30 second में number of electrons कितने flow होंगे तो सबसे पहले charge अगर आपको निकालना है तो charge के लिए तो भई हमने एक ही formula पढ़ा है I is equals to Q by T है ना? I is equals to Q by T अगर हमें Q निकालना है तो हमें क्या पता होना चाहिए current पता होना चाहिए, time पता होना चाहिए unfortunately हमें time भी पता था और current भी पता था और in fact current किसमें दिया गया था amperes में और time दिया गया था किसमें seconds में याने की conversion के भी requirement नहीं थी तो point 2 into हमने क्या कर दिया 30 कर दिया 30 seconds तो charge कितना आ गया था भई इतना 6 कूलम आ गया तो पहली चीज तो इस सवाल में हमसे पूछी गई थी वो तो हमने पता कर ली दूसरी चीज क्या पूछी गई थी कि कितने number of electrons लो करेंगे 30 seconds के interval में एक conductor में तो हमने क्या किया भई हमें पता है कि charge और number of electrons के वीच में क्या relation होता है Q is equals to N into E ठीक है? Q कितना निकाला था? आपने 6 निकाला था N तो आपको calculate कर नहीं है charge और electron कितना होता है भई? 1.6 into 10 to the power minus 19 कूलम क्या करोगे आप? N को निकालने के लिए 1.6 into 10 to the power minus 19 को आप ले आओगे कहा? denominator में और जब आप पूरे को solve करोगे तो आपका answer कितना आजाएगा? 3.75 into 10 to the power minus 19 कूलम तो दो चीज़े पूछी गई थी सवार में हमसे पहली चीज क्या हो गई? पहली चीज तो यह 6 कूलम हो गया 4 और दूसरा क्या है? कि 30 seconds के interval में conductor में कितने number of electrons रोग करेंगे? तो इतने करेंगे 3.75 into 10 to the power minus 19 कूलम I hope यह सवार आपको समझ में आ गया होगा अब अगर आपको इस answer का लेना है screenshot तो फटा फट से ले लो on the count of 5 मैं हो जाती हूँ अलग यहां से ठीक है? So 5, 4, 3, 2 and 1 I hope आपने इसका screenshot ले लिया होगा और इसी के साथ आज का यह जो हमारा session है वो होता है complete याने कि हमने जो topic पड़े थे आपने दो electric charge और electric current उस पे based हमने कुछ numericals भी कर लिये हैं solve अब आज के session के लिए इतना ही हम मिलेंगे अपने next session में next lecture में जहां पे हम finally electric potential जो है discuss करेंगे तो जब तक आप क्या करेंगे हमारी जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर लिजेगा जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे arranged form में साथ ही साथ सभी topics के वहाँ पे आपको notes भी होंगे available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnet brains thank you for watching Hello everyone इस session में हम पढ़ने वाले हैं हमारे chapter electricity का एक और नया topic जिसका नाम है electric potential तो भाई आज के इस session का इस lecture का target क्या है ये जानना की electric potential क्या होता है तो जब target set है तो फिर देरी के इस बात की तो चलिए start करते हैं आज का ये हमारा session so this is Vibhuti Khare welcome to magnetbrains जहां पे आपको सभी chapters की video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of course याने कि magnetbrains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी दरा का payment करने की या package देने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि magnetbrains आप सब तक पहुँचा रहा है quality education बिल्कुल free of course तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज को ही हमारा session जिसमें हमें पढ़ना है electric potential अब electric potential को अभी छोड़ा सा side में रखो और हम यहां पे अभी दो examples पढ़ने की कोशिश करते हैं ठीक है पहले example क्या है पहले example में हम देखेंगे किशमिश को usually हम raisins को खाते हैं लेकिन इस example में हम raisins को देखेंगे कैसे देखेंगे भाई raisins लो 2-3 और उसको पानी मिडाल दो ठीक है पानी मिडालने के बाद क्या होगा आपकी जो raisins है थोड़ी देर बाद आप जब उसको notice करोगे observe करोगे आपकी raisins जब फूल के हो गई मोटी तो देखने से क्या समझ में आएगा कि हाँ पानी के अंदर raisins गई थी तो हो सकता है पानी कहाँ चला गया? raisins के अंदर चला गया. raisins ने क्या क्या? पानी को absorb कर लिया इसलिए इसलिए जो अमारी raisins है वो फूल गई बात तो बिल्कुल सही है actually में यही process होई है जैसे ही आपने raisins को कहाँ डाला पानी के अंदर डाला क्या हुआ? पानी raisins के अंदर चला गया और raisins फूल गई ठीक है? यही चीज होई है अब एक दूसरा experiment दूसरा experiment क्या है? मैं लेती हूँ क्या? दो बीकर ठीक है? और उन दोनों बीकर्स में क्या भर देती हूँ? मैं थोड़ा सा पानी भर देती हूँ और दोनों ही बीकर्स में पानी का लेवल क्या है? भई? सेम है ठीक है? अब मैं क्या करती हूँ? दोनों ही बीकर्स में चोटे-चोटे दो होल करती हूँ, और उन दोनों होल को मैं किस से जोइन करती हूँ? एक ट्यूब के साथ, यानि कि यो जो मेरे पास बीकर्स हैं, यो दोनों इस पाइप की तरू जोइन हैं, जुड़े हुए हैं, तीक? अब मैं क्या चाहती हूँ? इस बीकर को मैं नाम भी अगर मैं चाहती हूं कि पानी बीकर B से बीकर A में आए तो मुझे क्या करना पड़ेगा? इसके लिए मुझे अपने थोड़ा से दिमाग लगाना पड़ेगा, थोड़ी सी महनत करनी पड़ेगी क्या करूँगी मैं? जादा कुछ नहीं, बस ये जो मेरा बीकर B था ना, इसको मैं थोड़े से हाइट पे लेके चली जाओंगी ठीक है? इसका जो लेवल है, बीकर A से मैं क्या करूँगी? थोड़ा सा जादा कर दूँगी बीकर A से B का लेवल, बीकर B का लेवल क्या हो गया? थोड़ा सा बढ़ा दिया मैं उसको थोड़े से हाइट पे लेकर के चली गई अब मैंने क्या नोटिस किया? कि जैसे ही मैंने बीकर B को क्या किया? हाइट उसकी मैंने रेस कर दी उससे पानी flow होने लगा flow होके कहां आ गया भाई हमारे beaker A के पास आ गया जब दोनों ही beakers कहां रखे हुए थे सेम लेवल पे रखे हुए थे तो पानी beaker से नहीं गया ना beaker B का A में आया ना beaker A का beaker B में गया लेकिन जैसे ही मैंने beaker B का लेवल जोड़ा सा race कर दिया हाई trace कर दी मैंने observe कि अब पानी जो है ना beaker B से beaker A में आया अब दोनों ही cases में चाहे वो raisins का case हो चाहे वो in beakers का case हो पानी अपनी जगा बदल रहा है यहाँ पे क्या हुआ था पानी raisins के अंदर चला गया था इस case में क्या हुआ पानी beaker B से beaker A में आया वो तो हम में देखने को मिल रहा है लेकिन सवाल यह है कि आखे यह दोनों चीज़े हो क्यों रही है क्यों पानी raisins के अंदर गया क्यों beaker B का पानी beaker A में चला गया जब मैंने beaker B का लेवल बढ़ा दिया क्योंकि भाई सभी चीज़ों की अकेले पानी की नहीं एक tendency होती है क्या tendency होती है अपने higher region से lower region में जाना higher region और lower region का मतलब क्या होए एक ऐसा region जहां पे जैसे अभी हम बात कर रहे हैं पानी की तो पानी कहा जाएगा पानी जाएगा अपने higher region से कहां की तरफ lower region की तरफ higher region क्या है भई higher region वो region है जहां पे पानी का amount क्या है जादा है ठीक है और lower region क्या है lower region वो जगा है जहां पे पानी का level क्या है कम है ठीक है पानी का level कैसा है कम है तो किशमिश के अंदर पानी गया तो था, जिसे कारण किश्मिश फूल गई, लेकिन सवाल क्या था अमारा कि आखिर गया क्यों, इसलिए गया, क्योंकि पानी की यह tendency है higher region से lower region में जाने की, पानी अपने glass से कंटेनर से कहां गया, चला गया किश्मिष के अंदर क्यों चला गया क्योंकि किश्मिष के अंदर पानी का कंसेंट्रेशन कैसा था काफी कम था और किश्मिष के बाहर रेजिंस के पार पानी का कंसेंट्रेशन जादा था क्या बोला मैंने पानी का की टेंडेंसी होती है higher region से lower region में जाने की जहाँ पर पानी जादा है वहाँ से पानी कहा जाएगा उस region में जहाँ पर पानी कम है तो भई किश्मिश के अंदर पानी था कम और किश्मिश के बाहर था पानी जादा तो पानी कहा गया बाहर से अंदर की तरफ आया यहने कि अपने higher region से lower region में आया ठीक यहाँ पे भी क्या हो रहा है यहाँ पे भी यही case हो रहा है हमने क्या कर दिया था B कर B को जब दोनों ही same level पे थे B कर A और B कर B दोनों में same level का पानी था ठीक है उस समय क्या हुआ पानी का exchange नहीं हुआ ना बीकर B का A में आया ना A का B में गया फिर जैसे हमने क्या किया बीकर B का level थोड़ा सा बढ़ा दिया तो हमने देखा कि पानी कहां जाने लगा पानी जाने लगा दूसरे बीकर में यह क्यों हुआ level तो अभी भी पानी का दोनों में बरावर था ऐसा नहीं है, मैंने पानी का level constant रखा था मैंने क्या किया, बस beaker B को थोड़े से height पे में लेकर चली गई इस case में क्या हुआ, क्योंकि भाई, पानी जो है, beaker B से beaker A में आया ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि अब यहां पे, पानी के height में difference आ गया ठीक है, पानी के height में difference आ गया, beaker जो B था, उसमें पानी की height क्या थी, जादा थी और beaker B में पानी की, जो level है basically, ठीक है, beaker का जो level है, वो कैसा था, कम था तो पानी कहा जाएगा, higher region से lower region में चला गया, ऐसा नहीं है कि beaker B को मैंने उपर उठा लिया तो beaker B का पानी A में आ गया, और reverse में क्या हुआ, beaker A ने भी अपना पानी, beaker B को पुचा दिया, नहीं, ऐसा नहीं होगा सिर्फ और सिर्फ B का पानी जो है A में आएगा, क्यों, क्योंकि उसका level जादा हो गया, height जादा हो गया और पानी कहां जाता है, higher to lower region ही जाएगा, पानी कहां जाएगा, higher से lower में जाएगा, कभी भी lower से higher region में नहीं जाएगा और सिर्फ ये कहानी पानी की नहीं होती है, ये कहानी हर एक चीज की होती है, ठीक है, चीजों की tendency होती है, higher से lower region में जाना जैसे की आप अपने घरों में एक कमरे में आपने क्या लगा दी, अगर बत्ती जला दी, दीरे दीरे क्या होगा, उस अगर बत्ती की जो fragrance है, वो आपके पूरे घर में फैल जाएगी क्यों? क्योंकि अगर बत्ती से निकलने वाले जो smoke particles होगे, air particles होगे, वो दीरे दीरे कहां फैल जाएगे, आपके पूरे घर में फैल जाएगे क्यों फैल गई भाई क्योंकि जिस कमरे में आपने अगरबत्ति जलाई थी उस कमरे में उस अगरबत्ति के जो smoke particle से air particle से वो हो गए जादा तो अब वो कहां move करेंगे उस region में जहां पे होगी कहां जहां पे उनका जो level है जो concentration है वो होगा कम यानि की पूरे घर में इसलिए अ वो पानी हो चाहे वो हवा हो उनकी tendency होती है higher region से lower region की तरफ जाने की तो अब ज़रा दिमाग लगाओ कि हमारा जो electric current है वो भी तो क्या होता है फ्लो ही होता है ना जो हमारे charges होते है इलेक्टर करेंट generate का होता है जब charge क्या होते है फ्लो होते है यानि कि जो tendency पानी और हवा क पास है मैंने क्या बोला था जो भी चीज़े फ्लो होती है ना उनकी tendency होती है higher से lower region में जाने की higher to lower concentration में जाने की तो जो हमारे charge होते हैं electric charges उनके पास भी यह क्या होगी tendency होगी higher region से lower region में जाने की एक ऐसा region ठीक है एक ऐसा region जहां पे उनकी density क्या है उनकी density है ज्यादा और ऐसा reason जहाप उनकी density है क्या कम तो electric charges कहां जाएंगे अपने higher density से lower density के region की तरफ जाएंगे ठीक है? Charges कहां जाएंगे भाई? Charges अपने higher density के region से lower density के region में जाएंगे और हम क्या पढ़ रहे हैं भाई? इसको हम पढ़ेंगे electricity के terms में जिसे हम क्या कहते हैं भाई? Potential कहते हैं ठीक है? यह जो higher और lower density regions है ना उनको हम electricity के terms में क्या कहते हैं? Potential कहते हैं याने कि charge कहां जाएंगे भाई? अपने higher potential से lower potential के तरफ जाएंगे ठीक है? कहां जाएंगे? higher potential से lower potential पे जाएंगे ये चीज़ आपको समझ में आ गई कि नहीं आई चलो अब एक बाद बताओ मुझे ये एक ball है ठीक है? ये एक inclined plane पे roll होती हुई जा रही है अगर मैं बात करूँ ball की इस position की जहां ये कहां थी काफी जादा height पे थी और इस height पे मैंने जैसे ही ball को छोड़ा कि अपने आप जो है ना नीचे आ गई मतलब कि जब मेरी ball एक particular height पे थी और मैं चाहती हूँ कि ये ball कहां आ जाए? ग्राउंड पे आ जाए तो उस height से लेकर के ground तक पहुँचाने के लिए कि मुझे अपनी ball के तरफ कोई भी महनत नहीं करनी पड़ी कोई भी काम नहीं करना पड़ा क्योंकि बॉल कहां जा रही है higher height से lower height पे जा रही है और जब चीजें higher concentration से lower concentration higher region to lower region जाती है उस समय किसी महनत की requirement नहीं होती है अपने आप चीजें जो है चली जाती है इदा देखो बॉल जो है कहां जा रही है एक higher height से ठीके जादा height से कहां जा रही है कम height की तरफ जा रही है almost ground पे जाकर के तो इसकी height रही नहीं जाएगी तो higher height से lower height तक कैसे पहुंची अपने आप पहुंच गई कोई हमें इस पर मेनद नहीं करनी पड़ी अगर इसका उल्टा केस हो जाए तो उल्टा केस मतलब क्या अब मुझे अपनी ball को क्या करना है आप खड़े हो अपनी building की छट पे वहां से आपको थोड़ा सा पानी नीचे फेकना है आप क्या करोगे हाथ में class है बस उसको पकड़के गुमा दिया अपने आप पानी ऊपर से नीचे चला जाएगा building की terrace से ground में चला जाएगा लेकिन यही पानी अगर आपको floor से building के ground से building तो फिर हम उस पाने को कैसे उसकर पाते हैं बस नल खोल दो अपने आप पानी आजाएगा क्यों क्योंकि अब पानी कहां पहुँच गया है height पे पहुँच गया है और height से नीचे कैसे आजाएगा अपने आप आजाएगा बिना हमारे मेहनत करे हमें बस नल खोलने की मेहनत क करनी पड़ती है तो अगर मैं बोलू कि किसी object को higher potential से lower potential में जाना है तो मेनत नहीं करनी पड़ेगी लेकिन अगर किसी object को हमें lower potential से higher potential में लेकि जाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा मेनत करनी पड़ेगी जिसे हम क्या कहते हैं work कहते हैं ठीक है अब इस चीज को और कैसे सपोज मेरे पास है क्या एक चार्ज ठीक है मेरे पास है क्या एक चार्ज और यह चार्ज कहा रखा गया है इंफिनिटी पर रखा गया है ठीक है अब इस चार्ज को मुझे लेके कहा आना है यह पर्टिकुलर पॉइंट है इस चार्ज को मुझे इस पर्टिकुलर पॉइ A पे लेकर के आना है सपोस ये चार्ज था मेरे पास चार्ज कहां पड़ा हुआ है इंफिनिटी पर रखा हुआ है ये कौन सा चार्ज है भाई पॉजिटिव चार्ज है तो एक पॉजिटिव चार्ज जो की इंफिनिटी पर रखा हुआ है मुझे उसको लेके कहां आना है point A पर लेकर के आना है ठीकिए, अब क्या करना पड़ेगा मुझे महनत करनी पड़ीगी ठीकिए, मुझे क्या करना पड़ेगा भाई, work करना पड़ेगा ठीक अब क्या होगा यह जो मेरा work होगा यह मेरे charge पर dependent होगा अब आप बोलोगे कि मैं आपने ऐसे कैसे बोल दिया चलो ये तो हमने माल लिया कि एक चार्ज रखा गया है कहां इंफिनिटीव से इंफिनिटीव से जब मैं उसको अपने पास लेकर के आऊंगी पॉइंट ए पे लेकर आऊंगी तो मुझे क्या करना पड़ेगा वर्क करना पड़ेगा लेकिन हम ऐसा कैसे मालने कि वर्क जो है उस चार्ज पर डिपेंड करता है अच्छा ज़र एक बात बताओ अगर क्या रखा हुआ है इस चार्ज की जगा सपोस्स दस किलो का वेट रखा होता ठीक है दस किलो का वजन रखा होता और मैं आपसे बोलती कि आपको इस दस किलो के वजन को पॉइंट एपर लेकर के आना है तो डेफिनेटली आपको क्या करना पड़ता भाई आपको करना पड़ता वर्क दस किलो के वजन के लिए तीक अब मैं क्या करूँ इस 10 किलो की वजन की जगा मैं आपको क्या देदू 20 किलो का वजन देदू तो अब आपको 20 किलो का वजन infinity से कहा लेकर के आना है point A पर लेकर के आना है उस case में भी आपको work करना पड़ेगा और कितना work करना पड़ेगा भाई इस case में आपको work करना पड़ेगा क्या जादा ठीक है? इस case में आपको work करना पड़ेगा जादा क्यों? क्योंकि वजन बढ़ गया ना पहले तो किवल आप 10 किलो लेकर के आ रहे थे अब आप double weight लेकर के आ रहे हो आप 20 किलो लेकर के आ रहे हो जिसके कारण क्या होगा आपका जो work है वो भी बढ़ जाएगा तो वह यहां भी तो यही हो रहा है मैं जब एक चार्ज को positive चार्ज को infinity से लेकर के आ रही हूँ तो मुझे work करना पड़ रहा है ठीक है और अगर यह charge कैसा हो गया ठीक है और अगर यह charge कैसा हो गया जादा हो गया सपोज एक कूलम का चार्ज को मैं लेके आ रही थी infinity से point A पे तो मुझे work कैसा करना पड़ा कम करना पड़ा और अगर मैं 10 कूलम का चार्ज लेकर के आ रही हूँ infinity से तो मुझे work कैसा करना पड़ेगा भाई work करना पड़ेगा जादा यानि कि अगर charge जादा है तो work कैसा हो जाएगा work भी हो जाएगा जादा आरी आपको बात समझ में तो हमने क्या बोला work जो है relate करता है किस के साथ? charge के साथ अब इसका जो relation है work और charge का उसके बीच में हम एक relation बठाते हैं क्या होता है भाई? work done per unit charge ये जो work done per unit charge है मैंने क्या किया है? work done को divide कर दिया है किस के साथ? मैंने divide कर दिया है इसको charge के साथ और ये जो मेरा relation है ना ये और कुछ नहीं ये क्या कहलाता है भाई? ये कहलाता है electric potential क्या कहलाएगा? electric potential कहलाएगा ठीक है? I hope यह चीज आपको समझ में आ रही होगी अभी दग हमने electric potential difference नहीं पड़ा है वो हम समझेंगे next class में आपको electric potential समझाना मेरा इस class का इस session का target था क्या बोला था मैंने भई? कि जो भी चीज़े flow करती उनकी tendency होती है higher region से lower region में जाने की resin के अंदर पानी क्यों गया? क्योंकि resin के बाहर पानी का concentration था जादा और resin के अंदर पानी का concentration था कैसा कम तो resin के अंदर गया पानी इसनी resin क्या हुई? full गई ठीक है? अब क्या होता है? कि जब चीज़े higher concentration से lower concentration में जाती है तो मेहनत करने की हमें जरुवत नहीं होती है वो gradually जो है higher to lower region आ जाती है लेकिन अगर हम इसका inverse कर दे याने कि हम चीजों को lower concentration से higher concentration में लेकर के जाएं तो हमें थोड़ा सा काम करना पड़ेगा हमें work करना पड़ेगा ठीक है? अगर ball को हमें क्या करना है? बॉल को हमें height से ground पर लेकर के आना है तो हमें काम करने की जरुवत नहीं है लेकिन अगर ground से height के ओपर लेकर जाना है तो काम करना पड़ेगा जो भी चीज़े flow करती है उनकी यही tendency होती है फिर वो चाहे पानी हो वो हवा हो या फिर हमारे charge ही क्यों नहीं हो यानि कि हमारे charge भी क्या करते है एक ऐसा region जहाँ पर charge की density क्या है जादा है वहाँ से वो किदर की तरफ जाते है एक ऐसे region में जहाँ पर उनकी density क्या है कम हो तो यह जो density वाले जो region है ना उनको हम क्या कहते हैं, potential कहते हैं नहीं कि हमारा charge कहां से flow करता है higher potential से lower potential की तरफ flow करता है टीक है, अब देखो अगर मुझे electric potential को define करना है एक word में, तो मैं कैसे define करूँगी electric potential is defined as a work done per unit charge कैसे, एक charge था मिरे पास positive charge उसको मैं infinity से लेके आ रहे थी कहां point a पे, तो मुझे क्या करना पड़ेगा मेहनत करनी पड़ेगी, मुझे work करना पड़ेगा अब यह जो work होता है, वो dependent होता है किसके उपर? charge के उपर कैसे समझा था हमने इसको अगर मैं आपसे बोलू कि infinity से point a पे दस किलो का वजन लेकर के आना है आपको काम करना पड़ेगा मैंने क्या करा? वजन बढ़ा दिया मैंने मैंने 20 kg कर दिया तो 20 kg वेट को आपको infinity से point a तक लाने के लिए जादा महनत करनी पड़ेगी यहने कि जादा काम करना पड़ेगा तो दूसरे वाले case में work क्या हो जाएगा? आपका जादा हो जाएगा इस cheese में मैं किस cheese को ले के आ रही थी? इस case में मैं ले के आ रही थी charge को तो मेरा work किस पर depend करेगा? charge पर depend करेगा इनको मैं work और charge के बीच के बीच कर और I hope आपको अब electric potential समझ में आया होगा ठीक है? electric potential क्या होता है भाई? work done per unit charge यानि कि एक unit charge पे जितना work done किया गया है infinity से किसी particular point पे लाने तक उसे हम क्या कहते हैं? electric potential I repeat electric potential क्या होता है? यह वो work होता है जो हमें करना पड़ता है एक charge को infinity से लेके एक particular point A तक आने के लिए ठीक है? I hope यह चीज आपको समझ में आई होगी अब आज के इस session के लिए इतना ही अभी हमें electric potential थोड़ा सा और पढ़ना है क्यों? क्योंकि अभी हमने potential difference नहीं पढ़ा है electric potential के लिए अभी इस session के लिए इतना पढ़ना काफी है अब जब हम बात करेंगे हमारे next session में potential difference की तो थोड़ा सा इसको हम और पढ़ेंगे इस session के लिए इतना ही भाई अब हम मिलेंगे हमारे next session में जहां पर हम पढ़ेंगे potential difference तब तक आप क्या करेंगे? हमारी जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर लेना जहां पर आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं arrange form में याने की playlist में साथी साथ महाँ पर आपको सभी topics के notes भी होंगे available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching Hello everyone इस session में हम पढ़ने वाले हैं हमारे chapter electricity का एक और नया topic जिसका नाम है electric potential difference अब इससे पहले कि हम potential difference समझे हम revise कर लेते हैं electric potential को जो हमने previous session में पढ़ा था और हमने DPQ session में बात करी थी कि इस topic को हम revise करेंगे potential difference के साथ तो भाई आज के session का मैंने target set कर दिया है कि इस session के end तक end में हमें समझना होगा कि भाई potential difference क्या होता है तो जब target set है तो फिर देने किस बात की तो चलिए start करते हैं आज का यह हमारा session तो दिस इस विभूती खरे welcome to magnet brains रहाँ पे आपको सभी chapters की video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of course यहने की magnet brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की यह package रहने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुँचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज को यह हमारा session electric potential के revision के साथ वह electric potential होता क्या है तो देखो मैंने आको बताया था कि सभी चीजों की जो flow करती है जो move करती है उनकी एक tendency होती है कि वो higher concentration के region से lower concentration के region में जाती है कैसे? example मैंने आको बताया था raisins का, kishmish का कि किस तरह से आप raisins को पानी के अंदर डालोगे जैसे यह क्या है? हमारा beaker है इस beaker में आपने लेके रखा हुआ है बहुत सारा क्या पानी ठीक है? अब इस पानी के अंदर आपने क्या डाल दी है? कुछ raisins डाल दी है, कुछ kishmish डाल दी है थोड़ा time बाद आप जब देखोगे तो आपको देखेगा क्या, क्या observe होगा कि आपकी जो raisins है ना वो फूल के क्या हो गई है? मुटी-मुटी हो गई है तो भै, ये raisins क्यों हो गई है? फूल के मुटी? जैसे हमने इसको पानी के अंदर रखा वो इसलिए क्योंकि पानी इन raisins के अंदर चला गया लेकिन अब सवाल ये है कि आखिर ये पानी इन raisins के अंदर किश्मिश के अंदर गया ही क्यों? मैंने आपको बताया है कि चीजों की tendency होती है जो भी चीज़े flow करती है, move करती है अपने higher concentration region से lower concentration region में जाने की पानी क्या है? raisins के अंदर थोड़ा कम है है ना? raisins और किश्मिश कितनी dry होती है उसके अंदर पानी का concentration बहुत कम होता है लेकिन raisins के बाहर जो हमारा beaker है उसमें पानी तो बहुत सारा है तो पानी कहां travel करेगा? कहां move करेगा? उस region से जहाँ पे उसका concentration जाधा है किसकी तरफ? उस region पे जहाँ पर उसका concentration कम है यानि कि पानी जो है किश्मिश के अंदर enter कर जाएगा क्यों क्यों किश्मिश के अंदर पानी कैसा है कम है ठीक तो यह example किस चीज का हुआ यह तो example हुआ पानी का भाई हवा जो है वो भी flow करती है हवा की भी यही tendency होती है कि वो एक higher concentration region से lower concentration region में जाएगी मतलब क्या एक ऐसा region जहाँ पे pressure बहुत जादा है और उस region से कहा जाएगी दूसरे region में जहाँ पे pressure होगा कम तो air का flow कैसा होगा भाई air का flow होगा कुछ इस तरीके का कि जिस region में pressure है जादा वहाँ से move का कर जाएगी वो उस region में जहाँ पे pressure क्या है भई कम है तो यह tendency होती है ना चाहते हुए भी चीजें इसी तरह से flow करती है अब एक बात बताओ पानी को किश्मिश के अंदर डालने के लिए हमने कुछ किया था क्या pressure flow करती है क्या इसके लिए हमें कोई मेनद करनी पड़ती है क्या नहीं जो भी चीजें flow कर रही है वो automatically बिना किसी हमारी help के बिना हमारे किसी मेनद के automatically चीजें जो है higher region से lower region में चली जाती है ठीक है जैसे कि एक क्या लिया है मैंने एक slope ली है उस slope से मैंने क्या किया एक ball जो है रोल करवाई मैंने देखा कि जैसे ही मैंने इस ball को छोड़ा अपने आप ball जो है नीचे उतर आई ठीक यहाँ पे मैंने कोई मेहनत नहीं करी मेहनत नहीं करी मतलब क्या मैंने यहाँ पे कोई work नहीं किया ठीक है मैंने यहाँ पे कोई वर्क नहीं किया बॉल को एक हाइट से कहां लेके आने पे ग्राउंड तक लेके आने पे मैंने कोई वर्क नहीं किया मैंने कोई महनत नहीं करी लेकिन अगर मैं इसका रिवर्स कर दू तो यानि कि अब मेरे पास बॉल कहां है ग्राउंड पे हैं और इस ग्राउंड से मुझे कहा लेके जाना है बॉल को हाइट पे लेके जाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा? मुझे थोड़ी मेहनत करने पड़ेगी याने की मुझे थोड़ा सा वर्क करना पड़ेगा. Is that clear? यहने कि अगर चीजें higher to lower concentration जा रही है वो अपने आप चली जाती है उसमें महनत की जरूरत नहीं होती है लेकिन अगर हमें चीजों को lower to higher concentration लेके जाना है ठीके, ground से उपर लेकर के जाना है height पर लेकर जाना है तो हमें definitely महनत करनी पड़ेगी और उस महनत को हम क्या कहते है उस महनत को हम कहते है वर्क, यह तो ही बात पानी की, हवा की वॉल की, क्या हमारे charges flow नहीं करते अभी previous session में हमने DPQ में देखा था कि किस तरह से हमारे charges flow करते है conductors के अंदर, इसलिए क्या होता है conductors electricity conduct कर पाते है conductors के तरू electric current कैसे होता है क्योंकि उसके अंदर हमारे charges flow करते हैं, यानि कि ना सिर्फ पानी, ना सिर्फ हवा, ना सिर्फ वॉल हमारे charges भी क्या करेंगे, flow करेंगे और सभी moving चीजों का सभी flowing चीजों की tendency क्या होती है higher concentration से lower concentration में जाने की similarly हमारे charges भी क्या करेंगे कुछ इसी pattern को follow करते हुए flow करेंगे कैसे flow करेंगे, तो ऐसा region जहां पे उनकी density कैसी होगी high होगी उस region से कहां जाएंगे वो ऐसे region में जहां पे उनकी density क्या होगी, density होगी कम, ठीके high density region से कहां जाएंगे charges हमारे low density के region में जाएंगे ठीक है? कहा flow करेंगे? high density से low density मतलब एक ऐसा region जहाँ पे charges बहुत जादा है उस region से वो कहाँ travel करेंगे? ऐसा region जहाँ पे charges कैसे हैं? काफी कम है, density कम है ठीक है? अब क्या करेंगे? जब इस तरह का flow होता है तो हमें महनत की जरुवती नहीं पड़ती हमें कुछ नहीं करना पड़ता charges अपने आप जो हैं flow कर जाते हैं high density से lower density लेकिन अगर मैं इसका inverse कर दूँ तो inverse कैसे? कि अब मैं charge को लेके आ रही हूँ कहाँ low density के region से higher density के region पे तो क्या होगा? अब मुझे थोड़ी महनत करनी पड़ेगी और उस महनत को हम क्या बोलते हैं बच्चों? उस महनत को हम बोलते हैं work यानि कि अगर एक charge है जिसको मैं low density से high density बे लेके आ लिए तो मुझे work करना पड़ेगा अब हम क्या पड़ रहे हैं? electricity पड़ रहे हैं जो density के जो regions की हम बात कर रहे हैं उसको हम क्या बोलेंगे? potential नाम देंगे क्यों? अब बड़े हो गए ना 10 में आ गए हैं अब density से थोड़ी ना काम चलेगा अब हमको electricity के terms में चीज़ों को समझना पड़ेगा तो ये जो low और high density के जो regions हैं उसको मैं क्या कहूँगी? अब potential बोलूँगी ठीक? क्या मैंने नाम दिया? potential नाम दिया याने कि जब charges high potential से HP मतलब क्या है भई? high potential से low potential में जाते हैं तो work नहीं करना पड़ता है लेकिन अगर मैं charge को कहां ले आऊ? low potential से high potential पे लेके आ जाऊ तो यहां पे work करना पड़ेगा ठीक है? अब क्या करेंगे? इस चीज को समझते हैं कि मेरे पास क्या है? एक positive charge है वो positive charge कहां है भाई? infinity पे रखा गया है मुझसे बहुत दूर रखा गया है मैं कहां हूँ? इस particular point A पे हूँ अब मैं क्या कर रही हूँ? चार्ज को infinity से point A पे point A का है? मेरी तरफ है तो मैं बहुत दूर कोई charge पड़ा होगा positive charge लिया है मैंने यहां पे कोई एक बहुत दूर positive charge पड़ा होगा उस positive charge को मैं infinity से कहां लेके आ रही हूँ? अपने तरफ point A पे लेके आ रहे हूँ तो मुझे क्या करना पड़ेगा? मुझे करना पड़ेगा यहाँ पे महनत यानि कि यहाँ पे लगेगी क्या work क्यों? क्योंकि एक बच्चे का doubt था कि मैं आपको कैसे पता कि infinity से जब आप किसी positive charge को अपनी तरफ point A पे लेके आते हो तो आपको work करना पड़ेगा work करना मतलब क्या हो रहा है कि definitely charge कहां से आ रहा है? low potential to high potential आ रहा है है ना? high to low में तो हमें महनत नहीं करनी पड़ती है जब हम चीजों को low to high potential लेकर के आते हैं तब महनत करनी पड़ती है तो मैं आपको कैसे पता चल गया कि infinity पे क्या है? infinity पे potential कम है तो भाई ऐसा हमें assume करना पड़ता है आपकी इस level पे ऐसा नहीं है मैं आपको explain कर सकती हूँ कि infinity पे charge जो है infinity पे potential जो है कम क्यों होता है और इस particular point पे potential जादा क्यों होता है मैं कर सकती हूँ लेकिन आपके सर की उपर से निकल जाएगा क्यों? क्योंकि भाई उस level पे पहुँचने के लिए जो steps आपको चड़नी पड़ती है वो आपने चड़ी नहीं है ये चीज आपको 11-12 में समझ में आ जाएगी अगर आपने अपनी physics continue रखी तो अगर भी इस stage पे आपने electric field नहीं पड़ी, magnetic field नहीं पड़ी आपने कुछ पढ़ा ही नहीं है न अभी इस level पे आपको assume करना पड़ेगा कि infinity पे क्या है? low potential है और जो एक point की हम बात कर रहे है A पे, जो हमारी तरफ है उस पे क्या है? वहाँ पे potential है high, infinity पे है potential low ठीक है? तो ये चीज़ आपको higher classes में जाकर समझ में आ जाएगी 11, 12 में लेकिन इस stage पे आपको यही assume करके चलना पड़ेगा क्या कर सकते है हमारे पास कोई option नहीं है ठीक है? तो infinity पे क्या है? potential काम है और जो point A है उस पे क्या है? potential जादा है तो जैसे ही हम क्या करेंगे charge को positive charge को infinity से लेकर क्या आएंगे point A पे क्या करना पड़ेगा? मेहनत करनी पड़ेगी अब यह जो मेहनत होती है न जो work होता है न यह charge पे depend करता है ठीक है? अगर कि कैसा हुआ? charge जादा हो गया जैसे कि मैंने आपको बोला कि 10 कूलम का charge है 10 कूलम का positive charge है जिसको आपको infinity से लेकर के आना है कहा point A तक तो आपको मेहनत थोड़ी जादा करनी पड़ेगी वर्क जादा हो गया और अगर मैं आपको बोलू कि charge कैसा है? 15 कूलम का है पहले में भी आप कर रहे थे ऐसा नहीं है क्योंकि आप लोप से higher potential पर लेकर आ रहे थे charge को लेकिन दूसरे वाले में थोड़ी जादा मेहनत करनी पड़ेगी क्यों? क्योंकि charge देखो ना बढ़ गया तो हम क्या बोल सकते हैं? कि यह जो हमारा work है, जो हमारी महनत है वो किस पर dependent करता है? charge पर dependent करता है तो एक काॉम करते है limited ना जब चार्ज जो work है हमारा वो charge पर dependent होता है तो एक काम करते हैं लिए वीच में एक relation बना लेते है इलेक्रिक पुटेंशल पता नहीं क्यों बहुत रहो कोelle को पोटेंशल और अब आपरे पोटेंशल डिफरेंस बिल्कुल भी नहीं बड़ा आसान है ठीक हमने बहुत ही बेसिक एक्जामपल से चीज पड़ी है कि चीज जब हमारा चार्ज हाय पोटेंशल से लोग पोटेंशल पर जाता है तो मेहनत की सरवत नहीं पड़ती लेकिन अगर लोग पोटेंशल से हाय पोटेंशल पर आ रहा है अगर आप बॉल को ग्रांड से बिल्डिंग के हाइट पर लेकर के जा रहे हो तो मेहनत करने पड़ेगी चार्ज अगर हम क्या कहते है work कहते है यह वर्ग किस पर relation में convert कर दे, तो वो relation क्या हैगी, W upon Q, और इस W upon Q के ratio को ही हम क्या कहते हैं, electric potential कहते हैं, क्या होता है बहुँ electric potential की definition, work done by moving a charge particle from infinity to other point is equal to the electrical potential, ठीक है, जो काम किया गया है, एक positive charge को infinity से लेकर के, एक particular point पे लाने तक, उस work done को ही हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं electric potential, ठीक है, यह चीज़ हमने अल्रडी पढ़ी थी हमारे previous session में, लेकर अभी हमको potential difference पढ़ना है ना, तो इसके मैंने आपको revise करा दिया, ठीक है, अब क्या है, एक और चीज़ जो हमने वहाँ नहीं पढ़ी थी, कि जो हमारा electric potential होता है ना, इसको हम कैसे denote करते हैं भाई, V से denote करते हैं, जैसे current को I से कर रहे थे, charge को Q से कर रहे थे, time को T से कर रहे थे, उसी तरह जो हमारा electric potential है, उसे हम कैसे denote करेंगे, V से denote करेंगे, ठीक, आप क्या करते हैं, पटाफट से हमारा जो पैटर्ण है ऐसा यूनिट निकालेगा वो निकाल लेते हैं तो पोटेंशल, इलेक्ट्रिक पोटेंशल की ऐसा यूनिट क्या आएगी वर्क की क्या होती है याद करो 9 में पड़ा होगा वर्क की होती है जूल्स, ठीक पैसे क्या जायीगी जूल्स कूल मिनवर्स, अब क्या करें अब यह तो बहुती complicated हो गया ना इसको थोछा सा आसान बना देते हैं कैसे बना देते हैं इस जूल्स कूलम इनवर्स को हम क्या नाम द्याएदेते हैं लोल्स अंने नाम दिया है क्या नए Actually यह एक scientist है जैसे कि Ampere एक scientist है उनने current के ओपर काफी काम किया था उसी तरह से एक scientist है थे volts जिसने जिन्होंने electric potential के ओपर काफी काम किया था तो उनकी महनत को respect देने के लिए हमने क्या किया जो joules coulum inverse है उसको हमने नाम दे दिया क्या volts तो भाई V4 क्या होता है V4 होता है हमारा electric potential and V4 क्या होता है volts तो potential की electric potential की ऐसा unit क्या हो जाएगी volts हो जाएगी ठीक है I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी ऐसा unit निकालना बड़ा असान है joules पर coulum inverse होता है और इसको हम नाम देते हैं volts और electric potential को हम V4 करते है I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी अब एक काम करते हैं अब हम बात करते हैं हमारे potential difference की ठीक है नया topic ठीक है अब यह potential difference क्या होता है फिर से हम क्या करते हैं एक positive charge लेते हैं और उसको हम infinity से लेके आते हैं कहा suppose यह है क्या मेरा point A ठीक है एक positive charge था जिसको मैं infinity से कहां लेकर के आई हूँ point A पे लेके आई हूँ infinity पे क्या होता है infinity पे होता है low potential और ऐसा point जो कि हमारे पास है उस point पे जो potential है वो क्या होता है high potential होता है ठीक है यानि कि हम positive charge को कहां से लेकर के आ रहे है low density region से high density की तरफ लेकर आ रहे है high density region में तो क्या करना पड़ेगा work करना पड़ेगा हम एक positive charge को infinity से लेकर के आई है कहां point A पे तो इस point A तक लाने के लिए charge को हम ही क्या करना पड़ेगा मेहनत करनी पड़ेगी, उस मेहनत को हम क्या कहते हैं, उस मेहनत को हम बोलते हैं, वर्क, ठीक है, जो किस पर डिपेंड करता है भाई, चार्ज पर डिपेंड करता है, यह W by Q का रिलेशन क्या कहलाता है, रेशियो, हमें पता है, यह कहलाता है, पोटेंशल, तो अगर मैं तो आप क्या बोलोगे कि भाई जो मेहनत या जो work किया गया है एक positive charge को infinity से लेकर के a point तक लाने पर उस work को मैं क्या बोलूँगी? उस work कि मैं बोलूँगी potential तो वो क्या हो जाएगा? potential at point a ठीक है? तो ये जो मैंने यहाँ पर लिखा है work जो की एक positive charge को infinity से लेकर के point a तक लाने में हुआ है उसे मैंने क्या नाम दिया भाई? वी ए याने की potential at point a ठीक है? अब क्या हुआ? अब किसी ने जो है ना मेरे charge को वापस infinity पर फेक दिया मतलब में इतनी महनत करके लेकर के आई थी अब क्या हुआ दो बारा मेरा charge जो है या तो वो अपने आप चला गया मुझे नहीं पता कुछ ना कुछ तो हुआ है या तो मे करेंगे दुबारा हम charge को infinity से लेकर के आएंगे लेकिन इस बर हम point a पर नहीं आए इस बर क्या हुआ हम थोड़ा सा ठक गये थे ठीक है ठकने के कारेंट क्या हुआ हम जो है point b यह रहा point b इस point b तक ही charge को ला पाए ठीक है पहली बार में क्या हुआ था हम जादा मेहनत कर ली दी तो हम charge को point a तक लेकर के आ गए लेकिन क्या हुआ अब जब दूसरी बार मेरा charge infinity पर पहुँच गया तो infinity से वापस उसको लाने में अपनी तरफ मुझे महनत करनी पड़ी और इस महनत को करने की चक्कर में मैं थोड़ी सी ठक गई ठकने के कारण क्या हुआ मैं charge को potential at point B कितना होगा VB कितना होगा तो आपका आंसर होना चाहिए भाईया वो work done जो हमने किया है जो आपने किया है एक positive charge को infinity से लेकर के point B तक लाने में वो क्या होगा potential at point B तो क्या हो जाएगा work done divided by Q ठीक है आपको VA समझ में आ गया VB समझ में आ गया मैं repeat कर देती हूँ VA क्या है potential है at point electric potential है point A पे यह कहां से आया है basically यह वो work done है जो की एक charge को positive charge को infinity से लेकर आने में कहां point A तक लाने में काम किया गया है महनत की गई है और potential at B point क्या है VB क्या है यह वो work done है जो की positive charge को infinity से point B तक लाने के लिए किया गया है ठीक है VA समझ में आ गया VB समझ में आ अब एक बात बताओ, मेरा point कहां था initially, पहले A पे था दूसरी बात जब महनत करी तो कहां पहुँच गया, B पे किया ठीक है, B पे पहुँच गया, लेकिन आप मैं चाहती हूँ कि मेरा charge वापस जो है न A point पर ही आजाए, तो उस point जो हमारा charge है, point B पे उसे हमें point A पे लाने के लिए और कितनी महनत करनी पड़ेगी, एक point जो की कहां था, एक charge जो की कहां था, point B पे था, मैं चाहती हूँ कि वो charge कहां आजाए, point A पे आजाए, तो इस पूरे time, मतलब कि हमारा जो charge है, वो point B से करना जाए, A पे आजाए, इसके लिए हमें कितनी महनत करनी पड़ेगी, इस महनत को हम कैसे निकालते हैं, difference निकाल लेते हैं, difference क्या हो जाएगा भाई, VA minus VB, है ना, अगर हमें पता करना है कि कितना काम करना पड़ेगा, कितना work करना पड़ेगा, एक charge को point B से point A तक लाने के लिए, तो हम क्या करेंगे, difference निकाल लेंगे, ठीक है, जैसे कि, यूनो हम motion के chapter में, 9th class में, जब हमें motion chapter पड़ा था, उसमें हमने किया था, कि कोई object है, वो कहां तक चला है, distance 10 meter तक गया है, या 100 मालो, ठीक है, 100 meters तक, एक कोई boy है, उसने इतना distance travel किया है, इसको हम में नाम दिया कितना, A, B, point A से चला, B तक गया 100 meters, दोबारा क्या हुआ, वो A से चला, लेकिन हम बोलते हैं कि, इस बार C point पे ही रुग गया, अब एक सवाल आता था कि, उसको और कितना distance travel करना पड़ेगा, object को, boy को, कि वो C से कहां पहुँच जाए, B पे पहुँच जाए, तो आप क्या करते थे, आप करते थे, 100 minus 50, आप difference निकालते थे, तो आप बोलोगे, आप सहोगा, आपको 50, यानि कि, पहले case में क्या हुआ था, object ने travel किया था, 100 meter distance, दूसरे बार में क्या हुआ, उसने सिरफ 50 meter distance travel किया, अब उसको और कितना distance travel करना पड़ेगा, कि वो B तक आजाए, तो क्या करते आप, 100 minus 50 difference निकाल लेते हो, सेम चीज़ तो यहीं भी apply हो रही है, मैंने आपको क्या बोला, कि एक particle को, एक charge को मैं कहां से लेके आए थी, positive charge को infinity से point A तक, दूसरे case में क्या हुआ था, charge को मैं कहां से लेके आए, infinity से point B तक, अब अगर मुझे यह पता करना है, कि मैं कितना ही महनत करूँ, कितना work करूँ, कि मेरा जो charge है वो point B से कहां आजाए, point A पे आजाए, तो मैं क्या करूँगी, difference किसमें निकलेगा भाई, महनत में निकलेगा, कौन सी महनत, potential, potential difference, जो electric potential हम में निकाला है, उसमें हम difference find out कर लेंगे, कैसे, तो V A minus V B कर लेंगे, बस, और यह जो difference आया है न, इसे difference को हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं, electric potential difference, क्या यह कहीं से भी एक difficult topic था, बड़ा आसान है, पता नहीं क्यों लोग इसे इतना complicated पढ़ लेते हैं, या पढ़ा देते हैं, या whatever जो भी है, पता नहीं क्यों, इतनी छोटी सी चीज है, कि भाई, अगर मेरा point, जो charge है, वो infinity से point A पे आया है, तो point A पे potential कितना हो गया, electric potential V A, फिर charge infinity से point B पे आया है, उस point B पे potential कितना हो गया, V B कितना हो गया, W by Q, अब अगर मुझे अपने charge को point B से point A पे लाना है, तो मुझे और कितनी महनत करनी पड़ेगी, इस महनत को मैं कैसे calculate करूँगी, difference निकाल दूँगी, कौन सा difference, potential at point A minus potential at point B, जैसे हमने यहां किया था, कि एक object है, जो कि 100 meter कर distance उसने travel किया, दूसरी बार में 50 meter कर distance travel किया, और travel करके कहां पहुँचा, point C पे पहुँचा, अब object को कितना distance travel करना पड़ेगा, कि वो C to B पहुँचा है, तो हम क्या करते थे, 100 minus 50 कर देते थे, हम difference निकाल देते थे, तो यहां बे भी हमने difference ही calculate किया है, क्या difference निकाल आ है हमने, दोनो point पे जो potential था, point A पे अलग potential था, point B पे अलग potential था, उन दोनों ही potential को हमने क्या कर दिया है, difference निकाल दिया है उनका, ठीक है, क्या करा हमने, दो अलग-अलग point पे जो potential से, उनके बीच में हमने difference निकाल दिया, और इसी difference को हम क्या बोलते हैं, electric potential difference, ठीक है? क्या है यह? Electric potential difference is the difference in potentials at two different points. क्या होगा भाई? तो VA minus potential at A क्या होगा? point A. तो VA is equals to WA upon Q. WA क्या है? वो work done है जो कि हमने किया है एक charge को positive charge को infinity से point A तक लाने में. फिर इसकी बाद में electric potential at point B क्या है? VB is equals to WB upon Q WB क्या है? वो work done है जो हमने किया है एक positive charge को infinity से point B तक लाने में. अब और कितनी मेनद करें कि charge कहां से आ जाए? point B2 वापस A पे आ जाए तो आप क्या करोगे? VA minus VB कर दोगे. ठीक? और इसी VA minus VB को हम क्या कहते है? electrical potential difference कहते हैं. बाई ना SI unit change होगी. ठीक है? ना इसका जो आप denote करते थे जो इसका denotion है वो change होगा. वो जो आपका electric potential है उसे आप कैसे denote करते थे? उसे आप denote करते थे V से? तो potential difference को भी तो आपको V से ही करना पड़ेगा ना denote. ठीक है? और SI unit क्या होती थी? electric potential की? volts होती थी. तो जो हमारा potential difference है ना, इसकी भी ऐसा unit क्या होगी? इसकी भी हम बोलते हैं कि volts ही होगी. क्यों? क्योंकि potential difference है क्या? दो potentials के बीच का difference है ना? तो potential की जो चीज़े रहेंगी, वो potential difference में भी apply हो सकती है. ठीक? I hope यह चीज़ आपको समझ में आगे होगी. किसी भी तरह का doubt नहीं होगा. अब एक बहुत ही classic question आता है कि आपको क्या define करना है? आपको electric potential कितना? 1 volt electric potential आपको क्या करना है? define करना है. तो आप कैसे define करोगे? आप कुछ इस तरह से कर सकते हो. The electric potential difference between two points is set to be 1 volt. कब के लाएगा electric potential difference 1 volt? When 1 joule of work is done in moving 1 coulomb of electric charge from 1 point to other point. भाई, potential difference होता क्या है? तो V is equals to work done upon Q. अगर आपको 1 volt potential difference आपको क्या करना है? define करना तो आप क्या करोगे? work done और joules के भी आगे क्या लगा दोगे? 1-1 लगा दोगे. तो 1 volt potential difference क्या है? यह वो potential difference है. Actually यह वो work done है. ठीक है? जो की 1 coulomb charge को लगा है कहाँ? 1 point से दूसरे point तक लाने में या फिर infinity से particular point तक लाने में. तो 1 volt क्या है? Is that electrical potential difference when 1 joule of work is done in moving 1 coulomb of electric charge from 1 point to another. ठीक है? तो 1 volt is equal to 1 joule और इसको आप 1 joule और 1 coulomb भी लिख सकते हो. I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी. ठीक है? तो भई potential difference बस इतना साही था. कुछ बहुत जादा हाइफाई इसमें चीजे नहीं थी. अब यहाँ पर आपको दो picture दिख रहे होगी. एक class 11th में आएंगे ना. तब हो सकता है कि आपका इनका इनसे आपका आमना सामना हो. अभी के लिए मैं आपको बता दो कि भई दिखते कैसे ही ऐसे दिखते हैं. है ना. नाम में क्या रखा है नाम हमने पढ़ लिया volt meter, m meter. लेकिन और नए topic discuss करेंगे. हमारे जो upcoming sessions है. उसमें हम कुछ और नए topics discuss करेंगे हमारे chapter electricity के लिए. तो हम मिलेंगे आपमे next session में. तब तक आप क्या करेंगे? हमारा जो official website है magnetbrains.com उसको visit कर लेना जहांपे आपको सभी chapters के video lectures मेलेंगे. प्लेलेस्ट में हमारे chapter electricity का एक और नए topic जिसका नाम है ohms law. प्रीवेस वीडियो में हमने बात करी थी electric potential की और potential difference समझा था. और आज के इस session में हम बात करते हैं एक और नए topic की ohms law की. तो बही आज के इस session का इस lecture का target मैंने set कर दिया है कि इस session के end तक हमें समझ में आ जाना चाहिए कि ohms law क्या होता है. अब जब target set है तो फिर देरी की इस बात की? तो चलिए start करते हैं आज करी हमारा session. So this is विभूती खरे. Welcome to Magnet Brains तहां पर आपको सभी chapters की video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost याने कि Magnet Brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज कर यह हमारा session जिसमें हमें ohms law समझना है अब एक काम करो तो मिनिट के लिए भूल जाओ कि यहाँ पर हम पढ़ने के हवाल है session में ठीक है भूल जाओ कि हमें ohms law पढ़ना है अब जो मैं आपसे दो तीन बाते बोल रही हूँ ना उनको ध्यान से समझो और अगर वो चीज़ी समझ में आ गई तो ohms law आपको बिल्कुल within 30 seconds समझ में आ जाएगा ठीक? देखो यहाँ पर दिख रही होगी क्या आपको मेरे पीछे picture picture में क्या है भाई? एक beaker है ठीक? इस beaker में क्या भरा हुआ है? पानी भरा हुआ है अब इस beaker में मैंने क्या किया? तीन अलग अलग points पे hole करें हैं और इन hole से आपको देखने को मिल रहा होगा कि तीन अलग अलग तरह की jets निकल रही है मतलब क्या? कि पानी की धार बह रही है एक beaker था जिसमें पानी बढ़ा था उस beaker में अलग अलग heights पे क्या करें? hole करें हैं तो क्या होगा? hole से पानी बाहर आएगा पानी की धार बहेगी याने की jets निकलेंगी अब आपको तीन अलग अलग तरह की jets देखने को मिल रही है ठीक है? एक बहुत ही पतली है, मतलब पतली मतलब की beaker के बहुत पास में है जो दूसरी वाली है वो beaker से थोड़े दूर है और जो तीसरी वाली है वो देखो beaker से सबसे जादा दूर है अब ज़रा यह बताओ कि आपको तीन अलग अलग तरह की jets क्यों मिल रही है ठीक है? एक देखो beaker के पास है एक थोड़े से दूर है और जो लास्ट वाली jet है वो तो सबसे दूर है ऐसा क्यों हुआ वो इसलिए क्योंकि यह जो पानी की स्पीड है न तीनों ही jets में वो कैसी है? अलग अलग है पहली जो jet है इसमें पानी की स्पीड कैसी है? कम है जिसके कारेंड उससे निकलने वाली पानी की स्पीड कैसी है? काफी कम है जिसके कारेंड जो jet निकली है जो पानी की धार निकली है वो कैसी है? बीकर के पास है तो यहाँ पे पानी की स्पीड कैसी है भई? थोड़ी कम है चिक अब जो दूसरी वाली जेट आपको देखने को मिल रही है ये बीकर से थोड़ी दूर गई है क्यों दूर जा पाई? क्योंकि इसकी जो स्पीड थी ना वो क्या हो गई? थोड़ी सी बढ़ गई इस होल से जब पानी निकला तो उस पानी की स्पीड कैसी थी? थोड़ी जादा थी पहले वाली स्पीड के कमपेरिजन में जिसके कारण जो पानी की धार बही जो जेट आई वो बीकर से दूर हो गई अब तीसरी वाली जेट को देखो ये सबसे जादा दूर है बीकर से इसका मतलब क्या? कि इसकी जो स्पीड है वो कैसी है? इस जेट में इस पानी की धार में पानी की जो स्पीड है वो कैसी है? मैक्जिमम है मैक्जिमम मतलब की सबसे जादा है ठीक है? इन दोने से अगर कमपेर करें तो इस वाली जेट में पानी की जो speed है, वो सबसे जादा है इसलिए जो पानी की धार है, वो beaker से बहुत दूर चली गई पहली वाली jet में क्या हुआ? speed कम, इसलिए धार कैसी हुई? beaker के पास दूसरी वाली jet में क्या हुआ? speed हो गई थोड़ी सी जादा जिसके कारण जेट यान जो पानी की धार है वो थोड़ी बीकर से दूर हो गई तीसरी वाली में क्या हुआ? की स्पीड और जादा हो गई जिसके कारण जो पानी की धार है, जो जेट है वो क्या हो गई? बीकर से सबसे दूर हो गई लेकिन एक सवाल है मेरा कि आखिर ये पानी की speed change हो क्यों रही है भाई भरा तो इस beaker में पानी ही है चीक है लेकिन फिर भी पानी की speed change हो क्यों रही है इसको देखते हैं वो इसलिए क्योंकि जो मैंने holes बनाए है ये तीनो holes अलग-अलग level पे है अलग-अलग height पे है इसको समझने के लिए मैं क्या करती हूँ कि ये जो beaker में पानी है ना इसको मैं तीन layers में divide कर देती हूँ Layer 1, Layer 2 और ये Layer 3 जो पहली पानी की jet निकली जो की कैसी थी बीकर के पास में थी याने कि उसकी speed कैसी थी उसमें पानी की कम थी वो कहां से निकली थी? Layer 1 से निकली थी जो second jet है वो कहां से निकली? पानी की layer 2 से और जो third jet है वो कहां से निकली? पानी की layer 3 से अब जो difference है ना ये इनी तीनो layers में आ रहा है difference किसका है? difference है pressure का किसका difference है भाई? difference है याँ पे pressure का कैसे? जो first layer है उसके उपर क्या कोई और दूसरी layer है पानी की या किसी और चीज़ की नहीं इसके कारण इसका pressure कैसा है इस layer का कम है जिसके कारण हमने जैसे यहाँ पे गड़ा किया, hole किया, एक छेद किया पानी वहाँ से बाहर निकला और पानी की speed कैसी रही काम रही क्यों? क्योंकि इस layer पे पानी का pressure कैसा है? कम है दूसरी layer पे आओ, दूसरी layer में आपने देखा कि पानी के उपर, यह जो second layer है इसके उपर एक और layer है पानी की, कौन सी? layer 1 वही layer 1 के उपर कोई और layer नहीं थी पानी की, लेकिन layer 2 के उपर है एक layer पानी की, कौन सी layer 1 तो इस जो second जो layer है पानी की इसमें pressure कैसा है इसमें pressure है थोड़ा जदा जिसके करण हमने क्या किया जैसे ही यहाँ पे hole किया तो इससे जो पानी बहाँ निकला इसकी speed कैसी हो गई जदा हो गई तीसरा क्या हुआ? तीसरी जो layer थी पानी की इसमें pressure था सबसे जदा क्यों? क्योंकि भई इस layer के उपर दो और layer थी पानी की पहली वाली layer के उपर कोई pressure नहीं था, कोई layer नहीं थी ठीक? तो इसके पानी की speed कैसी रही? कम रही दूसरी layer के साथ क्या हुआ? उसके उपर एक और layer थी पानी की तो उस पे pressure क्या हो गया थोड़ा सा जादा हो गया तो इस layer से जो पानी निकला उसकी speed कैसी हो गई थोड़ी जादा हो गई और तीसरी वारी layer के ओपर तो सबसे जादा pressure है क्यों क्योंकि इसके उपर layer 2 और layer 1 भी है तो layer 3 के पानी के ओपर काफी pressure है तो layer 3 से जो पानी निकला उसकी speed कैसी हो गई? सबसे जादा हो गई इसलिए उससे जो निकली पानी की धार है जो jet है वो beaker से कैसी हो गई? बहुत दूर चली गई तो यहाँ पर difference किसका आ रहा है भाई? तीनो water layers में जो pressure है ना उन pressure में problem है इधर पे pressure कम था इधर थोड़ा जादा हो गया इधर सबसे जादा हो गया high pressure हो गया इस pressure difference के कारण हुआ क्या? pressure difference के कारण जो speed है ना वो change हो गई ठीक है? इस pressure difference के कारण क्या हुआ? speed change हो गई यानि कि pressure है कम, speed कम pressure थोड़ा सा जादा तो speed थोड़ी जादा pressure बहुत जादा तो speed और जादा अब कोई चीज़ समझ में आ रही होगी अब एक काम करते हैं अब हम pressure difference से speed को calculate करेंगे कैसे? मतलब कि pressure difference से हम speed को relate करेंगे suppose अब देखो किसी भी moving cheese की क्या tendency होती है flowing cheese की higher concentration से lower concentration के region में जाना पानी कहां जाएगा बहुई बाहर ही जाएगा क्यूँ जाएगा जैसी आपने hold किया बीकर में क्योंकि बाहर पानी नहीं था तो पानी कहां जाएगा higher concentration से obviously बात है low जाएगा अब बाहर जो है पानी का प्रेशर कितना है? 0 पासकल ठीक है? हमने यहाँ पे बोला क्या? 0 पासकल है बीकर के बाहर पानी का प्रेशर समझ लो जो हमारी लेयर 1 थी लेयर 1 में हम बोलते हैं कि पानी का प्रेशर कितना है? सपोस 5 पासकल है Layer 2 में कितना है? 10 Pascal है और Layer 3 में कितना है? 15 Pascal है अब हम Pressure Difference निकालते हैं Pressure Difference किसके बीच का? अब हम इन Layers की बात नहीं करेंगे अभी तक हम क्या बोड़ रहे थे? अभी तक हम Pressure Difference की बात कर रहे थे इन तीनों Layers में अब हम क्या करते हैं? अब हम Pressure Difference की बात करते हैं बीकर के बाहर और बीकर के अंदर जो First Layer है उसका अगर हम Pressure Compare करें बाहर के साथ तो कितना है? 5 जादा है तो First Layer और बाहर बीकर के बाहर जो Pressure है उसनके बीच का Difference कितना आ जाएगा भाई? 5-0 ठीक है? 5-0 is equal to कितना हो जाएगा भाई? 5 पासकल ये क्या आया? Pressure Difference आया दूसरा Pressure Difference क्या आया? दूसरा Pressure Difference देखो 10-0 is equal to 10 पासकल और 3rd difference क्या आया? 15-0 is equal to 15 पासकल अभी तक हम Pressure को Compare कर रहे थे इन तीनों लेयर्स पे अब हम Pressure Compare कहा कर रहे हैं? बीकर के बाहर और बीकर अंदर बीकर के बाहर Pressure कितना है पानी का? 0, बीकर के अंदर कितना है? अलग-अलग लेयर्स में अलग-अलग है पहला Pressure Difference कितना आया? 5 पासकल का दूसरा कितना Pressure Difference आया? 10 पासकल का तीसरा Pressure Difference कितना आया? 15 पासकल का तीक आप देखो जब 5 पासकल प्रेशर डिफरेंस आया है तो स्पीड कैसी थी? कम थी 10 पासकल जब प्रेशर डिफरेंस आया तो स्पीड थोड़ी सी बढ़ गई जब 15 पासकल प्रेशर डिफरेंस आया तो स्पीड क्या हो गई? सबसे जादा हो गई इसका मतलब क्या? कि जैसे जैसे pressure difference बढ़ा, speed बढ़ती चली गई है ना? जैसे जैसे क्या हुआ? pressure difference बढ़ा, speed बढ़ती चली गई कैसे? सबसे नीचे वाली जो layer थी पानी की, उसके ओपर दो water layers का pressure था इसके कारण उसका pressure कितना हो गया? 15 pascal इस layer से जब पानी बाहर आया, तो पानी कहां आया? उस region में जहां पे पानी था यह नहीं, zero pressure पे था तो 15 pascal से कहां आ गया? 0 pascal पे आ गया, pressure difference कितना निकला? 15 pascal और इस time पे ज़रा पानी की speed देखो कितनी जादा है? jet देखो बिलकुल container के जो है ना बहुत दूर चली गए container से तो इस पूरी चीज से हम क्या conclude कर सकते हैं? इस पूरी चीज से हम conclude यह कर सकते हैं भाई कि अगर pressure difference जादा है तो speed बढ़ जाएगी पानी की flow की speed क्या हो गई? बढ़ गई ठीक है? सेम केस कहा follow होता है भाई? सेम केस follow होता है जो हवा चलती वगएरा रहती है ठीक है? जब हवा चलती है तो क्या होता है भाई? हवा जब चलती है तो आपको पता है हवा कैसे चलेगी जब एक ऐसा रीजन हवा का जहां पर प्रेशर कैसा है जादा है वो कहां जाती है उस रीजन पर जाती है जहां पर उसका प्रेशर कैसा है कम है तो हवा का मूप करेगी high pressure से low pressure region पे जिस current क्या होता है? हवा चल जाती है अब अगर ये pressure difference क्या हो गया? जाधा हो गया अभी अभी मैंने आख को पताया है कि जब pressure difference जाधा होता है तो क्या होता है? speed बढ़ जाती है हवा कैसे चलेगी? हवा जो है air high pressure to low pressure region जाएगी और अगर ये pressure difference क्या हो गया? बहुत जाधा हो गया तो क्या होगा? हवा तेजी से चलने लगेगी यहाँ पे आपको एक GIF दिख रहा होगा, वीडियो दिख रहा होगा जहाँ पे हम एक beaker से दूसरे beaker में जो है fluid जा रहा है अब अगर मैंने इसकी height थोड़ी और बढ़ा दी तो क्या होगा? पानी fluid तेजी से दूसरे beaker में जाएगा क्यों? क्योंकि height difference बढ़ जाएगा यानि कि difference जाधा तो speed जाधा इसको बार-बार repeat करो मेरे साथ difference जाधा तो speed जाधा difference जाधा तो speed जाधा अब एक काम करते हैं जो हमने पानी का flow देखा दाना हम क्या पढ़ रहे हैं? electricity पढ़ रहे हैं तो electricity के terms में समझते हैं जो हम यहाँ पे पानी के flow की बात कर रहे थे अब उस पानी की जगा हम क्या लिख देते हैं? हम क्या बात कर रहे थे यहाँ पे हम बात कर रहे थे flow of water की ठीक है? flow of water की बात कर रहे थे तो एक काम करते हैं यहाँ पे अब हम flow of water नहीं लेंगे यहाँ पे हम लेंगे क्या flow of current ठीक है? क्या लेंगे यहां पे हम flow of current लेंगे और जो हम pressure की बात कर रहे थे pressure difference की वो pressure difference कहा होगा अब इस case में pressure difference जो होगा वो अब क्या कहलाएगा भई यहां पे वो कहलाएगा अब potential difference समझें मैंने आपको कहा था कि अभी भूल जाओ कि हमें क्या पढ़ना है अभी focus करो इस चीज पे जो मैंने समझाने कि आपको कोशिश करिए अगर यह चीज समझ में आ गई होगी तो यह जो relation है ना यह तो आपको बिल्कुल 15 seconds के अंदर समझ में आ गया होगा ठीक है जो अभी तक हम बात कर रहे थे पानी के flow की अब उसे हम water की जगा क्या लिख देते हैं वापे हम flow of current और जो यहाँ पर pressure difference की हम बात कर रहे थे पानी के pressure के difference की उसकी जगा हम लिख देते हैं क्या potential difference क्या relation पढ़ा था जब pressure difference जादा होता है तो पानी का flow बढ़ जाता है यानि की speed बढ़ जाती है पानी की और अगर मैं इसको electricity के टांस में बोलूं तो कि अगर potential difference जादा है तो current का flow क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा ठीक है जैसे की यहाँ पर pressure difference जादा था तो पानी का flow बढ़ गया था speed बढ़ गई थी तीन अलग अलग type की jets आपको देखने को मिल रही थी अब हमने electricity हम पढ़ रहे हैं तो हमने pressure difference की जगा potential difference लिख दिया flow of water की जगा हमने flow of current लिख दिया हमने क्या देखा कि अगर potential difference जादा है तो current का flow भी क्या हो जाएगा increase हो जाएगा ठीक है potential difference अगर जादा है तो current का flow भी क्या हो जाएगा increase हो जाएगा ठीक है यह चीज सबसे पहले हमने discover नहीं करी थी ठीक है ना आपने ना मैंने ना मेरी teacher ने यह सबसे पहले चीज किसने discover करी थी भाई यह सबसे पहले discover करी थी एक German physicist थे जिनका नाम था George Ohms ठीक है यह चीज सबसे पहले इन्होंने discover करी थी notice करी थी observe किया था और इसी लिए इन्होंने क्या किया इन्होंने एक relation दे दिया potential electric potential difference and current के बीच का और यह जो relation है जो अभी हमने पढ़ा हमने observe किया इसी को उन्होंने क्या नाम दे दिया बही Ohms law दे दिया क्योंकि इन्हें discover किया था बही सही बात है जो चीज जो discover करता है उसकी उपर उसका हक हो जाता है Ohm जी ने सबसे पहले जो है ना वो क्या किया था discover किया था इसलिए उन्होंने एक Ohm's law दे दिया, जो कि क्या बताता है भाई? It gives a relationship between current I flowing in a metallic wire and potential difference V across its terminal. भाई क्या बोलता है according to Ohm's law? The electric current flowing through a conductor is directly proportional to the potential difference applied across its ends providing the physical condition such as temperature remains constant. यह जो line है ना, providing the physical condition such as temperature remains constant या unchanged यह बहुत जरूरी है. इस line पर ही based एक limitation भी आती है Ohm's law की. तो सबसे पहले तो Ohm's law समझो, limitation भी समझ में आ जाएगी. ठीक है, Ohm's law जो होता है? कि भाई, जो electric current का जो flow होगा through a conductor, वो किसके directly proportional होगा? तो भाई, potential difference के applied across its ends. यानि कि I is inversely proportional to V. I is inversely proportional to V. यह किसने बोला था? यह बोला गया था भाई, हमसे Ohm's law में. ठीक है? तो हमसे पहले किसी और ने से discover कर लिया, George Ohm ने discover कर लिया. इसलिए उन्होंने एक Ohm's law दे दिया. अब काई बार क्या होता है ना? कि वैसे देखा जाए तो I is directly proportional to V और V is directly proportional to I. यह ऐसे लिखा रहता है. लेकिन अगर टेक्निकली देखा जाए, तो यह वाला जो proportional है ना, जो relation है वो घलत है. क्यों? त्योंकि अभी तक हमने पढ़ा कि potential difference पे current का flow depend कर रहा था. अगर potential difference जादा है, तो current जादा हो जाएगा, current का flow जादा होगा. अगर potential difference कम है, तो current का flow क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा. लेकिन इस relation के according क्या चीज़े हमें दिखाई दे रही है? कि potential difference depend कर रहा है current के flow पे. यानि कि अगर current का flow जादा है तो potential जादा है potential difference जादा है अगर current का flow कम है तो potential difference कम है ऐसा हो रहा है क्या? नहीं, हो क्या रहा है? current depend कर रहा है किस पे? potential difference विए अगर potential difference जादा तो मैं जादा अगर potential difference कम तो मैं भी कम तो देखा चाहे तो ये वाला relation जो है ना गलत है आपको लिखना कुछ इसी तरीके से चाहिए लेकिन खेर कोई बात नहीं कई बार किताबों में भी ये दिया रहता है ठीके? तो concept आपको समझ में आना चाहिए बाकी तो हम कर लेंगे खुद ठीके? फिर इसके बाद में इफ V is the potential difference applied across the ends of the conductor through which the current I flows then according to Ohm's law I is directly proportional to V अब क्या करेंगे? ये जो proportionality constant है ना इसे हम क्या कर देंगे? हटा देंगे ये जो proportionality का sign है वो हम अटा देंगे कैसे हटाएंगे? तो एक constant लगाना पड़ेगा constant क्या कहलाता है भई? आर कहलाता है आर बतला क्या? resistance resistance के उपर हम और थोड़ी चार्चा करेंगे और थोड़ा उसको discuss करेंगे लेकिन इस stage पे अभी मैं आपको बता देती हूँ कि अगर I proportional है कि इसके V के और अगर इस proportionality के sign को हम में अटाने तो हम यहाँ पे क्या लगा देंगे I is equal to कितना हो जाएगा भई? V by R ठीक है? यानि कि आप इसे क्या लिख सकते हो? आप इसे लिख सकते हो V is equal to I into R यह R कहां से आया? proportionality sign हम में हटाया है न? इसकी जगा क्या आगया? R आगया R क्या होता है? रजिस्टेंस होता है रजिस्टेंस मतलब क्या? कि current को किसी भी चीज को रोकना है न? रजिस्टेंस मतलब क्या? किसी भी चीज को रोकना तो भाई यहाँ पे रुकेगा क्या? रुकेगा वो जो flow हो रहा है कौन flow हो रहा है? current flow हो रहा है तो resistance क्या होता है भाई, resistance को हम बोलते हैं कि basically यह tendency होती है किसी भी चीज की current के flow को रोकने की, ठीक है, resistance क्या होता है, यह tendency होती है किसी भी चीज की current के flow को रोकने की, ठीक है, from the above formula it is clear that the current is inversely proportional to the resistance, आप score कैसे लिख सकते हो, आप इसे लिख सकते हो, I is equals to V by R, ठीक, तो यहाँ पर में क्या दिखाई दे रहा है कि current किसके inversely proportional है, resistance के inversely proportional है, if resistance is doubled, then current gets half, क्योंकि inverse proportion है, अगर क्या हुआ, resistance double कर दिया, तो current क्या हो जाएगा, half हो जाएगा, और अगर resistance हाफ कर दिया, तो current क्या हो जाएगा, जादा हो जाएगा, ठीक है, यह सब किसने बताया था भई, यह आया था सब कुछ, ohms law से, आगे क्या है, बस ohms law के बारे में, यह basic कहानी थी, यह basic चीज थी, जो मुझे आगको बतानी थी, कि ohms law होता क्या है, ohms law हमें यह कहता है, कि जो potential difference है, उसका एक relation होता है current के साथ, अगर potential difference जादा है, तो current क्या हो जाएगा, जादा हो जाएगा, अगर हम बोलते हैं कि potential difference कम है, तो current क्या हो जाएगा, अगर potential difference क्या है, कम है, तो current कम, जादा है, तो current भी जादा, यानि कि I किस पर depend कर रहा है भाई, I depend करता है हमारा potential difference पे, अब एक काम करते हैं, यह current और जो potential difference है ना, इसके बीच में graph plot करने की कोशिश करते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, VI graph का मतलब क्या होता है, potential difference और current के बीच का एक graph, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, X axis में ले लेते हैं, हम current और Y axis पे ले लेते हैं, क्या हम potential difference, हमने क्या relation देखा है भाई, कि I जो है, वो directly proportional होता है, किस पे, potential पे, potential difference पे, तो इसका graph कैसे बनेगा भाई, इसका graph होगा, एक straight line graph, क्यों, क्योंकि यह direct proportionality वाला relation है, current directly proportional हो रहा था, किस के उपर, current के उपर, छीक है, इसलिए जो graph आपको मिलेगा, वो कैसा होगा, एक straight line graph होगा, तो इस V I graph में, अगर आपको क्या पता करना है, भाई, resistance पता करना है, क्योंकि यह relation अकेले ऐसा थोड़ी ना आता है, relation क्या होता है, relation होता है, V is equals to I into R, तो जो आपको current है, वो कहा मिल रहा है, X axis पे मिल रहा है, चीक है, potential difference आपको कहा दिख रहा है, Y axis पे मिल रहा है, तो भाई, resistance कहा मिलेगा, resistance आपको मिलेगा, इस slope में, तो अगर आपको V I graph में, resistance क्या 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 क् स्ट्रेट लाइन ग्राफ होगा अब बार ही आ जाती है किसकी ओम्स लॉक की लिमिटेशन की तो भाई ज्यादा लिमिटेशन नहीं है आपके लेवल पर बस दो ही है कि the temperature and physical state of the material has to remain constant मैंना आपको बताए था कि ओम्स लॉक की definition में जो physical conditions है उनको constant रखने के लिए बोला गया है unchanged रखने की बात बोली गई है ठीक है ऐसा क्यों क्यों कि अगर temperature change हुआ ना तो current बढ़ जाएगा अभी हम क्या बढ़ ओम्स लॉन ने हमें बताया क्या था ओम्स लॉन ने हमको basically potential difference और current की बीच में temperature constant नहीं रखा गया तो ग़रबर हो जाएगी कैसे गरबर हो जाएगी क्यों कि भाई temperature जादा होगा मतलब जादा heat जादा heat मतलब क्या कि item जो है क्या करेंगे उस heat को absorb करेंगे heat को absorb करेंगे तो क्या होगा शांत नहीं बैटेंगे वो वो क्या करनेगे वो उचलने लगेंगे ठीक है अब atoms की साथ क्या दिक्कत होती है atoms तो आपस में क्या होते हैं bonded होते हैं तो atoms क्या करेंगे बस अपनी जगा पे vibrate कर पाते हैं ठीक है लेकिन उनके अंदर बैठे होंगे न जो electrons वो क्या कर जाएंगे वो हो जाएंगे excited वो निकल जाएंगे atom के बाहर atom के बाहर निकल गए तो क्या होगा वो अब current के flow में participate करेंगे क्यों क्योंकि जब electrons flow होते हैं conductor में तो वहाँ पे electricity आ जाती है तो अगर temperature हो गया जादा conductor में heat हो गई क्या heat जादा मतलब क्या कि जादा heat absorb कर ली कि कौन atoms, atoms excited हो जाएंगे वो अपने जगा पे vibrate करने लगेंगे उनके अंदर जो electrons होंगे वो भी excited हो जाएंगे atom के बाहर निकल आएंगे और flow करने लगेंगे जितने जादा number of electrons का flow उतना जादा क्या current क्योंकि current कहां से आ रहा था electrons के flow से ही आ रहा था और अगर number of electrons जादा flow करने लगेंगे मतलब क्या होगा current है वो भी क्या होने लगेगा बढ़ जाएगा लेकिन जो ohms law है उसके according क्या होता है कि current सिर्फ और सिर्फ डिपेंडेंट होता है किस चीज़ पे जो electrical potential difference है सिर्फ और सिर्फ उस पे किसी और चीज़ पे नहीं इसलिए ohms law में बोला गया था कि जो बाकी की physical conditions है temperature वगेरा और जो state होता है material का वो कैसा होना चाहिए unchanged होना चाहिए वो constant रहना चाहिए अगर वो change हुआ तो भाई ohms law की तो validity खादम है ना क्योंकि ohms law बोल रहा था कि अगर temperature constant है तभी current किसके directly proportional होगा potential difference के लेकर अगर temperature change होगा temperature बढ़ गया तो क्या होगा current का flow बढ़ जाएगा तो फिर जो relation आ रहा था potential difference और current के बीच का वो valid नहीं रह जाएगा ठीक है तो यह first limitation होगी second limitation बोलती है कि ohms law एक universal law नहीं जैसे कि हम gravitational law के लिए बोलते थे कि वो एक universal law है ohms law नहीं होता क्योंकि बढ़ ऐसी कोई भी idle चीज नहीं होती जहांपे हम बोले कि electricity जिससे pass हो रही हो और उसका temperature भी कैसा हो रहा है constant रह रहा है आप laptop यूज करते हो laptop यूज करोगे तो आप देखोगे थोड़ी तेरे बाद वो गरम हो जाता है दूसरा laptop ले लो वो गरम नहीं होता इसका मतलब यहीं नहीं कि जो गरम नहीं हो रहा उसमें temperature नहीं बढ़ रहा temperature उसका बढ़ रहा है लेकिन जो cooling effect वगरा जो है दूसरे laptop को वो काफी अच्छा है इसलिए आपको वो heat फील नहीं हो रही लेकिन जो पहला वाला laptop है उसमें heat produce हो जाती है क्यों? क्योंकि electricity उसमें बहर रही है flow कर रही है तो जहाँ electricity होगी वहाँ heat होगी heat मतलब क्या? temperature तो ऐसी कोई भी चीज़ें नहीं होती है कोई भी ऐसी idle चीज़ नहीं है जहाँ पे हम बोलें कि अगर current flow हो रहा है तो temperature चेंज नहीं होगा temperature तो definitely चेंज होगा इसलिए यह क्या है? एक universal law नहीं है I hope यह चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी आज के session के लिए बस इतना ही ohm's law बस इतना ही था next session में हम कुछ numerical solve करेंगे electric potential पे based और ohm's law पे based तो मेलेंगे हम अपने next session में तब तक आप क्या करेंगे? हमारी जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर लेना आपको सभी chapters के video lectures मिले वाले हैं playlist में साथ ही साथ वहापे आपको सभी topics के होंगे notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetic brains thank you for watching hello everyone, इस session में हम पढ़ने वाले हैं दो चीज़े पहले topic क्या होगा? हमें देखना होगा कि current के flow का direction क्या होता है और दूसरी चीज़ अभी तक हमने जो भी potential difference से related जो भी बाते पढ़ी है ना उसको अब हम apply करेंगे questions में याने कि potential difference पे based कुछ करेंगे numericals solve. वही current के बारे में वैसे तो हमने काफी सारी चीज़े पढ़ ली है कि current अगर होता है तो क्यों होता है? Charges के flow के कारण होता है और अगर हम उसको हम specify करना चाहें तो free electrons के flow के कारण होता है current का relation क्या होता है? potential difference के साथ हमने वो भी देख लिया कि अगर potential difference जादा है तो current जादा potential difference कम है तो current भी कम है इत्ती सारी चीज़ें हमने अभी तक पढ़ ली है लेकिन एक जरूरी चीज़ तो हमने मिस कर दी क्या है वो चीज़? कि current के flow का direction क्या है? कि किस direction में, circuit में current flow होता है ये अभी तक हमने नहीं देखा है तो एक काम करते हैं इस session में सबसे पहले तो हम वो देखेंगे दूसरी चीज़ क्या? जो potential difference पर बेज हमें कुछ numerical करने होंगे solve ताकि आपको formula apply करना आ जाए ठीक है? तो आज के इस session का मैंने target fix कर दिया है set कर दिया है कि आज हमें पता करना है कि current के flow का direction क्या है और numerical solve कर देने है तो जब target fix है तो देरी के इस बात की? तो चली start करते है हम आज का lecture so this is विभूती खरे welcome to magnet brains जोहां पर आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost यानि कि magnet brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की आप package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुँचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज कही हमारा session जिसमें हम start करेंगे सबसे पहले current के flow के direction के साथ देखो सबसे पहले तो battery का symbol आप समझ लो ठीक है battery आप सबने जरूर देखी होगी उस battery का symbol जब हम एक circuit बनाते हैं न तो उसका symbol क्या होता है भई उसका symbol होता है कुछ ये ठीक है मैं इसको और highlight कर देती हूँ उसका symbol क्या होता है ये एक बड़ी डंडी और एक छोटी डंडी ठीक है जो बड़ी डंडी है वो क्या होती है battery का positive terminal होती है और जो छोटी डंडी है वो क्या होता है battery का एक negative terminal होता है battery में आपको पता होगा एक positive और एक negative terminal होता है जब हम एक circuit draw करते हैं तो battery को कैसे बनाएंगे अब अगर में आपको बोलू कि current के बारे में हमने क्या पड़ा है कि जब free electron flow होते हैं तो हम बोलते हैं कि वहाँ पे electric current आ जाता है अब देखा जाए तो electrons कुद कैसे होते हैं electrons को होते है negatively charged तो electrons को flow कहा होना चाहिए electrons को होना चाहिए basically battery का जो negative terminal होता है यहाँ होना चाहिए electrons को ठीक है? और जब उनकी flow की बारी आएगी तो कहां से flow होना चाहिए? negative to positive जाना चाहिए है ना? electrons खुद कैसे? negatively charged है तो उनको होना कहां चाहिए? बैटरी की negative terminal में होना चाहिए और जब वो flow करेंगे तब electric current फिडियो होगा flow करेंगे कहां से कहां? बैटरी के positive terminal से negative terminal में याने की जो electrons की flow का direction है उसके opposite current की flow का direction हम बोलते हैं ऐसा कैसे possible है भई जब हम electric current के लिए बोलते हैं कि यह produced कब होता है जब electrons flow करना शुरू करते हैं जब जैसे फ्री electrons क्या करेंगे flow करेंगे electric current आ जाएगा circuit में लेकिन यह क्या बात हुई electrons बह रहे हैं कहां Electrons flow हो रहे है Negative से Positive Dominal पे और Current कहां जा रहा है Current Positive to Negative जा रहा है ऐसी कैसे Possible है तो दर ऐसल बात क्या है na Actual जो flow है current का वो Negative to Positive ही होता है ठीक है Actual जो flow है current का वो Negative to Positive होता है दर ऐसल पहले की जमाने में क्या होता है बहुत पहले जब Electrons discovery नहीं हुए थे सिर्फ protons आये थे ठीक है उस पहले की जमाने में क्या हुआ था कि हमको बताया गया था कि भाई यह रहाँ nucleus और nucleus के अंदर क्या होते है protons होते है electrons के बारे में कुछ भी बात नहीं की गई थी क्योंकि electrons उस समय तक discover हुए नहीं थे हम इसे इतना पता था कि atom के पास क्या होते है protons कैजे होते है फिर क्या हुआ लेकिन उस टाइम तक current की discovery हो चुकी थी तो protons थे और current था तो लोगों ने क्या समझा साइंटिस्स ने क्या समझा कि current का जो flow होता है न वो charges के कारण होता है लेकिन charge केवल proton आया था positive charge आया था उस समय तक तो इसलिए क्या बोला गया कि current का flow किसकी वज़े से होता है protons की वज़े से होता है यह हमको यह बहुत पहले से पता चल गया था कि current कैसे flow होगा charges के flow के कारण होगा लेकिन उस समय तक किवल एक ही टाइप का charge existence में आया था positive charge आया था positive charge किसके पास होता है proton के पास होता है तो लोगों ने scientist को ऐसा क्या लगा कि current का flow क्यूं हो रहा है protons के कारण हो रहा है protons के खुद के पास क्या होता है एक positive charge होता है ठीक है और उसको कहा होना चाहिए उसे होना चाहिए battery के positive terminal पे और जब वो flow करेगा तो कहां से जाएगा positive to negative terminal जाएगा इसलिए हमने बोल दिया हमने नहीं उस जमाने के scientist ने बोल दिया कि current कहां flow होगा positive to negative terminal जाएगा battery के लेकिन क्या हुआ बहुत बात में जाकर के electrons की discovery हुई और तब पता चला कि भाई साथ यह जो electric current है ना यह charges के flow के कारण तो हो रहा है लेकिन charge कौन से negative charge याने कि electrons के flow के कारण electricity आ रही है किसी भी चीज़ के अंदर conductor के अंदर तो लोगों ने बोला कि अभी तक जो हमने concept पढ़ा था वो तो मतलब पूरे गड़बड हो गया हमने बढ़ा था कि positive charge के flow के कारण electric current होता है और electric current का direction क्या हो जाएगा उसकी flow का positive to negative terminal हो जाएगा लेकिन अब आप बोर्डरों कि भाईया, positive charge के नहीं, negative charges के flow के करण electricity होती है, electron के flow के करण electricity होती है, electron कहाँ flow करता है, negative to positive terminal flow करता है, इसका मतलब क्या, कि current का direction भी क्या होना चाहिए, negative to positive terminal होना चाहिए, सारे concept कलत हो गए, अब क्या करें, फिर कुछ होश्यार लोगों ने बोला कि अरे, इतनी tension क्यों लेनी है, भाई, अपना current है क्या, अपना current है एक scalar quantity, भाई, vector quantities क्या होती है, उनको जर्वत होती है, direction की, magnitude की, लेकिन हमारा बिचारों, जो current है, वो तो बहुत simple सा, छोटा सा, प्यारा सा, बच्चा, बहुत सीधा सा, उसे तो direction से मतलब भी नहीं है, त conventionally हमने क्या पड़ा है अभी तक कि current का flow का direction क्या होता है, positive terminal to negative terminal होता है, वो तो अभी आप में discover कर ले कि बहुत है, तो देखा जाए, actual flow, actual direction क्या होना चाहिए, current के flow का negative to positive terminal होना चाहिए, यह तो अभी अभी आप में discover क्या है, कोई बात नहीं, आपने इस चीज को लेकर के, काफी सारे concepts बना लिये थे, कि current का flow का direction वो कैसा होता है, positive to negative terminal, इस चीज को लेकर कि आपने already बहुत सारे concepts बना लिये थे, तो एक काम करो, उन concepts को बिगाड़ो मन, उनको रहने दो, क्यों, क्योंकि current को मतलब ही नहीं है, direction से, हमने decide कर दिया, current के लिए कि तुम positive to negative terminal जाओगे current ने माल लिया, ठीक, लेकिन electrons का flow का direction क्या होता है, opposite होता है, electrons कहा move करते हैं, electrons move करते हैं, negative to positive terminal, योगि electrons खुद कैसे होते हैं, negative होते हैं, तो उनको कहा होना चाहिए, battery के, negative terminal में होना चाहिए, और जब वो flow करेंगे, तो कहा जाएंगे, negative to positive, तो इसे हम कहते हैं, conventional current, और इस से हम कहते हैं electron current, टके, काईदे से होना क्या चाहिए, काईदेसे हमें, इस तरह से imagine करना चाहिए, कि हमारा, जो electron है, वो क्या है, rail Vanye car engine है, और जो हमारे पास current है वो क्या होंगे वो भई train के डब्बे होने चाहिए जहां जहां इंजिन जाएगा वहां वहां train के डब्बे जाएंगे लेकिन क्या हुआ थोड़े से concepts जो ना गड़ बड़ हो गए क्योंकि discovery में time बहुत लग गया ना electrons की तब तक हमने क्या सोच लिया था कि current कैसे flow होता है positive charge के कारण होता है positive charge कहां से कहां flow होगा positive to negative terminal यानि कि electron जो current है उसका direction भी positive to negative terminal होगा लेकिन electrons की जो discovery है वो बाद में हुई इसलिए बोल दिया गया कि कोई जरुवत नहीं है ते tension लेने की कोई जरुवत नहीं है लोट लेने की जो अभी तक तुम current का direction बान रहे थे जिसके उपर तुमने काफी concepts बना लिये थे उसको वही रहने दो positive to negative terminal और electrons के तुमने अभी अभी discovery करी है उसके flow के direction की वो नहीं की नहीं रहने दो तो इसलिए हम बोलते हैं कि जो current का flow का direction है न वो electrons के flow के direction के opposite होता है actual तो यही होता है engine और train के डबबे जहां जहां electrons उसके पीछे पीछे current लेकिन conventionally हम यही मान की चलते हैं कि current कैसे flow होगा positive to negative electrons को जाने दो negative to positive current कहां जाएगा positive to negative ठीक है इस चीज को हमेशा ध्यान रखना ये तो मैंने आपको बता दिया कि actual current तो यह होता है है ना rail guard और उसके डबबे होते हैं जो क्या बोलते हैं engine और रिलकड़ी के डबबे होते हैं current और electrons पर कोई नहीं जो हमारी NCRT में लिखा है हम वही मानेंगे क्या लिखा है NCRT में ना सिर्फ NCRT में कहीं भी देख लो भईया electrons से कहाँ flow करेंगे negative to positive current कहाँ flow करेगा positive to negative terminal of battery ठीक है I hope अब आपको current के flow के direction में कोई भी doubt नहीं होगा अब अगर आपको ये clear है तो एक काम करते हैं हम फटा फट से आ जाते हैं हमारे numerical section में जहां पर हम solve करेंगे potential difference पर based कुछ numerical वही potential difference मैंने आपको बताया था potential का formula जो होता है वही potential difference का formula होगा है ना क्या होता है potential का formula work done divided by charge चीक क्या है आपर first question how much work is done in moving a charge of 3 coulombs across 2 points having a potential difference 15 volt याने कि आपर हमको क्या दिया गया है potential difference हमको दिया गया है ठीक है 3 coulom charge हमको दिया गया है निकाला क्या है work done निकाला है बड़ा असान सवाल है क्या करेंगे V into Q कर देंगे जिससे आ जाएगा work done V क्या है भई V दिया गया हमको 15 volts और charge कितना दिया गया है 3 coulombs 15 dries आ कितना होता है 45 होता है तो ये कितना आ जाएगा 45 क्या है ये ये joules है बिना SI unit के कोई भी quantity नहीं लिखना marks कर जाएंगे आसान सा बाता simple formula था potential difference का potential का क्या होता है work done upon charge potential difference हमसे दिया गया था given था हमसे work done पूचा था तो हमने क्या किया V into Q कर दिया V into Q मतलब की 15 into 3 that is 45 joules ये क्या आ जाएगा अपना work done आ जाएगा ठीक I hope ये वाला सवाल आपको समझ में आ गया होगा easy था है ना अब अगर आपको इसका screenshot लेना है तो आप ले लो मैं हो जाती हूं screen के बाहर और आप इसका screenshot लोगे on the count of 5 ठीक है so 5, 4, 3, 2 and 1 I hope आपने उसका screenshot ले लिया होगा उसा answer का अब हम बात करते हैं second question की calculate the potential difference between two terminals of a battery if 100 joules of work is required to transfer the charge of 20 coulomb from one terminal of the battery to the other अब यहाँ पे हमसे potential difference पे सवाल किया गया है work done हमको पताया यहाँ कितना कर रहा है 100 joules work done हो रहा है कब जब 20 coulomb के charge को आप battery के एक terminal से दूसरी terminal तक लेके जा रहे हो तो यहाँ पे आपको potential difference पूछा गया है work done कितना दिया गया है यहाँ पे 100 joules दिया गया है और charge की value कितनी दी गई है charge है अपना 20 coulomb का ठीक है formula याद होना चाहिए formula क्या है V is equals to W upon Q W क्या है भाई W है 100 Q कितना दिया गया है 20 तो यह हो जाएगा 5 जा तो 5 वोल्ट आ जाएगा potential difference between two points of the battery है ना बैट्री के दो टर्मिनल्स के वीच में potential difference कितना होगा 5 वोल्ट का होगा कैसे simple दाना potential difference निकालना पूछा था work done हमको given था charge हमको given था तो हमने formula ही तो लगाया formula में values put कर दी है ठीक है बिल्कु भी tricky question नहीं था अब अगर आपको इस question का answer का लेना हो screenshot तो फटा-फट से ले लो मैं आ जाती हूँ screen के बाहर और आप इसका screenshot लोगे on the count of 5 so 5, 4, 3, 2 and 1 I hope ले लिया होगा आपने screenshot और आज के इस session का last question है ये how much work is done in moving a charge of 20 sorry 2 coulombs from a point of 118 volt to a point at 128 volt अब यहाँ पे हमें सबसे पहले पूछा गया है क्या work done, ठीक है how much work is done, work done पूछा गया है charge कितना दिया गया है भाई charge हमको यहाँ पे given है 2 coulombs का, लेकिन यहाँ पे एक चीज नहीं given है, क्या नहीं given है यहाँ पे हमको potential difference नहीं दिया लेकिन कोई बात नहीं potential difference नहीं दिया है लेकिन 2 points पे अलग-अलग potential तो दिये गया है एक point पे कितना है 118 volts और दूसरे पे कितना है 128 volts तो क्या करेंगे potential difference कैसे निकालते हैं भाई दो different points पे जो दो different potentials होते है उनको subtract कर दो तो क्या आता है उन दोनों points के बीच का potential difference आ जाता है तो अगर हमे potential difference निकालना है तो हम क्या करेंगे VA-Vb कर देंगे यादना potential difference का formula ठीक है तो V एक कितना है भई, V है 128-118, यह कितना जाएगा, 00, यह 1, यह 0, यानि कि potential difference कितना आ गया, potential difference आ गया, 10 volts, अब तो आसान है न सवाल, अब तो आपको potential difference given है, हमने निकाल लिया है, और charge भी आपको given है, निकालना क्या है, work done निकालना है, तो V is equal to कितना होता है, V is equal to work done upon Q, V क कितना निकाला, 10, और charge कितना given है, charge given है, तो तो work done कितना आ जाएगा, भई, work done आ जाएगा, आपका 20 joules, है न, work done कितना आ गया, 20 joules, यह भी आसान था सवाल, इसमें बस potential difference आपको नहीं दिया गया था, potential difference आपको निकालना था, कैसे निकाला आपने, दो अलग अलग points पे, ज 10 volts, 10 volts क्या है, potential difference है, अब जब आपको potential difference आ गया है, तो इसको potential difference की formula में put कर दो values, तो work done आ जाएगा, कितना, 20 joules, I hope यह वाल सवाल भी आपको समझ में आया होगा, काफी easy सवाल था, ठीक है, अब अगर आपको लेना है, इसका एक screenshot, तो फटा फट से ले लो, on the count of 5, so 5, 4, 3, 2, and 1, I hope आज का session आपनी किया होगा, enjoy, इसमें हमने बात करी थी, इस session में कि किस तरह से current का जो flow है, उसका direction क्या होता है, हमेशा याद रखना, electrons move करते हैं, battery के negative to positive terminal में, लेकिन current कहां जाएंगे, positive to negative terminal ही जाएंगे, ठीक है, इस चीज़ को अपने दिमाग में frame कर लो, और सा साथ हमने कुछ numericals भी solve करें, तो I hope किस तरह से potential difference का formula apply होता है, questions में वह आपको समझ में आ गया होगा, सवाल अभी यहाँ पर नहीं रुके हैं, और भी सवालों का सिलसला जो है continue रहेगा, next session में हम बात करेंगे, ohms law के ओपर कुछ numericals की, तो मिलेंगे हम next session में, तब तक आप क्या करेंगे, हमारी जो official website है magnetbrains.com, उसे visit कर लेना, जहाँ पर आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं, playlist में, साथ ही साथ सभी topics के वहाँ पर होंगे, आपको notes भी available, so do visit our official website magnetbrains.com, till then keep learning with magnet brains, thank you for watching, Hello everyone, इस session में हम करने वाले हैं कुछ numericals solve, वो numericals जो की based होंगे, ohms law के उपर, previous video में, previous session में हमने देखा था ohms law, क्या होता है भाई, ohms law, relation होता है electric current और potential difference के बीच में, याने कि potential difference अगर जादा, तो current जादा, potential difference कम, तो current भी हो जाएगा कम, अब क्या करते हैं, थोड़ा सा और अपने concepts को strong करते हैं, और इसी वे based कुछ numericals solve कर लेते हैं, तो आज के session का target मैंने set कर दिया है, fix कर दिया है, कि आज के session में हमें numericals देखने हैं, तो जब targets है तो फिर देरी किस बात की, तो चली start करते हम आज का ये हमारा session, जिसमें हम बात करेंगे numericals की, तो this is विभूती करे Welcome to Magnet Brains, रहाँ पे आपको सभी chapters के video lectures में लेवाले हैं, बिल्कुल free of cost, याने कि Magnet Brains में आपको दो chapters परेंटने के बाग किसी तरह का payment करने की या package लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है, quality education, बिल्कुल free of cost, तो इसी अच्छी बात से हम start कर find the voltage, यहाँ पे हमको resistance दिया गया है, मैंने आपको ohms law में बताया था, ohms law क्या होता है भाई, एक relation बताता है electric current और potential difference के बीच का, ठीक है, जहाँ पे हम बोते हैं कि I is directly proportional to V, और अगर मुझे proportionality sign हटाना है तो मैं क्या कर दूँगी, V is equals to I into R कर दूँगी, V क्या है, potential difference, I क्य है, current है, यह resistance क्या है, R क्या है, resistance है, resistance मसलब क्या, जो electric current का flow हो रहा है, किसी भी conductor में, तो उस flow को resist करना या फिर रोकना, resistance के बारे में हम और भी बाते करेंगे हमारे upcoming sessions में, बहुत सारे factors होता हैं, जो की resistors की resistivity जो होती है, उसको affect कर देंगे, वो सब हम देखेंगे, लेकि इस stage पर आप याद रखिएगा, कि R क्या होता है, ohms law में, resistance होता है, और इसकी ऐसा unit होती है, ohms, और इसे हम इस symbol के साथ denote करते हैं, ठीक है, अब यह जो हमारा सवाल है, इस सवाल में हमको दिया गया है resistance, कितना दिया गया है resistance, 80 ohms दिया गया है, और जो current है, वो कितना दिया गया है, R given है, I given है, voltage निकालने को बोला है, voltage मतलब क्या होता है, voltage मतलब की potential difference, तो हमें यह formula बता है, V is equals to I into R, V निकालने को बोला है, I कितना given है, 0.75 into resistance कितना given है, 0, ठीक है, simple multiplication करना है, क्या हो जाएगा, 85 होता है, कितना, 40, 87 56, 56 plus 4, 60, यह हो जाएगा, एक decimal लग जाएगा, तो 0 decimal के बाहर, कितना आया, भाई अपना potential आ गया, कितना voltage कितना आ गया, 60 volts, easy था, बस हमें क्या करना था, formula में values put करनी थी, formula क्या था, V is equals to I into R, जो कि Ohm's law हमें बताता है, derive करता है, ठीक है, इस formula में हमें simple क्या करनी थी, values put करनी थी, I given था, कितना, 0.75 5 amperes, resistance कितना given था, 80 था, उनों को multiply कर दिया, तो voltage आ गया, ठीक है, अब अगर आपको इस सवाल का जो answer है, solution है, इसका screenshot लेना है, तो आप ले रो, मैं जाती हूँ स्क्रीन से बाहर, और आप इसका screenshot लोगे, on the count of 5, ओके, so 5, 4, 3, 2, and 1, I hope आपने इसका screenshot ले लिया होगा, फिल ले ले लेना, ठीक है, चलो, अब हम बात करते हैं हमारे next question की, next question क्या है, bulb of resistance, 400 ohms is connected to 220 volt, याने कि 220 volt की एक bulb से connect किया गया है, calculate the magnitude of current, याने कि इस सवाल में हमें resistance कितना दिया गया है, रसिस्टेंस दिया गया है, 400 ohms का, ठीक है, voltage, याने कि potential difference कितना given है, यापे, 220, 20 volts, और हमसे पूछा क्या है, यापे, current का magnitude पूछा है, बड़ा आसान सवाल है, दो चीजे given है, एक पूछी गई है, formula लगा दो, क्या होता है formula, V is equals to I into R, V कितना given है, 220 is equals to I कितना है, ये तो निकालना ही हमें, into R कितना given है, 400 है, तो एक काम करते हैं, इस I को निकालने के LHS में तो ये कितना हो जाएगा, 220 divided by कितना, 400 is equals to, कितना हो जाएगा, I, 2 से चला जाएगा, ये cancel out हो जाएगा, 2 1s are 2, 2 1s are 2, और ये कितना हो जाएगा, 200, एक काम करते हैं, 00 भी cancel out कर देते हैं, तो ये कितना बचा, 11 by 20 बचा, चीक है, 11 by 20, इसको हम 5, अभी 2 से ही divide करते है ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, 2 5s are 10, 0.5, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा, 10, क्या कर दो, decimal लगा दो, तो कितना आ जाएगा, इसका answer आ जाएगा, 0.55 Amp, ठीक है, क्या करा था हमने, simple हमने formulas में value put करी थी, क्या था हमाला formula, V is equals to I into R, पूछा गया था, current पूछा गया calculate हमने किया, तो कितना आ गया, 0.55 Amp, 2 से हमने बस divide किया है, ठीक है, पहले तो 00 cancel out कर देना, तो 2 2s are 1, 11 आ जाएगा, और 40 कितने टाइमस जाएगा, 20 टाइमस जाएगा, फिर से हमने 2 से ही multiply कर दिया है, divide कर दिया है, तो कितना आ जाएगा, 5.5 और नीचे कितना 10, decimal के अंद 3, 2 and 1, I hope ले लिया होगा आप से अपने स्का screen shot, चलो, अब हम बात करते हैं हमारे third question की, the current passing through a resistor in a circuit is 0.01 Amp, when the voltage across the same resistor is 5 volt, what current passes through this resistor when the voltage across it is 7.5 volt, यहाँ पे 2 cases हैं, ठीके, case 1 की अगर हम बात करें, 2 cases हैं, यह रहा अपना case 1 और यह रहा अपना case 2, ठीके, पहला case क्या है, पहला case में हमने बोला कि हमारे पास क्या है, एक resistor है, ठीके, और हमको पता है कि उस resistor के through current कितना pass हो रहा है, तो 0.01 Amp current pass हो रहा है, ठीके, और voltage कितना आ रहा है वोल्टेज आ रहा है पांच लेकिन हमें रजिस्टर की रजिस्टेंस पता नहीं है तो असान वह कैसे निकालते हैं V is equals to I into R V कितना गिवन है पहले case में पांच गिवन है ठीक है क Só Ci Sun करेंट करेंगे दूसरे केस में आपको सिर्फ और सिफ क्या दिया है वी दिया हुआ किता 7.5 और कषिटंड कब पता होगा हुगा कव आपको सब्सक्राइब था होता है रोता हैना वी गिवन है आई निकालना है जब तक और नहीं पता होगा तो आगे कैसे बढ़ोगे आर के से लिए क्विक निकाले और इंगे कि ऐसे कारें की निकाले है भई कि करेंट कितना कितना पहरा है बहरा है वोल्टेज पॉइंटion कितना रहा है potential difference पांच आ रहा है जब वी गेवन है आई गेवन है तो फिर रजिस्टेंस नी निकाल सकते क्या हम बिल्कुल निकाल सकते हैं और यह रजिस्टेंस हम दूसरे केस में यूज करेंगे क्यों क्यों क्योंकि दोनों कैसे में रजिस्टर सेमें दिख रहा है ना सेम रजिस्टर क्वेश्टन में दिया हुआ है गिवन है तो इस वाले केस में हम सबसे पहले क्या निकालते हैं रजिस्टर की रजिस्टेंस निकालते हैं और दूसरे वाले केस में उसको हम पूट कर देंगे वैल्यू ठीक है तो यह कितना आ जाएगा 5 is equals to 0.01 into R निकालने के लिए क्या करेंगे और निकालने के लिए 5 divided by 0.01 कर देंगे यह डेसिमल हटा उपर 20 आ गए याने की रजिस्टेंस कितना आ गया बही रजिस्टर का 500 ओम्स ठीक है 500 ओम्स क्या आ गया रजिस्टेंस आ गया हमारे रजिस्टर का अब इसी हां आर की जो वैल्यू है हम अपने सेवन पॉइंट इदा लिख देती हूं मैं वी कितना है वी है 7.5 divided by resistance कितना निकाला 500 ठीक है एक काम को यह डेसिमल हटा दो नीचे एक 0 आ जाएगा 5 से कट जाएगा यह 5000 ताउजन ताइम्स आ जाएगा ठीक है फिर इसके बाद में 5 बंजा 5 5 5 जा कितना हो जाएगा यह 5 5 हो जाएगा 5 5 25 हो जाएगा ठीक है फॉर्दर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा ठीक है आए आपको बात समझ में कुस इस तरीके से यह होगा हमारा पूरा question solve ठीक है कोई गड़बडी तो नहीं है इसमें सब सही है मामला दो केसिस थे यहां पे case 1 case 2 case 1 में क्या था एक resistor लगाया गया था उसके current कितना उसके through current कितना flow हो रहा था 0.01 ampere flow हो रहा था voltage कितना था voltage था 5 volt अब same resistor को उठाया गया है लेकिन इस बार voltage change हो गया कितना हो गया 7.5 हो गया है हमसे current पूछा गया है दूसरे case में current अब तभी निकाल पाओगे जब आपको resistance पता होगा resistance कैसे निकालोगे पहले वाले case से क्यों क्योंकि दोनों cases में resistors क्या है same है तो कैसे निकालोगे V is equal to I into R V given है कितना 5 I कितना given था 0.01 0.01 ampere resistance कितना निकल गया आपका 500 ohms निकल गया ठीक है resistance को आपने दूसरे वाले case में put कर दिया formula में तो V is equal to I into R I nिकाला था V कितना निकाला है अब ही हमने V given था हमको 7.5 उसको आप divide कर दो के resistance के साथ resistance कितना है 500 ohms तो आपका answer इतना ठीक है इसको मैं और solve कर दी तो कितना हो जाएगा ये 0.015 क्या है ये amperes ठीक है current कितना आया 0.015 amperes ठीक है I hope इसमें कोई doubt नहीं होगा फटा-फट से आप इसका ले लो एक screenshot on the count of 5 okay so 5 4 3 2 and 1 I hope आपने इसका ले लिया होगा screenshot अब हम बढ़ते हैं हमारे आज के इस session के last question पे ये क्या है find the work done in moving a charge of 10 coulombs through a resistance of 20 ohms in 10 seconds time interval भाई यहापे हमको दिया क्या क्या यहापे हमको चार्ज गिवन है कितना दस कूलम का ताइम इंटर्विल दिया गया है फोरा चेंज कितना दिया गया है 10 सेकेंड्स का दिया गया है और इसके बाद में हमें रजिस्टेंस गिवन है कितना 2 ओम्स का पूछा गया है, पूछा गया है, हमसे work done यह सवाल थोड़ा सा लग है, करके देखते हैं Q given है, T given है, R given है, पूछा क्या है, work done हमसे पूछा गया है ठीक है, potential difference का formula याद है, क्या होता है electric potential is equal to work done upon charge, ठीक है अब यहाँ पे हमें potential तो नहीं given है, इसकी जगह क्या given है, R given है तो एक काम करता है, हमें potential और R की बीच का relation पता है क्या होता है, V is equal to I into R, एक काम करते हैं, इस formula को हम यहाँ लिख देते हैं मतलब कि V की जगह हम लिख देंगे, I into R is equal to work done upon charge ठीक है, लेकर आप एक और समस्या है, समस्या यह है, कि यह जो I है ना current, वो भी नहीं दिया इस अवाल में मतलब ना V दिया है ना I दिया है, अब क्या करें, एक और relation आपने पड़ा होगा क्या पड़ा था आपने, जरा यात करो, current is equal to कितना होता है, Q by T current is equal to कितना, Q by T, तो एक काम करते हैं, I की जगा हम क्या रख देंगे, Q by T into R is equal to work done, अब यह जो वाला Q है, इसको भी हम कहां ले आते हैं, LHS में ले आते हैं Q क्योंकि हमें work done calculate करना है ना, अब क्या आ जाएगा भाई, अब आ जाएगा अपना अब Q into Q into R divided by T, यह आ जाएगा क्या work done, क्या अब हमारे पास सारी values present है, Q हमारे पास है 10 कूलम, R कितना है, 2 ohms है, और time कितना given है, 10 seconds, अब सारी values है, हमारे पास फटा-फट से रख दो तो 10 into 10 into 2 divided by, कितना हो जाएगा भाई, चार्ज है यह और time भी, ठीक है, तो यह कितना हो जाएगा, यह 0 से 0 cancel out हो गया 20 joules क्या हो जाएगा आपका work done, ठीक है, बहुत सारी चीज़े इसमें नहीं given थी, लेकिन कुछ चीज़े given भी थी, जो चीज़े given थी, उसी से हमने work done निकाल लिया पूछा क्या था भाई, work done पूछा था हमसे, charge given था, time given था, resistance given था, हमने कौन सा formula लगाया, potential जो हमें work done का formula आता है, क्या होता है work done का formula, v is equal to potential is equal to work done upon q, लेकिन potential तो given ही नहीं है, तो एक काम करते हैं, potential का formula लगा देते हैं, क्या, v is equal to i into r, लेकिन अब एक और समस्या है, i नह तो हमने q by t को यहां लगा दिया, नीचे वाला जो q था, rHS पर जो q था, उसको हम उपर लेकर आ गया, तो अब हमारे पास formula क्या बतना, q into q into r by t, q given है, r given है, t given है, फटा फट से हमने क्या किया, formulas में value put कर दी है, तो work done कितना आ गया, 20 joules, ठीक है, फटा फट से आप इसका ले लो एक screenshot, अलग type का question है, इस तरह के सवाल आते हैं, exams में आप इसका screenshot ले सकते हो, on the count of 5, so 5, 4, 3, 2 and 1, I hope आपने screenshot ले लिया होगा, नहीं लिया है तो कोई बात नी, वीडियो पॉस करके ले ले लेना, चलो, आज के इस session के लिए बस इतना ही, हमने ohms law पे भी based कुछ numericals कर magnetbrains.com, उसे विजिट कर लेना, जापने आपको सभी chapters के video lectures में ले वाले हैं, playlist में, साथी साथ सभी topics के वहाँ पे होंगे, आपको notes भी available, so do visit our official website magnetbrains.com, till then keep learning with magnet brains, thank you for watching. Hello everyone, आज के इस session में हम पढ़ने वाले हैं हमारे chapter electricity का एक और नया topic जिसका नाम है resistance, भाई resistance एक ऐसा word है जो हम पहले भी सुन चुके हैं, कहां सुने हैं हमने ohms law में सुना है, previous sessions में जब हमने बात करी थी ohms law की, तो हमने electric current और potential difference के बीच में एक relation देखा था, क्या था वो relation कि अगर potential difference जादा हो रहा है, तो current भी जादा है, potential difference कम है, तो current भी कम है, याने कि current directly proportional होता है किस पे electric potential difference के उपर, ठीक हैं, और उसी relation आया था ohms law का, उसी relation से हमारे पास आया था एक नया term, कौन सा term, resistance, तो आज के session में हम बात करेंगे resistance के उपर, इस session का में target सेट कर देती एंड तक हम इस समझ में आजाना चाहिए कि resistance क्या होता है, तो भाई जब target हो गया है सेट, तो देरी के इस बात की, तो चलिए start करते हैं हम आज का ये session, तो this is विभूती खरे, welcome to magnet brains, जहां पे आपको सभी chapters की video lectures मिले वाले हैं, बिल्कुल free of cost, जाने कि magnet brains में आपको दो chapters प करते हैं, आज करिए हमारा session, जिसमें हम बात करेंगे resistance की, अब अगर मैं बोलू कि resistance की classic definition ये होती है, और मैं दो तीन लंबे लंबे जहना sentences आपको दे दू, क्या मतलब है, अगर आपको resistance word का मतलब ही नहीं पता है, तो उसकी classic authentic definition लेकर के, आप क्या कर लोगे, टेक काम करते definition को अभी मारते हैं हम गोली, सबसे पहले हम बात करते हैं इस term resistance की, आखिर ये resistance होता क्या है, तो देखो, resistance का मतलब है क्या, रुकावट, रुकावट कहां आती है, obvious सी बात है, जब कोई चीज चल रही होती है, move कर रही होती है, उसके रास्ते में ही क्या आती है, current, तो जब किसी भी तरह की रुकावट आ जाती है, electric current में तो बड़ी समस्या हो जाती है, ठीक है, काई बार ये जो रुकावट है ना, वो बड़ी फायदे मन भी होती है, कैसे, ये हम अपने जो upcoming sessions होंगे ने, lectures होंगे, उसमें देखेंगे कि क्यों ये रुकावट, कहने को रुकावट क्या एक बहुत ही negative word है ना, कि अरे चलते चलते क्या हुआ, रुकावट आ गई बीच में, लेकिन electric current की case में कई बार ये रुकावट positive effects भी देती है, कैसे, वो हम देखेंगे अपने upcoming lectures में, लेकिन सबसे पहले जो आपको समझना होगा, कि भाई, ये रुकावट आ क्यो रही है, हमने ही समझ लिया कि resistance मतलब क्या है, electric current का जो flow है, उसमें किसी तरह की रुकावट, लेकिन सवाल ये कि रुकावट आ क्यो रही है, इसको हम समझते हैं, एक बड़े ही अच्छे real life example से, ठीक है, आप निकले हो घर के बाहर अपनी गाड़ी पे, या गाड़ी जो है न, चूस करोगे, बाहर जाने के लिए, obviously वो रोड जहां पे traffic कम है, क्यों? अगर मैं आपसे पूछूँ कि आपने एक कम traffic वाली रोड को चूस तो कर लिया, लेकिन आखिर ये आपने चूस किया, तो क्यों किया, प्रिफर क्यों किया, कम traffic वाली रोड को, क्योंकि अगर रोड पे traffic कम होगा, तो आप मस्त अपनी गाड़ी पे, हाई स्पीड पे उडाते हुए, चलाते हुए ने, उडाते हुए आप ले जाओगे, ठीक है, क्यों? क्योंकि वहाँ पे गाड़ी थोड़ी कम है, टकराने की possibilities काफी कम है, कित्ती भी speed बढ़ा लो, गाड़ी पे नहीं तकराएगी, वहीं अगर हम बात करें दूसरे रोड की, जहां पे बहुत ट्राफिक है, तो आपको पता है, क्यार इस रोड पे जाने का तो कोई मतलब भी नहीं है, बहुत ट्राफिक है, गाड़ी की speed हम जरा भी बढ़ा नहीं पाएंगे, और अगर बढ़ा दी, तो क्या होगा, तकर हो जाएगा, मैंने की, कोलीजन हो जाएगे, तो आपको कोलीजन का कंसेप्ट तो पता है, यह चीज मैंने आपको बताई नहीं है, बस देखो, मैंने आपको समझाई नहीं है, है ना, यह जो अपना real life example था, यह मुझे समझाने की जरुवत नहीं तो देखो, इसको हम एक चीज से समझते हैं, हम लेते हैं क्या एक conductor, और ऐसा और ऐसा conductor नहीं, हम लेते हैं थोड़ा सा क्या महंगा वाला conductor, ठीके, कौन सा conductor लेंगे हम, महंगा वाले लेंगे, यानि कि हम लेते हैं क्या एक gold wire, इस gold wire को मैं थोड़ा सा क्या करती हूं, मुट जाहिर है गोल्डometers के अंदर वी क्या होंगे? गोल्ड के ही ऐटम्स होंगे लेकिन कहानी अब शुरू हुई है गोल्ड वाइर के अंदर सिर्फ गोल्ड के ऐटम्स नहीं होंगे और भी बहुत कोछ होगा क्यों? क्योंकि हमारे जो गोल्ड अकु पना है मिलावट करी है इसी मिलावट के कारण हम एक प्योर गोल्ड से क्या बना पाए है गोल्ड वायर बना पाए है दर असल क्या होता है कि गोल्ड जो प्योर गोल्ड होता है वह बहुत ही बनाना है या हमको अपनी सुन्दर सुन्दर जूरीज बनानी है तो हमें क्या करना पड़ेगा कुछ न कुछ मिलावट करनी पड़ेगी और भाई मिलावट भी ऐसी वैसी चीजों की नहीं होती है मिलावट किसकी होती है बाई silver की होती है, कई बार हम बोलते हैं कि copper की भी हो जाती है, कई बार हम बोलते हैं कि platinum की भी मिलावट हो जाती है यानि कि pure gold क्योंकि बहुती soft होता है, उसको definite shape देना is impossible तो क्या करना पड़ता है, pure gold के साथ कुछ मिलावट करनी पड़ी, मिलावट के लिए कौन यूज होता है, silver, copper, platinum, palladium, ये सारे metals यूज होते हैं तो अब जरा देखो, अभी तक हम क्या देख रहे थे, कि gold wire के अंदर क्या है, gold atoms है, लेकिन gold atoms ही नहीं होंगे, साथ में ये जो मिलावट करी है, ये जो impurity जा लिए, भई, कहने को silver, copper, platinum सब अच्छे metals हैं लेकिन gold, क्योंकि हम, you know, gold, जब हम मिला रहे हैं इसको, तो हम तो मिला रहे हैं एक positive effect के लिए, क्योंकि हमें पता है कि pure gold से हम जोल्री नहीं बना सकते, definite shape नहीं दे सकते, इसलिए हमने अपने फाइदे के लिए, इनको मिला तो लिया है, लेकिन ये मिलावट तो तब भी कह खेलाएगी न, इसलिए इनको हम क्या कहते हैं, impurities, और अब जो हमारे पास gold wire आता है न, वो कैसा होता है, impure gold होता है, pure कैसा था, pure तो बहुत ही soft था, लेकिन अब ये कैसा होगे, होड़ा सा hard हो गया है, तब जाकर तो ये wire बना है, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, अब impure gold क तो इसमें ना सिर्फ वायर के अंदर गोल्ड ऐटम्स होंगे, बलकि कि इनके भी ऐटम्स होंगे, ठीक है? और इन इम्पॉरिटी के ऐटम्स को हम क्या कहेंगे? इन्हें हम कहेंगे फॉरें अटम्स, जाहर है, बाहर से हमने डाले हैं, अल्रेटी गोल्ड के अंदर थे नहीं गोल्ड के अंदर क्या थे? गोल्ड आटम से हमने impurities add कर दी है जिसके कारण अब गोल्ड wire के अंदर क्या आगए है? गोल्ड के atoms भी है और इन impurities के foreign atoms भी है और free electrons तो होंगे ही होंगे ठीक है? अब क्या करेंगे? अब ये जो हमारे पास गोल्ड wire है इसके across हम क्या कर देते हैं? एक battery लगा देते हैं क्या किया हमने? हमने इस gold wire के across क्या लगा दी? एक battery लगा दी बैटरी लगाने से क्या हो जाएगा भाई? potential difference आजाएगा अब potential difference के current क्या होंगा? गोल्ड के अंदर, wire के अंदर जो electrons होंगे, कौन से electrons, free electrons वो क्या करने लगेंगे? flow करने लगेंगे, ठीके? अब यहाँ पर आपको एक image दिखरी होगी यह image कौन सी है भाई? यह जो अपना gold wire है ना, उसी के अंदर हम जाख के देख रहे हैं जब आप जाख के देखोगे, gold wire के अंदर तो आपको कुछ इस तरह की image देखेगी, इस image में क्या हो रहा है आपको, क्या क्या दिख रहा है? सबसे पहले तो आपको यह green color के क्या दिख रहे है यह gold के atoms है ठीक है? फिर इसके बाद में मैं एक काम करती हूँ, मैं जो foreign atoms है ना, उनको मैं highlight कर देती हूँ, purple color से तो green color के आपको क्या दिख रहे है green color के है, gold atoms और purple color के क्या है, foreign atoms है, ठीक है? अब क्या है अभी जब कुछ छोटी-छोटी सी ball उचकती हुई दिख रही है यह छोटी-छोटी balls क्या है भई? यह है अपने free electrons है ठीक है? अगर हमने एक metal wire, gold wire के across क्या करा है एक battery लगाई है, तो जाहर है क्या होगा metal के अंदर जो free electrons होंगे, वो क्या करने लगेंगे? flow करने लगेंगे लेकिन इलेक्ट्रों को जो flow है वो इतना simple होता नहीं है जितना अभी तक हम पढ़के आ रहे है हमने अभी तक कहीं भी किसी भी तरह की रुकावट का जिक्र हमने किया ही नहीं था current के flow में या electron के flow में है ना? लेकिन अस्रियत में देखा जाए तो electrons का जो flow है वो इतना simple होता नहीं है, काफी complicated होता है, क्यों? क्योंकि देखो electrons जिस रास्ते पे चल रहे है ना? यानि कि गोल्ड वायर के अंदर जो चल रहे है ना? बहुत ट्राफिक है यहाँ पे जब ट्राफिक जादा होता है किसी रोड पे तो आपको चलने में दिक्कत होती है ना? आपका जो motion है वो complicated हो जाता है तो बहुत, electrons की case में भी यही हो रहा है फ्री electrons जिस पात पे चल रहे हैं उस पात पे क्या है बहुत ट्राफिक है तो फ्री electrons का जो motion होगा वो बहुत ही complicated होगा कैसे? अब बिचारे हमारे फ्री electrons है ना? वो free है ठीक है वो बिल्कुली free है अब अगर वो किसी conductor में flow करना शुरू करेंगे न तो discipline में नहीं चलेंगे discipline में नहीं की line बनाकर one by one one by one move कर रहें नहीं electrons जो है free electrons randomly move करना शुरू कर देंगे किसी भी direction में जो है न जाने लगेंगे अब यह जो हमारे free electrons है इनके पास बुचारों के पास आखे तो हैं नहीं कि यह क्या करें अपने रास्ते में आने वाली जो gold atoms है या foreign atoms है उनको जो है न देखके अपना रास्ता जो है divert कर जाए जब हम जाते हैं कहीं पे भी किसी heavy you know traffic वाली road पे तो हमारे पास तो आखे हैं तो हम क्या करते हैं अपनी गाड़ी की speed कम तदा कम तदा कर सकते हैं ताकि क्या हो टकराए ना किसी और गाड़ी से collision ना हो लेकिन इन free electrons की क्या गलती इनके पास तो eyes है ही नहीं तो क्या होगा यह तो must अपनी speed के साथ जाए ना चलते जाएंगे और अगर रास्ते में कोई आ गया तो क्या होगा यह अपना path change नहीं करेंगे अपनी speed चेंज नहीं करेंगे जाकर के उससे तकरा जाएंगे ठीक है क्या हुआ जाकर के यह तकरा गए इनके रास्ते में free electrons के रास्ते में कौन गन आ सकता है गोल्ड के atoms आ सकते हैं foreign atoms आ सकते हैं in fact यह खुद आपस में भी तकरा जाते हैं योगी भाई सारे free electrons अंदे होते हैं ऐसा थोड़ी कि एक के पास नहीं बाकी सब के पास हैं सार आ गए कभी किसी foreign atom के साथ जाकर आ गए और हद तो तब हो जाएगी जब वो आपस में ही जाकर के क्या कर जाएंगे collide कर जाएंगे समझें तो अब यह जो collision हो रहा ना यह असली दिक्कत दे रहा है ठीक है और इसी collision को हम क्या कहते हैं इसी collision को हम क्या कहेंगे भाई रुकावट कहेंगे हम जो बोर्ड रहे थे न कि current के flow में रुकावट आ रही है वो रुकावट क्यों आ रही है वो इसी collision के कारण आ रही है current का flow कैसे होता है हमने क्या पढ़ा है कि किसी भी conductor में current flow काव होगा जब charges move करेंगे कौन से charges? negative charges negative charges मतलब क्या free electrons तो जब किसी conductors में free electrons move करेंगे तभी हम बहुते हैं कि वहाँ पे क्या होगी electricity होगी electric current होगा लेकिन यहाँ पे तो हमें क्या दिख रहा है यहाँ पे तो हम दिख रहा है कि foreign atoms की presence के current जो electrons है उनका जो flow है वो proper हो ही नहीं पा रहा है तो जब बही इलेक्ट्रोंस का flow ही फ्लो होगा proper बिलकुल भी नहीं हो पाएगा तो इन collisions के कारण बही, electrons की गर्ती नहीं थी गर्ती किसकी हो रही है revolution की हो रही है यह collisions ही इतने जादा हो रहे है जिसके कारण electric current क्या हो रहा है सफर कर रहा है और कैसा सफर हो रहा है भाई, electric current कम हो रहा है अगर electrons को flow proper है, तो current भी proper होगा अगर electrons के flow में क्या रही है, रुकावट आ रही है तो current में भी तो रुकावट आ जाएगी न ये रुकावट क्यों आ रही है, collision के कारण आ रही है आगे गाए, फिर तकरा गाए, फिर आगे गाए, फिर तकरा गाए क्यों क्योंकि हमारे electrons है, वो randomly move करते है अन्दा धून जो है न, अपना movement show करते है कहीं भी जाना होता है उनको और इस कहीं भी जाने के कारण क्या होगा वो टकराते जाएंगे अपना रास्ता चेंज करते जाएंगे चीक है? I hope यह चीज आपको समझ में आई होगी कि किस तरह से Electrons का Flow Electrons की Flow में रुकावट आ रही है क्यों रुकावट आ रही है? Collision के कारण आ रही है और Electrons की Flow में रुकावट आ रही है Electrons का Flow कम है तो Current भी कम हो गया Flow कम क्यों हो गया find electrons का? Free electrons का? क्योंकि collision बढ़ गया और इसी collision को हम क्या کہते है? Resistance कहते है तीक है? अगर क्या हुआ? Collision बढ़ गया Collision बढ़ गया मतलब क्या हुआ? Resistance बढ़ गया Resistance बढ़ गया मतलब क्या? कि Free electrons का जो motion हो रहा है उसमें बहुत ज़्यादा अर्चन है है ना, जिसके काले हैं current क्या हो गया, कम हो गया अगर collision कैसा है कम है, तो resistance क्या हो जाएगा रुकावट कैसी हो जाएगी, कम हो जाएगी तो current क्या हो जाएगा जाका flow होने लगेगा current का flow बढ़ जाएगा है ना, simple सी चीज़ थी बहुत जादा कोई इसमें rocket science लगाने वाली जरुवत नहीं है बहुत छोटी सी चीज़ थी वो हमने समझ ली, तो अब आपको resistance word का मतलब समझ में आ गया होगा और resistance हम अपने chapter electricity में क्यों पढ़ रहे हैं ये भी आपको समझ में आ गया होगा ठीक है? I hope ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी, अब हम बढ़ते हैं resistance की proper definition क्या होती है अब आजाओ अब आने दो कित्ती भी definition आने दो एक line, दो line, कित्ती भी line क्या आने दो हम सबको देख लेंगे resistance क्या होता है? It is that property of a conductor by virtue of which it opposes resists the flow of current or charges through it याने कि ये क्या होती है? Conductor की property होती है, अभी हमने जो बात करी है वो एक gold wire की बात करी थी महंगे वाले conductor की बात करी थी तो उस gold wire कहने को तो क्या हो रथा? अभी तक हम बोटर थे कि conductor बड़ा शांदार होता है मस्त जो है na electricity को electric current को पास होने देता है तब ही तो उसे हम conductor कहते हैं लेकिन यहाँ पे तो किस्सा जो है na जैसे जैसे हम अपने chapter में आगे बढ़ रहे हैं चीजें complicated होती जा रही है है ना? हमने देखा कि किस तरह से भले ही conductor ही क्यों ना हो conductor के अंदर क्यों ना electricity flow हो रही है लेकिन उस electricity के flow में भी रुकावट आ रही है कौन रुकावट लेकर के आ रहे हैं? तो free electrons के collision ठीक है? तो resistance क्या है? एक property होती है conductor की जिसके current वो क्या करता है? जो current का flow हो रहा है उसको oppose कर सकता है या उसको resist कर सकता है उसको रोक सकता है या उसको oppose कर सकता है उसके सामने सा खड़ा हो सकता है कि आरे तुम कैसे बह रहे हो? कैसे तुम flow कर रहे हो? ठीक है? तो यह उसने क्या किया? उपोस किया तो फिर इसके बार में ऐसा unit क्या होती है ये तो हम actually हम में resistance के उपर already numericals कर रखे हैं तो उस case में मैंने आपको बताया था कि जो resistance है उसकी ऐसा unit क्या होती है ओम होती है ठीक है और इसको हम Greek letter sigma से denote करते हैं ठीक है अब क्या है resistance of a conductor is given by कैसे देंगे भाई इस resistance को कोई नो कोई formula तो होना चाहिए तो हमने relation पढ़ा था ना क्या पढ़ा था हमने relation V is equals to I और हमें पढ़ा था अब हमें R निकालना है तो हम R कैसे निकालते थे भाई V by I कर देते थे है ना R is equals to V by I कर देते थे तो resistance क्या है ratio होता है voltage और current का potential difference और current का ठीक है it is said to be अच्छा अब अब सिब्यसी का favorite question ठीक है कि उन्हें क्या करना है one ohm resistance आपको define करना है ठीक है one ohm resistance को आप कैसे define करोगे तो यह जो formula है ना इसको मैं फिर से लिख देते थो थोड़े अच्छे से इस formula के आगे आप क्या लगा दो यहसे r is equals to V by I है न इस r के आगे भी क्या लगा दो आप 1 लगा दो V के भी आगे 1 लगा दो आई के भी आगे आप 1 लगा दो तो अब आपको क्या define करना है ठीक 1 Ohm resistance डफाइन करना है तो भाई 1 ohm resistance क्या होता है यह वो resistance होता है जब 1 volt potential difference is applied across the ends of the conductor and that makes a current of 1 ampere to flow through it यानि कि जब एक conductor के across जब आप एक 1 volt potential difference apply करोगे और उस difference के current कितना current flow होगा भाई 1 ampere current flow होगा तब आप बोलोगे कि वो क्या कहलाएगा 1 ohm resistance ठीक है यह हमारे CBC का जो है ना favorite question होता है तो आप इसे कभी भी नहीं भूलेंगे इस तरह से तो हम बहुत सारी 1 ohm resistance, 1 ampere current हम कई सारे चीज़ें define कर चुके हैं इसको भी हमने same method से define किया है ठीक है अब इसके बार में क्या होता है ऐसा unit जो हमने बोली थी ohm की तो भाई वोल्ट की क्या होती है sorry जो potential differences की क्या होती है मैंने बताए दिया volts होती है current की क्या होती है ampere होती है तो कित्ती हो जाएगी volt ampere inverse और इसको हम क्या कहते हैं इसको हम कहते है ohms ठीक है I hope यह चीज़े आपको समझ में आ गई होगी resistance के बारे में discussion इतना ही नहीं है अभी बहुत सारी चीज़ें हमें पता करनी है अभी तो हमने क्या बोल दिया कि बहुत की क्या होती है प्रॉपर्टी होती है resistance जिसके कारण वो जो electric current है उसके flow को क्या कर पाता है रजिस्ट कर पाता है उपोस कर पाता है ठीक है लेकिन कभी कभी क्या होता है न कि current का flow जादा current का flow भी हमारे लिए अच्छा नहीं होता है जादा current का flow भी हमारे लिए अच्छा नहीं होता है कभी-कभी हमें इस flow पे पकर भी बनानी पड़ती है और उस पकर को बनाने के लिए हमें किस चीज़ की जरवत पड़ती है हमें जरवत पड़ती है resistance की तो एक special you know electronic components भी होते हैं जिनको हम क्या कहते हैं resistors कहते हैं ये resistors क्या करते हैं अपने थूव electric current को पास तो होने देंगे लेकिन क्या करेंगे ना इस electric current को कम कर देते हैं ठीक है कैसे कम करेंगे बस वोई अपने रजिस्टेंस के थूव तो अभी resistance के बारे में पूरी बाते नहीं हुई है अभी बहुत सारी बाते हैं जो हमें resistance के ओपर करनी है resistance को कौन से factors है जो उसको affect करते हैं वो भी अभी हमें देखना है अब एक काम करते हैं हम फटा-फट से solve कर लेते हैं इस पर basic numerical क्या है वो? The potential difference between the terminals of an electric heater is 75 volts यानि क्या को potential difference कितना दिया है भाई? 75 volts दिया गया है ठीक है? और when it draws a current of 5 ampere और current आपको कितनी दी गई है? current की value 5 ampere आपको दी गई है from the source what current will the heater draw if the potential difference is increased to 150 volt? ठीक है? क्या किया है इन्होंने? इन्होंने एक electric heater लिया था और उसके जो दोनों terminals से उसके across क्या लगा दी? एक battery लगा दी और उस battery का potential difference कितना था? 75 volt था तो उसमें current कितना flow हो गया? current हो गया उसमें 5 ampere ठीक है? अब क्या होगा? अब इन्होंने जो हमारा electrical heater था वो तो सेम लिया है लेकिन उसके across जो battery है ना वो किसी दूसरे voltage की लगा दी कितने potential difference की लगा दी? 150 volt की battery इन्होंने लगा दी अब पूछ रहे हैं कि अब जब बताओ जब हमने battery चेंज कर दी है दूसरे potential की बढ़ा दी है तो उस समें current कैसा flow होगा? तो क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले तो अगर हमें current calculate करना है तो हमको V पता होना चाहिए आर पता होना चाहिए तो V तो चलो समझ में आगया इनने कितना लगाया है? 150 लेकिन आर का क्या? आर तो हमें पता ही नहीं है आर कहां से निकालेंगे? आर हम निकालेंगे अपने first case से जब हमने एक electric heater के across 75 volt की battery लगाई है तो current उस से कितना बहा? 5 ampere का बहा तो formula लगा दो V is equals to I into R ठीके? V कितना दिया गया है? 75 दिया गया है I कितना दिया गया है? 5 दिया गया है रेजिस्टेंस निकालो इसका रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा? तो 75 divided by 5 is equals to R तो R कितना आ जाएगा? 5 बढ़ 5 5525 क्यों जाएगा? 15 ohms ठीके? तो हमारा जो electric heater था उसके अंदर resistance कितना था? 15 ohms था ठीके? अब क्या किया ने? Electric heater तो गोई लिया लेकिन battery दूसरी लगा दी अब क्या करेंगे? हमें current calculate करना है कैसे calculate करेंगे? दुबारे यही वाला formula लगाएंगे V is equals to I into R अब potential difference कितना हो गया भाई? अब हो गया अपना 150, 1.5 हो गया current तो हमें calculate करना ही है resistance हमें कितना ने निकाल लिया? 15 में निकाल चुके हैं इसको हम बिना time waste करें denominator में put कर देते हैं RHS में कौन आ जाएगा? current आ जाएगा तो यह कितना हो जाएगा? 15 से calculate करो 15 से cut जाएगा यह हो जाएगा 10 तो current की value कितनी आई? 15 ampere आसान था यह question I guess हमने यह previous session जो हुआ था हमारा numericals का उसमें हमने इस तरह का question कर रखा है ठीक है? आसान था यह इसमें हमने क्या किया? कुछ नहीं हमारे पास एक electric heater था उसको हमने एक battery के उसको हमने जो है न उसकी दुनों terminals को एक battery के across जाना connect कर दिया battery का voltage कितना था? potential difference कितना था? 75 volt था ठीक है? उस समय current कितना उससे flow हुआ? 5 ampere हमने क्या करा? resistance निकाल लिया यह resistance किसका होगा भाई? electric heater का होगा देखो जो भी चीजें अपने थू electricity को पास होने देती है electric current को पास होने देती है उससे हम क्या कहते है? conductor कहते है ठीक है? लेकिन conductor की case में भी हमने क्या देखा है भाई? best से best conductor क्यों ना ले लो थोड़ा बहुत resistance तो सब में होता है अगर आपने सबसे बढ़िया वाला conductor भी लिया है ना तो उसमें resistance होगा लेकिन बहुत कम होगा लेकिन होगा जरूर ठीक है? electric current जो हमारे पास electric heater था वो भी क्या है? एक conductor ही तो है चीक है? उसके जो electric current पास हो रहा है पांच MP है लेकिन resistance तो उसका भी होगा resistance हमने calculate कर लिया अब हमने same electric heater को लिया है और उसके across दूसरी दूसरे किसी volt की battery लगा दिये कितने 1 volt की 150 volt की battery लगा दिये अब उस case में current कितना flow होगा तो भाई पहले वाले case में electric heater तो बराबर ही है न चाहे आप उस heater के across कोई भी volt की battery लगा दो कितने भी potential difference की battery लगा दो resistance तो वो same offer करेगा कितना offer कर रहा था? 15 ohm तो यहाँ पे भी कितना करेगा 15 ohm और उस हिसाब से आप current कितना निकालोगे 15 ampere I hope यह सवाल आपको समझ में आ गया होगा तो आज के इस session में एक मिट यहाँ भी 15 नहीं है 15 नहीं है यहाँ पे है 10 ampere sorry very sorry यहाँ पे current कितना आएगा 10 ampere से ठीक है 5 15 से calculate कर जाएगा यह तो और जाएगा 10 ठीक है I hope यह सवाल आपको समझ में आ गया होगा तो भाई आज के हमारे इस session के लिए इतना ही आगे आने वाले sessions में upcoming sessions में हम बात करेंगे किस के उपर हम बात करेंगे factors जो की इस resistance को affect करते हैं तो मिलेंगे हम अपने next session में तब तक आप क्या करेंगे So do visit our official website magnetbrains.com Till then keep learning with magnet brains Thank you for watching Hello everyone A very good morning to all बच्चों आज के इस session में हम बात करने वाले हैं हमारे topic resistance के उपर Previous session में हमने बात करी थी resistance की देखा था कि resistance आता कहां से है और मैंने आपको वहाँ बताया था कि resistance बस इतना ही नहीं है उसके बारे में हमें और भी कुछ बाते करनी है तो वो बाते हम कहां करेंगे इस session में करेंगे और साथी साथ जो हमारा next session होगा उसमें भी हम resistance के उपर ही बात करेंगे तो आज के इस session का मैंने target set कर दिया है कि resistance के बारे में हमें कुछ बाते करनी है कुछ और चीजे discuss करनी है related to resistance ठीक तो जब target set हो गया है तो देरी के इस बात की तो चली start करते हैं हम आज का ये session So this is विभूती करें Welcome to Magnet Brain जहाँ पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost याने कि Magnet Brain में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह की payment करनी की या package लेनी की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Magnet Brain आप सब तक पहुचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का हमारा session जहां हमें बात करनी है resistance के ऊपर तो बई सबसे पहले तो थोड़ा से revise कर लेते हैं है na revision कर लेते हैं कि resistance कहां से आया था और कैसे हमने इससे समझा था फिर इसके बाद में कुछ और बाते करेंगे नई बाते करेंगे resistance के ऊपर तो देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं एक conductor ले लेते हैं ठीक conductor हमने लिया अब हम बोलते हैं कि इस conductor के across अगर हमने क्या करा है एक potential difference set कर दिया तो यहाँ पे इस conductor के अंदर current flow होने लगेगा मैंने बोला कि मेरे पास है एक conductor और इस conductor के across जब मैं एक potential difference set कर दूँगी तो इस conductor के अंदर क्या होने लगेगा current flow होने लगेगा तो आपके दिमाग में doubt आना चाहिए कि ऐसा क्या हुआ कि जैसे हमने potential difference set किया इस conductor पे इस conductor के अंदर electricity आ गई end A और end B एक conductor है ठीक है और दोनों ही इसके जो ends है उन ends को मैंने नाम दे दिया है यह है end A और यह है end B ठीक अब क्या करा मैंने कि जो end A था उस पे एक 10 you know 10 potential मैंने एक set कर दिया ठीक है मैंने क्या किया जो end A था उस पे मैंने क्या किया 10 V का एक potential set कर दिया किता कर दिया 10 V का चिक और जो end B था उस पे मैंने 0 V का potential set कर दिया और जो दूसरा end था end B उस पे 0 volt का potential मैंने set किया है ठीक अब मैंने बोला कि मैंने potential difference set कर दिया अब इसमें electric current flow होने लगेगा कैसे flow होने लगेगा भाई हमें पता ही कि हमारे conductors के अंदर क्या present होते हैं electrons present होते हैं यहाँ आपको पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है रहा conductor का end A है उस पर आपको कौन सा चार्ज दिख रहा है पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है Electrons खूद कैसे होते हैं negatively चार्ज होते हैं और मैंने आपको बताया था कि जो like charges होते हैं यह जो क्या करेंगे रिपल करेंगे नेगेटिव नेगेटिव क्या करेंगे रिपल करेंगे लेकिन जैसे ही अल्लाइक चार्जिस आते हैं यानि कि पॉजिटिव नेगेटिव वो क्या करते हैं अट्रायक करते हैं तो कंड़क्टर के एक एंड की तरफ क्या प्रेजेंट है पॉजिटिव चार्जिस जाने कि हमारी जो electrons है न वो flow करने लगे कहां से कहां कर रहे हैं भाई वो flow कर रहे हैं एंड B से एंड A की तरफ एंड A पर आ ही क्यों रहे हैं एंड A पर इसके आ रहे हैं क्योंकि एंड A पर क्या है positive charges है 10V का potential है वहाँ पर ठीक तो electrons क्या करेंगे सपोस कोई electron है जो की एंड B पर प्रेज़ेंट था जैसी उस electron को पता चला कि एंड A पर क्या है positive charges है वो दोड़ता हुआ कहां आएगा flow करता हुआ कहां आएगा एंड A पर आ जाएगा क्यों क्योंकि हमें पता है कि electrons खुद कैसे है negatively charge और वो positive charges की तरफ attract होते हुए आ जाएंगे तो यहाँ पर electrons का flow कहां से हो रहा है भाई कैसे हो रहा है electrons का flow हो रहा है low potential to high potential है ना and B पर potential कितना था 0 था and A पर potential कितना है 10 है तो electrons कहां flow करें electrons flow करा उन्होंने low potential से high potential ठीक है अब by convention हमें पता है कि current के flow का direction क्या होता है जिन बच्चों ने वो वाला वीडियो नहीं देखा है जहाँ पर मैंने explain किया था कि हम by convention क्यों बोलते हैं कि electrons की flow का direction होगा उसके opposite current की flow का direction होगा वो वाला वीडियो ज़रूर देख लीजेगा तभी आपको यह चीज़ समझ में आएगी तो हमने बोला कि electrons low से high potential जा रहे हैं तो by convention current कहाँ flow करेगा current हमारा flow करने वाला है high potential to low potential क्यों क्योंकि उससे तो जहाँ पर electrons जा रहे हैं उसके opposite direction में जाना होता है by convention, electrons कहाँ गए, low to high potential गए, and B से and A की तरफ गए, तो current कहाँ flow होगा current flow होगा high potential से low potential पे, याने की conductor के अंदर current कैसे flow होने वाला है A से B के, A and से B and की तरफ current जाएगा, ठीक है, कई बार हमने यह सुना है कि किसी भी conductor के across हमने क्या किया एक हमने लगा दिया battery, battery से क्या हुआ, एक potential difference आ गया, और जैसे हमने potential difference अप्लाई किया है conductor के across current low होने लगा, लेकिन कभी हमने explain ही नहीं किया था, कि आखेर ऐसा होता है, तो क्यों होता है अगर हम conductor के across एक potential difference set कर देते हैं, तो ऐसा क्या होता है कि conductor के अंदर electric current आ जाता है वो इसके हो जाता है, क्योंकि हमारे conductors के अंदर electrons होते हैं, वो क्या करते हैं जहां पर उन्हें positive charge दिख रहा है, उसकी तरफ move करने लगते हैं, flow करने लगते हैं और एक बार electrons ने flow करना शुरू किया, क्या होगा, current भी flow करना शुरू कर देगा कहां करेगा, by convention, direction जो होगा, electrons की flow का, उसके opposite direction में बहने लगेगा ये चीज़ आपको clear होई होगी, ठीक है, अब अगर मैं आपको बोलू, कि इस conductor के across potential difference कितना है इस conductor के across potential difference कितना है, तो आप कैसे निकालोगे, potential difference हमें पता है, कैसे निकालते है potential at point A minus potential at point B, है न, A क्या था, A मेरा एक end था conductor का, B क्या था, दूसरा end था conductor का मुझे दोनों ही ends के across potential difference निकालना है, तो मैं क्या करूँगी, potential difference is equal to कितना हो जाएगा potential difference is equal to potential at point A, या at end A, and potential at end B, ठीक, A पे कितना potential है भई, 10 है और B, पे कितना था, 0 था, तो potential difference यहाँ पे हमारा कितना आ गया, 10 वोल्ट का आ गया ठीक, फिर इसके बार में हमने पढ़ा था ohm's law, ohm's law ने हमें क्या बताया था, कि अगर आपने potential difference बढ़ाया है, तो current का flow भी बढ़ने लगेगा क्या करना है, ohm's law ने हमें बताया था, कि अगर आपने किसी conductor के across potential difference बढ़ा दिया, तो current भी flow होने लगेगा अच्छा, ऐसे कैसे हम मालने, इसको हम करत के देखते हैं, हमने क्या किया, हमने लिया एक दूसरा conductor, ठीक है एक दूसरा conductor हम ले लेते हैं, और इस conductor के भी दो ends होंगे, ठीक है, ये रहा and A, ये रहा and B, अब मैंने क्या किया है, जो हमारा and A था ना, उस पे मैंने 10 volt का potential set कर दिया, यानि कि यहाँ पे positive charges बहुत सारे होने वाले है, and A पे ये दूसरा conductor था, ठीक है, and A पे मैंने क्या किय 20 volt का, इस बाइ मैंने जाधा potential का, जाधा volt का potential मैंने set किया है, कितना किया है मैंने 20 volt का potential मैंने set कर दिया, और दूसरी तरह, अभी मैंने potential 0 ही रखा है, इस वाले conductor में 10 volt था potential, इधर पे 0 था, दूसरे वाले conductor में मैंने क्या किया, या आप same conductor भी ले सकते हो, ऐसी कोई, you know, restriction नहीं है कि आपको अलग conductor ही लेना है, आप same conductor लेकर के भी experiment कर सकते हो, उसी conductor को मैंने क्या किया, एक end की तरफ मैंने जाधा potential ले लिया, अब 20 volt का potential ले लिया, और जो दूसरा end था, वहाँ पे अभी भी मैंने क्या लिया है, 0 volt potential ही लिया है, अब क्या होगा, conductors के अंदर कौन प्रेजेंट हैं, अब electrons जैसे ही देखेंगे कि end A पर क्या है, positive charges है, दौर के आ जाएंगे कहा, end A की तरफ, जितने जाधा positive charges, उतना जाधा electron क्या करेंगे, flow करते हुए, attract करते हुए, end A की तरफ दौरते जाएंगे, भागते जाएंगे, positive charges क्यों आएं हैं, क्योंकि यहाँ पर जो potential है, वो जाधा volt का set किया है, मैंने, जब यहाँ पर 10 volt का potential था, number of positive charges बहुत जाधा नहीं थे, लेकिन जैसे ही मैंने potential बढ़ा दिया, 20 volt कर दिया, double कर दिया, positive charges बढ़ गए, अब जितने positive charges, उतना जाधा क्या होगा, attraction होगा, electrons का कहा, towards the end A of the conductor, अब क्या होगा, electrons flow करने लगेंगे, towards the end A of the conductor, electrons का flow बढ़ गया, electrons का flow बढ़ने से क्या होगा, वैसे भी, electrons जब flow करते हैं, तो current बहता है, है ना, यहाँ भी क्या हो रहा है, electrons का flow बढ़ गया, तो क्या current का flow नहीं बढ़ेगा, current का flow भी बढ़ जाएगा, यानि कि हमारे electrons कहा जा रहे थे, हमार current कहा जाने लगेगा, current, electrons के flow के direction के opposite में, यानि की high to low potential जाने लगेगा, and A से, and B की तरफ flow करेगा, यानि जितना जादा potential, उतना जादा क्या होगा, electrons का flow होगा, और अगर electrons का flow हो गया, तो current भी, क्या होने लगेगा, जादा flow करने लगेगा, ठीक, I hope इस चीज़ आपको इस case में भी potential difference निकालते हैं, across हमारा conductor, तो हम potential difference कैसे निकालेंगे भाई, potential difference is equal to potential at point A, या point A नहीं, at, and A, minus potential at and B, कितना है भाई, A and पे कितना potential है, 20, और B पे कितना है, 0, तो potential difference क्या आगया, potential difference आगया, 20 volts, यही तो हमसे ohms law ने बोला था, कि अगर आपने potential difference जादा किया है, तो current का flow क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, अगर potential difference क्या है, कम है, तो current का flow भी कम हो जाएगा, यह हमने देख लिया, कि आखिर, जो ohms law हमको relation दे रहा था, current और potential difference के बीच में, वो कितना सही है, वो बिकुल 100% सही है, यह चीज़ी भी constant रहे, वो change ना हो, अगर वो change होगे, तो फिर गड़बड़ी हो जाएगी, अगर वो physical conditions, stable है, constant है, तो फिर जो ohms law ने इस तरह का हमें relation दिया था ना, वो बिलकुल 100% सही था, ठीक, तो ohms law के according क्या था, potential difference, जो current है, वो directly proportional होता है, किस पे, potential difference पे, potential difference अगर बढ़ गया, तो current का flow क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है, I hope इस आपको समझ में आई होगी, फिर क्या होगा था, ohms law ने हमको एक अच्छा सा relation दे दिया था, क्या दिया था, V is equals to I into R, यहाँ पे V क्या है, potential difference है, I क्या है, current है, अब यहाँ पे R कहां से आया था, R हमने, actually, जो I is directly proportional to V था ना, तो इस proportionality के sign को हमने replace किया था, किसके साथ, proportionality constant के साथ, और वो proportionality constant कौन था हमारा, resistance R, ठीक है, resistance का हमने previous lecture में कैसे मतलब समझा था, कि resistance मतलब क्या होता है, किसी भी तरह की रुकावट, यहाँ पे move कौन हो रहा है, यहाँ पे electric current flow हो रहा है, basically हमारे electrons है, वो flow हो रह तो उनके रास्ते में कुछ रुकावटे आ जाती है, और उन रुकावटों को ही हम क्या कहते है, resistance कहते है, क्यों आती है यह रुकावट, क्यों होता है resistance, क्योंकि भाई हमने देखा था, कि एक conductor के अंदर, ना सिर्फ conductor के ही atoms present होते हैं, बलकि conductor के अंदर, जो impurities जाली गई हो conductor था, उसके अंदर, ना सिर्फ गोल्ड के atoms है, बलकि silver, या जो भी impurity डाली गई है, उसके atoms भी present थे, याने वो क्या हुए, वो हुए foreign atoms, ठीक, जैसे ही आपनी क्या किया, एक conductor के across, potential difference set कर दिया, चाहे वो 20 volt का ले लो, चाहे वो 10 volt के जा है, आपको जो भी मन हो, किसी भी potential difference को upset कर दो, conductor के across, क्या होने लगेगा, electrons flow होने लगेंगे, दिखाया मैं आको कैसे electrons flow होते हैं, अब ये बिचारे electrons जो होते हैं, इनके पास आखे तो नहीं होती हैं, ये क्या करेंगे, ये randomly जो है, हर direction में flow करना शुरू कर देंगे, कोई इधर जा रहा है, कोई इधर जा रहा उनसे जाकर कर टकरा गए, फिर इसके बाद में, जो हमने impurity डाली है, उस impurity की जो foreign atom से उससे जाकर कर टकरा गए, फिर इसके बाद में क्या हुआ, कभी-कभी तो वो खुद से भी टकरा जाते हैं, तो जब electrons flow करना शुरू करते हैं, तो उनका जो flow है, वो इतना smooth नहीं होता है, ठीके, और इतना simple नहीं होता है, जैसा कि हमें usually diagrams में देखने को मिलता है, बहुत complicated होता है, टकरा टकरा के टकरा टकरागे, अगर electrons को end B से end A की तरफ जाना है ना, तो इनको बहुत time लगने वाला है, क्यों, क्योंकि ये टकरा टकरा के कैसे जाएंगे, कभी ऐसे, कभी ऐ किन ही टकराने के कारण, या आप इनको collisions भी बोल सकते हो, collisions के कारण क्या होता है, electrons का flow जो है, वो इतना smooth नहीं होता है, जिसके कारण क्या हुआ, जो current flow हो रहा है, बही current हमारा क्यों flow हो रहा था, electron के flow के कारण ही हो रहा था, अब अगर electrons का flow ही अच्छा नहीं है, तो क्या current क का फ्लो अच्छा हो पाएगा बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा तो करेंट का फ्लो क्या कर जाता है सफ़र कर जाता है अफेक कर जाता है और इसी को हम क्या कहते हैं रजिस्टेंस कहते हैं क्या कहते हैं रजिस्टेंस जो कोलीजन्स हो रहा है इलेक्ट्रॉंस का फ्री fems के साथ या कभी खुदी के साथ उन collisions को हम क्या कहते हैंよ resistance कहते हैं आइ होब यह चीज आपको समझ में आगई होगी to के resistance कीया होती है लगाई था को सोती है से किअ SI unit, तो चलो ठीक है, अब एक काम करते हैं, हमें resistance, potential difference और current, इन तीनों के बीच का relation हमें समझ में आ गया, क्या होता है relation, V is equals to I into R, अब एक काम करते हैं, अब गी जो हमारा resistance है ना, इसको खुशा चेंज करते हैं हम, कैसे चेंज कर सकते हैं, हम देख रहे हैं कि यह जो relation है, इसम current के साथ आ रहा है, तो एक काम करते हैं, हम potential difference और current, potential difference को हम change करके देखते हैं, और देखते हैं कि क्या potential difference change करने से, जो resistance है, वो change होगा या नहीं होगा, एक काम करते हैं, मैंने यहाँ पे potential difference कितना लिया था, पहले case में 10 लिया था, और दूसरे case में 20 लिया था, जब potential difference 10 लिय करेंट का फ्लो भी बढ़ गया इसका मतलब क्या कि अगर मैंने कहीं भी किसी भी सर्केट में पोटेंशल डिफ्रेंस बढ़ाने की गुस्ताखी अगर कर दी तो ना सिर्फ पोटेंशल डिफ्रेंस बढ़ेगा करेंट भी बढ़ जाएगा और अगर किसी सर्केट में में ले लिया कितना 5 ampere और जो दूसरा potential difference था दूसरा जो case था वहाँ पर हमने कितना ले लिया current वहाँ पर हमने current ले लिया 10 ampere जब potential difference कम था तो current भी कम था जब potential difference बढ़ा तो current भी बढ़ागा अब दोनों ही cases में आप resistance निकाल के देख लो जरा क्या आएगा पहले case में resistance कैसे निकालोगे potential difference divided by current कितना आ जाएगा 10 by 5 is equals to 2 ohms ठीक दूसरे वाले case में भी हम resistance निकालते हैं यह हो गया R1 यह हो गया R2 कैसे निकालेंगे potential difference divided by current potential difference कितना है 20 है current कितना है 10 है तो यह कितना हो जाएगा 2 ohms ठीक है यह कितना हो गया भाई यह हो गया अपना 2 ohms कितना हो गया भाई यह हो गया अपना 2 ohms ठीक है यारे कि दोनों ही case में resistance 1 और resistance 2 कितना आया है 2 ohms ही आया है पहले case में भी हमने potential difference क्या किया था कम रखा था दूसरे में हमने बढ़ा दिया तो अगर हमने potential difference change किया है तो current भी तो change होगा, current भी साथ में change होगया तो resistance तो हमारा constant ही रहा इस टीस से हमें क्या conclusion निकाला कि हमारा जो resistance है वो potential difference और current पे dependent नहीं होता अगर हम कभी resistance change करना चाहते है circuit का तो हम potential difference और current ठीक है? potential difference और current को change करके resistance change नहीं कर पाएंगे. अगर आपने potential difference क्या किया है, change किया है, तो साथ में current भी change हो जाएगा. क्या मतलब रहा है? Resistance तो constant हो जाएगा. आप देख रहाएं, आपे potential difference change किया था मैंने, तो साथ में current भी change हो गया. और ऐसा change हुआ कि दोनों ही cases में resistance कैसा आ रहा है सेम आ रहा है दोनों में R1 भी 2 ohms है और R2 भी क्या है 2 ohms ही है अब यह तो गडबड हो गई यानि कि अगर हमें किसी सर्केट में resistance change करना है तो हम potential difference और current पे dependent नहीं रह सकते यानि कि definitely कोई एक चीज कोई factors तो definitely होंगे जिस पर resistance क्या करता होगा depend करता होगा और अगर हमने उन factors को change कर दिया तो resistance भी क्या कर जाएगा change कर जाएगा ठीक है अब सबसे पहले तो आपकी दिमाग में सवाल आना चाहिए कि आखिर हम resistance change करी क्यों रहे है अच्छा खासा चल रहा है चलने दो resistance अगर constant हो भी रहा है सभी circuits का हो जाने दो देखो change करने की कभी न कभी जरुवत तो पड़ेगी इसको हम कैसे समझ सकते हैं हमारे घरों में जो government हमको potential देती है voltage देती है वो कितना देती है भाई 220 volt का देती है हमें हमारे घरों में जो voltage मिलता है वो कितना मिलता है 220 volt का मिलता है ये कैसा होता है constant होता है आप 220 volt को change नहीं कर सकते हो कभी आपने अपने घर में आ रहे voltage को change किया है क्या कभी नहीं किया तो 220 volt हमेशा रहने वाला है आपके घर का voltage अब अगर voltage सेम है तो क्या current सेम नहीं होगा current भी क्या होगा सेम होगा यानि कि हमारे घर में जितने भी electrical appliances चल रहे हैं चाहे वो गीजर हो चाहे वो telephone हो आपका mobile phone हो चाहे laptop हो computer हो fan हो tube light हो bulb हो सब सेम current पे चलते हैं क्या ऐसा possible है क्या वोल्टेज तो हमें government एक जासा दे रही है लेकिन इन electrical appliance को चलने के लिए अलग-अलग current चाहिए है गीजर को कुछ और current चाहिए, tube light को कुछ और चाहिए है, bulb को कुछ और current चाहिए है यानि कि हमें current change करना पड़ेगा लेकिन आप current change कैसे करें अगर हमने potential difference जो voltage आ रहा है वो change किया तब जाकर के हमारा current change होगा लेकिन हम इस voltage को तो change करी नहीं सकते तो यहाँ पर current को change करने की जरूरत पड़ गई current कैसे change होगा? current change होगा इस resistance को change करने से जो हम आपसे बोल रहे थे कि आखे resistance को हम change करना ही क्यों चाह रहे है क्योंकि हमें अपने घर पे आ रहा जो voltage है ना उसे हम change नहीं कर सकते है लेकिन हर एक electrical appliance को अपना अपना एक current चाहिए है उस अपने अपने current को obtain करने के लिए, achieve करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? resistance change करना पड़ेगा ताकि जो different electrical appliances है उन तक जो current जा रहा है वो change हो जाए ठीक है? इसलिए हमें resistance को change करने की जरूरत पड़ती है अब जरा आओ उन factors पे जिन पे हमारा जो resistance है वो dependent करता है dependent होता है यानि कि अगर हम उन factors को change करेंगे तब जाकर के resistance क्या होगा? change होगा तो the electrical resistance of a conductor depends on the following factors सबसे पहले क्या है? length of the conductor जो conductor है उसकी length फिर इसके बाद में cross section area of the conductor फिर क्या होगा? nature of the material of the conductor जिस material का बना होगा conductor उसके nature पे depend करेगा और साथ ही साथ क्या होगा? temperature तो ये चार major factors हैं जिन पे जो resistance है conductor का जो resistance है वो depend करता है आज के इस session में हम बात करेंगे length और cross section area की next lecture में हम बात करेंगे conductor के material के nature की और temperature की ठीक है? अब क्या करते हैं? सबसे पहले हम जाते हैं first factor पे यानि कि conductor की length conductor की length अगर बढ़ेगी तो resistance बढ़ जाएगा मैंने क्या बोला? conductor की length अगर बढ़ी तो resistance भी बढ़ जाएगा ऐसा क्यूं भाई? यहाँ पे आप देख रहे होगे यहाँ पे एक छोटा सा wire है जो कि क्या है? conductor है भाई जैसे ही क्या हुआ? आपने इस wire के across एक potential difference set कर दिया बैटरे लगा दी, electrons क्या करने लगेंगे? flow करने लगेंगे electrons का flow smooth होता है क्या? नहीं होता electrons क्या करते जाते हैं? collide करते जाते हैं किस के साथ collide करते हैं भाई? वो करते हैं जो conductor है, उसी के atoms के साथ या कभी-कभी हम बोलते हैं कि foreign atoms की साथ भी कर लेते हैं और हद तो तब हो जाती है जब वो खुद से ही क्या करने लगते हैं collide करने लगते हैं अब जितना लंबा wire उतना जादा क्या होगा जो conductor है उसके atoms होंगे foreign atoms होंगे और free electrons होंगे तो electrons क्या करेगा collide करते करते अपना path change करते करते जो है एक end से दूसरे end पे पहुचेगा तो अगर हमने conductor की length बढ़ा दी है ठीक है? अगर हमने conductor की length बढ़ा दी तो number of collisions क्या हो जाएंगे? बढ़ जाएंगे अभी तक तो क्या हो रहा था? Collision सिर इतनी length में हो रहा था हमने क्या क्या? Length बढ़ा दी तो number of collisions भी तो बढ़ जाएंगे ना अगर conductor की length लंबी हो गई है conductor लंबा हो गया है तो क्या होगा? conductor के atoms भी बढ़ जाएंगे number of atoms बढ़ जाएंगे जो impurities जली हैं उसके करण foreign atoms भी बढ़ जाएंगे और free electrons तो खेर बढ़ने ही वाले हैं तो जितनी जादा conductor की length होगी number of collisions क्या हो जाएंगे? जादा हो जाएंगे और अगर collisions जादा हो गए रुकावट जादा आगी यानिकी resistance क्या हो जाएगा? जादा हो जाएगा और अगर resistance जादा हो गया तो अव्यस सी बात है current क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा ठीक है? तो the resistance of a conductor R is directly proportional to its length अगर length बढ़ा दी तो क्या होगा? resistance भी बढ़ जाएगा इसी के opposite अगर हम बात करें कि cross section area की cross section area अगर बढ़ा देंगे हम अपने conductor का तो resistance यहाँ पे कम हो जाएगा क्यों? क्योंकि अभी क्या हो रहा था? छोटे से wire में पतले से wire में traffic बहुत जादा था electrons का जो flow था वो spoon नहीं था वो आगे जाता टकरा जाता foreign atom के साथ फिर आगे जाता टकरा जाता conductor के atom के साथ फिर आगे जाता टकरा जाता खुदी के electrons के साथ लेकिन क्या हुआ? जैसे हमने cross section area बढ़ा दिया ना तो electrons को flow करने की थोड़ी सी जगा मिल गई अब वो थोड़ा सा कम टकराते हुए क्या करेगा? flow कर पाएगा याने कि रुकावट कम हो गई अब आपके दिवाग में यह आएगा कि मैं जब आपने length बढ़ाई थी तो आपने number of atoms भी conductor के बढ़ा दिये थे impurities के atom foreign atoms भी बढ़ा दिये थे तो अगर हम cross section area बढ़ाते हैं तो क्या number of atoms increase नहीं होंगे conductor के? बिलकुल increase होंगे foreign atoms भी increase हो जाएंगे conductor के atoms भी increase होंगे लेकिन क्या है ना? इन atoms के बीच की जो space है ना? जैसे हम cross section area बढ़ाते हैं इन atoms की बीच की space बढ़ जाती है number of atoms भी बढ़ रहे हैं लेकिन इन atoms के बीच की space भी क्या हो जाती है? थोड़ी सी बढ़ जाती है और जैसे ही electrons को खाली space मिली resistance कम है मतलब क्या? current का flow बढ़ गया ठीक है? तो यहां बोलते हैं कि the resistance of conductor R is inversely proportional to the area of cross section area of cross section के क्या होता है? inversely proportional होता है length अगर आपने बढ़ाई ये conductor की तो number of collisions क्या होते जाएंगे? electrons के बढ़ते जाएंगे क्योंकि number of atoms बढ़ गए conductor के number of you know foreign atoms बढ़ गए electrons बढ़ गए तो electrons और जाधा collide करेगा जितनी length होगी उतना जाधा electrons collide करेंगे लेकिन अगर हमने cross section area बढ़ा दिया है तो क्या होगा? atoms के बीच की space थोड़ी सी बढ़ जाएगी जिसके कारण electrons को थोड़ा जाधा space मिल जाएगा move करने के लिए flow करने के लिए जिसके कारण उसके जो उसका जो flow है उसमें रुकावटे कम आएगी ठीक है और क्या होगा प्रॉपरली electrons फ्लो कर पाएगे यानि कि रुकावट कम होगी collision कम होगा तो current बढ़ गया आए हो ये दोनों factors आपको समझ में आगए होंगे अब आज के इस session के लिए इतना ही हम मिलेंगे अपने next session पे जहाँ पे अभी factors खतम नहीं हुए हैं अभी दो factors और बच्चे हैं जिस पे की resistance depend करता है एक तो temperature बचा है और दूसरा बचा है क्या conductor के material का nature हम बात करेंगे अपने next session में तक तक आप क्या करेंगे हमारी जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर लेना जहाँ पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं playlist में साथी साथ सभी topics के वहाँ पे होंगे आपको notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching Hello everyone इस session में हम बात करने वाले हैं कुछ और factors की जिसके उपर किसी भी conductor का resistance depend करता है previous session में हमने देखे थे दो factors सबसे पहले हमने देखा था conductor की length और फिर इसके बाद में हमने देखा था conductor का cross section area और देखा था कि किस सरह से किसी भी conductor का resistance conductor के cross section area पे और length पे dependent होता है ठीक है? और आज उसी चीज को हम continue करते हुए दो और factors के बारे में बात करेंगे जिसके उपर conductor का resistance dependent होता है तो आज के इस session का target मैंने fix कर दिया है कि हमें समझने होंगे दो और remaining factors जिस पे की conductor का resistance करता है depend, तो भाई जब target set हो गया है तो फिर देरी के इस बात की तो चली start करते हैं हम आज का ये session तो इस इस भी भूती करें Welcome to Magnet Brains जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost यानि कि Magnet Brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी पी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Magnet Brains अब सब तक पहुँचा रहा है Quality Education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज कर ये हमारा session Factor No.3 के साथ अब इससे पहले कि हम Factor No.3 पढ़े Factor No.1 और Factor No.2 को revise कर लेते हैं क्या पढ़ा था हमने हमने पढ़ा था कि भाई अगर हमने जो conductor है मारा उसकी length हमने बढ़ा दी तो resistance क्या होगा conductor का बढ़ जाएगा यानि कि जो resistance होता है वो directly proportional होता है किसके conductor के length के अगर conductor की length बढ़ा दी तो उसका resistance भी बढ़ जाएगा क्यों क्यों कि number of collisions क्या हो जाएंगे बढ़ जाएंगे अभी तक क्या था हमारे पास इतना छोटा सा गया था एक conductor था इस conductor की अंदर जैसे ही आपने conductor की across एक potential difference set किया तो electrons क्या करने लगे? flow करने लगे, electrons का flow smooth थो होता नहीं है, uniform थो होता नहीं है और नहीं उनके पास आखे होती है, electrons क्या करते हैं? जैसी potential difference हुआ, randomly क्या करने लगते है? है move करने लगते हैं एक potential से low potential से high potential की तरफ move करने लगते हैं यह जो movement होता है वो कैसा होता है random होता है यहांने कि electrons जो है line बना करके move नहीं करते हैं अब क्या हुआ इस conductor के अंदर क्या थे इस conductor के अंदर conductor के ही atoms ठीक है फिर foreign atoms भी थे और free electrons थे ही. Electrons क्या करेगा? जैसी flow करना शुरू करेगा तो जाके टकरा आ जाएगा कभी electrons की साथ, free electrons की साथ कभी जाकर के conductor के atoms की साथ ही जाके टकरा गया. कभी क्या हुआ? जो foreign atoms थे, impurities के जो foreign atoms थे, उसके साथ जाकर के टकरा गया. ठीक है अब क्या किया हमने हमने जो है ना conductor की length बढ़ा दी conductor की length बढ़ाने से क्या हो गया conductor की length बढ़ाने से जो foreign atoms से उनका number भी बढ़ गया conductor की atoms का number तो obviously बढ़ना ही है free electrons भी बढ़ जाएंगे तो अगर हमने conductor की length क्या कर दी बढ़ा दी तो number of collisions भी क्या होंगे, बढ़ जाएंगे अब इतक तो number of collisions बस इतनी ही length में हो रहे थे हमने length बढ़ा दी, अब number of collisions क्या हो जाएंगे इतनी length में हो जाएंगे, याने कि बढ़ जाएंगे collisions बढ़ गए मतलब क्या, रुकावट बढ़ गए याने कि resistance बढ़ गया resistance बढ़ गया मतलब क्या current कम हो जाएगा दूसरा case हम में देखा था कि अगर हम क्या करें अगर हम conductor जो है यह हमारा उसका cross section area बढ़ा दें ठीक है cross section area याने कि अब हम क्या करेंगे अब हम conductor को थोड़ा सा क्या कर देंगे चौड़ा बना देंगे ठीक है इसको हम क्या कर देंगे चौड़ा कर देंगे अब इस case में क्या होगा resistance काम हो जाएगा क्यों क्योंकि हमने जैसे cross section area बढ़ाया conductor का ऐसा नहीं है कि conductor के अब atoms बढ़ेंगे नहीं या foreign atoms नहीं बढ़ेंगे या free electrons का number नहीं बढ़ेगा बिल्कुल बढ़ेगा लेकिन क्या है ना इन atoms के बीच का space बढ़ जाएगा अभी तक क्या हो रहा था atoms बहुती पास-पास closely arranged थे लेकिन जैसे हमने क्या किया हमने cross section area बढ़ा दिया तो क्या होगा इन atoms का जो arrangement होगा वो थोड़ा सा change हो जाएगा और यह आपस में क्या हो जाएगे थोड़े से दूर दूर हो जाएगे जब हम conductor की length बढ़ाते हैं तो atoms की बीच की space नहीं बढ़ती है number of atoms बढ़ जाएगे number of foreign atoms बढ़ जाएगे conductor के atoms बढ़ जाएगे लेकिन spaces उनके बीच की नहीं बढ़ेंगी लेकिन जैसे हमने conductor का cross section area बढ़ा दिया तो conductor के atoms बढ़ेंगे impurity atoms भी, foreign atoms भी बढ़ेंगे लेकिन इन atoms के बीच में थोड़ी सी space आजाएगी space आजाएगी मतलब क्या कि अब जब हमारा electron flow करेगा तो थोड़ा सा उसका जो collision है न वो थोड़ा क्या होगा कम हो जाएगा उसके रास्ते में, उसके flow में उसके पात में रुकावटे थोड़ी कम आ जाएगी रुकावट कम आ गई मतलब क्या resistance क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा resistance कम मतलब क्या, current flow हो जाएगा कैसा जादा तो एक तरह हमने बोला कि जो हमारा resistance है conductor का वो directly proportional होता है length of the conductor के और inversely proportional होता है किसके cross section area of the conductor एक काम करते हैं यहाँ पर हमको 2 relation मिले हैं दोनों को हम क्या कर देते हैं combine कर देते हैं तो हम एक combined relation क्या बना सकते हैं कि जो resistance होता है किसी भी conductor का वो directly proportional होता है conductor के length से और inversely proportional हो जाएगा कैसे उसके cross section area से अब यह जो proportionality constant है एक काम करते हैं इसको हटा देते हैं ठीक है जैसे हमने I is directly proportional to potential difference के case में proportionality constant sign हटाया था कैसे हटाया था एक proportionality constant लगा दिया था क्या था वो constant भई? R था हमारा resistance उस case में अब इस case में क्या हो रहा है? यहाँ पे भी एक proportionality sign है उसको हम हटाएंगे कैसे हटाएंगे भई? तो हमें उसे हटाना होगा एक proportionality constant के साथ अब मैं यहाँ पे क्या लिख देती हूँ? R is equals to rho L upon A इस relation को कभी मत भूलना इसको भी नहीं भूलना है और इसको भी नहीं भूलना है resistance directly proportional था conductor की length के, inversely proportional था उसके cross section area के मैंने proportionality sign यहाँ पे हटा दिया किससे repress किया? proportionality constant से. यह proportionality constant क्या कहलाता है? इस proportionality constant को हम क्या कहते हैं भई? इसे हम कहेंगे resistivity और यही वो resistivity है यह वही factor है third factor है जिसपे की conductor का resistance क्या करता है? depend करता है ठीक है? यह resistivity क्या है? यह resistivity third factor है जिसपे की हमारा conductor का resistance dependent था. पहला क्या था? conductor की length. दूसरा क्या था? conductor का cross section area. तीसरा क्या हो जाएगा? तीसरा होगा conductor की resistivity आप इस resistivity को दूसरा नाम भी दे सकते हो ये क्या होता है specific resistance of conductor conductor का specific resistance अभी तक तो हम conductor का resistance resistance बात कर रहे थे लेकिन अब हम बात कर रहे हैं conductor के specific resistance की यानि की conductor की resistivity की अभी ये resistivity होती क्या है भई इसको हम क्यो specific resistance नाम दे रहे हैं जैसे हर एक conductor की property क्या होती है density होती है है ना एक property क्या होगी हर object की हर किसी चीज की क्या होगी एक अपनी density होती है उसी के जैसे जो resistivity है ना वो क्या होती है एक natural property होती है conductor की और ये property आती कहां से है यह property आती है conductor के material से मैंना को क्या बताया जैसे हर एक object की क्या होती है अपनी एक density होती है वैसे ही हर एक conductor की क्या होती है उसकी एक resistivity होती है और यह resistivity आती कहां से है यह resistivity आती है उस conductor के material से ठीक है Resistivity को हम और अच्छे से समझ लेते हैं कैसे समझते हैं, एक काम करती हूँ, इसको मैं कर देती हूँ, रब, ठीक है, यहाँ पे मैं क्या करती हूँ, मैं लेती हूँ, दो copper के wires, ठीक है, मैंने यहाँ पे दो copper के wire लिये हैं, एक यह रहा, और दूसरा मैंने क्या ले लिया, थोड़ा सा चोड़ा वाला, दोना ही wire किसक वायर भी कैसा है कौपर कहां है उनकी चौडाई में इक थोड़ा पतला है एक थोड़ा क्या हो जाएगा मोटा ओ जाएगा ठीक है अब क्या किया मैंने अब अगर इन दोनों ही वायजकर का अक्रॉस को कर दिया हूं करने के करण फिन ABS करन से करने कि यह जो हमारा conductor A था, इसको मैं नाम भी दे देती हूँ, conductor A and conductor B, conductor A और conductor B, इन में से, दोनों में से resistance किसमें जाधा होगा, अभी अभी हमने पढ़ा है, कि resistance किसमें डिपेंड करता है, conduct की length और उसके cross section area पे, यहां हम देख रहे हैं, कि दोनों ही हमने जो copper wires लियें, दोनों wires किसके बने हुएं, copper के बने हुएं, और दोनों की length भी क्या है, same है, ठीक है, समोज लो, इस copper wire की length 1 meter है, इसकी भी क्या है, 1 meter है, फारग कहा है, फारग है इनके cross section area में, यानि कि इन दोनों ही conductors की length क्या है, same है, तो अगर length same है, मतलब क्या, लेकिं cross section area तो अलग है न, क्योंकि यह वाला जो conductor है, यह कैसा है, थोड़ा सा चोड़ा है, conductor A के comparison में, तो जो हमारा resistance होता है conductor का, वो किस पर depend करता है भई, वो depend करता है length पे और area पे, length क्या है भई, length तो यहाँ पर दोनों की same है, यानि कि resistance, length पर तो यहाँ पर dependent होने नहीं वाला, किस पर होगा, cross section area पर होगा, कैसा होगा, inverse proportion में होगा, इस वाले conductor में conductor B का area कैसा है, जादा है, यानि कि यहाँ पर resistance क्या हो जाएगा, भई, कम हो जाएगा, और यहाँ पर cross section area कैसा है, conductor A का cross section area कम है यानि कि यहाँ पर resistance क्या हो जाएगा जादा हो जाएगा लेकिन अगर मैं बात करूँ अब किसकी अगर मैं अब बात करू resistivity की ठीक है इस resistivity की अगर मैं बात करूँ कि दोनों ही conductors में resistivity कैसी होगी तो आप बोलोगी same क्यों क्योंकि भाईया दोनों ही wire किसके बने हुए हैं copper के बने हुए हैं जो resistivity है न वो क्या होती है एक property होती है किसकी conductor की जो कि कहां से आती है material से आती है आप चाहे किसी भी shape, length या cross section area का conductor क्यो न ले लो different conductor से लो अलग-अलग length के cross section area के अगर वो सभी conductor किसके बने हुए हैं same material के बने हुए है तो आप बोलोगे कि उन सभी conductors की resistivity है वो same ही होगी क्यों क्योंकि भाई resistivity जो होती है न वो सिर्फ और से किस पर depend करती है वो depend करती है conductor के material के nature पे ठीक है कि भाई conductor जो बना है जिस भी मटेरियल का बना है उसका नेचर क्या है और कभी कभी यह तेंपरेटर पे भी depend कर जाती है हमारे रजिस्टिविटी बहुत मस्त होती है इसे कंडुक्टर के लेंद क्रॉस सेक्षिन एरिया से कोई मतलब नहीं होता है इसे सिर्फ और सिर्फ किससे मतलब होता है conductor का जो material है जिससे वो बना है conductor उसके nature पे ये depend करती है और कभी-कभी ये temperature पे भी depend कर जाती है इस case में हमारे पास दो conductors थे दोनों के ही resistance कैसे थे अलग-अलग थे B वाले का कम था और A वाले conductor का resistance जादा था लेकिन इन दोनों ही conductors की जो resistivity होगी वो कैसी होगी? सेम होगी क्यों? क्योंकि भाईया हमें पता है कि हमारे जो resistivity है वो किस पे depend करती है? conductor के material के nature पे दोनों ही conductors किसके बने हुए है? सेम material के बने हुए है ये भी copper का बना है, ये भी copper का बना है यानि कि conductor के material का जो nature वो कैसा है same है तो हमारे resistivity भी क्या होगी same होगी ठीक है जिस तरह से मैंने आपको बोला था कि हर एक object की क्या होती है अपनी एक density होती है उसी तरह से हर एक conductor की क्या होती है अपनी एक resistivity होती है पर resistivity का मतलब क्या होता है resistivity हम बोलते हैं कि ये एक natural resistance होता है किसी भी conductor का और ये resistance क्यों आया है क्योंकि वो उसके material से आया है ठीक है, conductor के पास भी क्या होती है उसकी एक specific resistance होता है एक natural resistance होता है और ये natural resistance कहां से आता है उसके material से आता है मैं बार-बार density के साथ relate क्यों कर रही हूँ resistivity को क्योंकि जैसे हर एक object की क्या होती है अपनी density होती है वैसी हर एक conductor की क्या होगी अपनी एक resistivity होगी क्यों होगी अपनी एक अलग resistivity क्यों होगा अपना एक अलग specific resistance क्योंकि भाईया वो जिस material से बना हुआ है उस material के कारण भी क्या होता है current के flow में कुछ रुकावाट आती है और उस material के कारण जो रुकावाट आ रही है current के flow में उसे हम क्या कहते हैं उसे हम कहते हैं हमारी specific resistance या फिर resistivity resistance और resistivity में कभी confuse मत होना resistance अलग होता है resistivity अलग होती है resistance conductor का depend करता है conductor के length और area पे cross section area पे लेकिन resistivity को इन दोनों से ही कोई मतलब नहीं होता है दूर दूर तक उसे सिर्फ और सिर्फ conductor का क्या दिखता है material दिखता है कि conductor बना किस चीज़ का है उसका nature और कभी कभी ये temperature पे भी depend कर जाता है जैसे हम में देखा कि हमारे पास दो conductor थे ठीक है दोनों में difference क्या था दोनों में difference क्रोस section area का दोनों की length कैसी थी बराबर थी लेकिन दोनों बने किस चीज़ के थे दोनों बने थे एक ही type के material से दोनों copper के ही बने हुए थे जिसके कारण क्या हुआ resistance तो दोनों का अलग-अलग हो गया लेकिन resistivity क्या रही सेम ही रही एक काम करते हैं दूसरा case भी हम देखते हैं दूसरा case हमने क्या करा है एक हमने लिया है क्या conductor अब ये वाला conductor किसका बना हुआ है copper का बना हुआ है ठीक है हम क्या लेंगे आप दूसरा conductor लेंगे अब ये वाला जो conductor है ये किसका बना होगा ये बना होगा silver का किसका बना है भई silver का यानि कि अब हमने दो अलग-अलग type पे conductor लिये है एक हमने लिया है copper एक हमने लिया है к्या silver ठीक ना सिर्फ ये conductors अपने material में differ कर रहे हैं साथ ही साथ ये अपनी length में भी क्या है different है जो मेरा conductor A है जो की copper का बना है इसकी length में बोलती हूँ कितनी है 1 meter है और जो दूसरा वाला conductor है जो की silver का बना हुआ है उसकी length कितनी है उसकी length है थोड़ी सी जादा 2 meter हो गई अब इन दोनों ही conductors में मैंने separately क्या किया है potential difference set किया है potential difference set होगा मतलब क्या current flow होने लगेगा current flow होगा क्या मतलब उसके राजते में कुछ अर्चने आएगी रुकावटे आएगी collision होगे resistance आएगा अब मैं अगर आपसे बोलू कि conductor A और conductor B इन दोनों में resistance किसका जादा होगा त resistance depend करता है conductor की length और उसके cross section area में दोनों ही जो हमारे पास conductors थे उनका cross section area बराबर था लेकिन length differ कर रही थी length कैसी थी अलग-अलग थी conductor A है उसकी length किती थी 1 meter थी conductor 2 की length किती थी ज्यादा थी 2 meter वहीं हमने पढ़ा है कि resistance directly proportional होता है conductor की length के जिस conductor की length जादा वहाँ पे resistance भी क्या हो जाएगा जादा हो जाएगा ठीक है जिस conductor की हम बोलते हैं कि length जादा है उसका resistance भी क्या हो जाएगा जादा हो जाएगा तो हमारा ये वाला जो conductor था इसका resistance क्या हो जाएगा भई जादा हो जाएगा ठीक है और ये वाला जो conductor है इसका resistance क्या होगा कम हो जाएगा लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि दोनों ही conductors की resistivity का क्या हुआ तो आपका जवाब क्या होना चाहिए कि resistivity दोनों की कैसी होगी अलग-अलग होने वाली है क्यों क्यों कि resistivity किस पे depend करती है resistivity depend करती है conductor के material पे कि हमारा conductor बना किस चीज का है किस material का बना है तो यह रहा पहला वाला conductor ठीक है इसकी resistivity अलग होगी और इसकी भी resistivity अलग होगी क्यों क्योंकि एक हमारा copper का बना हुआ है दूसरा बना हुआ है silver का जैसे मैंने आपको बोला है कि हर एक object की एक अपनी density होती है वैसे ही हर एक conductor की क्या होती है अपनी एक specific resistance या resistivity होती है वो resistivity कहां से आती है उस material जिसका conductor बना होता है भाई जो हमारा copper वाला conductor है इसकी अपनी एक resistivity होगी कहां से आई है वो resistivity क्योंकि यह जिस material से बना हुआ है copper से बना हुआ है तो इस copper के कारण जो copper conductor के अंदर जो resistance है natural resistance है उसको हम बोल देते हैं क्या resistivity और यह जो हमारे पास silver conductor है इस silver conductor में हम बोलते हैं कि अंदर जो specific resistance आएगा वो किसके कारण आएगा इस silver material के कारण आएगा जिससे कि यह खुद बना हुआ है अब आपको चीज़े समझ में आ रही होंगी कि क्यों जो हमारा resistance है वो अलग हो सकता है और resistivity अलग हो सकती है resistance सिर्फ और सेफ conductor के कि इस पर depend करेगा उसको length और cross section area से मतलब है लेकिन जो हमारी resistivity होती है उसे इन दोनों में से किसी भी चीज़ से मतलब नहीं होता conductor की आप जो length लेना चाहो जो आप उसका cross section area लेना चाहो लेकिन अगर आपने conductor का क्या किया है material change कर दिया है तो दोनों ही conductors की resistivity क्या हो जाएगी change हो जाएगी पहले case में resistivity कैसी थी same थी क्यों क्योंकि दोनों ही conductors कैसे बने थे copper के बने थे लेकिन यहां क्या हुआ यहां पर दोनों ही conductors अलग-अलग material के बने हुए हैं जिसके कारण इनकी resistivity क्या हो गई अलग-अलग हो गई ठीक है अगर मैं क्या करती यह जो हमारा silver वाला conductor है इसकी length मैं अगर 1 meter ही लेती ठीक है मैं यहां पर 1 meter length ही लेती इसकी तो क्या होता तो दोनों ही conductors का जो resistance है वो बराबर हो जाता क्यों क्योंकि resistance किस पर depend कर रहा है L पे और cross section area पे दोनों ही conductors का cross section area भी कैसा था बराबर है length भी कैसी थी बराबर है तो इस case में resistance क्या हो जाएगा resistance हो जाएगा same लेकिन resistivity तो अभी भी कैसी होगी अलग अलग ही होगी क्योंकि अभी भी यह copper का बना है यह silver का बना है I hope आपको resistance और resistivity का concept समझ में आ रहा होगा इस चीज़ को हम और एक अच्छे से example के साथ हम देख सकते हैं कैसा कभी कभी क्या होता है कि हमें अपने circuit में एक अलग सा क्या लगाना पड़ता है एक अलग सा हमें resistor लगाना पड़ता है ठीक है कि रजिस्टर क्या होता है यह basically resistor हम बोलते हैं कि इस तरह की छोटे-छोटे electronic क्या होता है components होता है जो हमें अपने circuit में attach करने पड़ते हैं ठीक है हमें हमारे circuit में इन छोटे-छोटे electronic components को attach करना पड़ता है क्योंकि हम अपने circuit में कभी-कभी resistance होड़ा सा जाधा चाहिए होता है अब हमने क्या किया है एक हमने क्या ले लिया है silver wire लिया है और इस silver wire के across हमने क्या करा है एक resistor लगा दिया है जो हमारा circuit होता है उसमें हम इन resistors को कैसे remote करते है इस तरह से remote करते है symbol क्या होता है इन resistors का ये कुछ इस तरीके का होता है ठीकिए उबढ़ खाबर resistance कर क्या रहे electronics की flow को क्या कर रहे है non uniform कर रहे है इनका हम symbol भी कैसा बनाते है थोड़ा सा non uniform बना देते है ठीक है? और फिश्क मैने यहां पर क्या कर दिया है? एक लगा दी है बैטरी यह जो में राजिस्टर था इसका काम क्या हो रहा था? इसका काम हो रहा था resistance provide करना कितना resistance इसने provide किया है? सब्पोस्ट टू ओम्स, इसने particular हमारे resistor ने 2 ohmes क्या किया है? resistance provide किया है अब ये wire किसका बना हुआ है copper का बना हुआ है मैंने आको क्या बता है जैसे हर एक object की density होती है वैसे हर एक conductor की क्या होगी एक अपनी resistivity होगी हर एक substance की एक उसकी resistivity होगी कहां से आती है वो resistivity उसके material से आती है तो यहाँ पे हमने जो silver wire लिया है उसकी भी क्या होगी एक अपनी resistivity होगी समझ लोग कितनी हो अगर इसकी resistivity 1.6 into 10 to the power minus 8 सपोज resistivity कितनी है 1.6 into 10 to the power minus 8 क्या है resistivity इस silver wire की अब अगर मैं आपसे पूछू कि इस overall circuit का resistance कितना है यानि कि इस पूरे circuit में current को जो total total जो हम बोल सकते हैं कि रुकावट जो आने वाली है वो कितनी होगी तो आपका जवाब होगा कितना सबसे पहले तो इस resistivity ने कितनी रुकावट दी है 2 ohms की रुकावट दी है तो यह हो गया 2 ohms प्लस इस conductor की भी तो अपनी एक specific resistivity है specific resistance है कितनी है 1.6 इंटू 10 to the power कितना है minus 8 और अगर मैं पूछूं कि मेरा ये particular जो silver wire था इसकी specific resistance कितना है जब इससे current flow होगा तो ये कितना current को रोक सकता है तो आपका answer होगा सिरफ इतना लेकिन अगर मैं पूरे circuit की बात करूं तो तो पूरे circuit में आप इस conductor की resistivity भी लेंगे और साथी साथ जो आपने additional resistor लगाया है उसका resistance भी लेंगे अब आ रहे है आपको समझ में बात कि resistance अलग और resistivity अलग होता है यहाँ पे हमने क्या किया था एक silver wire लिया उसकी resistivity कितनी लिए 1.6 into 10 to the power minus 8 अभी हमने units नहीं पढ़ी units भी पढ़ लेंगे और हमने क्या कर दिया एक extra resistor लगा दिया है कुछ इस तरह की दिखते है resistors यहाँ पे आपको different colors दिख रहे होंगे इसमें actually color coding होती है यह अभी आपकी syllabus में नहीं है इन colors से हमें समझ में आता है कि भई इस particular resistor की value कितनी होने वाली है ठीक है तो हमने क्या किया एक resistor हम में लगा दिया जो हमारा electronic circuit होता है उसमें हम resistor को कुछ इस तरह से यह इसका symbolic representation है ऐसे उबड़ खाबड ठीक है कितना resistance प्रोवाइड कर रहा है यह resistor 2 ohms का एक हमने battery भी लगा दी 1.6 into 10 to the power minus 8 लेगन अगर मैं आपसे बोलू कि overall पूरे circuit में current को कितनी रुकावट मिलने वाली है तो आपको जवाब क्या होगा resistivity plus यह जो resistor है इसका resistance that is 2 ohms यह पूरा क्या होगा यह overall रुकावट है ठीक है यह क्या है यह overall रुकावट है जो कि current के flow में आने वाली है और अगर मैं उस रुकावट की बात करूँ जो कि सिर्फ और सेफ conductor देने वाला है current को तो वो कितना होगा 1.6 into 10 to the power 8 यह क्या है overall रुकावट है जो कि current को मिलने वाला है इस circuit में उसके flow के दौरान और अगर मैं बोलो कि conductor अकेले किजनी रुकावट देगा current को flow के दौरान तो वो होगा 1.6 into 10 to the power minus 8 I hope अब आपको चीजे समझ में आई होगी ठीक है अब हम चलते हैं हमारी यह हमने वही सारी चीजे पढ़ी है The resistance of a conductor depends on the nature of the material of which it is made ठीक है some materials have low resistance whereas others have high resistance therefore we can write R is directly proportional to L by A ठीक है proportionality sign हमें हटा के constant लगा दिया है उस constant को हम क्या कहते हैं specific resistance या फिर resistivity बोलते हैं फिर इसके बाद में इसकी ऐसा unit क्या होती है ohms meter होती है कैसे एक काम करते हैं निकाल लेते हैं R is equals to rho L by A इसे rho बोलते हैं इस sign को ठीक है हम क्या करते हैं R into A divided by L कर देते हैं और ये बन जाएगा क्या rho के बराबर resistance का ऐसा unit क्या होती है ohms होती है area की क्या होती है meter square होती है length की क्या होती है meter होती है तो एक meter ये दूसरी meter से cut गया cancel out हो गया तो हमारी resistance resistivity की ऐसा unit क्या आई ohm meter ठीक है हमारा जो basically जो हमारा resistivity है इस resistivity की ऐसा unit कितनी आई भाई ohms meter आई ये जीज़ आपको clear होई I hope ये जीज़ आपको समझ में आई होगी अब ये जो है resistivity इसको conductor की length उसकी thickness से कोई मतलब नहीं होता है ये सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ों पर depend करती है अधिकतर ये depend करती है conductor के material के nature पे और कभी-कभी temperature पे ठीक है It is a characteristic property of the material of the conductor and varies only if its temperature changes फिर अब resistivity जैसे मैं आपको बार-बार बोल रही हूँ कि जिस तरह से हर एक object की अपनी density होती है वैसे हर एक object की क्या होती है एक अपनी resistivity होती है ठीक है यानि कि जब उसमें से current flow होगा जब एक particular object में से current flow होगा तो वो particular object अकेले कितना current के flow को रोक सकता है वो क्या कहलाती है उसकी resistivity कहलाती है अब हमें तीन टाइप के materials पता होते हैं एक होते हैं conductors, एक होते हैं insulators और एक होते हैं alloys ठीक है? conductors, insulators and alloys जो हमारे conductors होते हैं उन्हें conductors बोल क्यों रहे हैं? क्योंकि वो electricity को बहुत जादा अच्छी तरीके से conduct कर पाते हैं यानि कि वो जो specific resistance प्रोवाइट करेंगे वो जो resistivity प्रोवाइट करेंगे current को वो कैसी होगी? कम होगी ठीक है? तो यहाँ पे आप देखो conductors की resistivity कित्ती होती है? 10 to the power minus 8 से 10 to the power minus 6 ohm meter और वहीं अंकर हम बात करें insulator की जैसे कि हमारी rubber हो गया, glass हो गया जो electricity को बिल्कुल conduct नहीं कर पाते हैं क्यों नहीं conduct कर पा रहे? क्योंकि भाया उनसे electricity पास ही नहीं हो पा रही क्यों पास नहीं हो पा रही? क्योंकि रुकावट इत्ती जादा आ रही है ना रुकावट मतलब क्या? specific resistance या फिर आप उसको resistivity बोल सकते हो तो इन insulator की resistivity किती होती है? 10 to the power 12 to 10 to the power 17 ohm meters होती है बहुत जादा resistivity है current को flow ही नहीं उने दे रहे है current flow नहीं होगा तो बड़ी मुसीबद हो जाएगी वो conductors कहलाएंगे क्या? electricity के? बिल्कुल नहीं कहलाएंगे ठीक है? और जो हमारे conductors जो होते हैं उनकी resistivity काफी काम होती है जिसके कारण वो electricity को अपने through pass हो जाने देते हैं I hope यह चीज़े आपको समझ में आई होंगी आज की session के लिए हम करेंगे बस इती सी बातें अभी यह complete नहीं हुआ है इसका next part भी आएगा हम बात करेंगे अपने next session में तब तक आप क्या करेंगे हमारी जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर लेना जाप आपको सभी chapters की video lectures में लेंगे playlist में साथ ही साथ सभी topics के महाँ पे आपको notes भी होंगे available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnet brains thank you for watching Hello everyone इस video में इस session में हम बात करने वाले हैं कुछ और बाते related to resistivity previous session में previous lecture में हमने बात करी थी resistivity की जोगी एक third factor था जो कि किसी भी conductor के resistance को affect करता था और वो बाते अभी वहाँ पे complete नहीं हुई है तो आज के इस session में resistivity के उपर हम कुछ और बाते करेंगे कुछ numericals भी solve करेंगे जहां पे बच्चे बहुत confuse हो जाते हैं और try करेंगे कि जो factor 4 है जिस पे कि हमारा किसी भी conductor का resistance depend करता है temperature वो भी इस session में हम cover कर लें तो आज के इस session का मैंने target fix कर दिया है कि इस session में हम resistivity को और अच्छी दरीकिस से समझेंगे numericals के साथ समझेंगे साथ ही साथ try करेंगे कि factor number 4 भी हम cover कर ले तो भाई जब target हो गया है set तो फिर देने किस बात की तो चलिए start करते हैं हम आज का ये session So this is Vibhuti खरे Welcome to Magnet Brains जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost जाने कि Magnet Brains में आपको दो चाक्टिस पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुच आ रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का ये हमारा session जहां पे हमें resistivity को और अच्छी तरीके से समझना है बाई कैसे समझा था हमने resistivity को resistivity आया कहा से था तो बाई हमें पता था कि किसी भी conductor का resistance है वो किस पर dependent होता है directly proportional होता है length के of the conductor और inversely proportional होता है area of cross section of the conductor इस proportionality के sign को जब मैंने हटाया तो मैंने यहां पर क्या यूज किया एक proportionality constant यूज किया कौन सा constant यूज किया मैंने इसे हम कहते हैं rho ये rho क्या है भई ये rho है क्या resistivity ठीक है ये क्या है resistivity है जैसे कि हर एक object के अपनी एक क्या होती है density होती है वैसे ही हर एक object की क्या होती है अपनी एक resistivity होती है resistivity मतलब होता क्या है resistivity हम बोलते हैं कि ये एक natural resistance होता है किसी भी object के अंदर जो की कहां से आया है जो की आया है उसके material से जिससे की वो object बना है ये flow chart आपको समझ में आया ये चीज़ें हमने कल पड़ी थी कि भई resistivity होता क्या है resistivity हम बोलते हैं कि ये एक natural resistance होता है किसी भी object के अंदर अभी मैंने object इसलिए बोला है क्योंकि वो conductor भी हो सकता है insulator भी हो सकता है और alloy भी हो सकता है ठीक है इसलिए मैंने बोला कि जैसे हर एक object की अपनी एक density होती है वैसे ही हर एक object की अपनी क्या होती है एक natural resistance होता है या इसको आप क्या बोल सकते हो specific resistance भी बोल सकते हो यानि कि जब एक particular object में कोई current flow होगा तो उस current के flow में कितनी रुकावट आ रही है ठीक है उस रुकावट को हम क्या कहते है natural resistance कहते है और यह रुकावट आती कहां से है object के अंदर यह रुकाव material के कारण जिससे की वह हमारा object क्या है बना हुआ है ठीक है तो अगर आपसे कोई पूछे कि resistivity क्या है भाई तो यह एक natural resistance होता है किसी भी object के अंदर चाहे वो conductor हो insulator हो या चाहे वो क्या हो alloy हो और यह किस पर depend करता है यह सिर्फ और सिर्फ depend करता है object के material के nature पे कि भाई किस nature का material यूज किया गया है object को बनाने के लिए जो हमारा resistance था वो किस पर depend करता था अभी तक हमने जो देखा है conductor के length और उसके cross section area पे जो हम third factor पढ़ रहे हैं कि resistance जो है resistivity पे भी depend करता है पहले दो factor कौन से थे पहला factor था length दूसरा factor क्या था conductor का cross section area तीसरा factor में क्या बोल रही हूँ conductor का जो resistivity है conductor का जो natural resistance है उस पे भी resistance जो है dependent होता है कैसे dependent होता है जलो जड़ा देखते हैं सबसे पहले हम क्या करते हैं एक circuit बना लेते हैं कैसे बनाएंगे हम क्या लेंगे एक silver का wire लेंगे जैसे मैं बाल-बाल बोल रही हूँ repeat कर रही हूँ हर एक object की अपनी एक density तो हर एक object की क्या होगी अपनी एक resistivity होगी थेक है मैंने आप वेis silver wire लिया है तो silver wire की भी क्या होगी अपना एक natural resistance होगा क्यूं होगा उस material के कारण जिससे वो बना है किससे बना है वह इस silver से बना है ठीक है तो इसकी resistivity कित्ती होती है 1.6 into 10 to the power minus 8 ohm meter ohm meter ऐसा unit होती ही resistivity की previous session में हमने देखा था ठीक है अब 1.6 into 10 to the power minus 8 ohm meter क्या है इस silver wire की अपनी एक resistivity है याने की जब एक current flow होगा इस silver wire के तुरू तो उसको कितनी रुकावट मिलने वाली है उस wire में जब वो flow होगा उस रुकावट को हम क्या कह रहे है resistivity कह रहे है जो कित्ती होगी 1.6 into 10 to the power minus 8 ohm meter ठीक अब क्या किया मैंने मैंने यहां पर एक resistor लगा दिया resistor मैंने आपको बताया था previous session में कि हम कभी-कभी क्या करते है हमें circuit जो होता है उसमें कभी-कभी extra resistance की requirement होती है तो resistance हमें कहां से मिलता है एक resistor से मिलता है इसका मैं आपको photo दिखा देती हूँ एक बार फिर से रिविजन हो जाएगा आप सबका यह देखो इस तरह कि क्या होते हैं छोटे-छोटे से electric components होते हैं जिनने हम क्या कहते हैं resistors कहते हैं यह आपको colorful इसमें बैंट जिक्र होंगे basically यह बैंट ऐसा नहीं कि बनाने वाले का मन था कि बना देते हैं इसको इसलिए इसमें colors डाल दिये हैं actually colors जो है इसकी बड़ी importance है बड़ी value है यह आपकी अभी syllabus में नहीं जब आ 12 में पढ़ोगे 11 में पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगा कि यह जो color actually जो colors है इनकी coding होती है और यह color coding help करती है पता करने में कि इन resistors की value कितनी है ठीक है तो यह छोटे-छोटे से resistor क्या करते हैं resistance provide करते हैं जिस भी circuit में इसको लगाओगे आप तो यह क्या करेंगे उस circuit में resistance provide करेंगे ठीक है तो हमने क्या किया हमने जो एक अबारा silver wire लिया था उसमें हमने क्या किया एक resistor लगा दिया, resistor को हम जो हमारा circuit होता है उसमें हम कैसे represent करते हैं क्या होता है symbolic representation तो यह होता है, ठीक है एक zigzag line, उबड shaped line और विसी क्या कर रहा है, जो हमारा resistor है, वो क्या कर रहा है flow को क्या कर रहा है, जो current का flow है electron का flow है, उसको क्या कर रहा है non uniform बना रहा है तो हमने क्या करा है हमने बदला नेने के लिए हमने resistor का symbolic representation है वो कैसे बना दिया non uniform बना दिया एक zigzag line बना दी ठीक है तो यहाँ पर मैंने क्या लगाया है एक resistor लगाया है suppose यह resistor कितना resistance प्रोवाइड कर रहा है दो ओम का फिर मैंने क्या किया एक battery लगा दी और हो गया मेरा circuit complete अब क्या होगा अगर मैं आप सब पूछू कि अगर एक current flow हो रहा है इस silver wire के अंदर तो उस silver wire से गुजरने पर उसके पास कितनी रुकावट आने वाली है तो आपका जवाब होगा 1.6 into 10 to the power minus 8 ohm यह कौन सी रुकावट है यह है natural रुकावट जो की silver wire के जो material है silver उसके current उसको face करनी पड़ रही है और अगर मैं आप से बोलू कि जब एक current इस overall circuit में flow होगा ठीक है जब एक current बैटरी से निकल के resistor में पहुचेगा resistor से निकल के कहा जाएगा हमारा जो wire है silver wire उस तक पहुचेगा और वापस जब हमारी battery के negative terminal पे आएगा तो इस पूरे जर्नी के across उसको कितना जादा रुकावट मिलने वाली है उसकी जर्नी में overall रुकावट कितने मिलने वाली है तो आप क्या करोगे सबसे पहले तो wire के कारण जो रुकावट मिल रही है वो कित्ती है 1.6 into 10 to the power minus 8 ohm meter plus यह जो resistor है यह भी तो रुकावट दे रहा है ना कितनी रुकावट दे रहा है बही resistance कितना दे रहा है 2 ohm का रुकावर्ट जो कि एक current phase करने वाला है जब वो क्या होगा इस circuit से flow होगा अगर मैं सिर्फ और सिर्फ wire की बात करूँ silver wire की कि मेरा ये silver wire silver wire क्या है अब एक conductor ही तो है अब मैं आप से पूचे कि अगर मेरा अकेला conductor कितनी रुकावर्ट प्रेड्यूस कर रहा है current के flow में तो आपका जवाब होना चाहिए उसकी जितनी specific resistivity है उसका specific resistance है जो resistivity है वो ही क्या होगी रुकावर्ट होगी किती 1.6 into 10 to the power minus 8 ohm meter और अगर मैं आप से बोलूं कि overall circuit में overall जो journey हो रही है current की यह वह battery से निकला resistor में गया resistor से निकला कहां गया इस wire में गया wire से वापस कहां आ गया battery के negative terminal में आ गया तो इस पूरे क्या यह सरफ resistor की resistance पे dependent है बिल्कुल भी नहीं यह conductor की resistivity पे भी dependent है अभी तक तो हमने सिर्फ resistivity की बाते करी लेकिन यह तो बताया ही नहीं कि जो हमारा resistance है वो किस तरह से dependent है resistivity के उपर भाई मैंने आको क्या बोला था कि resistor जो resistance होता है वो चार factors पे dependent करता है conductor की conductor की length उसका cross section और उसकी resistivity और उसका temperature conductor की resistivity तो किस तरह से overall resistance conductor की resistivity पे dependent कर रहा है यह आपको समझ में आया कि अगर हम इस overall resistance की बात कर रहे हैं इस circuit में overall resistance कितना मिलेगा रुकावट कितने मिलेगी current को किस पे dependent कर रहा है यह वाला जो हमने resistor लगाया है इसके resistance पे plus जो conductor अपनी तरफ से रुकावट दे रहा है resistivity दे रहा है उस पे भी ठीक है I hope यह चीज़ आपको समझ में आई होगी अब थोड़ थोड़ समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से resistance जो है किसी भी conductor का उसकी length उसका cross section area और वो अपनी personal personal खुननस होती न कुछ लोगों की यह जो हमारे conductor है silver wire जो है यह भी क्या निकाल रहा है एक personal खुननस निकाल रहा है current के साथ वो भी बोड रहा है कि अच्छा तुम हमसे pass होने वाले हो देखते हैं कैसे pass होते हो हम तो तुमारे रास्ते में क्या करने वाले हैं object उस पर, अलग-अलग object की अलग-अलग density, अलग-अलग object की अलग-अलग क्या होगी, resistivity वी होने वाली, क्यूंग की हर एक object जो है, अलग material का बना हुआ है, अलग material तो अलग resistivity ठीक है, इसलिए हम ने बोला कि हमारा जो resistance है, वापस आजा टॉपिक पे हमने क्या बोला कि जो हमारा resistance है वो depend करता है कैसे conductor की resistivity पे I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी ठीक है अब क्या हुआ था हमारे पास तीन टाइप के objects होते हैं कौन कौन से एक तो होते हैं हमारे पास conductors दूसरे होते हैं हमारे पास क्या insulators और तीसरे होते हैं कौन हमारे alloys conductors के case में हम बोलते हैं कि conductors क्या होते हैं बहुत अच्छे तरीके से brilliantly वो क्या करते हैं electric current को अपने से pass होने देते हैं अपने से क्या होने देंगे पास होने देंगे, इसका मतलब क्या है कि वो रुकावट थोड़ी कम पैदा कर रहे है current के flow में, यानि कि उनकी resistivity कम है, किती होती है resistivity 10 to the power minus 8 to 10 to the power minus 6 ohm meter की होती है resistivity वही अगर हम बात करें, conductors के opposite insulators की, जो कि हमने देखा था कि बिलकुल भी electric current को आपने से pass नहीं होने देते हैं, क्योंकि भाई, वो current की flow में इतनी रुकावट पैदा कर देते हैं इतना resistance पैदा कर देते हैं कि current उनसे flow ही नहीं कर पाता है आगे ही नहीं निकल पाता है ठीक है, अब insulators की resistivity किती होती है insulators की resistivity होती है 10 to the power 12 to 10 to the power 17 ohm meters याने कि आपको एक range दे दी है resistivity की, कि हमारे insulators की resistivity है, मैंने आपको पहले ही बोला था कि object चाहे जो भी हो, conductor हो insulator हो, alloy हो सब की अपनी resistivity होती है बले ही वो object electricity को conduct कर पा रहा हो, चाहे ना कर पा रहा हो, एक resistivity तो definitely होने ही वाली है conductors electricity conduct कर रहे थे उनकी resistivity किती दी 10 to the power minus 8 to 10 to the power minus ohm meter लेकिन हमारे पास जो insulator है ये क्या करते हैं ये electricity conduct नहीं करते हैं, electric current को अपने तुरू पास नहीं होने देते हैं इसका मतलब क्या, कि electric current का flow हो रहा है उसके बेश में बहुत सारी रोकावटे पैदा कर देते हैं जिसके current, electric current उनके across जाही नहीं पाता example क्या होते है insulator के rubber, glass वगेरा ठीक है, और इनकी resistivity देखो किती साधा होती है 10 to the power 12 to 10 to the power minus sorry 17 ohm meters conductors की तो negative में जारी थी minus 10 to the power 6 और यहाँ पे क्या है 10 to the power 12, positive 10 to the power 17 तीक, तो पिछले सेशन में हमने इतना सब कुछ बढ़ा था हमने conductors और insulators के बारे में बात करी थी, लेकिन हम बिचारे अपने alloys को तो भूली गए भाई यहाँ पे हमने देखा अगर हमें electricity कहीं conduct करवानी हो, तो हम क्या use करते हैं हम conductors यूज करते हैं है न, copper क्या होता है एक अच्छा conductor होता है electricity का तो हमारे घरों में जो electrical wiring होती है, वो किसकी बनी होती है copper की बनी होती है और अगर हम नहीं चाहते हैं कि क्या हो, कहीं पे electricity जो है न, flow हो electric current flow हो तो हम आपे क्या use कर लेते हैं insulators use कर लेते हैं ठीक है, हम क्या use कर लेते हैं insulators use कर लेते हैं जैसे कि एक wire में current flow हो रहा है अगर उस wire को आजाके आप touch कर लोगे तो जटका लग जाएगा, shock लग जाएगा तो हम क्या कर देते हैं, उसके ओपर coiling कर देते हैं, उसको हम covering कर देते हैं इसके साथ cover कर देते हैं rubber के साथ electrical wires में जो आपको rubber की coating मिलती है covering मिलती है क्योंकि हमें पता है कि rubber कौन है insulator है इनकी resistivity देखो ज़रा किती जादा है electric current इसे pass ही नहीं हो पाएगा पास नहीं हो पाएगा मतलब क्या कि अगर हमने वायर को resistivity बहुत जादा है तो वो किसी काम की नहीं है ऐसा नहीं है इंसुलेटर्स भी बहुत बड़े बहुत काम के हैं इंसुलेटर्स की बगएर conductors incomplete है अगर आपने वायर के अलॉंग जो है ना उसकी लेंद के अलॉंग आपने कोटिंग नहीं करी ठीक है कवरिंग नहीं करी रबर वगेरा की तो फिर बहुत दिक्कत होने वाली है ठीक है बहुत दिक्कत हो जाएगी तो हमने अभी इंसुलेटर्स और conductors की बात करी लेकिन हम अपने अलॉइस को तो भूली गए बही अलॉइस होते क्या है अलॉइस बेसिकर ही मैटल ही होते हैं लेकिन उन मैटल के अंदर दो या दो से जादा मैटलिक एलिमेंट्स और होते हैं अलॉइस क्या है मैटल ही है लेकिन वह मैटल बने होते हैं कैसे बने होते हैं, दो या दो से जादा दूसरे metallic elements से बने होते हैं जैसे कि एक हम alloy लेते हैं, कौन सा? नाइक्रोम, ठीक है? ये नाइक्रोम क्या है? ये एक alloy है ये किस से बना हुआ है? ये बना हुआ है दो या दो से जादा metallic elements का जैसे कि ये बना होता है किस से निकल से फिर बना होता है क्रोमियम से और बना होता है मैगनीज से ठीक है और किस से बना होता है मैगनीज से और साथ में बना होता है किसका ये आइरन का कहने को तो Nichrome क्या है एक मैटल है लेकिन ये मैटल किसके ं से बना हुआ ये Metal बना हुआ है दो या दो से ज़्AM जब कि si what ça means, 색blick मेरे को पहरी बोला है हर एक व्योब्जेक्ट की मैं बार-बार क्यों रेस्सिटिविटी को डेंसिटी से रिलेट करे रही ह। कोई रीजन है। चाहे आक किती भी हल्की चीज लो किती भारी चीज क्यों ना लेलो। सबक्य एक क्या होती ही देंसिटी होती है। और अगर मैं बात कर रही हूँ नाइक्रोम की तो नाइक्रोम की resistivity किती हो सकती है? नाइक्रोम की resistivity मेरे हिसाब से जहां तक मुझे याद है 100 x 10 to the power minus 6 ohm meter होती है. यह आपकी NCRT में दिया हुआ है आप इसको यहां पर cross check कर लिए ना. जादक मुझे याद आ रहा है नाइक्रोम की resistivity है वो इतनी ही होती है 100 x 10 to the power minus 6 ohm meter याने की alloys की resistivity है वो conductor से तो थोड़ी कम है लेकिन जो हमारे insulators होते हैं उनसे तो बहुत ही कम है और alloys की resistivity क्या होती है थोड़ी सी जादा हो जाती है conductor से लेकिन जो हमारे insulators होते हैं उनसे तो बहुत ही कम है मतलब insulator तो insulator तो खुननस खाके बैटे हैं कि हम electric current को जा नहीं नहीं देंगे हम बहुत ज्यादा resistivity जो है ना उसके रास्ते में लेके आने वाले हैं लेकिन alloys जो होते हैं उनकी resistivity conductor से थोड़ी ज्यादा होती है लेकिन insulator से तो कमी होती है याने की हमारे जो alloys होते हैं वो भी क्या हो सकते हैं यूज हो सकते हैं electronic devices में ठीके electronic devices में ये भी यूज हो सकते हैं अब आप बोलोगे कि मैम ऐसा कैसे possible है electronic devices में तो हम conductors को यूज कर रहे थे हैं ना क्योंकि हम चार रहे थे कि हमारा जो current है उसके रास्ते में minimum रुकावटे आएं इसलिए हम conductors को यूज कर रहे थे और minimum रुकावट कौन दे सकता है current को conductors इसलिए conductors को हम electronic devices और wiring वगेरा जो होती है हमारे घर में उसमें यूज कर रहे थे आप कह रहे हो कि alloy जिनकी resistivity क्या है resistivity conductor से जाधा है याने कि जब इनसे current flow होगा alloy से तो ये रुकावट जाधा देने वाले ह तो अभी आप इसको electronic devices में use कर रहे हो how is that possible ये बिल्कुल possible है भाई electronic devices मैंने बोला है मैंने all electronic devices नहीं बोला है there are certain electronic devices जहां पे हम alloys का use कर सकते हैं वो कौन सी होती है भाई devices तो वो होती है हमारी electronic heaters ठीक है मैंने सभी electronic devices का नाम नहीं लिया मैंने सिर्फ और सिर्फ electronic heater का नाम लिया है electronic heater सा काम क्या होता है उनके अंदर जो electric current आ रहा है उसको वो heat में convert कर देते हैं ठीक है electronic devices कौन सी वाली electronic heater electronic heater करते क्या है उनके अंदर जो electric current आ रहा है उसको convert कर देते हैं उठाके किसमे heat में ठीक है examples देख लेते हैं हम electronic devices के कौन से होते हैं भाई ये ठीक है ये आपके सामने एक toaster दिख रहा है एक आपके सामने क्या दिख रही है आपके सामने बल्ब दिख रहा है अगर आपको toaster से क्या करना है अपने bread को toast करना है तो आप क्या करोगे आप toast को बिजली का जटका देने वाले हो या उसको heat देने वाले हो अगर आपको अपने toaster में toast को क्या करना है अपने bread को toast करना है तो आप क्या करोगे उसको जटका दोगे या उसको heat दोगे obvious है आप क्या करोगे heat ही दोगे अब अगर आपको अपने कपड़ों पर press करना है तो आप क्या करोगे उनको जटका दोगे shock दोगे electric current दोगे या क्या दोगे भाई heat दोगे ठीक है और इसी तरीक से हमारे जो घर में bulb लगा होता है उसके दो जो filaments निकले होते हैं ये filaments भी क्या होते हैं ये glow करते हैं ग्लो क्यों कर पा रहे हैं क्योंकि भाई ये जो filaments है ये गरम हो जाते हैं गरम कैसे होंगे मैंने पहली आपको बताया कि electronic heating devices कौन सी होती है ये वो devices होती है जो कि उनके अंदर आ रहा है इलेक्ट्र करेंट जो है उसको वो convert कर देते हैं किसमें heat में current किसमें convert हो जाता है भाई bread को क्या करना है heat देना है तो आपको एक ऐसी device चाहिए है जो कि electric current को heat में convert कर दे और उसी heat को आप utilize कर लो अगर आपको अपने कपड़ों को प्रेस करना है तो आप क्या करोगे आप उससे जटका नहीं दोगे कपड़ों के कपड़ों को आप उसको heat दोगे heat कैसे दोगे तब ही बल्ब से रोश्णी निकलती है कैसे जल पाते हैं भाई क्योंकि जो उनके अंदर electric current आ रहा होता है न वो electric current convert हो जाता है heat में और इसी heat के current जो दो filaments होते हैं वो क्या करने लगते हैं जलने लगते हैं गरम हो जाते हैं जैसी वो गरम हुए फटाक से क्या हुआ वो ग हैं अपने जो different electronic devices होते हैं जहां पर electric current को convert करा जाता है कहां पर heat में एक चीज़ और होती है alloys के बार में एक positive point और होता है कि alloys का जो temperature होता है जो melting point होता है न वो बहुत बढ़िया होता है ठीक है इनका क्या होता है इनका जो melting point हो बहुत जादा होता है they do not oxidize easily at high temperature यानि कि अगर आपमें temperature बढ़ाया है तो वो melt नहीं हो जाएंगे melting point उनका जादा होता है that is why they are used in making heating elements if devices such as electronic iron heaters etc ठीक है tungsten is almost used exclusively for filaments of the electric bulb मैंना आपको बताया है कि जो हमारा bulb होता है उसमें भी क्या use होता है जो filaments होते हैं वो किसके बाने होते हैं alloys के बाने होते हैं tungsten सबस्यादा होने वाला alloy है electric bulbs में क्यों कि उस case में हमको हमारे filaments को glow cup करेंगे वो जब वो गरम होंगे गरा मतलब का होंगी जब उनको heat मेलेगी हीट कैसे मिलेगी जब electric current convert हो जाएगा heat में ठीक और इसे कौन convert कर सकता है हमारे alloys कर सकते हैं convert तो कोई बात नहीं अगर इनके resistivity conductor से पास हो जाए हमारा target यहां पर अलग है हमारा target यह है कि हम maximum electric current को heat में convert कर दें ठीक है तो एक चीज क्या हो सकती है इनका melting point बहुत जादा होता है alloys का कि अगर आप में temperature बढ़ा भी दिया तो भी यह melt नहीं होने वाले दूसरी चीज क्या होगी कि यह क्या करते हैं यह basically उन devices में इनके resistivity बहुत जादा होती है conductors की comparison में तो जादा ही होती है जिसके current इनको हम जो है use कर सकते हैं किसमें electronic devices में electronic heating devices में ठीक I hope इस चीज़े आपको समझ में आ गई होगी देखो tungsten को use किया जाता है filament बनाने में whereas copper and aluminium जो कि क्या है conductors है plane metals है उनको use कर जाता है कहां पर electrical transmission lines में जहां पर हम चाते हैं कि electric current जो है continuously flow होता जाए उसके रास्ते में minimum रुकावट हो तो minimum रुकावट के लिए वो चीज़े लेंगे हम वो objects लेंगे वो substances लेंगे जो current के flow में minimum रुकावट पैदा करें आने की conductors Is that clear? अब आजा हमारे last fourth factor पे जिसपे की resistance जो है किसी भी conductor का depend करता है वो क्या है temperature है वह इस temperature के भी बहुत बढ़ी फायदे होते हैं मैंना अको क्या बताया था कि एक conductor है उस conductor के अंदर क्या होते है? atoms होते हैं उसके भी atoms होंगे, foreign atoms भी होंगे और इसके बाद में क्या होते है? यह blue color के जो मैं बना रही हूँ वो क्या है? यह foreign atoms है, red color के क्या है? हमारे जो you know, जो conductor है उसी के atoms है ठीके और इसके बाद में मैं क्या करती हूँ green color से आपे छोटे-छोटे electrons बना देती हूँ अब क्या हुआ अगर आप में conductor का क्या कर दिया temperature बढ़ा दिया temperature बढ़ा दिया मतलब क्या heat निकलेगी यह जो heat होगी इसे कौन absorb कर लेगा इसे absorb कर लेंगे जो atoms present है न चाहे वो foreign atoms हो चाहे वो atom के ही conductor के ही atoms क्यों न हो उस बढ़ती हुई heat को क्या कर लेंगे अब absorb कर लेंगे अब absorb करने के बात क्या करेंगे उसका चाड़ा दालेंगे क्या नहीं इनकी kinetic energy बढ़ जाएगी मैंने आपको बोला था कि conductors के अंदर से free electrons flow करते है atoms लो नहीं करते है atoms कैसे खड़े रहते हैं एक दुश्रे का हाथ पकड़े होते है वो move नहीं करेंगे जादा से ज़दा वो क्या करेंगे अपनी जगा पे vibrate करने लगते हैं आपने क्या क्या जैसी conductor का temperature बढ़ाया इस temperature को से क्या हुआ heat produce हुई इस heat को किसने absorb कर लिया conductor के atoms ने और foreign atoms में और जैसी heat absorb करी उनकी kinetic energy है वो क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी kinetic energy बढ़ गई जिसके current क्या होगा पहले भी वो vibrate कर रहे थे अब और तेजी से vibrate करेंगे अब क्या होगा जैसे ही बिचारा हमारा electrons पास होने की कोशिश करेगा ठीक है पहले तो क्या लोगा था कि थोड़ा सा atoms किसे थे शांत थे लेकिन क्या हुआ जैसे ही electrons में move करना शुरू किया अब जो है ना अब तो भाईया हो गया तो temperature को increase करने से क्या होता है temperature को increase करने से resistance भी increase हो जाता है कैसे आप इस चीज़ को ऐसे समझ सकते हो आप एक बहुत ही traffic वाली road पे गए हो तीक है और उस traffic वाली road में क्या है ना कि अभी गाड़ियां बहुत ही कम speed के साथ चल रही है बहुत कम speed के साथ चल रही है तो आप क्या गरोगे किसी तरह से बचते बचाते thोड़ा बहुत तकराते हुए आप निकल जाओगे लेगन क्या हो गया अगर गाड़ियां speed पकड़ नी तो आपकी गाड़ियां तो चली रही थी conductor के atoms से वो शान्त थे जैसी temperature बड़ा heat produce हो गई इस heat को absorb कर लिए इन atoms ने atoms क्या करने लगे? vibrate करने लगे बहुत जल्दी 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 अब क्या होगा? electrons जैसे ही pass करने की कोशिश करेंगे टक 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 बहुत सारी क्या होने वाली है? collisions होने वाले collisions increase होगा मतलब क्या? resistance बढ़ गया क्यों बढ़ा resistance? क्योंकि temperature हमने increase कर दिया I hope चौथा factor भी आपको समझ में आ गया होगा तो इसी के साथ में चारो factors जो की affect करते हैं किसको conductor के resistance को चाहे वो conductor का length हो चाहे उसका cross section area हो चाहे conductor की अपनी personal खुदना से हो याने कि एक अपनी personal natural resistance हो resistivity हो या चाहे वो conductor का temperature क्यों ना हो ये किस तरह से सब लोग affect करते है conductor के resistance को अब आपको clear हो गया होगा ठीक है तो यहाँ भी हमने चारो factors को तो हमने अच्छी तरीके से define कर लिया लेकिन resistivity के numerical सब भी रह गए है कोई बात नहीं next session जवाएगा उसमें resistivity के हम numerical solve करेंगे बहुत गरबड करते हैं बच्चे उस चीज में कि के उन वो गरबड ना हो main exam के time पे final exams के time पे इसलिए क्या करो next session देख ले ना जहां पे numerical हम solve करेंगे resistivity के उपर तो भाई आज के इस session के लिए इतना ही मिलेंगे हैं अपने next session में तब तक आपको क्या करना है हमारे जो official website magnetbrains.com उसे visit कर लेना जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं प्लेलिस्ट में साथ ही साथ सभी topics के महाँ पे आपको ओंगे notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching Hello everyone आज के इस session में हम बात करने वाले हैं resistors के combination की अभी तक तो हम अपने circuit में सिर्फ एक ही resistor की बात करते थे लेकिन अब हम क्या करेंगे अपना level थोड़ा सा बढ़ा देंगे और अब हम एक से जादा resistor की बात करेंगे एक से जादा मतलब क्या दो भी हो सकते हैं या फिर तीन भी हो सकते हैं अब जब हमारे पास दो या तीन resistors होते हैं तो उनको हम किस तरह से circuit में arrange करते हैं वो हमें सीखना होगा भाई ये जो arrangement होता ये दो type का होता है या तो आप कर दो अपने resistors को series में arrange या आप उनको parallely arrange कर दो तो आज के इस session में हमी समझना होगा resistors का combination ठीक है तो आज के session का और lecture का target मैंने set कर दिया है कि आज के session में हमें समझना है resistors का combination तो भाई जब target हो गया set तो देरिये किस बात की तो चलिए start करते हैं हम आज का ये session आज का ये lecture so this is बुथी करे welcome to magnet brains जहां पे आपको सभी chapters की video lectures मिले वाले हैं बिल्कुल free of cost याने कि magnet brains में आपको 2 chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करनी की आप package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुँचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज करी हमारा session जहां पे हमें बात करनी है resistors के different combination की अब देखो मैंना को क्या बोला कि हम अपना level जोड़ा सा बढ़ा रहे हैं अब हम एक नहीं हम दो या तीन resistors की बात करते हैं अब उन दो या तीन resistors को हमें क्या करना है हमें arrange करना है एक circuit में हम कैसी arrange कर सकते है resistors को या तो आप उनको लगा दो कैसे series में ठीक है क्या कर सकते हो या तो आप उन resistors को लगा दो series में एक के बाद एक एक के बाद एक या फिर आप उनको parallelly arrange कर दो या तो आप अपने resistors को series में लगा दो या resistors को क्या कर दो parallelly arrange कर दो ठीके series में मतलब कैसे एक के बाद एक मैंना आपको बताया था कि जो हमारे resistors होते हैं कैसे दिखते हैं ठीके और इसके बाद में कुछ इस तरीके से दिखते हैं वो और अगर हमें इसमें different color bands होते हैं और अगर इन resistors को हमें अपने circuit diagram में show करना है तो इनका symbolic representation क्या होता है मैंने आपको बताया था कुछ इस तरीके से हम resistors को represent करते हैं अभी हम बात क्या कर रहे हैं अभी हम बात कर रहे हैं कि हमारे पास कितने resistor हैं तीन resistor हैं उनको हम represent कैसे करेंगे ऐसे करेंगे तो मैंने आपको क्या बोला कि या तो आप अपने तीन resistor को series में arrange कर दो या कैसे कर दो पैरलली अरेंज कर दो, सीरीज में कैसे कर सकते हो आप, यह देखो, यह हो गया एक, यह हो गया दो, और यह हो गया तीसर रेजिस्टर, यह हो गया R1 रेजिस्टर, यह हो गया R2 और यह हो गया R3, या इनको आप पैरलली अरेंज भी कर सकते हो, पैरलली कैसे, यह रहा अपना resistor 1, यह रहा अपना resistor 2 और यह रहा अपना resistor 3, सिफ दो ही combinations possible होते हैं resistors के लिए, या तो आप उनको series में range कर दो, या आप उनको parallel में range कर दो, अब सवाल ही उठता है, कि क्या हमारे लिए यह series combination और यह parallel combination बहुत अनोखी चीज है, कि जो हमने आज तक कभी देखी ही नहीं है, नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है, हो सकता है कि हमें पता ना हो, लेकिन देखा हमने जरूर है, कहां देखा है भई, सबसे पहले हम बात करते हैं series combination की, दिवाली आने वाली है, दिवाली में हम क्या करते हैं भई, series दलाते हैं, है ना, lights लगाते हैं, अब ये जो आप lighting करते हो, ये क्या होता है, छोटे-छोटे bulbs इस तरह से एक वायर में attach होते हैं, और ये ही क्या बन जाती है, series बन जाती है, भई हमारे घर में जितने भी electronic devices होती हैं, appliances होते हैं, वो सब भी resistor की तरह काम करते हैं, चाहे वो bulb ले लो, चाहे वो fan ले लो, चाहे वो tube light ले लो, चाहे वो geezer ले लो, कुछ भी ले लो, हमारे घर में जितने भी electronic devices हैं, वो सब कैसे काम करते हैं, resistors की तरह काम करते हैं, देवाली पे यूज होने वाली जो lights होती है उनका system क्या होता है एक common wire होता है और उस common wire में बहुत सारे छोटे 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 इस तरह के bulb arrange होते हैं मैंने आपको क्या बोला कि हर एक electronic device कैसे काम करती है एक resistor की तरह काम करती है यानि कि आपको इन series में जो छोटे छोटे bulb दिख रहे होंगे न यह bulb भी क्या है यह bulb भी भाई क्या है रजिस्टर ही है तो यह देखो कैसी series बनी कैसा combination बना है resistor का resistors कैसे arrange है एक के बाद एक एक के बाद एक यानि की series में मैंने आको पहले ही बोला था कि भले ही आपको इस तरह का combination आपको कभी समझ में आया हो लेकिन आपने देखा जरूर है हम सब को पते कि दिवाले पर use ओने वाली rights कैसी दिखती है एक common wire होता है उसमें बहुत सारे छोटे छोटे बल्ब लगे होते है हर एक बल्ब कैसा काम करता है एक resistor का काम करता है तो यह क्या हो गया यह हो गया बल परीस तो समझ में आ गया चलो हमने देखा भी है लेकिन parallel का क्या parallel arrangement तो हमने parallel combination तो कभी हमने resistors का देखा ही नहीं है अरे बिल्कुल देखा है आपके घरों में क्या bulb नहीं है क्या tube light नहीं है या fan नहीं है सबके घरों में यह तीन basic चीज़े तो होती है एक tube light होता है एक bulb होत combination हमारा fan हमारे bulb हमारे tube light सभी resistors की तरह काम करते हैं और यह आपस में कैसे arrange होते हैं यह arrange होते हैं parallelly ठीक है अब क्यूं घरों में इस तरह का series combination नहीं दिखता resistors का electric appliances का या यह जो दिवाली lights आपको दिख रही है इनको क्यूं हम parallelly arrange नहीं कर सकते ऐसे बहुत सारे खयाल आपके दिमाग में आ रहे होंगे doubt आ रहे होंगे कोई बात नहीं उन doubts को भी हम सबको solve करते जाएंगे तो आज के session में हमने जहां से start किया था यह देखा था कि द two or more resistors can be connected with each other by different combinatorial methods in order to achieve the desired equivalent resistors in a particular circuit यहने की दो possible combinations होते हैं एक होता है resistor in series और दूसरा होता है resistors in parallel resistor in series का best example क्या है हमारी दिवाली lights और parallel combination का best example क्या है हमारे घरों में जो bulb, tube light, fans जो ऐसे arrange होते हैं वो सब एक दूसरे के parallelly ही arrange होते हैं तो दोनों चीज़े आपको समझ में आई अब हम बात करेंगे किसकी series combination की ठीक है अब हम बात करते हैं series combination की यहां आपको दिख रहा होगा और क्या तीन आपको bulb दिख रहे हैं bulb A, bulb B, bulb C इन तीनों को मैंने एक battery से connect करके रखा हुआ है ठीक है और साथ में लगाया हुआ है क्या एक switch अब मैंने आपको बताया कि हमारे घर में जितने भी electronic appliances होते हैं वो कैसे काम करते हैं resistor की तरह काम करते हैं तो अगर मुझे इन bulb का circuit diagram बनाना होगा, तो मैं क्या करूँगी, मैं कुछ इस तरीके से बनाऊंगी, यह हो गया पहला bulb, यह हो गया अपना दूसरा bulb, और यह क्या हो गया अपना तीसरा बलब, ठीक है, तीनों कीसे काम कर रहे हैं, तीनों एक हम बोलते हैं कि resistor की तरह काम कर रहे हैं और यह लगा क्या मैंने एक battery या एक cell लगा दिया मैंने यहाँ पे तो यह क्या हो गया यह हो गया resistor R1 यह हो गया R2 और यह हो गया R3 और तीनों ही अलग-अलग resistance दे रहे हैं पहले वाले resistor का resistance कितना है R1 दूसरे वाले resistor का resistance कितना है R2 और तीसरे वाले resistor का resistance कितना है आर्थी है, यह जीज आपको समझ में आ रही है, कुछ नहीं, मैंने यहाँ पर आपको पिक्चर दिख रही है, तीन बल्ब की, उसका मैंने एक सरकेट डायग्राम बना दिया है, हर एक बल्ब किस की तरह काम करेगा, एक रेजिस्टर की तरह काम करेगा, मेरे पास कितने बैटरी से क्या कर दिया है, जोईन कर दिया है, यह जीज़ आको आई समझ में, अब देखो, V is equal to I, R, V is equal to I into R, जो resistor है, जो resistance है, उसका हमने distribution देख लिया, कि तीन अलग-अलग resistor है, उन तीनों के ही अलग-अलग क्या है, resistance है, लेकिन potential difference और current का क्या, मैंने क्या करा है, तीनों resistors के across एक बैटरी लगा दी है, यह cell या battery क्या करेगी, यह हम बोलते हैं कि एक potential difference establish करेगी, जैसे ही potential difference establish हो गया, क्या होगा, current flow होने लगेगा, ठीक है, current हम बोलते हैं, की flow होने लगेगा, अब मुझे आपके साथ दो चीज़े आपको explain करनी है, कि यह जो हमारा series combination है resistors का, इसमें current का क्या होता है, और voltage या potential difference का क्या होता है, current का क्या होगा और potential difference का क्या होगा, इस circuit में वो मुझे आपको explain करना है, कैसे, अब अगर मैंने क्या किया, यहाप एक cell लगा दिया है, cell ने क्या करा, एक potential difference set कर दिया, potential difference set हुए, ऐससे क्या हुआ, current flow होने लगा, अब ज़रा आप मुझे यह बताओ, कि जैसे ही current first resistor के पास पहुँचेगा, तो क्या होगा, successive resistors के पहुँचेगा, तो उस current का amount कितना होगा, यानि कि पहले current पहुँचा first resistor के पास, first से निकल के जाएगा second पे, तो जब second पे जाएगा तो current का amount क्या हो गया क्या amount कम हो जाएगा या बढ़ जाएगा फिर second के पाद वो third पे भी पहुंचेगा तो third में जब वो पहुंचा current तो current का amount क्या रहा बढ़े या कम होगा बढ़े के पहुंचा या कम होकर के पहुंचा यह आप मुझे बताईए लॉजिकली हम कैसे सोचेंगे कि अच्छा, करेंट गया है कहाँ रिजिस्टर के पास रिजिस्टर क्या करता है करेंट के फ्लो में रुकावट पैदा करने की कोशिश करता है यहनि कि करेंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा तो करेंट जैसे ही आरवन से बाहर निकलेगा फ्रस्ट रिजिस्टर के बाहर निकलेगा कम हो जाएगा कम होके करेंट कहाँ पहुँचा सेकंड रिजिस्टर के पास पहुँचा ठीक है, सेकंड रिजिस्टर के भी हमारे दिवाग में क्या आया कि अरे ये भी resistor है, resistor क्या करेगा, current के flow में बाधा लेके आएगा, रुकावट पैदा करेगा यानि कि जब second resistor से current निकलेगा बाहर, तो कम हो निकलेगा current already जब पहले से निकला था तो थोड़ा सा कम होई गया था current जब दूसरे से बाहर निकला, तो भी current कम हो गया यानि कि जैसे हमारा current resistor 3 पे पहुँचेगा, उसका जो current है, उस तक जो current पहुच रहा है, वो तो बहुत ही कम पहुचेगा क्यों? क्योंकि first और second resistor ने क्या किया? अपने पास रख लिया current को बाइ, resistor करी क्या रहे थे? resistor जो उनके त्रू current flow हो रहा था, उसको रोक रहे थे है ना? यह बहुत ही common logic है, जो सब लगाते हैं, जबकि ऐसा बिलकुल भी नहीं होता है इन तीनों ही resistors के पास same amount का current पहुचेगा जो current I यहां से निकल रहा है, वो resistor 1 पे जाएगा, वही current 2 पे जाएगा और वही current 3 पे जाएगा ऐसा क्यूँ? इसको समझते हैं हमें एक analogy से मैं आप में क्या करती हूँ? एक pipe ले करके आती हूँ और इस pipe के दोनों एक end है ये और दूसरा end है अपना भी इस pipe से मैं पानी को flow कर वाती हूँ अब आप देख रहोगे कि मेरा जो pipe है, इसकी thickness क्या है? end A से end B तक same है, इसको जो चौडाई है, end A से end B तक same है equally broad है, end A पे भी और end B पे भी तो जैसे ही पानी क्या होगा? जैसे ही पानी एक end से आएगा तुरंद क्या होगा? वो दूसरे end से उतना का उतना पानी, same पानी, same amount का पानी B end से वापस चला जाएगा, बाहर निकल आएगा जो पानी मैंने end A से अंदर बेजा था, उतने ही amount का पानी end B से बाहर निकल जाएगा है ना? यही होगा अब क्या करते हैं? इस pipe का थोड़ा सा structure हम change कर देते हैं इस pipe का हम structure कैसा कर देते हैं? थोड़ा सा change मैंने क्या करा? इस pipe को beach में से मैंने पतला कर दिया पहले मेरा pipe क्या था? उसकी जो चौड़ाई थी, वो एक जैसी थी लेकिन अब क्या किया मैंने, मैंने pipe को बीच में से narrow कर दिया, बीच में से पतला कर दिया अब क्या होगा, जैसी ही पानी अंदर आएगा, and A से पानी अंदर आया और जैसी ही पानी अब क्या होगा, यह जो narrow pipe आया है, उसमें जाएगा चीक है, narrow pipe है उसमें जाएगा तो क्या होगा, पानी की जो speed है वो क्या हो जाएगी थोड़ी सी कम हो जाएगी क्यों, क्योंकि जो pipe है अपना, वो थोड़ा सा पतला हो गया है है ना, narrow हो गया है तो ये जो पतला pipe है, ये कर क्या रहा है पानी का जो flow हो रहा है ना water flow जो हो रहा है उसके रास्ते में फ़ोड़ा सा क्या कर रहा है अडचन लाने की कोशिश कर रहा है रुकावट लाने की कोशिश कर रहा है यह जो narrow pipe है यह अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेगा कि इससे निकलने वाला जो pipe है इससे निकलने वाला water है वो क्या हो जाए रुक जाए लेकिन पानी क्या होगा रुकेगा नहीं भले ही उसकी इस narrow pipe से निकलते time speed कम हो जाए पानी का flow थोड़ा कम हो जाए लेकिन पानी जो है वापस B end से उतना ही निकलेगा जितना A end से गया था पानी की flow की speed कम हो गई जैसे ही पानी इस पतले वाले pipe में पहुचा लेकिन पानी का amount कम नहीं हुआ जितना पानी आप ने एक end से दिया था उतना ही पानी and B से निकल भी गया पानी का amount change नहीं हुआ क्यों क्योंकि भाई यह जो narrow pipe था ना माना कि यह पानी के रास्ते में रुकावट पैदा कर रहा था रजिस्टेंस कर रहा था जो पानी का जो flow है उसको resistance प्रोवाइड कर रहा था लेकिन यह जो pipe है ना यह कोई अपने पास छोटी सी तंकी रख करके नहीं बैठा है चोटा सा tank लेकर के नहीं बैठा है कि जो पानी वहाँ से आया narrow pipes आया उसको रख लिया tank में भरके यानि कि यह जो narrow pipe है यह जो पानी है उसको store नहीं कर रहा है उसके रास्ते में उसका जो path है पानी का उसका जो flow है उसको रोकने की कोशिस जरूर कर रहा है ठीक है रजिस्ट तो जरूर कर रहा है लेकिन उसको store नहीं करेगा पानी को store नहीं करेगा तो जैसे ही पानी इस narrow pipe से के तुरू आया तो इसकी speed तो थोड़ी कम हो गई जाहिर है speed तो कम होई चाहिए क्योंकि pipe जो थोड़ी नेरो हो गया है लेकिन पूरा का पूरा पानी and B से निकल जाएगा एक भी drop इस narrow pipe के अंदर store नहीं होगी पानी की speed भले कम हो जाए लेकिन पानी की quantity कम नहीं होगी जितना पानी आपने एक end से अंदर डाला था उतना ही पानी B end से बाहर भी निकल जाएगा अब अगर आपको यह logic समझ में आ गया हो तो इस logic को लगा दो यहां चिपका दो यहां पे रेजिस्टर के केस में मैंने क्या बोला था कि current जो होगा अपना वो तीनों ही रेजिस्टर के अंदर सेम फ्लो होगा वही हमने रेजिस्टर और उनके रेजिस्टेंस की बहुत सारी बाते करी है कि रेजिस्टर क्या करता है कि current के फ्लो में क्या करता है रुकावट लाने की कोशिश करता है लेकिन क्या कभी मैंने आपको रेजिस्टर के बारे में यह ब किसी भी रेजिस्टेंस के हो, वो current को store नहीं करेंगे, current के रास्ते में रुकावट जुरूर ला सकते हैं, लेकिन कभी भी current को store नहीं कर सकते हैं, current को अपने flow में दिक्कत जरूर आ सकती है, उसका flow जो है न, smooth भले ही न रह जाए, लेकिन उसका amount कम नहीं होगा, क्यों कभी मैं आपको resistors के बारे में ये बताये कि current को store करने का भी काम करते हैं, कि suppose क्या है, कि हमारे पास एक क्या है, resistor के एक end से मैंने 5 electrons भेजे हैं, तो ये resistor ने क्या किया, 5 electrons भेजे हैं, तो 2 electrons अपने पास रख लिए, दूसरे end से 3 electrons निकाले के एवल, ऐसा कभी possible नहीं है, अगर resistors के अ अंदर store नहीं करेगा current, analogy हैं ये दोनों cases, अगर आपको ये समझ में आ गया होगा, तो ये बड़े आसानी से समझ में आ जाना चाहिए, मैंने आपको क्या बोला था, कि हमने 3 bulb लिये थे, तीनों को हमने एक cell से connect कर दिया था, cell connect 2 आ मतलब कि potential difference आ गया, potential difference आया मतलब क्या current flow ह होगा, ठीक है, हर एक bulb कैसा काम करेगा, एक resistor की तरह काम करेगा, तो मैंने 3 resistor लगा दिये, 1, 2 and 3, और उनके across एक cell लगा दिया, मैंने आप से पूछा कि भाई, इस circuit में potential difference और current का flow कैसा होगा, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं current की flow की, तो current का flow तीनों ही resistor में कैसा होने वाला ह क्यों से होने वाला है, क्योंकि हमने इस example से समझा, जब मेरा pipe कैसा था, चोड़ा था, उसकी चोड़ाई जो है वो एक बराबर थी, तो पानी जो है अराम से flow कर रहा था, लेकिन दूसरे case में मैंने क्या किया, अपने pipe की जो चोड़ाई है, वो बीच में थोड़ी कम कर दी याने की pipe को थोड़ा सा narrow बना दिया, तो भले ही पानी की speed क्या हो जाए, कम हो जाए इस narrow pipe में, लेकिन पानी का amount कम नहीं होगा, जितना पानी एक end से अंदर जा रहा था pipe के अंदर, दूसरे end से उतने ही amount का पानी बाहर निकल जाएगा, भले ही इस पूरे रास्ते में, इस पूरे pipe के दौरान उसकी speed, पानी के flow है, उसकी speed कम हो रही हो, जैसे ही पानी दो broad ends पे पहुचेगा, पानी की speed बढ़ जाएगी, लेकिन जैसी वो narrow part में पहुचेगा pipe के, उसकी speed कम हो जाएगी, क्यों? क्योंकि जो पतला वाला pipe है, ये क्या कर रहा है? पानी के flow में रुक रुकावट पैदा करने की कोशिश कर रहा है, रुकावट जरूर पैदा कर रहा है, लेकिन पानी को store नहीं कर रहा है, उसके पास कोई secret टंकी नहीं है, जिसके अंदर वो पानी store कर ले, रुकावट पैदा कर रहा है, लेकिन रोक नहीं रहा है, सिमे लड़ली जो हमारे resistance हो क्या हो? उसके रास्ते में रुकावट आए. रुकावट जरूर ले करके आते हैं, लेकिन उनको अपने अंदर स्टोर नहीं करके रखते हैं. अगर किसी रजिस्टर से 5 एलेक्ट्रॉन गए हैं अंदर, तो दूसरे 1 के पास तो i current ही इससे बाहर निकलेगा और second resistor पे पहुँचेगा ठीक है और क्या होगा i current ही second resistor से बाहर निकलेगा और हमारे third resistor पे पहुँचेगा यानि कि इस पूरे circuit में जो हमारा current का amount है वो कैसा रहेगा same ही रहेगा जो current 1 में गया है resistor 1 में गया है वही current 2 में जाएगा वही current 3 में भी जाएगा तो current का flow आपको समझ में आ गया i hope अच्छी तरीकी से clear हो गया हो आपको कि किस तरह से current जो है series combination में resistors के same ही होता है ऐसा नहीं है कि एक resistor के पास जो है न कम current आया दूसरे के पास जादा आ गया तीसरे के पास और जादा आ गया आए आपको बात समझ में i hope यह चीज आपको clear हो गए होगी तो current का जो flow होता है series combination में resistors के वह हमने सीख लिया अब बारी आती किसकी potential difference की ठीक है अब बारी आती किसकी potential difference की potential difference हम कैसे समझ सकते हैं भई potential difference को समझने के लिए एक काम करते हैं ये diagram मैं अब रफ कर देती हूँ एक और नए diagram बनाती हूँ अब देखो यह रहा अपना resistor बन, यह रहा 2 और यह रहा 3 तीनों को मैंने एक cell के across जो है अरेंज कर दिया है अब जैसे ही अरेंज कराएंगे हम तीनों ही resistors को एक cell के across potential difference आजाएगा, current flow होने लगेगा current का amount अब में देख लिया है, same रहेगा अब मैं क्या चाहती हूँ कि यह जो मेरा first resistor है, जो second resistor है और जो third resistor है इन तीनों के across में separately potential difference measure करना चाहती हूँ यानि कि मैं देखना चाहती हूँ कि first resistor के across कितना potential आ रहा है second के across कितना आ रहा है और third के across कितना आ रहा है अब आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि potential difference measure करने के लिए एक instrument होता है उस instrument को हम क्या कहते है वोल्ट मीटर कहते है उसकी मैंने आपको picture भी दिखाई थी कि actual में वोल्ट मीटर देखता कैसा है तो मैंने क्या किया भई सबसे पहले मैंने एक वोल्ट मीटर लिया जिसको मैंने जो मारा फर्स्ट रिजिस्टर था उसके अक्रॉस सेट कर दिया फिर मैंने क्या लिया? मैंने दूसरा वोल्ट मीटर लिया जिसको मैंने अपने दूसरे रजिस्टर के अक्रोस लगा दिया फिर मैंने क्या लिया? तीसरा वोल्ट मीटर लिया जिसको मैंने अपने थर्ड रजिस्टर के अक्रोस लगा दिया मुझे तीनों अलग अलग resistor के across potential difference निकालना था इसलिए मैंने तीन अलग अलग volt meter लगाए है I hope ये चीज आपको समझ में आ गई होगी अब ज़रा ये बताओ जैसे मेरे पास है point A और ये रहा point B point A पे potential है 10 volt, point B पे कितना है? ये रहा point A, ये रहा point B point A पे है 10 volt, point B पे कितना है 5 volt दोनों ही points के बीच में अगर मुझे potential difference निकालना होगा तो मैं क्या करूँगी? VA minus V भी कर दूँगी कितना आ जाएगा? 10 minus 5 is equals to 5 volt है ना? ये ही होता है तो same चीज यहाँ भी apply होगी कैसे? मैं यहाँ पे नाम डाल देती हूँ ये रहा point A, point B, point C, point D बस points की तो कमी थी बागी तो हमारे पास resistor भी है और उन resistors के across कितना potential difference है? उसको measure करने के लिए voltmeter भी है बस points की कमी थी तो points मैंने डाल दिये अब क्या होगा? जैसे ही मैं बोलूँगी कि किसके across measure करने वाला है? potential difference first resistor के across कैसे करेगा? तो वो करेगा कुछ इस तरीके से वो कैसे measure करेगा? potential at point A minus potential at point B भाई ये जो मेरा पहला वाला resistor है इसके दो points है एक point है A, दूसरा point है B जो मेरा second resistor है उसके दो points है एक point है B, दूसरा point है C जो मेरा third resistor है, उसके दो points है एक point है C और एक point है कौन सा? D ये बात आपको आरी समझ में ये जो मैंने नाम डाले है ये नाम क्या है? point A और B दो points है मेरे resistor 1 के point B और point C क्या है? dois points है मेरे resistor 2 के और point C और D क्या है? dois points है मेरे resistor 3 के first, second and third resistor अब अगर मेरे पहले वाले वोल्ट मीटर को first resistor के across potential difference measure करना है तो वो कैसे करेगा? वो इस तरह से measure करेगा, V1 is equal to VA minus VB, potential at point A, potential at point B को minus करके potential across first resistor आ जाएगा, potential difference across first resistor, यह समझ में आया? similarly, जो second वाला वोल्ट मीटर होगा, जब यह second resistor के across potential difference measure करेगा, तो कैसे करेगा? भाई, V2 is equal to VB minus VC, potential, जो मेरा पास second resistor है, उसके दो points कौन कौन से हैं? एक point B, दूसरा point C, तो potential at point B minus potential at point C, क्या हो जाएगा? potential difference across second resistor, तो V2 is equal to VB minus VC, ठीक है? फिर इसके बाद में आजाओ अपने third resistor पे, third resistor के कितने point है? दो ही point है, एक हो गया C और एक हो गया D, और अगर मुझे अपने इस third resistor के across potential difference measure करना है, तो कैसे होगा? potential at point C minus potential at point C, ये क्या हो जाएगा? potential difference across the third resistor, इत्ती चीज़ आई आपको समझ में, कैसे हमने V1, V2, V3 निकाला? भाई A, B, C, D ये है क्या? ये points हैं, अलग-अलग resistor के, जो first resistor है, उसके दो points है, point A, point B, जो second resistor है, उसके दो points है, point B, point C, जो third resistor है, उसके दो point है, point C, point D. मैं first resistor के, across क्या निकालना चाहती हूँ? potential difference कैसे निकालूंगी मैं? कैसे निकालेगा volt meter, potential difference, तो potential at point A, minus potential at point B, कितना आजाएगा? potential difference across first resistor potential at point B minus potential at point C क्या हो जाएगा? potential difference across second resistor potential at point C minus potential at point D क्या हो जाएगा? potential difference across the third resistor I hope ये तीनों चीज़ें आपको समझ में आई होगी V1, V2, V3 हमने कैसे निकाला है ये clear आपको हो गया होगा ठीक है? अब एक काम करते हैं अब मैं इन तीनों ही Vm को हटा देती हूँ काम हो गया ना मेरा? मैंने first, second और third resistor के along potential difference निकाल लिया तो तीनों ही मैंने Vm को क्या करा? हटा दिया अब मैं एक common Vm लगाने वाली हूँ वो कहां आएगा common Vm और वो क्या measure करने वाला है? एक common Vm मैं लगाने वाली हूँ इन तीनों ही resistors के across अभी तक तो मैं हर एक resistor के across एक अलग Vm लगा रही थी अब मैं एक common Vm लगाऊंगी तीनों ही resistors के across तीनों ही resistors के across मैंने एक वोल्ट मीटर लगा दिया है अब ये वोल्ट मीटर क्या करेगा? तीनों ही resistors के across जो voltage supply हो रही है जो potential जा रहा है उसे measure करेगा कैसे measure करेगा भाई? तो V is equals to potential at point A भाई ये जो मेरा volt meter है ये attach कहा है? ये point A पे attach है और point D पे attach है से measure करेगा? potential at point A minus potential at point D तीनों अलग-अलग resistors के case में अलग-अलग potential निकाल दिया हमने फिर इसके बाद में तीनों ही resistors के across अब मैंने एक वोल्ट मीटर लगा दिया है क्यों लगा दिया है? क्योंकि अब मैं चाहती हूँ क्योंकि total voltage supply तीनों resistors में कितनी हो रही है? ये मुझे calculate करना है तो मैंने तीनों resistors के across केवल एक ही वोल्ट मीटर लगा दिया तो अब ये वोल्ट मीटर कहां attach है? point A और point E पे तो अब ये वोल्ट मीटर क्या measure करेगा? potential at point A minus potential at point D जो कि क्या हो जाएगा? total potential difference जो कि तीनों ही resistors के across जा रहा है fine? ये चीज़ आपको समझ में आ गई resistor 1 के across कितना है? VA minus VB second resistor के across कितना है? VB minus VC V3 के across कितना है? यानि कि third resistor के across कितना है potential difference तो VC minus VD और तीनों ही resistors के across कितना है? तीनों ही resistors के across है? ये चीज आपको समझ में आ गई अब क्या करते हैं ये जो मेरे पस V1, V2, V3 है न इनको मैं कर देती हूँ add भई ये अलग-अलग रह करके क्या करेंगे हम इनको add कर देते हैं add करने के बाद आपको कुछ ये मिलेगा क्या हो जाएगा VA-VB प्लस VB मैंने क्या किया है मैंने V1 प्लस V2 प्लस V3 किया है कितना हो जाएगा जो values इनकी रखी हुई है आरचेस में उन सब को एक साथ उठा करके add कर दो VA-VB प्लस VB-VC प्लस VC-VD अब क्या होगा प्लस VC-VC cancel out हो जाएगे प्लस VB-VC cancel out हो जाएगे बचा क्या बचा मेरे पास VA-VD अरे यह VA-VD तो देखा हुआ है कहां देखा हुआ है इधर VA-VD कहां देखा हुआ है हमने यहां देखा हुआ है VA-VD है क्या potential difference इन तीनो ही resistors के across यानि कि तीनो resistors के across जो total potential difference आ रहा है वो कितना है VA-VD इसका मतलब क्या हुआ इससे conclude हम यह कर सकते हैं कि भई हमारे इस series combination में जब हमने resistors को series में arrange किया है वहाँ पे जो potential है वो क्या हो रहा है वो हो रहा है distribute क्या हो रहा है भई distribute हो रहा है समझें यह जो आपके पास equation आई है total potential difference across all the resistors कितना आया है V is equals to VA-VD यह कैसे निकाला हमने यह हमने तीनो ही resistors के across जो उनका separate potential आ रहा है potential difference आ रहा है उन तक वो हमने calculate किया कैसे किया था VA, V2, V3 इन तीनो ही potential differences को जब हमने add किया तो हमारे पास क्या आया हमारे पास आया VA-VD VA-VD हमें क्या बता रहा है कि इन तीनो ही resistors के across अलग-अलग potential पहुँच रहा है अलग-अलग potential पहुँचने का मतलब क्या है कि जब किसी resistors को जब हम resistors को जब हम series में combine करते है तो potential क्या हो जाता है 集 दिस्ट्रिबीट हो जाता है current तो same flow हो रहा था लेकिन potential क्या हुआ? पोटेंशल distribute हो गा यानि कि resistor first पे कुछ और पहुँचेगा resistor second पे कुछ और पहुँचेगा आई आपको बात समझ में I hope ये चीज आपको clear हो गई होगी current हमने समझ लिया और potential हमने समझ लिया ठीक है? अब एक काम करते हैं अब हम बढ़ते हैं story में थोड़ा और आगे story में हम कहां जा रहे हैं? story में हम जा रहे हैं ये वो ही है जो मैंने निकाला है V1 क्या है? V1 है first resistor के across potential difference V2 क्या है? Second resistor के across potential difference V3 क्या है? Third resistor के across potential difference total potential difference कैसे आएगा? V1 plus V2 plus V3 कर दिया कितना आ गया? VA minus VC आ गया ठीक है? VA minus VC आ गया और फिर इन तीनों ही resistors के across जब मैंने एक common volt multimeter set करके रखा हुआ था तो कितना आया था potential difference? VA minus VD, ये VA minus VD, फर ये VC नहीं ये VD है, ये दोनों कैसे हैं? बराबर हैं, इसका मतलब क्या हुआ? potential distribute हो गया series combination में अगर आपको यहां तक की कहानी समझ में आ गई होगी तो अब हम बढ़ते हैं आगे अब हमने क्या करा है? ohm's law लगा दिया है ohm's law क्या होता है? ohm's law तो relation होता है V is equals to I into R का potential difference is equals to current into resistance अब जो आपकी equation आई थी ना ये वाली, total potential वाली V is equals to V1 plus V2 plus V3 इसको हमने क्या कर दिया है? ohm's law के form में लिख दिया है ठीक है? ohm's law के form में लिख दिया है कैसे? V1 को हम कैसे लिख सकते हैं भाई? I into R1 V2 को कैसे लिख सकते हैं? I into R2 V3 को कैसे लिख सकते है? I into R3 यहाँ पे I, I1, I2, I3 क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि हमने पता कर लिया है कि series combination में current तो same होता है तीनों ही resistors में current क्या होने वाला है? Same होने वाला है कितना होने वाला है? I होने वाला है इसलिए यहाँ पे हमने I1, I2, I3 नहीं रखा V1 को आप कैसे लिख सकते हो? I into R1 V2 को I into R2 और V3 को कैसे लिख सकते हो? I into R3 अब क्या किया आपने? इन सभी values को इस equation में रख दिया I जो की common है सभी resistor में तो उसको बाहर निकाल लिया common कर लिया bracket के अंदर किसको ले लिया? R1, R2 और R3 को अब यह जो LH में total potential रखा हो गया है इसमें भी हम क्या लगा देंगे? Ohm flow लगा देंगे क्या हो जाएगा? V is equals to IR ठीक है? Total potential कितना हो जाएगा? Total current into total resistance कितना हो जाएगा भाई? इसकी जगा भी मैंने रख दिया IR तो यह I इस वाले I से क्या हो जाएगा? Cancel out हो जाएगा तो R की value कितनी आगई? R की value आगई R1 प्लस R2 और प्लस R3 याने कि जो total resistance है पूरे circuit में वो किसके बराबर होगा? R1 resistor के बराबर होगा प्लस R2 resistor के बराबर होगा प्लस R3 resistor के बराबर होगा याने कि तीनों ही resistor जो भी resistance प्रोवाइड कर रहे हैं सरकेट में उन सभी resistance को क्या कर दिया? हमने add कर दिया उनका sum निकाल दिया वो sum किसके बराबर हो जाएगा? total resistance in the circuit आई आपको बात समझ भी? थोड़ी बहुत तो आही गई होगी किस तरह से हमने potential निकाला था? across first resistor, second resistor और third resistor फिर हमने एक equation बना ली थी कि total potential क्या हो जाएगा? potential difference potential difference of first resistor plus second resistor plus third resistor हमने क्या किया? ohms law apply कर दिया ohms law क्या होता है? V is equals to I into R V1 को हम कैसे लिख सकते हैं? I into R1 potential difference across second resistor हमने क्या लिख सकते हो? current into उस resistor का second resistor का resistance जो कि कितना लिया था? हमने R2 लिया था potential difference across third resistor कितना हो जाएगा? उसमें जितना current जा रहा होगा multiplied by उस resistor का resistance कितना था? R3 था तीनों में मैंने I, I, I क्यों लिया है? I1, I2, I3 क्यों नहीं लिया है? क्योंकि तीनों ही resistors के across same current जा रहा था ये चीज़ आई आपको समझ में तो V1 कितना हो गया? I, R1, V2 हो गया I, R2, V3 कितना हो गया? I, R3 same उठा कर कि मैंने values इस equation में रख दी है I जो की एक common है उसको हमने बाहर निकाल लिया bracket के अंदर हमने क्या डाला? R1 प्लस R2 प्लस R3 ये V क्या रहा था? V था total potential difference across the circuit इसमें भी हम ohms टो लगा देंगे कितना हो जाएगा? V is equals to I into R V की जगह में I into R रख दूंगी ये I क्या है? ये वो current है ये total current है जो की circuit में flow हो रहा है और R क्या है? total resistance है जो की हमारे circuit में है ठीक है? तो I cancel out हो जाएगा बचा क्या? R is equals to R1 प्लस R2 प्लस R3 यानि कि total resistance circuit में कितना होगा? जो individual resistance ओफर कर रहे थे अलग-अलग resistors उन्ही सभी resistance को आपने add कर दिया मिला दिया तो circuit का total resistance आ गया ये आता है CBC board exam में ठीक है? derive करने को आता है derivation बढ़ा असान है ohms law लगाना है बस एक बार आपने total potential difference find out कर लिया तो उस potential difference में आपको ohms law लगा देना है और उस ohms law में आपको क्या कर देना है? बस values put कर देनी है तो resistance कितना आ जाएगा? पूरे circuit का वो हो जाएगा equivalent जो individual resistors आपने लगाए हुए थे circuit में उन सब ही individual resistors का अपना अपना जो resistance है उसका sum उसका add कर दो उसका total आई आपको बात समझ में I hope ये चीज आपको clear हो गई होगी अब हम बात करते हैं हमारे next topic की अब ये कुछ points है जो की related हैं जो की बहुत जरूरी है समझना किसी भी जो आप पढ़ रहे हैं इत्ती देश से जो हमने resistors को series में apply किया है तो उस combination की कुछ जरूरी points है वो यहाँ पे आप देख लो पहला point क्या है the current through ठीक है यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि the current through each resistor is same हर एक resistor के across current कैसा जाएगा same जाएगा दूसरा क्या है the potential difference across each resistor is different हर एक resistor के across जो potential difference है वो क्या होगा अलग-अलग होगा R1 के जो first resistor था उसके across कितना था V1 था जो second resistor था उसके across कितना था potential difference V2 था जो third वाला था उसके across potential difference कितना था A जैसा है, the equivalent resistance is equal to the sum of the individual resistance, जो individual resistance है, उन सब को आप add कर दो, तो वो जो sum आएगा resistance का, वो क्या हो जाएगा, equivalent resistance हो जाएगा, इधर देखो, यहाँ पे लिखा हुआ था, इस slide में, R is the equivalent resistance, R क्या है यहाँ पे, equivalent resistance है, यह equivalent resistance कहा Ben, जो individual resistance है उन सब को हम ने क्या कर दिया है, तो add कर दिया है, तो add करने के बाद आपके पास, क्या पहुचा, equivalent resistance पहुचा, यह जो equivalent resistance होता है हो कैसा होता है, जो individual resistance है, उन से तो बड़ा ही होगा, obvious ही बात है, है ना, the equivalent resistance is thus greater than the resistance of either resistor, this is also known as maximum Maximum Effective Resistance, इसे हम क्या कहेंगे? Maximum Effective Resistance कहेंगे, यानि कि अगर हमने अपने resistors को series में क्या किया है, combine किया है, और उस circuit का अगर आपको क्या करना है? Maximum Resistance निकालना है, तो आप क्या करोगे? जितने भी आपने resistors, अभी तो हमने तीन ही लिये थे, आप तीन ले लो, चार ले लो, पांच ले लो, कितने भी ले लो तो जितने भी आप resistors लोगे, उन सभी के individual resistance को आप क्या कर देना, एड कर देना, जिससे क्या हो जाएगा? उस series combination का maximum effective resistance आ जाएगा. I hope ये चीज़ आपको clear हो गई होगी, तो बस इसके लिए इतना ही था, जरूरी, अब कुछ disadvantages भी होते हैं, देखो series combination के. हम जो अपनी दिवाली lights लेते हैं, है रहा, उसमें क्या होता है? अगर एक bulb भी fuse हो गया, तो वो पूरी के पूरी series क्या हो जाती है? चली जाती है. अगर हमने एक भी bulb, series का एक भी bulb गया, तो पूरी की पूरी series ही चली गया, इसलिए हर साल नई series लेनी पड़ जाती है, जो तरह-तरह की series मिलती है, दिवाली lights मिलती है, कभी star बनाए, कभी candles बने है, कभी DA बने हुए है, अगर एक भी candle गयी तो पूरी की पूरी series चली जाती ह ठीक है यह पहला disadvantage हो गया काफी बड़ा disadvantage भी है It is not possible to connect a bulb and a heater in series because they need different values of current to operate properly आप कभी भी एक bulb और एक heater को series में connect नहीं कर सकते क्यों क्योंकि series combination में हर एक electrical appliance में क्या जाता है same current जाता है लेकिन हमारे bulb और हमारे heater को अलग-अलग current की जरवत है भाई हमारे bulb और heater अलग-अलग current पर चलते हैं same current पर थोड़ी चलते हैं तो अगर आपने किसी heater और bulb को जो एक सवाल आता है न मैं आपको बोला था कि parallel combination हमें कहां मिलता है resistors का हमारे घरों में जो fan, जो bulb, जो tube right है उनके बीच में parallel combination होता है series क्यों नहीं होता, पहली चीज तो आप ऐसे भी देख सकते हैं कि अगर आपने क्या किया है, चलो आपने एक heater एक bulb नहीं आपने दो bulb को आपस में क्या करा है arrange कर दिया है घर में आपके दो bulb हैं, उन दोनों को आपने series combination में रखा है तो अगर एक bulb भी खराब हुआ रहा तो दूसरे कमरे का भी bulb खराब हो जाएगा तो नुकसान हो जाएगा कि एक खराब हुआ तो दूसरा भी नहीं जल रहा और दूसरी चीज क्या है कि series combination में हमें देखा है कि current कैसा होता है, हर एक resistor में एक जसा जाता है लेकिन अगर हमने एक पंखा, एक बल्ब या एक बल्ब और एक हीटर को connect कर दिया series में तो current दोनों में same जाएगा current same नहीं जाना चाहिए, क्यों? क्योंकि अलग-अलग electrical appliance को अलग-अलग current चाहिए होता है चलने के लिए I hope अब आपको चीज ये समझ में आ गई होगी, कि क्यों हमारे घरों में जो domestic wiring वगएरा जो होती है appliances वगएरा जो होते हैं, उनको हम series में combine करते हैं, parallelly combine करते हैं ठीक है? चलो, आज के session के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे अपने next session में इस session में काफी सारी बाते हो गई हैं, दो तीन चीज़े हैं हाद रखने वाली series combination में current सभी resistor में एक जसा जाता है, potential distribute हो जाएगा first one resistor में कुछ और होगा, second में कुछ और होगा, third में कुछ और होगा और अगर आपको पूरे ही circuit का total resistance निकलना है, तो आप क्या करोगे? individual resistance की जो resistance होंगे, उनको add कर देना, तो आपके पास क्या जाएगा? maximum effective resistance आ जाएगा, I hope आज की बाते आपको समझ में आ जाएगा, अब हम मिलेंगे हमारे next session में, तब तक आप क्या करेंगे, हमारे जो official website है na magnetbrains.com उसे visit कर ले जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं, playlist में साथी साथ सभी topics के आपको notes भी होंगे available, so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains, thank you for watching Hello everyone, आज की इस session में हम solve करने वाले हैं कुछ numericals, वो numericals जो की based होंगे series combination of resistors पर, परिवेस session में हम में क्या पढ़ा है, हम में देखा है कि किस तरह से जब हम different resistors को series में arrange करते हैं किसी भी circuit में, तो current कैसा flow होता है, voltage कैसा flow होता है, ये चीज़े हम देख चुके अब उन चीज़ों को, उन concept को और strong करने के लिए हम उनी पर based कुछ numericals solve कर लेते हैं, इससे फायदा क्या होगा, फायदा ये होगा कि आपको पता तो होना चाहिए, कि जो अभी अभी हमने combination पढ़ा है, series combination पढ़ा है, उस पे questions किस तरह के आते हैं, आपके examination में, कैसे सवाल बनते हैं, तो numericals को solve करने का फायदा ही फायदा है, तो आज के विभूती खरे, welcome to magnet brains, रहाँ पे आपको सभी chapters की video lectures मिलने वारे हैं, बिल्कुल free of cost, याने कि magnet brains में आपको दो chapters पढ़ने के बार किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की जरूरा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुंच आ रहा है, quality education, बिल्कुल free of cost, तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं, आज कर यह हमारा session, numericals के साथ, अब इससे पहले कि हम numericals पढ़ें, सबसे प पढ़ाए हमने, आपका जितने भी मन होना, उतने resistors ले लो, और उन resistors को आप कैसे arrange करो, एक के बाद, एक के बाद, एक, याने की series में, जब आप resistors को series में arrange कर देते हो, किसी circuit में, तो क्या होता है, दो चीज़े हमें देखनी है, एक तो हमें देखना है current का flow, और एक हमें देखना है, क्या voltage या potential difference, तो भई, आप कितने भी resistors को series में arrange कर लो, जो current है, वो क्या होता है, सब में एक जैसा ही flow होता है, मतलब ऐसा नहीं है, कि जिसे कि I current निकल रहा है, तो ये I current जो है, पहले वाले resistor के पास, जादा पहुँचेगा, और जब यही current second वाले resistor के पास पह amount इसका कम हो गया, या जब तीसर पे पहुचा तो और कम amount हो गया, ये बात बिल्कुल सही है, कि resistors क्या करते है, current के flow में रुकावट पैदा करते हैं, लेकिन उन्हें रोकते नहीं है, ऐसा नहीं है कि किसी resistor से current flow हो रहा है, तो resistor ने उसको क्या कर लिया, अपने अंदा store कर ल पहले वाले resistor के अंदर गया है, तो उतना ही current, same amount का current उसके बाहर भी जाएगा, और दूसरे वाले resistor के पास भी same current पहुचेगा, उतना ही current second वाले resistor के बाहर निकल आएगा, और same current जो है third वाले resistor के अंदर जाएगा, यानि कि series combination में current क्या होता है, constant होता है, same amount का current जो है हर resistor में जाएगा यह चीज आई आपको समझ में तो पहली चीज हमने revise कर दी दूसरी चीज क्या है potential difference अब हर एक resistor के across जो potential difference होगा वो क्या होगा अलग-अलग होगा resistor 1 के across अलग होगा 2 के across अलग होगा 3 के across भी अलग-अलग होगा याने की जो potential है न वो क्या हो जाता है series combination में distribute हो जाता है current distribute नहीं हो रहा है current तो same amount में बहेगा लेकिन potential क्या हो जाएगा distribute हो जाएगा पहले में कुछ और दूसरे में कुछ और तीसरे में कुछ और तो current बहेगा वैसा का वैसा potential हो जाएगा distribute ये चीज़ आई आपको समझ में अब अगर मैं आपसे बोलू resistance के बारे में तो हमने कुछ बाती नहीं करी पूरे circuit में total resistance कितना है आप कैसे निकालोगे individual resistance जो resistance offer कर रहे होंगे ना current को उनको आप कर दो add तो addition करने के पास बात जो आपके पास sum आएगा ना वो sum क्या कहलाएगा वो कहलाएगा combined resistance of the circuit या फिर maximum effective resistance of the circuit current क्या होगा? distribute नहीं होगा आई current अगर पहले बारे resistor के पास जा रहे तो दूसरे के पास भी उतना ही जाएगा तीसरे के पास भी उतना ही जाएगा voltage जो होता है वो distribute हो जाता है अगर मैं बात करूँ current की तो आप combined resistance पूरे circuit का कैसे निकालोगे जो individual resistors resistance ओफर कर रहे होंगे ना उनको कर देना add मिला देना तुझा आपके पास sum आएगा वो sum किसके बराबर हो जाएगा combined resistance या फिर maximum effective resistance के बराबर ये चीज़ आपको clear हो गई अब हमने कर लिया है revision अब आजाओ हमारे numericals के उपर first question क्या है भाई तीन resistors है अलग-अलग resistance के हैं 5, 10 और 12 ohms के हैं are connected in series with a 12 volt power supply यानि कि तीन अलग-अलग resistors है अलग-अलग resistance के हैं और तीनों कैसे arranged हैं series में connected है series में arranged हैं 12 volt की battery से calculate their combined resistance अब पूछा क्या क्या गया है सवाल में सबसे पहले पूछा गया है पूरे circuit का combined resistance फिर the current flows that flows in the circuit and in each resistor यानि कि total current कितना बहरा है circuit में और हर एक individual resistor के पास कितना जा रहा है current तीसरी चीज़ क्या है potential difference across each resistor हर एक resistor के across potential difference कितना है वो हमें calculate करना है कुल मिला करके 4 चीज़े हमसे calculate करने को बोली जा रही है पहला क्या है combined resistance फिर दूसरा क्या है total current तीसरा क्या है individual resistors के across कितना current है चौथा क्या है individual resistors के across potential difference अब कैसे calculate करेंगे भाई हमारे पास given क्या क्या है given है हमारे पास voltage और individual resistors का resistance तो भाई ये जो आपके पास अलग-अलग resistors के अलग-अलग resistance दिख रहे हैं ना इनसे आप क्या calculate कर सकते हो थोड़ा सा दिमाग लगाओ आप यहाँ पे circuit का combined resistance calculate कर सकते हो कैसे calculate कर सकते हो अभी-भी हमने revise क्या है अगर आपको पूरे circuit का combined resistance चाहिए तो आप क्या करोगे individual resistance को add कर देना मिला देना याने कि 5 प्लस 10 प्लस 15 कितना हो जाएगा 30 ohms 15 प्लस 5 10 होता है 10 प्लस सॉरी 15 प्लस 5 कितना होता है 20 20 प्लस 10 इक्वरस to 30 ohms तो combined resistance कितना आगया हमारे circuit का 30 ohms कैसे individual resistance दिया गया था तिनों को हमने मिला दिया कितना आगया combined resistance 30 ohms तो पहली चीज़ जो हमसे पूची गई थी combined resistance वाली वो तो हमने calculate कर ली कितनी आई है 30 ohms आई है दूसरी चीज़ क्या पूची जारी है current पूची जारी है पूरे circuit में current कितना होगा साथ ही साथ individual resistors के across current कितना होगा तो भै ये तो हम पढ़ चुके है circuit में current जितना भी हो उतना ही current हर एक resistor के पास पहुचने वाला है क्योंकि series combination में हमने पढ़ा है कि current का distribution नहीं होता है जो current एक circuit में चल रहा है same current हर एक resistor के पास जाएगा resistors अपने अंदर current को store नहीं करेंगे इसलिए current का distribution नहीं होगा इतना clear है आप सबको अब देखो आपने combined resistance निकाल लिया ठीक है और आपके पास क्या-क्या given है दिया गया है यह चीज़ आपको clear है अब एक काम कर सकते हैं हम combined क्या कर सकते हैं current निकाल सकते हैं हमें total voltage given है पूरे circuit में कितना हो रहा है 12V हमें combined resistance भी पता है total circuit में कितना है 30 ohms है V is equal to IR का जो formula होता है उसका V हमको given है 12 और हमारे पास क्या given है I भी given है कितना I नहीं हमारे पास resistance कितना given है 30 ohms given है तो क्या हम इस formula से जब V given है R given है तो I नहीं निकाल सकते बिल्कुल निकाल सकते हैं कैसे निकालेंगे भाई यह जो हमारा formula है यह बता क्या रहा है V is equal to IR V क्या है यहापे total potential difference पूरे circuit में I क्या है यहापे total amount of current जो बहरा है circuit में और R क्या है combined resistance total resistance जो की circuit में है तो अभी अभी combined resistance हमने कितना निकाला है 30 ohms potential कितना given है हमको battery दी गई है 12 volt की कोई और दूसरी supply तो है नहीं potential की एक ही battery लगाई हुई है उसका volt कितना है voltage कितना है 12 volt है तो V भी given है तो फटा फट से यहापे V divided by R is equal to I का formula लगा दो V कितना given है 12 resistance कितना निकाला था combined resistance 30 यह cancel out हो जाएगा 2 से 2 6s are 12 2 15s are 30 2 अभी 3 से चला जाएगा 3 2s are 6 यह हो जाएगा कितना 3 5s are 10 तो 5 4s are 20 होता है I कितना हो जाएगा 0.4 amperes याने कि हमारे पूरे circuit में 0.4 amperes current क्या हो रहा है flow हो रहा है तो जो दूसरी चीज़ हम से पूछी गई थी कि circuit में कितना current flow हो रहा है तो आपका जवाब होना चाहिए 0.4 amperes और individual resistor के पास क्या जाएगा individual resistors के पास हम बोलते हैं कि same amount का current जाएगा 0.4 ही जाएगा 0.4 हम बोलते हैं कि first वाले के पास जाएगा second वाले के पास भी 0.4 जाएगा third वाले के पास भी 0.4 जाएगा याने कि तीनों ही resistors के across same current कित्ता current जितना की circuit में बह रहा है कित्ता बह रहा है भाई, 0.4 बह रहा है कैसे निकाला, V is equals to I into R के formula से निकाला, combined resistance हमने calculate कर लिया है तीनो resistors के resistance को हमने add कर लिया है V हमने कैसे calculate किया, calculate करने की जरुवत ही नहीं पड़ी given था यहां पे 12V की battery लगी हुई थी V given है, R given है तो I हमने निकाल लिया कित्ता आया, 0.4 amperes तो चार चीजों में से तीन चीज़ें हमने पता कर लिए कि total current कित्ता बह रहा है individual जो resistor है, उनके across कित्ता जा रहा है और combined resistance भी हमने calculate कर लिया अब एक चीज़ बची है, क्या पूछा गया है हमसे हर एक individual resistor के पास कितना potential difference है ठीक है, combined हर एक individual resistor के पास कितना potential difference है again हम क्या करेंगे, V is equals to I into R का formula लगा देंगे चलो सबसे पहड़े हम बात करते हैं अपने first resistor की ठीक है, first resistor का हम case देखते हैं क्या निकालना है, इसमें हमें potential निकालना है है ना, first resistor के across V1 ले लेते हम first resistor के across potential difference कितना है, कैसे निकालेंगे हम current हमें पता है कि इसके across कितना जा रहा है 0.4 जा रहा है, resistance पता है क्या इसका बिल्गुल पता है भई, given है, 5 है है ना, first फ़ला जो resistor है उसके across current हमें निकालिया 0.4 जा रहा है उसका resistance कितना है पांच है तो हम क्या करेंगे V is equal to IR का formula लगा देंगे तो V1 कितना आ जाएगा भाई V1 क्या है potential difference across first resistor कितना जाएगा 5 forza 20 decimal यह हो जाएगा कितना 2 volt तो पहले वाले resistor के across कितना potential difference है कितना voltage है 2 volt जा रहा है फिर इसके बाद में आजाओ बात करते हम second वाले resistor पे second वाले resistor के लिए भी हम क्या formula लगाएंगे V2 is equal to I into R2 यहाँ पे V1 है तो V1 is equal to I into R1 लगा देना क्या लगा देना R1 ठीक है V2 is equal to I into R2 V2 कितना है भाई V2 तो हमें निकालना है I कितना दिया गया है 0.4 दिया गया है और second वाले जो resistor है उसका resistance कितना है उसका resistance है resistance है 10 तो यहाँ पे R2 की जाएगा लिख देना 10 कितना आ जाएगा V2 is equal to 4 volts ठीक है similarly जो हमारा third वाला resistor है उसके लिए हम क्या calculate करेंगे V3 is equal to I into R3 I कितना given है I हमको पता है 0.4 दिया गया है into क्या कर देना आप 15 कर देना ठीक है तो यह कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 6 volts यानि कि पहले वाले resistor के across कितना potential difference आ रहा था 2 दूसरे वाले के पास कितना आ रहा था 4 और तीसरे वाले के पास आया कितना 6 पहले हमने सीखा है कि series combination में current same amount में जाएगा लेकिन voltage क्या हो जाएगा distribute हो जाएगा बारा वोल्ट की बैटरी लगी थी इस बारा वोल्ट में से दो वोल्ट कहां चलेगा पहले वाले के पास दूसरे वाले के पास कितना गया दूसरे वाले के पास गया कितना 4 वाला ठीक ना 4 वोल्ट गया और तीसरे वाले resistor के across कितना voltage गया तो 6 वोल्टेज चला गया हो गया ना voltage distribute आई आपको बात समझ में तो इस तरीके से हम ये numerical solve कर सकते हैं आप ये चीज आपको समझ में आ गई होगी अब अगर आपको क्या करना है इसका screenshot लेना है तो आप बिलकुल ले सकते हैं अलग-अलग slides में दिया गया तो आप फटाफ़ाइट सबका screenshot लेते जाएगा ठीक है ये पहला वाला है जहां पे हमने क्या निकाला है टोटल हमने combined resistance निकाल दिया है और जो current supply हो रहा है पूरे circuit में वो निकाल दिया है आप ले लिजेए इसका screenshot on the count of 5 so 5, 4, 3, 2 and 1 ठीक है इस वाली slide का अगर आपने screenshot ले लिया है तो फटाफ़ाइट आप इसका भी screenshot ले लिजेए जहां पे हमने individual resistors के across जो potential जो voltage supply हो रहा है वो हमने निकाला है V is equals to I into R के formula से ठीक है so on the count of 5 आप इसका screenshot ले लेंगे so 5, 4, 3, 2 and 1 I hope इसका भी आपने screenshot ले लिया होगा नहीं लिया है तो कोई बात नहीं है जो वीडियो है उसको pause करके ले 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 ठीक है अब next question क्या है भाई study the following electric circuit find the readings किस-किस की reading हमें calculate करनी है m meter की और volt meter की याने कि हमारे पास है कि आप एक circuit दिया गया है और इस circuit में एक m meter लगा हुआ है और एक volt meter लगा हुआ है इन दोनों की readings हमें calculate करनी है बड़ा असान सवाल है मैंने आपको m meter और volt meter दोनों ही instruments की photo आपको दिखाई थी दोनों कैसे दिखते हैं यह आपको पता है ठीक है m meter क्या करता है भाई m meter हमारा क्या करेगा current को measure करेगा और volt meter क्या करेगा potential difference जो होता है उसको calculate करता है उसको measure करता है ठीक है तो सबसे पहले हम क्या करते है हमको given क्या क्या है हमको पता है कि total voltage supply कितनी हो रही है तीन volt की battery लगी हुई है तो voltage supply कितना हो रहा है तीन volt का हो रहा है और एक resistor है जिसका resistance कितना है चार दूसरे वाले resistor का resistance कितना है दो यानि कि दो हमारे पास resistor है एक 4 ohms का, एक 2 ohms का, दोनों को सीरीज में combine किया गया है, जो दूसरा वाला resistor है, जिसका resistance है 2 ohms, उसके across voltmeter लगा के रखा गया है, सिर्फ एक voltmeter रखा है, वो भी second वाले resistor के across, और एक m meter लगा के रखा गया है, और 3 volt की क्या है, हमारे पास, एक power supply है, अब हम क्या करेंगे, सबस कांसा current होगा, वो current होगा, जो की पूरे circuit में दोड़ रहा होगा, हमें क्या निकालना है, एक ऐसा current जो की पूरे circuit में दोड़ रहा है, तो हम क्या करेंगे, V is equals to I into R का formula लगा देंगे, यहाँ पे हम V क्या लेंगे, यह वो वाला potential difference होगा, यह वो वाला voltage होगा, जो की पूर V circuit में बहरा होगा, कितना बहरा है भाई, गिवन है आपे हमको 3V, तो V की जगा में क्या रख दूँगी, 3V, आई तो हमें calculate करना ही है, into R, अब यह वाला R कौन सा होगा, यह होगा combined resistance, जो की हमारे पूरे circuit में है, present है, कैसे add करेंगे हम 4 plus 2, यह कितना हो जाएगा 6, भाई, ह हम अपने series combination में, resistors की series combination में, पूरे circuit का combined resistance हम कैसे calculate करते थे, जो भी individual resistors दिये गए हैं, उनके resistors के resistance को add कर दो, add करने के बाद जो sum आएगा आपके पास, वो sum क्या हो जाएगा, combined resistance हो जाएगा पूरे circuit का, तो अगर हमें R calculate करना है, तो हम क्या करेंगे, 4 plus 2 कर देंगे, 4 plus 2 क करने से कितना आजाएगा, 6 ohms, तो combined resistance कितना आगया, अपने पास, 6 ohms, सही है, 3 volt की battery लगी हुई थी, इस रिए total voltage कितना हुआ है, हमारी circuit में 3 का, current हमें निकालना ही है, और combined resistance है, वो हमने calculate कर लिया, अब I की value नहीं निकाल सकते हैं, क्या हम clearly निकाल सकते हैं, 3 by 6 कर दो, यह कितना हो जाएगा, 0.5 ampere, यानि कि यह हमारा जो m meter है, यह क्या measure कर रहा था, current measure कर रहा था, कितना current measure करेगा यह, तो 0.4 ampere current measure करेगा, अब जो कि हमारा, जो combination resistors का, वो कैसा है, series में है, इसका मतलब क्या, कि जो current हमारे circuit में flow हो रहा होगा, उतने ही amount का current हर एक resistor में जाएगा 4 ohms वाले resistor में भी जाएगा, 2 ohms वाले resistor में भी जाएगा, कितना current जाएगा, 0.5 जाएगा, हमें क्या calculate करना है, voltmeter की reading, voltmeter क्या आपना है, potential difference, potential difference किसके across, 2 ohms का resistance है, उसके across, तो कैसे, क्या formula लागेगा, formula तो वो ही है, V is equals to I into R, potential कितना है यहापे, potential हमें तो यहापे निकालन है, potential difference, current कितना आएगा, current आएगा, 0.5 into R, resistance कितना दे रहा है, 2 दे रहा है, तो यह कितना हो जाएगा, 5 to 10, तो V is equals to 1 volt, I hope यह चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, बड़ा ही अच्छा सवाल था, हमें यहापे voltmeter और mmeter की reading पता करने के लिए बोला गया था, mmeter क्या measure करता है, current, voltmeter क्या करता है, potential difference, ठीक है, current हमने कैसे measure किया, V is equals to I into R का formula लगा दिया, V क्या है, total voltage, जो कि हमारी battery supply कर रही है, पूरे circuit में, किता supply कर रही है, 3 volt, फिर इसके बार में I, तो हमें calculate कर नहीं है, R क्या होगा, R combined resistance, जो कि हमारे पूरे circuit का resistance है, कैसे निकालेंगे, जो individual resistors, resistance supply कर रहे है, उनको sum कर दो, add कर दो, तो 4 plus 2 is equals to 6, values पूट कर दो, तो I कितना आ जाएगा, 0.5 amperes, ये 0.5 amperes current क्या होगा, हर एक resistor के अंदर flow करेगा, ठीक है, तो V is equals to I into R, अब हम क्या करेंगे, m meter की reading आ गई, voltmeter की reading निका लेंगे, voltmeter क्या करता है, potential difference measure करता है, कहां लगा होगा है, voltmeter, सिर्फ फट सेफ, second वाला जो हमारा resistor है, जिसकी resistance कितनी है, 2 ohms है, उस वाले resistor के across लगा गया है, क्या, voltmeter, फटा फट से इस voltmeter की क्या कर लो, आप, potential, जो difference है, वो निकालो, कैसे निकालोगे, current आपको पता है, 0.5, resistance आपको पता है, कितना दो, तो 0.5 into 2 कर दो, क इतना हो जाएगा, 1 volt, I hope यह वाला सवाल आपको समझ में आ गया होगा, और अब आपको क्या करना है, भई, इसका लेना है, जल्दी से screenshot, तो first फ़र्ली slide का, आप screenshot ले लो, on the count of 5, so 5, 4, 3, 2 and 1, I hope आपने इसका screenshot ले लिया होगा, जहां पे हमने combined resistance निकाला है, और हमने total current नि voltmeter की reading निकाली है, उसका भी आप screenshot ले लो, तो on the count of 5, 4, 3, 2 and 1, I hope आपने इसका screenshot ले लिया होगा, अब इसी के साथ में आज का हमारा session होता है complete, यहां पे हमने series combination of resistors पे based कुछ questions किये थे, numerical solve किये थे, I hope आपको चीज़े और थोड़ी clear हो गई होगी, तो आज के session के लिए इ discuss करेंगे एक और नया topic, तब तक आप क्या करेंगे हमारी जो official website magnetbrains.com, उसे visit कर लीजेगा, जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं, बिल्कुल free of cost, और साथी साथ playlist में भी मिलेंगे आपको arranged, और topics के भी आपको notes महाँ पे मिल जाएंगे, so do visit our official website magnetbrains.com, till then keep learning with magnetbrains, thank you for watching. resistivity पे based कुछ करने होंगे, numerical solve, अब भाई ये numericals जरूरी क्यों है, क्योंकि resistivity एक ऐसा topic है, जिसमे examination में, board examination पे काफी सारे questions आते हैं, और mostly numericals ही आते हैं, और बच्चे वहाँ पे कर देते हैं, गडवड़ी, तो वहाँ पे आप गडवड़ी ना करो, इसलिए अभी हम कर लेत So, this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं, बिल्कुल free of cost, याने कि Magnet Brains पे आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की, या package लेने की जरूराग बिल्कुल भी नहीं है, योगि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा आ रहा है, quality education, बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं, आज कर ये हमारा session जहां पे हमें पढ़ना है क्या resistivity पे based कुछ, numericals, अब इससे पहले कि हम numericals पे जाएं, हम क्या करते हैं, फटा-फट से revise कर लेते हैं, अभी तक हमने resistivity के बारे में जो भी पढ़ा है, भाई हमने यहां पे देखा थ किसी भी conductor का resistance होता है, वो चार factors पर depend करता है, ठीक हैं, सबसे पहले तो वो depend करेगा conductor की length पे, अगर conductor की length बढ़ गई, तो resistance भी बढ़ जाएगा, अगर conductor का cross section area क्या हो गया, कम हो गया, तो resistance क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, है ना, और अगर cross section area किसी conductor का बढ़ गया, तो resistance कम हो जाएगा ऐसा क्यूं ऐसा नहीं है देखो length जब बढ़ती है किसी conductor की तो उसमें number of conductor के atoms impurity के atoms warren atoms increase हो जाते है number of atoms increase होने के कारण क्या होता है electron क्या करेगा electrons के collide होने की possibilities बढ़ जाती है number of collisions बढ़ जाते है इसलिए conductor की length बढ़ाने पे resistance बढ़ जाता है conductor का जब हमने conductor का cross section area बढ़ा दिया तो ऐसा नहीं है कि cross section area बढ़ाने पे number of conductor के atoms या number of foreign atoms नहीं बढ़ेंगे बिल्कुल बढ़ेंगे लेकिन क्या है ना जैसे कि suppose यह है आपके पास एक conductor चीक है इसके पास क्या थे? कुछ foreign atoms थे, कुछ conductor के ही atoms थे अब हमने क्या क्या? इसका cross section area थोड़ा सा बढ़ा दिया इसको हमने क्या कर दिया? थोड़ा सा चोड़ा कर दिया अब इसमें क्या होगा? conductor के number of atoms इपढ़ेंगे, foreign atoms भी पढ़ेंगे लेकिन क्या है ना, atoms के बीच का जो space होता है ना, वो थोड़ी सी बढ़ जाएगी और electrons को चाहिए क्या है? Electrons को space ही तो चाहिए है ना, flow करने के लिए जाने के लिए बहुत पहले वाले case में, आखिर electrons का जो flow है उसमें resistance आता कहां से, उसमें रुकावट आती कैसे है कोशिश करता है, तकरा जाता है और अगर उससे space मिल गई तो क्या होगा? Electrons का flow up smooth हो जाएगा अब वो easily क्या कर पाएगा? Flow कर पाएगा बिना तकराए या थोड़ा सा कम तकरा करके flow कर लेगा याने कि क्या हुआ? रुकावट थोड़ी कम हो गई रुकावट कम क्यों होई? क्योंकि अब Electrons थोड़ा सा कम तकराएगा foreign atom से, conductor के atom से या बाकी और free electron से क्योंकि अब उसके पास चलने की जगा आ गई है चलने की जगा आ गई क्यों? क्योंकि हमने cross section area बढ़ा दिया conductor का, atoms की बीच की space क्या हो गई? बढ़ गई अब हमारा जो प्यारा सा electron होगा ना, वो easily क्या करेगा? इस ऐसे ऐसे करे flow करते का, चला जाएगा, space मिल गई उसे, तो इसे लिए हम बहुते हैं कि resistance क्या होता है? conductor की length के directly proportional होता है और conductor का जो cross section area है, उसके inversely proportional होता है जब हम proportion का, जो sign है, वो जब हटा देते हैं, प्रपोर्शन ए्टी sign जब हटा देते हैं तो हम एक constant लगाते हैं, उस constant को हम क्या कहते हैं, भई? रो कहते हैं, यह रो होती क्या है? यह रो भई हम बोलते हैं कि हमारा जो conductor है ना, उसकी क्या होती है? एक personal khundness होती है क्या होता है ये रो? इसे हम कहते हैं conductor की personal kundness personal kundness को हम क्या बोल सकते हैं electricity के terms में specific resistance और इस specific resistance को हम क्या कहेंगे? इसी को हम क्या कहेंगे? resistivity ठीक है? क्या बोलेंगे इसे हम? resistivity बोलेंगे conductors के अंदर जैसे ही current flow होना शुरू होता है conductors आ जाते हैं attitude में वो बोलते है current को कि अच्छा तो हमसे flow होना चाते हो देखते हैं तुम कैसे flow हो सकते हो हम तो तुमारे रास्ते में क्या करेंगे? रुकावट ले करके आएंगे अपनी personal kundness निकाल देते हैं और उसी personal kundness को हम specific resistance या resistivity भी बोलते हैं जो conductor का resistance था वो तो depend कर रहा था conductor की length और उसके cross section area पे लेकिन यह जो resistivity होती है ना इसे conductor की length से मतलब नहीं है उसके area से मतलब नहीं है cross section area से तो पिर इसे मतलब किस से है? इसे मतलब है conductor के material से कि भाई conductor बना किस चीज़ का है जैसे हर एक object की अपनी एक density होती है वैसे हर एक object की अपनी एक resistivity होती है object क्यों बोल रही हूँ मैं वो object वो material कुछ भी हो सकता है वो connector भी हो सकता है insulator भी हो सकता है और वो alloy भी हो सकता है याने कि resistivity जो है वो conductors की भी हो सकती है alloys की भी हो सकती है और insulators की भी हो सकती है insulators की resistivity है वो बहुत जादा होती है इसलिए तो current को वो अपने true flow होने नहीं देते ना और अगर बात करें हम conductors की तो उनकी resistivity काफी कम होती है जिसके current resistivity कम मतलब क्या resistivity कम मतलब की जो specific resistance से वो कम हो गया current जब conductor से flow होगा तो conductors क्या करेंगे थोड़ी सी कम personal kundness निकालेंगे current के साथ ठीक है वो क्या करेंगे जैसे ही conductors के अंदर electric current flow होगा तो conductors उस current से थोड़ी सी कम अपनी kundness निकालेंगे यानि कि थोड़ी सी कम रुकावट पैदा करेंगे उसके रास्ते से इसलिए current का flow conductors के case में जादा होता है और resistance कम होता है ठीक यह चीज़ आपको आई बात समझ में तो यह specific resistance या resistivity सिर्फ और सिर्फ कंड़क्टर के material पर depend करती है उसे conductor के length, cross section area किसी से मतलब नहीं होता है I hope फटाफट हमने सारी चीज़े revise कर ली है flashback में हम चले गए है I hope यह चीज़े आपको revise हो चुकी होगी अब अगर revise हो चुका है, revision हो चुका है तो अब आज आते हैं हम अपने आज के पहले सवाल पे First question क्या है भाई A wire of length 10 cm has a resistance of 4 ohms If the wire is stretched to double its length, find the new resistance मतलब क्या है? हमारे पास है एक wire इस wire की length कितनी है? 10 cm है और इसके अंदर resistance कितना है? 4 ohms का है ठीक? यह तो हुआ अपना case 1 Case 1, इसके बाद में आजाओ case 2 Case 2 में क्या हुआ है? Same आपने wire लेके रखा हुआ था और इस wire को आपने अब क्या कर दिया? Stretch कर दिया यह जो आपने पहले case में wire लिया है ना जिसकी length किती थी 10 cm Same wire को उठाया आपने दूसरे case में और उसको खैंच दिया पकड़के कितना खैंचा? कि उसके जो length है वो double हो गई पहले length कितनी थी? 10 cm थी अब कितनी हो गई? 20 cm हो गई यह चीज़ आई आपको समझ में तो अब इससे हमसे पूछा गया है कि जब हमने एक wire को पकड़के खैंच दिया उसकी length डबल कर दी तो अब जो हमारे पास 20 cm का wire मिला है उसका resistance कितना होगा? जो हमारे पास second wire आया है stretched wire जो है हमारे पास उसका new resistance कितना होगा? अब एक चीज़ मैं आपको बता रही हूँ जहाँ पे बच्चे mistake करते हैं mistake क्या करते हैं? इन दोनों ही cases में common क्या होने वाला है? common होने वाला resistivity पूछो क्यों? वो इसलिए क्योंकि अभी अभी हमने revise किया था कि resistivity जो होती है वो conductor के material पे depend करती है ठीक है? किस पे depend करेगी? वो conductor के material पे depend करेगी अगर material different है conductor का तो उसकी resistivity भी different हो जाएगी लेकिन यहां तो हम same wire use कर रहे है case 1 में जो हमने wire use किया था वही हमने case 2 में भी wire use किया है फरक का आया है बस हमने क्या किया है? उसका length क्या करी है? हमने बढ़ा दी है लेकिन material तो अभी भी वही है ना ऐसा थोड़ी कि stretch करने के बाद में पहले silver का wire था जैसी हमने stretch करा तो वह golden wire बन गया material तो तब भी वही रहेगा अगर आपने silver wire लिया है तो stretch करने के बाद उसकी length डबल करने के बाद वह silver ही रहेगा तो resistivity क्या रहेगी? same ही रहेगी तो एक काम करते है जो resistivity इस wire की है वही resistivity दूसरे stretched wire की भी हो जाएगी तो क्यों ना हम पहले वाली resistivity की value दूसरे वाली resistivity में रख दें? हो सकता है possible कैसे निकालेंगे भाई? तो R is equals to rho L upon A L यहाँ पे कितनी है? 10 cm है ठीक है? कितनी है 10 cm और area कितना है? यह क्या है? अच्छा अपने पास क्या दिया गया है? अपने पास दिया गया है resistance तो R की जगा में क्या लिख देती हूँ? R की जगा में लिख देती हूँ 4 तो यह cancel out हो जाएगा 2 से 2 2s are 4, 2 5s are 10 अब और cancel out हो नहीं सकता further अदर तो हम क्या करते हैं? इसको ऐसे लिख देते हैं 2a divided by कितना हो जाएगा? यह हो जाएगा 5 is equals to rho तो पहले वाले केस में resistivity की value कितनी आई? simple हमें resistance का formula लगा था R is equals to rho into L by A R लग दिया हमने 4 L लग दिया हमने कितनी? 10 cm तो rho की value कितनी आगई? 2a divided by 5 A यहाँ पे क्या है? area of cross section है अब यह चीज में आपको बतारी है जो आप करते हो बच्चे करते हैं exams में ठीक है? अब क्या होगा? अब जो हमारा दूसरा वाला केस है इसमें भी हम क्या करेंगे? resistance क्या क्या करेंगे तो r is equal to rho L upon A यहाँ पे length कितनी हो गई? length हो गई यहाँ पे 20 cm तो r is equal to rho 20 upon A wire को हमने stretch किया न length उसकी double हो गई तो length हमें कितनी रख दी? 20 cm रख दी पहले वाले rho की value हम दूसरे वाले case में रख देते हैं क्योंकि rho तो बराबर ही resistivity तो बराबर ही है दोनों ही cases में तो कितना हो जाएगा? rho की value रख दो उठा करके rho की value कितनी है? 2 A divided by 5 into L by A याने कि 20 upon A अब यह A से A cancel out हो जाएगा 5 4s are 20 हो गया तो r कितना आ गया? r आ गया 4 to the 8 ohms आप निगाल देते हो answer जबकि यह calculation ना बिल्कुल गलत है पूछो क्यूँ? एक example लेते हैं आपके पास एक rubber band है उस rubber band को थोड़ा सा stretch करके देखो जब आप उसको stretch करोगे तो आप यह observe करोगे कि stretch करने के बाद क्या हो रहा है? उसकी length तो बढ़ रही है लेकिन उसकी चोड़ाई है ना वो भी कम हो जाती है अगर आपकी rubber band इतनी चोड़ी है तो जैसे आप उसको stretch करोगे वो इतनी चोड़ी रह जाएगी यानि कि वो narrow हो जाएगी narrow हो गई मतलब क्या? उसकी चोड़ाई कम हो गई मतलब क्या? उसका cross section area कम हो गया लेकिन आपने तो यहाँ पे cross section area change करा ही नहीं आपने तो cross section area क्या रखा था? सेम ही रखा था चेंज ही नहीं किया आपने cross section area yes or no? कहीं किया कि आपने cross section area change? बिल्कुल भी नहीं किया तो यह वालग जो solution है यह हो जाएगा क्या? आपका बिल्कुल गलत क्योंकि यहां पे आपने cross section area same लिया था wire को stretch करने के बाद आपने यह assume कि wire का cross section area change हुआ ही नहीं जबकि सच तो ऐसा है नहीं है reality में जब आप किसी wire को stretch करोगे उसकी length double करोगे तो उसका area क्या हो जाएगा? half हो जाएगा तो यह वाला जो आपने दूसरा case था ना इसको कर दो रफ पहला वाला जो case था उसका solution तो बिल्कुल सही था क्या निकला था हमने पहले वाले case में जब wire की length 10 cm थी resistance कितना था? 4 ohms था तो हमने वहाँ पे rho की value निकाली थी कितनी निकाली? 2a divided by 5 अब आजाओ हमारे दूसरे वाले case में दूसरे वाले case में क्या हुआ? r is equals to rho l upon a अब यहाँ आप बोल रहे हो कि अगर आपने wire की length डबल कर दी है यानि कि उसका cross section area क्या हो गया है? half हो गया है अगर आपने length बढ़ा दी double कर दी तो cross section area हो जाएगा आधा तो आप इसे कैसे लिख सकते हो? r is equals to rho l कितना है यहाँ पे? 20 cm है divided by a by 2 a by 2 क्योंकि हम आपने? क्योंकि cross section area हो गया है अब आधा तो एक काम करते हैं इस 2 को ले जाते हैं कहा? उपर numerator में तो यह कितना हो जाएगा? r is equals to 2 है ना इसकी value हम रख देंगे जो पहला वाला अपने पास rho की value आई है दोनों में resistivity तो सेम होने वाली है तो पहले वाले case में जो resistivity आई है उसकी value हम दूसरे वाले case में रख देंगे जब हम दूसरे वाले case में रखेंगे तो क्या होगा? r is equals to resistivity की value कितनी है भाई 2A divided by 5 into ये जो पूरी आपने value निकाली है 2 into 20 into A अब ये रख दो तो 2 into 20 upon A तो A से A ये cancel out हो जाएगा ये कितना हो जाएगा 5 4s are 20, 4 2s are 8, 8 2s are 16 तो अब आपका सही answer आया है कितना 16 ohms पहले answer गलत आया था क्यों गलत आया था क्योंकि आपने wire की लंबाई तो बढ़ा दी लेकिन उसके cross section area को तो आपने same ले लिया जबकि जब आप एक wire की length बढ़ाते हो ना तो cross section area कम हो जाता है अगर आपने wire की length double करी है तो cross section area क्या हो जाएगा cross section area हो जाएगा आपका A by 2 समझे इस चीज को I hope यह सवार आपको समझ में आ गया होगा अब आप ले लो इस solution का एक screenshot मैं हो जाते हूं screen के बाहर So on the count of 5 आप इसका screenshot ले लोगे So your time starts now 5, 4, 3, 2 and 1 I hope आप सभी ने इसका screenshot ले लिया होगा अब हम बढ़ते हैं हमारे next question पे Next question क्या है भाई Next question हमारा हमसे यह बोल रहा है कि a wire of resistance 5 ohms is folded once to double its length Find the new resistance अभी तो हम wire को क्या कर रहे थे Stretch कर रहे थे अब हमने क्या कर दिया पलट के रख दिया याने कि उसको fold कर दिया कितने बार fold किया है सिर्फ एक ही बार किया है ठीक है और कैसा fold किया है कि उसका जो length है वो क्या हो गई Sorry उसकी जो length है वो double नहीं होगी वो half हो जाएगी ठीक है यहाँ पे आप इस question में correct लिग लेना उसकी length क्या हो गई है half हो गई है fold करने के बार obviously यह वात है length double तो होगी नहीं half ही होगी जैसे मेरे पास क्या है एक wire है अब मैंने इसको क्या किया है मैंने इसको fold किया है fold कैसी किया है मैंने अब fold करने के भी कई तरीके हो सकते है हो सकता है कि मैंने इसको बहुत जादा फोल्ड कर दिया हो सकते है कि मैंने इसको end पर बिल्कुल जड़ा सा फोल्ड किया है कुछ भी possible है लेकिन question में हमको clearly बोला गया है कि एक wire को हमने कुछ इस तरीके से फोल्ड किया है कि उसकी length क्या हो जाए half हो जाए ठीक है एक ही बार फोल्ड किया है और उसकी length कैसी हो जाए आधी हो जाए यानि कि आपने wire को कुछ इस तरीके से फोल्ड किया है दोनों ends आप उसके एक क्यों पर एक ले आओगे तो automatically उसकी जो length है वो क्या हो जाएगी फाइव ohms दिया गया था ठीक है और इसके बार में हमको length कितना ही दी गई थी length हमको इसकी लेंथ की दीही नहीं है ठीक है length इसकी हमको दीहीी नहीं है तो हमने क्या ले लिए इसको length L1 हमने क्या ले ली L ही ले ली, area of cross section हमने कितना ले लिया, A1 हमने ले लिया, A पहले wire की हमें resistance कितना दिया गया है, 5 ohm दिया गया है, जब हमने wire को fold नहीं किया है, उस time पे उसको cross section area कितना है, A है और length कितनी है, उसकी L है अब क्या हो सकता है दोनों cases में same wire है तो resistivity तो same होगी, तो जैसे हमने previous question में किया था, क्या किया था हमने resistivity, पहले वाले case की resistivity, दूसरे वाले case की resistivity में हमने value put कर दी थी तो पहले वाले case की भी आप resistivity निकालोगे, कैसे निकालोगे R is equals to rho L upon A, ये क्या हो जाएगा R1 हो जाएगा, R1 कितना दिया गया है आपको R1 दिया गया है 5 ये क्या हो जाएगा, rho L कितना है भई, L1 कितनी है L है, A कितना है, A1 कितना है cross section area A है, तो अब ले आओ rho की value कैसे निकालोगे cross section area को LHS में ले आओ और L को कहां ले आओ LHS में denominator में तो ये क्या आगई, rho की value आगई, ये जीज़ आपको clear हुई, अब यहाँ पे वो वाली mistake मत करना जहाँ पे हमने पहले करी थी यहाँ पे क्या हो रहा है, length यहाँ पे double हो रही है, जब length क्या होती है, sorry, यहाँ पे length क्या हो रही है, half हो रही है, उस case मतलब क्या, पहले cross section area था कितना A, तो नया वाला cross section area कितना हो जाएगा, 2A देखो न, यहाँ पे cross section area बढ़ नहीं गया, पहले सिफ इतना था जैसे आपने उसको fold किया, तो double हो गया, तो अब new resistance कैसे calculate करोगे, R2 is equals to rho L2 upon A2 R2 हमें calculate करना है, ठीक है जो हमारी resistivity है वो तो same ही रहेगी, rho की value put कर दो, क्या हो जाएगा, 5A divided by L into, L2 कितना है भाई, अब हमारा जो length है, वो कितनी हो गई है length हो गई है, half तो अब L2 क्या लिखोगे, आप L upon 2 लिख दोगे L upon 2 लिख दोगे, इसके बाद में, जो cross section area है आपका, cross section area कितना हो गया जाएगा, अब अपना 2A हो जाएगा, L2 क्या हो जाएगी भाई, L by 2 हो जाएगा, और cross section area कितना हो जाएगा ये हो जाएगा, 2A तो आप इसको कैसे लिख सकते हो, आप इसे लिख सकते हो, L upon 2 into 2 2A L upon 2, क्यों, क्योंकि हम wire को fold कर दिया, तो उसकी length आदी हो गई, है ना, और इसके बाद में, cross section area जो मारा cross section area है, वो double हो रहा है, तो इसलिए मैंने 2A लिख दिया, अब ये A से A cancel out हो जाएगा, L से L cancel out हो जाएगा, ठीक है, नीचे बचा क्या, बचा है, R2 is equals to 5 divided by 4 क्या हो गया, R2 is equals to 5 divided by 4, ये क्या होगा, यही होगा आपका new resistance, कब आया है ये resistance, जब आपने एक wire को fold कर दिया, कुछ ऐसे fold किया, कि उसकी जो length है, वो क्या हो गई है half हो गई है, ठीक है, length कैसी हो गई है, half हो गई है, तो जाहिर है, अगर length half हो ये, तो area of cross section क्या हो जाएगा, double हो जाएगा, I hope, ये सवाल आपको समझ में आया होगा, अब फटा-फट से इसके solution का ले लो, आप क्या एक screenshot, और sorry, यहाँ पर क्या दिया आ गया था, हाँ ठीक है, फटा-फट से आप इसका screenshot ले लो, मैं जाती हूँ screen के बाहर, so आपका time start होता है, अभी so 5, 4 3, 2 and 1, I hope आप सभी ने इसका screenshot ले लिया होगा, अब हम बात करते हैं हमारे third question की, third question क्या है भाई two wires having same length but different radius R1 and R2 find the ratio of their resistance and resistivity if they are made of same material हमारे पास दो wire है और हम से क्या बोला गया है दोनों same material के ही बने हुए है अच्छी बात है, और पूछा क्या है उनकी length भी same है यानि कि हमारे पास दो wire है, एक रहा ये वाला wire, दूसरा ये वाला wire दोनों ही same material के बने है समचलों दोनों किसके बने हुए है silver के बने हुए है और दोनों की length भी क्या दी गई है बाई, same दी गई है लेकिन इनका जो radius है ठीक है, इनका जो radius है वो कैसा दिया गया है अलग-अलग है इसका है R1 और इसका है R2 पूछा क्या गया है हमसे हमसे पूछा गया है इनके resistance का ratio और इनकी resistivity का ratio तो suppose ये वाला जो wire है इसका resistance है R1 इसका वाला resistance है R2 तो हमें R1 और R2 का ratio पूछा है साथ-साथ में इसकी resistivity और इसकी resistivity का ratio पूछा गया है ज़रा ये बताओ जो हमारी प्यारी resistivity है वो आखिर किस पे depend कर रही थी वो तो सिर्फ और सिर्फ depend कर रही थी conductor के material पे कि conductor बना किस चीज़ का है यहां तो हम देख रहे हैं कि दोनों wire silver के ही बने हुए है तो यहां पे जो resistivity होगी वो क्या होगी? same होगी अगर ये silver या gold का बना होता या copper का बना होता या कोई और material होता नाइक्रोम वगएरा तो resistivity differ कर जाती लेकिन यहां पे तो resistivity same होगी क्यों? क्योंकि दोनों ही wires same material के बने हुए हैं दोनों ही silver के बने हुए हैं तो क्या होगा? इसकी resistivity कितनी हो जाएगी row? इसकी भी resistivity हो जाएगी row तो यहां पे मैं लिख देती हूँ ठीक है? row 1 divided by row 2 कितना हो जाएगा? row by row is equals to 1 ratio 1 तो भाई resistivity का जो ratio है वो कितना आया? 1 ratio 1 अब आ जाओ किस पे? resistance के उपर resistance क्या होगा? resistance का ratio आप कैसे निकालोगे? formula क्या होता है भाई? तो R is equals to row L upon A यहां पे resistivity क्या है? same है L क्या है? same है देखो सवाल में दिया गया था कि इनकी length कितनी है? दोनों wires की same है L1 भी कितनी L है L2 भी कितनी है? L है हैने कि दोनों wires का material से में दोनों की length सेम है तो row और R L वाला जो factor है उसको मैं हटा देती हूँ क्यों? क्योंकि दोनों का ही क्या होने वाला है? same होने वाला है मैंने क्या है पे निकाला? कि R किसके inversely proportional जा रहा है? area के area क्या दोनों wires का same है? बिल्कुल भी नहीं क्यों? क्योंकि दोनों के radius अलग अलग है इसलिए उनका जो area होगा वो भी अलग-अलग होगा length एक जैसी थी, resistivity एक जैसी थी इसलिए मैंने rho और L वाला जो term है वो हटा दिया अपने formula से मैं अब focus करूंगे resistance पे और area of cross section पे सबसे पहले तो हमारा ये वाला जो wire है इसका हम resistance निकाल लेते हैं कितना हो जाएगा R1 is equal to 1 upon area area क्या होता है भाई, pi r square ठीक है, r यहाँ पे कितना दिया गया है, 1 दिया गया है r1, तो ये हो जाएगा resistance, इस वाले wire का कितना r1 is equal to 1 upon pi r1 का square, similarly जो हमारा second वाला wire है, उसका resistance कितना हो जाएगा, 1 upon pi r 2 square, क्यों? क्योंकि दूसरे वाले wire का resistance कितना दिया गया है, r2 दिया गया है तो ये हो गया r1 का square ये हो गया r2 का square, हमें निकालना क्या था? हमें निकालना था r1 और r2, यानि कि दोनों ही wires के resistance का ratio निकालना था, तो हम क्या कर देंगे? r1 divided by r2 कर देंगे, कितना आ जाएगा? 1 upon pi r2 sorry, 1 upon pi r1 1 upon pi r1 का square इसके भी नीचे क्या आ जाएगा? 1 upon pi r2 का square क्या करेंगे? pi r2 का square जो हैना, हम उपर दियाएंगे तो कितना हो जाएगा भाई? r1 divided by r2 कितना हो जाएगा? pi r2 का square divided by pi r1 का square pi pi cancel out हो जाएगा तो r1 upon r2 कितना आया है? आया है आपका r2 का square और r1 का square इसको कर लो एक डब्बे में बंद और इसको भी कर लो एक डब्बे में बंद तो यह जो आपके ढबे में बंध है ना यह क्या है answers है Resistivity दोनों की same हुई क्यों same हुई क्योंकि दोनों same material के बने हुई तो दोनों wires इसलिए इनका ratio कितना है 1 ratio 1 फिर जो दोनों ही wires का resistance है वो किस पर depend करेगा दोनों के area पर depend करेगा क्यों क्योंकि दोनों ही wires का जो resistivity है और जो length है वो तो same है area के से निकलेगा? πi r square से निकलेगा तो बस आपको value पुट कर देनी है बाकी तो आपका answer आही जाएगा r1 r2 का ratio क्या है या? r2 square divided by r1 square फटाफट से ले लो आप इसका एक screenshot So on the count of 5, 4, 3, 2 and 1 I hope आप सभी ने इसका screenshot ले लिया होगा अब इसका जो next सवाल है आज के हमारे session का ये है आपके लिए homework जितने जहां पर silly mistakes करते थे बच्चे जिस type के सवालों पर वो सवाल मैंने आपको करा दी है अब ये वाला सवाल आप खुद करके देखेगा और बताएगेगा कि बना की नहीं बना हम इसको अपने next DPQ session में जरूर discuss कर लेंगे लेकिन इसके पहले आप जरूर try कीजेगा तो आप इस question का screenshot ले लिजे और इसे solve करिए तो your time starts now So 5, 4, 3, 2 and 1 I hope आप सब इसका screenshot ले लिया होगा नहीं लिया है तो कोई बात ने वीडियो को post करके ले लो यार अब आज के इस session के लिए इतना ही हम मिलेंगे अपने next session में जहांपे हम बात करने वाले हैं resistors का जो parallel combination होता है न वो series पढ़ लिया अब हम parallel combination की बात करेंगे तो हम मिलेंगे अपने next session में तब तक आप क्या करेंगे हमारे जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर ले न जहांपे आपको सभी chapters की video lectures मिलने वाले हैं playlist में साथी साथ सभी topics के वहांपे आपको होंगे notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching Hello everyone, a very good morning to all तो students आज के इस lecture में हम पढ़ने वाले हैं resistors का एक और combination जिसका नाम है parallel combination previous sessions में हमने बात करी थी different resistors जब वो किसी circuit में series में arranged थे और आज हम बात करेंगे उन resistors की जब वो किसी भी circuit में parallel होंगे भई देखो दो ही combination possible होते हैं resistors के किसी भी circuit में या तो series या parallel और एक complex combination भी आता है और parallel में भी दिखते हैं वो थोड़े सा higher level का हो जाता है अब वो आपको तभी समझ में आएगा जब आप series की साथ-साथ parallel combination भी अच्छे से समझ लेंगे तो आज के session का मैंने target set कर दिया है कि इस session में हमें किसके उपर बात करनी है हमें बात करनी है resistors जो की parallel arranged है या combined है किसी circuit में ठीक है आज का जब session का target set हो गया है तो फिर देरे कि इस बात की तो चलिए start करते हैं हम आज का ये session So this is विभूती खरे Welcome to Magnet Brains रहाँ पे आपको सभी chapters की video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost याने कि Magnet Brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी पी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है Quality Education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का ये हमारा session Resistors in parallel के साथ ठीक है अब आपको पता होगा ये मैंने आपको Series वाले combination में भी बताया था कि हमारे घर में जितने भी आप electrical appliances देखते हैं चाहे वो bulb हो, चाहे वो fan हो, चाहे वो heater हो वो किस की तरह काम करते हैं वो एक काम करते है Resistor की तरह अब अगर मुझे अपने circuit में Resistor को बनाना है तो उसका symbolic representation क्या होता है भई? ये होता है क्या होता है symbolic representation? कुछ इस तरीके से होता है Series में हम क्या करते थे? Series में हम एक Resistor के साथ दूसरा add कर देते थे दूसरे के साथ तीसरा add कर देते थे जितने add करना चाहू continuation में आप Resistors add कर सकते थे है ना? लेकिन जब हम बात करते है parallel की तो parallel में क्या होता है भई? एक Resistor के साथ दूसरा जो Resistor होगा वो कैसे में रहेगा? Parallel इरेंज रहेगा यानि कि आम में सामने रहेगा एक particular distance बना करके रहेगा अब यहाँ पे भी जितना चाहू मैं उतने Resistors add कर सकती हूँ चीक है? जितने चाहू मैं आपे Resistors add कर सकती हूँ तो यह जो combination आपको दिख रहा है जहाँ पे मेरे Resistors कैसे है एक दूसरे से parallel है इसे में क्या कहूँगी? Resistors का parallel combination सीरीज में एक के बाद एक continuation में add करते जाते थे और parallel में क्या करते है? Resistors को आपने सामने add करते जाते है तो वो क्या बन जाता है? parallel combination बस अब इस parallel combination में मैंने क्या करा है? मैंने लगा दी है क्या? एक battery एक battery लगा दी battery लगाने से क्या होगा? बैटरी लगाने से क्या होगा? एक potential difference आ जाएगा और जहाँ potential मिला, वहाँ क्या हो जाएगा? वहाँ हम बोलते हैं कि current flow होगा potential difference आ गया? तो current flow होने लगा current flow होगा जैसे ही resistors के अंदर current गया तो resistors की क्या tendency होती है? current को resist करने की याने की वहाँ पे क्या आ जाएगा? resistance भी आ जाने वाला है जैसे ही हमने resistors को एक बैटरी के across लगा दिया, connect कर दिया बैटरी लगाने से क्या होगा? एक potential difference हैट हो जाएगा potential difference आएगा, वहाँ current flow होने लगेगा current flow जैसे ही होगा resistors के अंदर, तो भई resistors के अंदर क्या tendency होती है? current को करने की, उसको रोकने की, उसके path में रुकावट पैदा करने की कोशिश करते हैं वो ठीक है? याने की वहाँ पे resistance भी exist करेगा इस parallel combination में हमें देखना क्या है? इस parallel combination में हमें potential difference और यह जो हमारा current है इस पे focus करना है मतलब कि जैसे ही आप कुछ resistors को parallely arrange करते हो और उसको एक potential difference के across set करते हो, उस parallel combination को तो उस पूरे circuit में, उस पूरे combination में current और potential difference का क्या होता है? मेरी जिम्मदारी है आपको ये दोनों चीज़े समझाने की आपको clear हो रही है चीज़े कि हमें parallel combination में पढ़ना क्या है parallel combination में हमें ये पढ़ना है कि जैसे हमने parallel combination में arranged resistors को एक potential difference में set कर देते हैं तो उस पूरे circuit में, उस सभी parallel combination में, उस सभी resistors में potential difference और current का होता क्या है? कैसे flow करते है potential difference कैसा flow करता है current ये हमें देखना है ठीक है अब दो चीजे हैं पहली चीज क्या है कि हमारा जो current होता है वो क्या हो जाता है distribute हो जाता है और जो हमारा potential difference है वो कैसा रहता है it remains the same सभी circuit में जब current जाएगा तो current इस case में क्या होने वाला है distribute होने वाला लेकिन जो potential difference है वो क्या रहेगा same ही रहेगा याने कि same voltage का potential सभी resistors में पहुँचने वाला है क्या ये दोनों points series combination के बिल्कुल opposite नहीं है series combination में हमने पढ़ा था कि current distribute नहीं होगा हर एक resistor में जो है एक ही current जाएगा जैसी कि कोई particular circuit है उसमें suppose 20 ampere current flow कर रहा है और उसमें करीबें 20 resistor लगे हुए है 200 resistor में same current flow होगा ऐसा नहीं होगा कि एक resistor के अंदर current गया 20 ampere तो resistor नहीं क्या कर लिया थोड़ा सा current है वो अपने पास रख लिया बाकी का बहा दिया दूसरे end से निकाल दिया तो जो दूसरा वाला resistor है उसका पडोसी resistor उसके पास जो है कम amount का current पहुँचा ऐसा नहीं होगा resistors current का जो flow है उसमें रुकावट जरूर पैदा करने की कोशिश करेंगे लेकिन उसे रोकेंगे नहीं उसे store नहीं करेंगे ठीक है रुकावट पैदा करेंगे लेकिन उसे रोक नहीं पाएंगे उसे store नहीं कर पाएंगे जितना एक पूरे circuit में current flow हो रहा है 20 ampere तो ये 20 ampere current सभी resistors में जाएगा चाहे आपने 2 लगाए हो resistors series में या आपने 20 resistors arrange करें हो series में लेकिन हाँ जो potential है वो क्या हो जाता था distribute होता था एक resistor में कुछ और दूसरे में कुछ और तीसरे में कुछ और लेकिन जब हम बात करते है series parallel combination की तो यहाँ पे current distribute हो जाएगा लेकिन जो हमारा potential है न हर एक resistor में कैसा होगा same ही पहुँचेगा अब सवाल यह आता है कि इस चीज़ को समझे कैसे एक काम करते हैं भूल जाओ अभी तक जो भी मैंने बाते करी भूल जाओ उसे एक काम करते हैं हम क्या बनाते हैं जैसे कि हमने series के में समझा था series combination में हमने क्या किया था एक pipe लिया था और उस pipe के दोनो ends का मैंने नाम रख दिया end A, end B फिर क्या हुआ end A से मैंने क्या किया थोड़ा सा पानी pipe के अंदर डाला क्या होगा automatically यह जो पानी है एक end से अंदर आया है तो दूसरे end से बाहर भी निकल जाएगा कितना निकलेगा same quantity जितना पानी मैंने अंदर भेजा था न उतने का उतना पानी pipe के बाहर चला जाएगा इसमें कोई doubt तो नहीं है आपको ठीक है अब मैंने क्या किया है ये जो मेरा pipe आ रहा था suppose मैंने इसको थोड़ा सा क्या कर दिया है क्या करा मैंने पहले हमारे पास सिर्फ ये जो blue वाला pipe दिख़रा आपको तिर्फ ये था अब मैंने क्या किया pipe को थोड़ा सा लंबा कर दिया लंबा तो किया ही किया साथ में मैंने क्या किया इसकी एक और branch भी मैंने निकाल दी ठीक है अब पानी जो है कहां से आ रहा है पानी suppose यहां से आ रहा है जैसे ही इस point टक पानी पहुँचा अब वो जाके विचारा क्या हो गया confused हो गया क्यों? क्योंकि अभी तक तो सिर्फ बहने के लिए एक ही pipe था लेकिन अब वो क्या देख रहा है कि उसके पास जाने के लिए दो रास्ते हैं एक तो यह blue वाला और एक यह red वाला अब हमारा पानी बिचारा हो गया confused कि अब मैं कहां जाओ अभी तक तो केवाल एक ही pipe था लेकिन अब क्या हुआ? अब तो मुझे दो-दो pipe मिल गए जाने के लिए अब मैं कहां जाओ? ऊपर वाले में जाओ यह नीचे वाले में जाओ? blue वाले में जाओ यह red वाले में जाओ? तो उसने क्या सोचा? कोई बात नहीं हम की जिमें भेद्राव नहीं करेंगे हम क्या करेंगे? थोड़ा सा हम चले जाएंगे red वाले में भी और थोड़ा सा चले जाएंगे हम blue वाले में भी ठीके? current के पास जब पानी के पास एक pipe था तो उसके पास कोई option नहीं था जिस pipe में डाला है उसी pipe में वो flow करेगा लेकिन जब आप current अपने पानी को option दे दोगे कि अब आपके पास जाने के लिए दो दो pipe है, blue वाला भी है, red वाला भी है अब आप कैसे जाओगे? तो current हो जाएक उस confusion को दूर करने के लिए उसने क्या सोचा? कि भई कोई दिक्कत की बार नहीं है, अगर दो pipe दे रहे हैं जाने के लिए, दो रास्ते दे रहे हैं जाने के लिए, तो हम दोनों में चले जाएंगे, थोड़ा सा पानी red वाले pipe से चला जाएगा, और थोड़ा सा पानी blue वाले pipe से चला जाएगा चीक है? अब क्या हुआ? इन दोनों ही pipes को मैंने क्या कर दिया? आगे जाके कर दिया, combine माना पानी जब बहना शुरू कर रहा था तो वो initially दो pipe में divide हो गया था लेकिन जैसे ही इन दोनों ही pipe के बाहर निकलेगा तो क्या होगा? जितना पानी टोटल पानी अंदर गया था दोनों pipe के अंदर उतने का उतना पानी क्या हो जाएगा? बाहर भी आ जाएगा जितना पानी सपोस्पोस्थ मैंने यहाँ पे एक लीटर पानी जो है pipe के अंदर डाला था हो सकता है कि 700 ml जो है उपर वाले pipe में चला गया हो और 300 ml पानी नीचे वाले pipe में चला गया हो लेकिन जैसे ही 700 और 300 ml पानी दोनों ही divided pipe से बाहर निकलेंगे तो क्या होगा same quantity में निकलेंगे यानि कि डाला मैंने कितना था पानी एक लीटर डाला था और बाहर भी कितना निकला एक ही लीटर निकला ऐसे कैसे हुआ क्योंकि यह जो हमने pipes बनाया है ना इनने क्या किया इनने current इनने water को अपने through जाने दिया इन दोनों pipes ने भले ही पानी को थोड़ी दिर के लिए divide जरूर कर दिया था लेकिन ये इननों ने इनको रोका नहीं इन दोनों ही pipes ने पानी को रोका नहीं उसके पास कोई storage tank तो नहीं था कोई tanky तो नहीं थी उनके पास कि जैसी पानी आया उनने उस tanky में भरके रख लिया दोनों pipes थे दोनों क्या थे एक passage थे एक channel की तरह काम कर रहे थे पानी के flow के लिए तो initially पानी जो है एक लिटर गया दो रास्ते उसको मिल गया पानी ने सोचा कि चलो हम दोनों ये रास्ते पर चल देते हैं थोड़ा सा पानी हो सकता उपर चला गया होगा थोड़ा सा पानी नीचे वाले pipe में चला गया होगा लेकिन जैसे ही पानी दोनों pipe के बाहर निकलेगा एक common pipe में जाएगा तो जितना पानी हमने पहले डाला था पाइप के अंदर उतना ही पानी क्या होगा बाहर भी निकलेगा क्यों? क्योंकि इन पाइप्स ने उस पानी को स्टोर करके नहीं रखा अपने तुरू जाने दिया स्टोर करके नहीं रखा अब अगर आपको ये चीज़ समझ में आ गई है न तो पूरी की पूरी ये उठा करके कॉपी कर दो कहां हमारा जो parallel combination है न रेजिस्टर का उसमें कॉपी कर दो कैसे चलो यहाँ पे मैं एक और रेजिस्टर लेती हूँ और ये रहा क्या दूसरा रेजिस्टर जो की इसके combination में है और इसके इन दोनों के across मैंने क्या लगा दी है एक cell लगा दिया है cell लगा दिया मतलब क्या होगा potential difference मैंने set कर दिया potential difference set कर दिया मतलब क्या अब होगा क्या current flow लेकिन क्या हुआ जैसे ही current ने flow करना शुरू किया और इस point पक पहुँचा उसे क्या दिखा उसे जाने के लिए दो-दो रास्ते दिखे ये वाला resistor हो गया resistor 1 ये हो गया resistor 2 जैसे ही current flow होना शुरू हुआ और इस particular point A तक पहुँचा point A पे पहुँचने के बाद current को realize हुआ कि भाई यहाँ पे तो दो-दो रास्ते हैं जाने के लिए resistor 1 में भी हम जा सकते हैं resistor 2 में भी जा सकते हैं जैसा कि pipe के साथ हो रहा था pipe के पास भी आगे जाने की दो रास्ते दे पाणी ने क्या decide कि या पाणी decide कि हम किसी में भेद्भाव नहीं करेंगे हम थोड़ा सा blue वाले pipe में भी चले जाएंगे थोड़ा सा हम red वाले pipe में भी चले जाएंगे तो हमारा current भी क्या करेगा? current भी बिल्कुल पानी की copy करेगा current भी क्या सोचेगा? कि अच्छा ठीक है आगे जाने के लिए हमारे पास दो रास्ते हैं पहरा resistor 1 दूसरा resistor 1 तो एक काम करते हैं थोड़ा सा हम चले जाएंगे कहां? resistor 1 में और थोड़ा सा हम चले जाएंगे कहां? resistor 2 में अब मैंने आपको बोला है कि resistor का काम क्या होता है? current की flow में उसके पास में रुकावट पैदा करना लेकिन उसे रोकना नहीं उसे रोकता नहीं है resistor उसके सिफ रास्ते में रुकावट पैदा करने की कोशिश करता है current की flow को difficult बनाता है complex बनाता है लेकिन उसे कहीं भी store करके नहीं रख सकता क्योंकि हमारे resistor के पास कोई storage tank थोड़ी है कि उसने current को अपने पास store करके रख लिया यह तो possible नहीं है तो क्या हुआ current I1 जो main current जो flow हो रहा था circuit में वो कितना था I था जैसे ही current को दो रास्ते मिल गए जाने के resistor 1 और resistor 2 क्या होगा वो divide हो जाएगा हो सकता है I1 current चला गया resistor 1 में और I2 current चला गया कहा resistor 2 में अब क्या होगा यह दोनों ही current क्या होंगे बाहर भी निकलेंगे resistor के I1, I2 और total I1, I2 कितना होता है I के बराबर यानि जितना current निकला था circuit से उतना ही current भले ही वो दो resistors जो कि parallelly arrange थे उन दोनों में जाने के बाद divide हो गया है लेकिन जैसे ही current वो दोनों current resistor के बाहर निकलेंगे न तो same quantity में निकलेंगे यानि की I में ही निकलेंगे मैंने आपको बताया था कि जो पानी का flow हो रहा है pipe में अगर आपको वो समझ में आ गया है तो ये चीज़ आपके लिए समझना आसान है मुश्किल बिलकुल भी नहीं है ठीक है हमने क्या किया था दो parallel resistors हमने लिए दोनों के across हमने एक cell लगा दिया cell लगाया मतलब कि potential difference set हो गया potential difference set हुआ मतलब क्या current flow होना शुरू कर देगा current जैसे ही एक point पे पहुँचा उसे क्या realize हुआ 2 में गया है दोनों में चले गया ठीक है तो यहाँ पे जो मेरा I current था वो divide हो गया किसमे I1 और I2 में I1 current कहां गया resistor 1 में I2 कहां गया resistor I1 कहां गया resistor 1 में और I2 गया resistor 2 में जैसे ही यह दोनों current point B से बाहर निकलेंगे तो same amount जितना amount पहले गया था resistor के अंदर उतने ही amount में क्या हो जाएंगे बाहर भी निकलाएंगा यानि कि I amount में ही बाहर निकलेंगे I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी तो हमें parallel combination में दो चीज़े समझनी थी मैंना आको बताया था कि parallel ही जब resistors arrange होते हैं किसी circuit में तो current क्या हो जाता है distribute हो जाता है लेकिन जो potential है वो कैसा रहता है सेम रहता है तो current किस तरह से distribute हो रहा है यह आपको समझ में आ गया अब एक काम करते हैं अब हम समझ लेते हैं क्या potential potential difference कैसे समझेंगे फिर से हम क्या बनाएंगे दो resistors दे लेंगे combination में और उनके across हम में क्या लगा दी एक battery लगा दी ठीक है battery लगा दी याने कि क्या हो गया potential difference रहे हो गया और current भी बहने लगा अब मैंने आपको क्या बोला current का तो हम देख चुके हैं कि current distribute होता है लेकिन potential difference क्या हो रहा है same ही रहता है याने कि same जितने भी resistors आप लगा लो parallelly उन दोनों में क्या होने वाला है उन सभी resistors में क्या होने वाला है जो potential है ना वो same पहुँचने वाला है अब कैसे से पता करेंगे जैसे कि हमने series वाले में पता किया था हम क्या करेंगे ले लेंगे क्या एक voltmeter voltmeter क्या होता है by voltmeter potential difference measure करता है ठीक है अच्छा अब मैं इन दोनों points को नाम भी दे देती हूँ तो मेरे दोनों resistor है न ये आपस में point A और point B पे क्या है connected है point A और point B पे मेरे दोनों resistors कैसे है connected है parallelly arranged है और point A और B पे क्या है connected है अब मुझे क्या करना है ये रहा resistor 1 ये रहा resistor 2 मुझे resistor 1 के across कितना potential पहुँच रहा है वो मुझे पता करना है तो मैं क्या करूंगी भाई यहाँ पे एक voltmeter set कर दूंगी है ना जैसा कि हमने series combination में किया था अगर आपको किसी resistor के across potential difference निकालना है तो आप क्या करते हो एक voltmeter set कर देते हो ये जो मेरा पास resistor 1 था इसके across मुझे potential difference find out करना था तो मैंने क्या किया मैंने इसके across एक voltmeter set कर दिया easy ठीक है अब क्या होगा अब potential difference measure करेगा मेरा voltmeter एक बार बताओ यहाँ पे लिखा है मैंने point A और यहाँ पे लिखा है point B point A और point B के बीच में आप potential difference कैसे निकालते थे suppose point A पे potential कितना है 10 और point B पे कितना है 5 volt तो आप दोनों ही points के बीच में potential difference कैसे निकालते थे VA minus VB कर देते थे 10 minus 5 is equal to 5 volt है ना यह करते थे आप सेम चीज़ आपको यहाँ भी apply करनी है जो मेरा voltmeter लगाया है मैंने resistor 1 के across यह क्या करेगा resistor 1 में जितना potential difference आ रहा है उसको measure करेगा कैसे करेगा तो भई potential difference sorry potential at point A minus potential at point B क्यों क्योंकि यह जो मेरा resistor है ना इसके दो points है यह रहा point A और यह रहा क्या point B भई आप दो points के across potential difference कैसे निकालते थे तो potential at point A potential at point B मैंने क्या किया है resistor 1 के across मुझे potential difference निकालना है इसके लिए मैंने voltmeter set कर दिया यह voltmeter potential difference कैसे निकालेगा resistor का जो एक point है जो first resistor है मेरे पास उसके दो points है एक रहा point A एक रहा point B तो potential at point A minus potential at point B ठीक है potential at point A potential at point B यह क्या आ गया यह हम बात करते हैं जो मेरा पहला वड़ा resistor है उसके across potential difference कितना है वो आया अब क्या करा मैंने एक और voltmeter लगाया मैंने ठीक है एक और voltmeter लगाया मैंने resistor 2 के across क्योंकि अब मुझे क्या पता करना है कि resistor 2 में कितना potential जा रहा है तो मैंने क्या क्या resistor 2 के across एक और voltmeter लगा दिया जो second वाला resistor था उसके भी कौन से points थे उसके भी point A और B ही तो थे है ना मैंना आको पहली पता है कि जो दोनों resistor है हमारे पास resistor 1 और resistor 2 ये दोनों कैसे हैं parallelly arranged है लेकिन दोनों आपस में connected है दो points पे A point पे और B point पे अगर मुझे second resistor के across potential difference निकालना है तो मैं अपमे resistor को कहां set करूँगी इसके parallelly मैंने arrange कर दिया अब potential difference कैसे calculate करेगा voltmeter तो देखो ज़रा potential at point A minus potential at point B ये क्या हो जाएगा potential difference across second resistor लेकिन क्या ये value देखी देखी नहीं लगरी बिल्कुल लगरी है हमने जब potential difference निकाला था across first resistor वो भी इतना ही आया था VA minus VB आया था और जो हमारा second बड़ा resistor के across हमने potential difference निकाला है वो भी कितना आया है VA minus VB निकाला है इसका क्या मतलब हुआ जितना potential difference resistor 1 में होगा उतना ही potential difference resistor 2 में भी होगा याने कि हमारा जो potential difference है parallel combination में resistors के वो distribute हुआ ही नहीं series combination में हो रहा था है ना series combination में हो रहा था जैसे कि आपने एक resistor ये लगाया दूसरा ये लगाया ठीक है पहले वाले resistor का point क्या क्या है point A point B दूसरे वाले का क्या है point B point C तो पहले वाले resistor के across आपको potential निकालना है तो आप क्या करोगे इसके across voltmeter set कर दोगे दूसरे वाले के across निकालना है तो यहाँ भी आप क्या कर दोगे एक voltmeter set कर दोगे अब वोल्ट मीटर कैसे निकालेगा potential difference across first resistor तो वो हो जाएगा VA-VB और दूसरे वाले क्या across कैसे निकालेगा VB-VC दोनों के points कैसे थे अलग-अलग थे इस लिए potential difference भी क्या निकला दोनों का अलग-अलग निकला लेकिन यहां क्या हो रहा है यहां तो भाई हमारे resistors जो है same point पे connected है parallelly arranged और same point पे connected है तो आप कहीं भी voltmeter लगा लो किसी भी resistor के across लगा लो कितना निकलेगा potential difference same ही निकल रहा है across each and every resistor parallelly arranged resistor समझ में आरीए आपको यह बात और एक और मज़े की चीज़ यह जो हमारी battery है न यह भी तो A और B point से ही arranged है जो हमारा first resistor था उसके points कौन-कौन से थे A और B जो हमारा second वार resistor था उसके points कौन-कौन से थे point A और point B और यह जो हमारी battery है यह battery भी तो point A और point B पर ही arranged है अगर मैं overall potential निकाल करके देखू पुरे circuit का ठीक है तो क्या निकलेगा V A minus V B ही निकलेगा याने कि overall circuit में जतना potential difference आया है same potential difference हर एक parallelly arranged resistor में पहुँचेगा potential difference distribute नहीं होने वाला I hope यह बाते आपको समझ में आ रही होंगी ठीक है तो इस case में हमने क्या देख लिया parallel जो combination होता resistors का उसमें मुझे आपको दो चीज़े बतानी थी एक तो current का क्या होता है और दूसरा potential difference का क्या होता है series में हमने क्या देखा था कि current सेम रहेगा लेकिन potential difference क्या हो जाता है आगे जाकर के distribute हो जाता है हर एक resistor में अलग-अलग potential पहुँचता है लेकिन parallel में हम ने क्या देखा कि जैसे पानी के पास पानी के पास दो रास्ते हो गए थे जाने के लिए और उन दो रो रास्तों पे पानी गया था किसी में भेदभाव नहीं किया था कि पहले वाले पाइप से चला गया दूसरे से नहीं गया उसी के तरह जो हमारा current है उसके पास भी क्या हो जाते हैं दो रास्ते हो जाते हैं जाने के लिए ठीक है दो क्या कितने भी रास्ते हो सकते हैं बहुत सारे रास्ते हो जाते हैं तो वो किसी में भेभाव नहीं करता है जितने रास्ते दिख रहे हैं उन सभी रास्तों पे चला जाता है थोड़ा थोड़ा करके यानि कि डिवाइड हो जाता है और जो potential difference है उसका क्या होता है वो सभी resistors में कैसा रहता है same रहता है series और parallel में क्या होता है दोनों ही चीज़े opposite हो जाती है ये चीज़ आपको अगर समझ में आ गई हो तो अब हम बढ़ते हैं आगे ठीक है आगे क्या है भी total current जो हमारा circuit में flow हो रहा था वो कितना था आई था जो कि किसके बराबर है देखो अब मेरे पास जो एक diagram है यहाँ पे आपको तीन resistors देख रहे हैं R3 ठीक है और इनके across जो है एक volt meter भी लगा हुआ है तो हमने क्या किया जितना भी total current flow होने वाला है ठीक है यह हमारा circuit है इस circuit में I current flow हो रहा है यह हमारा circuit है और इसमें I current flow हो रहा है यह I current जो है थोड़ा-थोड़ा distribute होते हुए तीनों ही तीनों ही जो हमारे resistors है उसमें जाएगा कैसे जाएगा suppose जो one first वाला resistor है उसमें चला गया I1 second वाले में चला गया I2 और तीसरे वाले में चला गया कितना I3 लेकिन जैसे ही resistor के बाहर आएगे न तीनों current कितने current आएगे same amount of current बाहर आएगा उतना ही वापस भी आने वाला है I गया था I1, I2, I3 में डिवाइड हो गया और I ही जैसे उस combination से बाहर आया तो I current ही वापस आया ठीक है तो total current circuit में कितना हो जाएगा I1 प्लस I2 प्लस I3 अब क्या करेंगे simple हम इसमें क्या लगा देंगे ohms law लगा देंगे ohms law क्या होता है भाई V is equals to I into R I की जगा हम क्या लग सकते है V R लग सकते है तो I1 की जगा हमने क्या लग दिया V यानि कि first resistor के across कितना current जा रहा है potential difference divided by उसका resistance कितना होगा R1 होगा I2 की जगा आप क्या लग सकते हो V upon R2 और I3 की जगा आप क्या लग सकते हो V upon R3 यानि कि जो भी resistor की आप बात कर रहे हो उसके across current कितना flow हो रहा है तो उसके across potential difference divided by उस particular resistor का resistance ठीक है तो I1 कितना हो जाएगा V R1 I2 कितना हो जाएगा V R2 और I3 कितना हो जाएगा V R3 अब क्या करेंगे इन सब को हम arrange कर देंगे यह जो हमारी equation थी न I is equals to I1 plus I2 plus I3 इस वाली में क्या होगा V जो है cancel out हो जाएगा क्यों? क्योंकि common है यह जो main total current आ रहा था इसमें भी हम क्या लगा देंगे OMS लगा देंगे कितना हो जाएगा V is equals to I into R यानि कि total circuit में current कितना भेरा है total potential difference divided by total resistance जितने भी हमारे पास resistor लगे हुए है उन सब का क्या कर देंगे हम combine resistance ले लेंगे तो I की जगा भी हम क्या लिख देंगे V R लिख देंगे तो इस V से यह सारे V क्या हो जाएगे cancel out हो जाएगे बचेगा क्या 1 upon R is equals to 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3 किके total resistance circuit में कितना होगा जितने भी आपने parallelly connect करे हैं resistor उन सभी के resistance का आपको क्या लेना पड़ेगा अब reciprocal कर लेना पड़ेगा 1 upon करना पड़ेगा तब जाकर के आपके पास क्या आजाएगा total जो resistance होगा पूरे circuit में वो आएगा और ये derivation आता है आपके examination में board examination में इसलिए हमारे लिए बहुत जरूरी है और इसलिए हमने इसको solve भी किया है series में अलग होता था total जो resistance होता था पूरे circuit का वो किसके बराबर होता था individual resistance जो resistance प्रोवाइड करते थे उनका हम sum कर देते थे मिला देते थे लेकिन इस case में क्या हो रहा है इस case में अगर आपको total resistance निकालना है न सरकेट का तो आपको individual resistance जो भी resistance ओफर कर रहे हैं उनका reciprocal का sum करना पड़ेगा add तो आप अभी भी करोगे लेकिन reciprocal में ले करके करोगे ठीक है अब इसका ले लो फटाफट से screenshot क्योंकि एक भई examination में आता है आपके ये V से V cancel out कर देना ठीक है ये V से V cancel out कर देना अब इसका ले लो screenshot So on the count of 5 4 3 2 and 1 I hope आप सभी ने इसका screenshot ले लिया होगा नहीं लिये तो कोई बात नहीं भाई वीडियो को pause करके ले लेना अब आपको सारी चीज़े I hope clear हो गरी हो कि किस तरह से parallel combination में जो current है वो distribute होगा potential same रहेगा और हम resistance कैसे निकाल सकते हैं पूरे circuit का सभी individual resistors के resistance को आप add करोगे लेकिन कैसे add करोगे उनके reciprocal को add करोगे ठीक है अभी parallel combination के बारे में बाते पूरी हुई नहीं है हम next session में parallel combination को complete करने की कोशिश करेंगे हम numerical भी इसके उपर solve करेंगे आपको पता होना चाहिए किस तरह की सवाल बनते हैं parallel combination पे तो आज के इस session के लिए इतना ही हम बात करेंगे हमारे next session में और तब तक आप करेंगे हमारी जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर लेना जहाँ पे आपको सभी chapters की video lectures मिलने वाले हैं playlist में साथ ही साथ सभी topics के वहाँ पे आपको होंगे notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching hello everyone आज के इस session में हम बात करने वाले हैं हमारे topic resistors in parallel के उपर कुछ और बाते previous lectures में हमने बात करी थी resistors in parallel की देखा था कि किस तरह से जब different resistors किसी circuit में parallelly arrange होते हैं तो उनके through pass होने वाला जो current है वो हो जाता है distribute लेकिन जो potential difference है across each and every resistor वो कैसा रहता है same ही रहता है तो इनी कुछ बातों को continue करते हुए आज हम इस session में इस lecture में हम बात करेंगे applications की कि भाई जो resistors हम पढ़ रहे हैं parallel combination में के ऊपर आपको पता होना चाहिए कि किस तरह के सवाल आते हैं इस topics related आपके examination में तो आज के इस session का आज के इस lecture का मैंने target set कर दिया है कि हमें resistors in parallel combination को करना है complete तो भाई जब target set है तो देरी किस बात की तो चली start करते हैं आज का यह हमारा session तो देखो प्रेविस session में हमने क्या पढ़ा था कि current distribute होगा जैसे कि हमने different resistors लगाए हुए है यह एक circuit है जहाँ पे आपको m meter दिख रहा है जहाँ पे आपको volt meter दिख रहा है जहाँ पे एक battery लगाई हुई है जहाँ पे एक plug की लगाई हुई है और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि 3 resistor, resistor 1, resistor 2 and resistor 3 कैसे है एक दूसरे के parallelly arranged है है ना और तीनो ही resistors X और Y point पे तीनो ही resistors X and Y point पे कैसे है attached है जुड़े हुए है वैसे parallelly arranged है लेकिन X और Y point पे क्या है तीनो की तीनो आपस में जुड़े हुए है ठीक है अब आप voltmeter लगा लो कहीं भी लगा लो first resistor के across लगा लो second के across लगा लो third के across लगा लो हर एक resistor के across जब आप voltmeter लगाओगे तो potential difference कितना निकलेगा potential difference is equal to potential at point X minus potential at point Y चाहे आप first resistor के across लगा लो potential difference कितना निकलेगा potential at X minus potential at Y चाहे आप second resistor के across निकालो potential difference तो भी वो कितना निकलेगा potential at x minus potential at y ठीक है third resistor के across भी कितना निकलेगा potential at x minus potential at y क्यों? क्योंकि तीनों ही resistor के जो points है वो कैसे है same है तीनों ही resistor के points कौन कौन से है x है and y है in fact जो हमारी battery लगी हुई है यह जो हमारी battery है यह भी x और y point पे कैसी है connected है तो इससे हमें क्या समझ में आया था इससे हमें समझ में आया था कि जो potential difference है across each and every resistor वो कैसा रहेगा same होगा लेकिन हाँ current distribute हो जाएगा क्यों? आपने यहाँ पे क्या करा है battery लगा के रखी है बैटरी लगा यहने की potential difference क्या हो गया set हो गया जैसी potential difference आएगा current जो है flow होने लगेगा अब current जैसे ही point x तक पहुँचा वो हो गया confused क्यों? क्योंकि उसे तो अब तीन रास्ते दिख रहे हैं जाने के लिए पहले वाले resistor के रास्ते पे जाए यह दूसरे वाले के रास्ते पे जाए यह तीसरे वाले के रास्ते पे जाए current हो गया confused लेकिन वो क्या करेगा? वो biased नहीं है ठीके? वो भेदभाव नहीं करेगा कि मैं तो सिरफ first resistor के पाथ में जाऊंगा यह third वाले के पास ही जाऊंगा यह second वाले के पास ही जाऊंगा उसने क्या decide किया? कि मैं थोड़ा-थोड़ा सभी के पास चला जाता हूँ तो थोड़ा सा current चला गया कहाँ 1 के पास, resistor 2 के पास और resistor 3 के पास ठीके? तो जो मारा I current था वो किस में divide हो गया? I1 में हो गया, I2 में हो गया और I3 में हो गया माना के current अभी divide हो गया है लेकिन क्या होगा? जैसे ही यह तीनों ही current I1, I2, I3 हमारे parallel combination से बहार निकलेंगे point Y से क्या होगा? फिर से combine हो जाएंगे यानि कि I1, I2, I3 अभी सिर्फ जब parallel combination के अंदर गुसे थे, तब डिवाइड होए थे लेकिन जैसे इस combination के बाहर निकलेंगे, current कितना बाहर आएगा? current बाहर आएगा, आई जितना गया था parallel combination के अंदर, उतना ही current बाहर आ गया, है ना? जितना current combination के अंदर गया था, उतना ही current कॉंबिनेशन के बाहर भी आया याने कि हमारे जो रेजिस्टर्स हैं उन्हें अपने अंदर करेंट को स्टोर नहीं किया उन्होंने करेंट के रासे में रुकावट जूरूर पैदा करने की कोशिश करी थी लेकिन उन्हें रोका नहीं जितना था उतना ही बाहर निकला तो हम सकते हैं कि potential difference क्या रहेगा भई सब resistor के अगरो सेम रहेगा लेकिन current हमारा क्या हो जाएगा distribute हो जाएगा ठीक है और यह जो आपके पास term आया था यह जो आपके पास relation आया था कि total current किसके पराबूर हो जाएगा i1, i2, i3 इसमें आपने क्या लगा दिया? आपने लगा दिया था Ohm's Law Ohm's Law क्या होता है? Ohm's Law को formula क्या होता है? V is equal to I into R अगर आपको I calculate करना है तो आप क्या लगा देते हो? V divided by R कर देते हो है ना? तो आप क्या करोगे? यह जितने भी आपको current दिख रहे ना चाहे यहाँ पर I क्या है? I है total current जो की हमारे circuit में बह रहा है तो यह total current किसके बराबर हो जाएगा? total potential difference हमारे पूरे circuit में divided by total resistance हमारे पूरे circuit में total current किसके बराबर हो जाएगा? total current बराबर हो जाएगा total potential difference हमारे circuit में divided by total resistance हमारे पूरे circuit में फिर इसके बार में I1 किसके बराबर हो जाएगा? I1 बराबर हो जाएगा V upon R1 के भई I1 है क्या? I1 वो current है जो कि resistor 1 में गया है तो I1 किसके बराबर हो जाएगा? पोटेंशल डिफरेंज अक्रोस रिजिस्टर 1 डिवाइड बाइ हमारे first resistor का resistance ठीक है? I1 किसके बराबर हो जाएगा? potential difference across the first resistor divided by पहले वाले resistor का resistance इसी की तरह से जो हमारा I2 है वो किसके बराबर हो जाएगा? V upon R2 के बराबर हो जाएगा V क्या है? potential difference across the second resistor divided by R2 क्या है? resistance of the second resistor similarly I3 क्या हो जाएगा? I3 हो जाएगा V upon R3 V क्या है? potential difference across the third resistor divided by R3 क्या है? resistance of the third resistor यहाँ पे मैंने V1, V2, V3 क्यों नहीं लिया है? आप देख सकते हो कि मैंने current को I1, I2, I3 लिया है resistance को मैंने R1, R2, R3 लिया है लेकिन potential difference को तो मैंने V, V, V ही लेके रखा हुआ है वो change हुआ ही नहीं वो इसलिए क्योंकि अभी-भी हमने पढ़ा है कि potential difference क्या रहता है? potential difference across each and every resistor क्या रहता है? same ही रहता है ठीक है? हर एक resistor के across potential difference क्या रहेगा? same रहेगा तो V, V, V इसलिए लिया है V1, V2 या V3 नहीं लिया है मैंने ठीक है? फिर आपको इस तरह की एक equation मिल जाएगी जैसे ही आपने इस वाले relation में ohms roll लगाया है तो आपको ये equation मिल जाएगी अब आप क्या करोगे? इन सभी V को क्या लेलोगे? ब्रैकेट के बाहर लेलोगे क्यों? क्योंकि ये common है ना potential difference तो common है तो आपने इसे लेले अब रैकेट के बाहर ये वाला V cancel out हो गया LHS में रखे हुए V से निकला क्या? 1 upon R is equals to 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3 ये क्या है? ये है total resistance in the circuit जो कि किसके बराबर है? एड किया है लेकिन ऐसे वैसे नहीं आपने reciprocal उनको बना करके उनका reciprocal एड किया है individual resistance जो आपने लगाये थे पैरलली किसी circuit में उन सभी के resistance का reciprocal आपने लिया उन reciprocal को आपने एड कर दिया एड करने के बाद आपको क्या मिला? 1 upon R, ये 1 upon क्या है? ये total resistance है जो आपके circuit में flow हो रहा है जो आपके circuit में exist करता है या कर रहा है ये चीज़ आपको clear हुई और ये जो 1 upon R आया है ना इसे हम पद़े क्या कहते हैं? इसे हम कहते है minimum effective resistance अगर आपको ध्यान होगा जह हमने series में बात करी थी series में क्या निकल के आया था? जितने भी resistors आपने लगाए हैं उन सभी के resistance को जब आप add कर देते थे तो जो आपके पास sum आता था वो क्या होता था? वो maximum effective resistance होता था लेकिन जब हम parallel combination में individual resistors के resistance को उनके reciprocal में add करते हैं तो हमारे पास minimum effective resistance आता है ठीके? क्या आता है हमारे पास minimum effective resistance आता है ऐसा क्यों? चलो देखते हैं इसे हम minimum क्यों बोल रहे हैं? और series में हम maximum ले रहे थे maximum इसलिए क्योंकि इसको एक्जांपल से समझते हैं ठीके? चलो मैं इसको रप कर देती हूँ example से समझते हैं हम हमारे पास क्या है? हमारे पास तीन resistor है ठीके? पहले हमने इन सभी resistor को add किया किसमे? सीरीज में हरे एक का resistance यहाँ पे हम कितना निकाल देते हैं? दो, दो, दो याने कि मेरे पास तीन resistor है तीनों को सबसे पहले मैंने series में connect किया है ठीके? और सीरीज में connect कर दिया मैंने इसके बाद में चलो 3 नहीं हम 2 यह लेते हैं ठीक है कितना लिया हमने हमने लिया है 2 यह रहा पहला resistor यह रहा दूसरा resistor पहले वारे resistor का भी resistance कितना है 2 और इसका भी कितना है 2 ohms अब यह सीरीज में है सीरीज में हम हमारे total circuit का resistance कैसे निकालते थे individual resistor के resistance को आप क्या कर देते थे add कर देते थे याने कि 2 plus 2 कितना हो गया 4 ohms यह क्या है आपका maximum effective resistance आया याने कि अगर आप इस total resistance को देखोगे तो यह कैसा है individual resistance से बढ़ा है है ना यह बढ़ा है हर एक resistor कितना resistance दे रहा था 2 और 2 लेकिन जब मैंने इनको add कर दिया तो कितना आया 4 आया याने कि मेरे circuit में total resistance कितना होगा 4 होगा जो कि किस से जादा होगा individual resistor के resistances से अब क्या करती हूँ मैं पहले तो मैंने इन दोनों ही resistor को series में लिया था और अभी अभी हम में देखा कि हम parallel combination में resistance कैसे निकाल देते total circuit का इन दोनों ही resistor के resistance का reciprocal में add करूंगी याने कि 1 by 2 plus 1 by 2 यह कितना हो जाएगा 2 by 2 is equals to 1 ohms यहाँ पे total resistance कितना आ रहा है 1 आ रहा है जो कि कम है किस से कम है जो individual resistor offer कर रहे थे resistance उससे कम है हर एक resistor offer कर रहा था 2 ohms, 2 ohms लेकिन जब हमने इनके reciprocal को add किया जब हमने circuit में total resistance निकालने की कोशिश करी तो देखो half I है value केवल 1 ohm थी resistance हमारे पूरे circuit में रहेगा कब जब 2 resistors हमारे पास parallel arranged होंगे किसी circuit में इसलिए इस resistance को हम क्या कहते है इसे हम कहते है minimum effective resistance series में हम इसे maximum ले रहे थे और parallel में इसे हम minimum ले रहे थे क्यों? क्योंकि चलो ठीक है अगर आप इसको maximum नहीं ले रहे हो तो एक काम करो यह जो मेरा circuit है जहाँ पर मेरे पास 2 resistor है दो-दो ohms के इसमें आप maximum resistance निकाल के बताओ मुझे इस circuit में आप मुझे maximum resistance निकाल के बताओ कैसे निकालोगे आप? आप 2 प्लस 2 ही तो करोगे ना? है ना? 2 प्लस 2 ही तो करोगे तो आपके पास maximum resistance चार ohms ही आने वाला है और दूसरे वाले केस में आप मुझे minimum resistance निकाल के बताओ तो minimum कैसे निकालोगे? reciprocal को एड़ करके निकालोगे तो देखो minimum आगया हमारा कितना 1? तो series के case में जब आप individual resistors के resistance को एड़ करते हो तो आपके पास maximum effective resistance आता है और parallel combination में जब आप क्या करोगे? individual resistors के resistance को reciprocal में एड़ करोगे उन सभी resistance के reciprocal को एड़ करोगे तो आपके पास minimum effective resistance आएगा यानि कि इससे कम resistance आपके circuit में नहीं आएगा और नहीं series के case में इससे ज़ादा resistance आपके circuit में आ सकता है इन ही दोनों resistors के साथ obviously बात है अगर आप number of resistor बढ़ा दोगे तो resistance बढ़ जाएगा लेकिन अगर आपके circuit में सिर्फ दो ही resistor है तो चार ohm से ज़ादा resistance नहीं आ सकता है इस case में एक ohm से कम resistance नहीं आ सकता है इसलिए से हम minimum बोल रहे हैं और इसे maximum बोल रहे हैं I hope यह चीज़े आपको समझ में आ गई होगी ठीक है अब हम बात करते हैं हमारे next slide में हाँ यह कुछ important points regarding parallel combination of resistors क्या है the current from the source is greater than the current through either resistor देखो हमने क्या बोला है कि parallel combination में current क्या हो जाता है distribute हो जाता है ठीक है suppose यहां से चला कितना 5 ampere current चला लेकिन जैसी उसे दिख गए क्या 2 resistor हो सकता है कि पहले वाले resistor के पास चलागा कितना 2 ampere दूसरे वाले के पास चलागा कितना 3 ampere तो आप देख रहे हो जो total current आ रहा था circuit में उससे कम current दोनों ही resistor के पास गया है और विससे बात है जब चीजे डिवाइड होती है तो कमी हो जाता है मेरे पास है 5 chocolate और मैंने किसी को जो 5 chocolates थी उसको मैंने कैसे divide किया एक को मैंने दे दी 4 chocolate और दूसरे को दे दी मैंने 1 chocolate तो यहाँ पर जब division हुआ है chocolates का तो कम हुआ है ना मेरे पास 5 थी लेकिन सामने वाले को तो 5 नहीं मिली है उसको 4 मिल गई लेकिन total 500 नहीं मिली कमी मिली है दूसरे वाले को एक ही मिली सिरफ मुझसे तो कमी मिली हो रहा है 5 ampere हो रहा है लेकिन जैसे ही आपने रेजिस्टर लगा दिये parallel में current क्या हो जाएगा distribute हो जाएगा जब तीसे distribute होती है तो उनका amount क्या हो जाता है काम हो जाता है तो यहां पर भी देखो individual resistor के पास जो current पहुंच रहा है वो कैसा है total current से कम है ठीक है the first point हम से यही बोलता है the current from the source is greater than the current through either resistor the potential difference across each resistor is same वो तो same ही रहेगा the reciprocal of equivalent resistance is equal to the sum of the reciprocal of individual resistance यह जो equivalent resistance की बात कर रहे है उसका reciprocal किसके बराबर होगा is equal to the sum of the reciprocal of individual resistances ठीक है the equivalent resistance is less than the resistance of either resistor जो हम equivalent resistance निकालते हैं जो हम total resistance निकालते हैं वो कैसा होता है कम होता है उस resistance के जो की individual resistor offer कर रहे हैं अभी देखा था ना दोनों resistor दो-दो resistance offer कर रहे थे दो हमारे पास resistor थे हर एक resistor दो ohms resistance offer कर रहा था लेकिन जब हमने इनका effective resistance निकाला equivalent resistance निकाला तो कितना पाया? सिरफ एक ohm ही पाया ठीक है? और इसलिए इसे हम क्या कहते हैं? minimum effective resistance कहते हैं I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी अब बारी आती है इनके applications की कि भई parallel combination of resistors हमें देखने को कहां मिलता है? हमारे घरों में हमारे घरों में जो bulb, tube light पंके वगएरा जो लगे होता है ना वो सब कैसे होते हैं? parallel combination में ही लगे होते हैं ऐसा क्यूं? क्यूं हम पंको को या tube lights को या पंको को tube light को हम series में नहीं लगा सकते हैं? लगा तो बिलकुल सकते हैं लेकिन दिक्कत हो जाएगी क्यों क्योंकि भाई फैन अलग चीज है ट्यूब लाइट अलग चीज है बल्ब अलग चीज है तीनों ही इलेक्ट्रिकल अप्लाइंस को अलग अलग करेंट चाहिए होता है चलने के लिए गवर्मेंट हमको हमारे घरों तक 220 वोल्ट का व सभी इलेक्ट्रिकल अप्लाइंस को एक पर्टिकुलर करेंट चाहिए होता है चलने के लिए अब अगर आपने क्या कर रखा है अगर आपने सभी को जैसे की फैन है आपकी पास फैन को आपने अरेंज कर रखा है सीरीज में किसके साथ ट्यूब लाइट के साथ टीक है इसक क्या होगा सीरीज में हैं ट्रमे झा further means जाता है कि घेलेक्टरिकल एप्लाइंस इसको एक अपना अपना कर्न चाहिए होता है चलने के लिए लेकिन अगर आपने सबीयांस इसको सीरीज में रख दिया fan के लिए भी अलग current चाहिए था, tube light के लिए भी अलग चाहिए था, AC के लिए भी अलग चाहिए था, तो ये वाला combination तो successful हो ही नहीं सकता, इसलिए हमें क्या चाहिए, एक ऐसा combination चाहिए, जहां पे हमें अलग-अलग electrical appliance में अलग-अलग current supply मिले, ऐसा नहीं कि सब में same current flow हो रहा है, अलग-अलग current supply हमें चाहिए है, और वो कौन से combination में मिलेगी, वो हमें parallel combination में मिलती है, एक और drop back होता है series combination का, कि अगर एक bulb भी खराब हो जाए, तो उससे attached जितने भी बलबे ना, वो सब खराब हो जाते हैं, दिवाली lights जो होती है, उसमें आप में देखा होगा कि जब आप दिवाली पे लेकर आए हो, एक दिवाली तो बढ़िया जलेगी वो, दूसरी दिवाली पे जैसे आप उसको बाहर निकालोगे न, तो अगर एक bulb भी फ्यूज होगा, तो पूरी सीरीज जो है न, चली जाएगी, अगर parallel combination, सपोज हमने जो है न, different electrical appliances हमारे घर में, उनको हमने सीरीज में arrange कर भी दिया, क्या होगा, अगर fan खराब होगा, तो AC भी खराब होगा, तो tubelet भी खराब, tubelet खराब तो फिर बल भी खराब, यानि कि जितने भी आपने electrical appliance लगा हैं सीरीज में, सब हो जाएंगे कैसे खराब, तो ये एक major drawback है series combination का, जिसकी वजह से हम अपने घर के electronic appliances को series में connect नहीं करते हैं, उनको हम parallelly connect करते हैं, parallel combination of resistance is highly useful in circuits used in daily life, as the circuits used have components of different resistances requiring different amounts of current, अलग-अलग electrical appliance को अलग-अलग current क्यों चाहिए हैं, क्योंकि सब की अपने अपने resistance होते हैं, ठीक है, this type of combination in a circuit divides the current among the components, obviously बात है, parallel combination क्या करता है, अलग-अलग components में, अलग-अलग current प्रोवाइड करता है, so that they can have necessary amount of current to operate properly, this is the reason of connecting electrical appliances in parallel combination in the household circuit, is that clear, so applications भी हमने देख लिये है, parallel combination के, अब एक है क्या, numerical, numerical भी देख लो, ये रहा वो, numerical, 240 ohms resistors and a 20 ohms resistor are all connected in parallel, याने कि total हमारे पास resistors कितने हैं, तीन है, पहले का resistance कितना है भाई, 40 ohms का, दूसरे के पास कितना है, उसके पास भी 40 ohms का है, तीसरे के पास कितना है, 20 ohms का है, और तीनों ही resistors को हमने parallelly arrange कर दिया, किस के साथ, तो भाई, 12 volt के एक power supply के साथ, याने कि potential difference कितना आ गया, 12 volt का आ गया, ठीक, फिर हम से पूछा क्या गया है, calculate their effective resistance, याने कि पूरे circuit में का जो effective resistance है, वो हमें निकालना है, इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, are effective resistance, ठीक है, and the current through each resistor, हर एक resistor के across current कितना supply हो रहा है, वो भी निकालना है, दो चीज़ें हो गई, एक तो effective resistance, दूसरा current, तीसरी चीज़ क्या है, what is the current flowing through the power supply, याने कि पूरा जो हमारा circuit है, उसमें total current कितना बह रहा है, वो भी हमें निकालना है, तो देखो, सबसे पहले जो चीज़ हम से पूछी गई है, आर effective, याने कि जो total हमारा circuit है, उसमें total resistance कितना है, वो हमें पता है, कैसे निकाल सकते हैं हम, individual resistors, जितना भी resistance offer कर रहे हैं, उन resistance को आप मेलो क्या, reciprocal और इन reciprocal को कर दो, आप add, तो जब आप reciprocal को add करोगे, तो आपके पास क्या आजाएगा, आपके पास आजाएगा, आर effective, कैसे लोगे आप, सबसे पहले आपके पास क्या है, पहरा resistor कितने resistance का है, 40 का, दूसरा भी 40 का है, तीसरा 20 का है, तो आप क्या करोगे, 1 upon 40, plus 1 upon 40, plus 1 upon 20, सीरीज में हम 40, 40, 20 कर सकते थे, लेकिन ये तो parallel combination है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इन resistance का reciprocal लेना पड़ेगा, reciprocal मतलब की, 1 upon कर देना, reciprocal आ गया, अब add कर दो, तो 1 upon 40, plus 1 upon 40, plus 1 upon 20, अब common factor ले लो, common factor कितना आजाएगा, मेरे इसाब से तो इसका आएगा कितना 40 ही आएगा, 40 में क्या multiply कर दे कि 40 आजाए, 1, again 40 में क्या multiply कर दे कि 40 आजाए, 1, 20 में ऐसा क्या multiply कर दे कि 40 आजाए, 2, ठीक है, ये हो गया कितना 2, तो ये कितना हो जाएगा, 4 upon 40, ये 4 से 40 चला गया, कितना आया यह आया अपना 1 upon 10 यानि कि अपना 1 upon R effective कितना आया है 1 upon 10 आया है रेसिप्रोकल ले लो इसका तो R effective कितना आ जाएगा 10 ohms आ जाएगा तो पहली जो चीज पूची गई थी हमसे सवाल में वो तो हमने calculate कर ली क्या पूचा गया था कि हमारे circuit में effective resistance कितना है यानि कि total resistance कितना है हमारे circuit में कैसे निकाला हमने जितने भी resistors हमारे पास थे तीन थे उन सभी के individual resistance का आपने reciprocal कर लिया और इन reciprocal को आपने क्या कर दिया एड कर दिया तो कितना answer आया आपका 10 ohms तो R effective कितना आ गया 10 ohms आ गया फिर इसके बाद में हमसे पूछा गया कि individual resistor के across कितना current supply जा रहा है भई यहां से suppose I current निकला, I current flow हो रहा है जैसे ही current कहां पहुचा, point A पहुचा, उसे क्या दिखा? कि भई तीन resistor लगे हुए हैं, आगे जाने के तीन अलग-अलग path हैं तो वो क्या करेगा? थोड़ा सा path 1 में चला जाएका, थोड़ा सा path 2 में, थोड़ा सा path 3 में Suppose जो मारा first वारा resistor है, उसके पास current कितना गया? I1 कितना गया भई? I1 गया जो हमारा दूसरा वारा resistor है, उसके पास current कितना गया? I2 गया तीसरा वाला जो है उसके पास कितना गया I3 गया तो हमें निकालना क्या है हमें ये I1, I2 और I3 की ही values हमें निकालनी है कैसे निकालेंगे भाई इसको हम निकालना सीखते हैं सबसे पहले हम क्या करेंगे सिंपल सी बात है Ohms Law का formula ही apply करेंगे Ohms Law का formula हम से क्या कहता है कि भाई V is equal to I into R अगर आपको I निकालना है तो आप कैसे निकालते हो V upon R कर देते हो अब अगर आपको first resistor के across current निकालना है यानि कि आपको I1 निकालना है तो आप क्या करोगे V upon R1 करोगे I2 के across निकालना है तो आप क्या करोगे second resistor के across निकालना है current तो आप कैसे निकालोगे I2 is equals to V upon R2 और third resistor के across current निकालना है तो कैसे निकालोगे I3 is equals to V upon R3 मैंने V, V, V क्यों लिया है V1, V2, V3 क्यों नहीं लिया है क्योंकि अभी-भी हमने discuss किया था कि जो parallel combination होता है उसमें potential difference across each and every resistor कैसा रहता है सेम ही रहता है जितना circuit में है उतना ही potential difference जो है इसमें भी जाएगा, इसमें भी जाएगा, इसमें भी जाएगा ठीक, तो I1 हम कैसे calculate करेंगे potential हमने कितने volt की battery के साथ connect किया है 12 volt की battery के साथ connect किया है तो total potential difference कितना है हमारे circuit में 12 volt का कोई और source तो है नहीं, potential का, इस हमारे पूरे circuit में, के अवल एक battery लगी है, उस battery का voltage कितना है, 12V, तो यह 12V की क्या है, total potential difference है हमारे circuit में, तो V कितना हो जाएगा भाई, V हो जाएगा कितना 12, फिर्स्टर का resistance कितना है, 40 है, कितना है, 40 है, अब आप इसको solve कर लो, 2, 6s are 10, 12, 2, 20s are 40, 2, 3s are 6, 2, 10s are, तो यह कितना आजाएगा, 0.3, तो फिर्स्टर के across current कितना आया, I1 कितना आया, 0.3, Similarly, I2 कैसे calculate करोगे, I2 is equals to V कितना है भाई, 12 है, R2 कितना है, 40 है, इसके across भी कितना जाएगा, 0.3 ही जाएगा, 3rd वाला क्या है, 3rd वाले को आप कैसे calculate करोगे, potential कितना हा रहा है, 12 ही आएगा, resistor कितना है, 3rd वाले का, 20 है, तो यह कितना जाएगा, 2, 6s are 10, 2, 10s are 20, तो यह कितना हो जाएगा, 0.6, यानि कि जो 3rd वाला resistor है, उसके across current कितना जाएगा, 0.6, ठीके, कितना गया, 0.3, 0.3, 0.6, जो 1st वाला resistor है, जिसका, you know, resistance कितना था, 40 ohms, उसके across कितना गया current, 0.3, सेकेंड वाले के across भी कितना गया 0.3 जो मारा थर्ड वारा resistor है जिसका resistance कितना था 20 ohm उसके across कितना current गया 0.6 यानि कि individual resistance के across जो हमें current निकालना था वो हमने निकाल दिया अब क्या करेंगे अब क्या पूछा गया था हमसे total current कितना बहरा है circuit में तो हमको पता है कि भाई I किस के बराबर होता total current I1, I2 और I3 की बराबर होगा तो हम क्या करेंगे 0.3 plus 0.3 plus 0.6 कर लेंगे है ना 0.3 plus 0.3 plus 0.6 कर लेंगे कितना आ जाएगा 0.6 plus 0.6 कितना हो जाएगा 1.2 ampere current flow होगा हमारे पूरे circuit में इसी तरीके से सवाल बनते हैं क्या था सवाल? 3 resistors थे 2 का resistance कितना था? 40 ohms और 1 का कितना था? 20 ohms ठीक? 3 ही resistors को parallel ही combine किया गया था और 12 volt की battery के साथ set कर दिया गया था हमसे पूछा गया था कि सबसे पहले तो effective resistance निकालो पूरे circuit का फिर total current निकालो पूरे circuit का और हर एक resistor के पास जो current गया है उसकी value निकालो तो हमने R effective कैसे निकाला था? R effective हमने कैसे निकाल लिया था? सभी resistance का आपने क्या लिया? reciprocal कर लिया उस reciprocal को आपने क्या कर दिया? add कर दिया इधर देखो 1 upon R is equals to 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3 कितना हो जाएगा? R is equals to 10 ohms तो effective resistance कितना है? आपकी circuit का 10 ohms फिर इसके बाद में अब हम क्या करेंगे? individual जो हमारे पास resistor है उनके पास current कितना गया है? वो हमने कैसे निकाला? ohms law से निकाला ohms law यहाँ बोलता है V is equals to I into R अगर आपको first resistance के across current निकालना है I1 निकालना है तो आप कैसे निकालोगे? V upon R1 कर दोगे I2 निकालना तो क्या करोगे? V upon R2 R3 निकालना तो क्या करोगे? V upon R3 कर दोगे ठीक है? V कितना है भाई? V हमारा common होगा क्योंकि हमें पता है कि parallel combination में वोल्ट की हमने बैटरी लगाई हुई थी तीनों ही resistor के across तो total potential difference कितना होगा? circuit में 12V होगा तो V की जगा हम क्या लिख देंगे? 12 लिख देंगे First resistor का resistance कितना है? 40 answer आजाएगा आपका 0.3 Second resistor के across कितना है? current कैसे निकालोगे? V upon R2 12 divided by 40 कर देना 0.6 तो 0.3, 0.3, 0.6 यह क्या है? यह current है जो कि हर एक resistor के across गया है अब total current निकालना है circuit का तो क्या करोगे? I is equal to I1 plus I2 plus I3 कितना हो जाएगा? 1.2 Amperes ठीक है? I hope यह सवाल आपको समझ में आ गया होगा कुछ इस तरह से हम solve करते हैं parallel combination जो होता है resistors का उसको I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी तो आज की session के लिए इतना ही हमने series combination देख लिया हमने parallel combination देख लिया अब बारी आती है complex combination की जहाँ पे आपको एक circuit में series में भी वो देखेंगे resistors और parallel में भी देखेंगे ठीक है तो हमारा जो next session होगा वो base होगा सबसे पहले तो एक heat topic है कि जो electronic appliances जो होते हैं जैसे उसमें current supply करते हैं तो heat produce होती है तो heat supply सबसे पहले पढ़ेंगे इसके बाद में जो complex circuits हैं वो भी हम solve कर लेंगे तो आज के session के लिए इतना ही हम मिलेंगे अपने next session में तब तक आप क्या करेंगे हमारी जो official website magnetbrains.com उसे visit कर ली जगा जहां पे आपको सभी chapters की video lectures मिलेंगे बिल्कुल free और साथी साथ एक playlist में भी arranged मिलेंगे और साथी साथ topics के notes भी होंगे available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching heat word तो कभी आया ही नहीं हमारे chapter में है ना charge पढ़ लिया work done पढ़ लिया current पढ़ लिया लेकिन ये heat word तो आया ही नहीं कोई बात नहीं इस topic में आ गया है ये heat word आया कहां से electricity में सबसे पहले तो ये समझते हैं हमारे जो electronic devices होते हैं जो appliances होते हैं electronic उनसे जैसे ही current flow होता है heat produce होती है अब ये heat produce होती हुई हमें दिखेगी नहीं लेकिन हम उसे feel ज़रूर कर सकते हैं कैसे अपना phone लो उसे charging पे लगा दो ठीक है laptop लो उसे charging पे लगा दो जब charging काफी देर की हो जाएगी आदा एक घंटे बाद उसे touch करके देखना laptop को, phone को laptop के adapter को और जो phone है उसके charger को आपको feel होगा कि laptop भी गरम हो गया phone भी गरम हो गया दोनों के chargers भी गरम हो गये ये जो गर्माहाट आ रही है आपके phone में, laptop में, adapter में charger में ये कहां से आ रही है क्योंकि heat produce होई है मैंने आपको क्या बताया कि हमारे electronic devices जो होते है उनमें जैसी current flow होता है heat produce होती है हमें heat produce होते हुई दिखेगी नहीं लेकिन हम उसे feel जरूर कर सकते हैं कैसे? touch करके देख लो तो अगर आपका laptop गरम हो रहा है अगर आपका phone गरम हो रहा है तो यह क्यों हो रहा है क्योंकि आप कर क्या रहा है वो basically phone और laptop को आप charge कर रहे थे यानि कि आप उसमे current डाल रहे थे जैसे ही current आया थोड़ी देर बाद heat produce हो गई इसलिए वो आपको गरम लगने लगे तो किस तरह से heat production होता है यह हमने देख लिया आप कुछ और भी बाते हैं जो हमें जो हमारा topic है joules law of heating उसमें cover करना है तो आज के इस session का target में एक set कर दिया है कि आज इस session में हमें joules law of heating समझना है तो जब target हो गया है तो देरी किस बात की तो चलिए start करते हैं आज को यह हमारा session So this is Vibhuti Khare Welcome to Magnet Brains जहाँ पे आपको सभी chapters की video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost याने की Magnet Brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की आप package देने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है यह कि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है Quality Education बिल्कुल free of cost इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज कर यह हमारा session जिसमें हमें क्या पढ़ना है Jules Law of Heating पढ़ना है तो heat तो मैंना आपको बता दिया कि किस तरह से किसी भी electronic device के अंदर heat आती है लेकर एक सवाल है यह जो heat production हो रहा है क्या इस heat को हम utilize कर पाते है आपका phone charge हो रहा था charging के बाद में या charging के दौरानी वो गरम हो गया laptop भी गरम हो गया लेकिन यह जो गर्माहट आई है आपके laptop और आपके phone में क्या इस गर्माहट को इस heat को आप utilize कर पाए कि आपने देखा कि must जो है या phone गरम हो गया फट से उसके उपर बना दिया क्या हम में रखके omelette यह भी नहीं करते हम याने कि phone और laptop में जब current पास हो रहा है जो heat produce हो रही है उस produced heat को हम utilize नहीं कर सकते करना भी नहीं चाहते पर कुछ electronic devices होते है जहाँ पे हमको heat की requirement होती है जिनसे हमको heat की ही ज़रूरत होती है जैसे हम यह चीज़ पहले भी पढ़ चुके है कहां पढ़ा था हमने याद करो resistivity के topic में हमने पढ़ा था कौन कौन से बहिया दो example ले लो एक आप ले लो toaster और एक आप ले लेक्ट्रोनिक आयन इस्त्री अगर आपको अपनी bread को क्या करना है toast करना है आप उसे डालते हो toaster में तो toaster आपकी bread के साथ करता क्या है क्या वो उसको electric shock देता है या उसको थोड़ी सी heat देता है जिससे की वो घराम हो जाए toast हो जाए अगर आपने अपने कपडों को press करना है तो आप जो कपडों को press करने के लिए electric iron यूज़ करोगे तो वो electric iron कपडों के साथ करेगी क्या उसको electric shock देगी कपडों को या फिर heat देगी तो जाहर है कपडों को भी heat मिलने वाली है और bread को भी toast करना है तो उसे heat ही मिलने वाली है इसका मतलब क्या हुआ there are certain electronic devices जो कि intentionally क्या करते है electric current को किस में convert कर देते है heat में convert कर देते है ठीक है कुछ electronic devices ऐसे भी होते है जो कि intentionally current को heat में convert करते है क्यों convert करते है क्योंकि भाईया उन electronic devices से हमें heat की ही उमीद है उनसे हमें heat ही चाहिए है पानी को गरम करना है तो आप heater उसके अंदर दालते हो, coil उसके अंदर दालते हो तो वो coil क्या करती है, current देती है पानी को या फिर heat देती है पानी को और फिर heat ही देगी, तब ही तो पानी क्या हो जाता है, गरम हो जाता है यह चीज आपको आई समझ में कि भाई कुछ electronic devices ऐसे भी हैं जो कि intentionally current को क्या करते है हीट में convert करते हैं और फिर यही heat हम utilize कर लेते हैं वही हमारे phone और laptop को देख लो, AC को देख लो, ठीक है, refrigerator को देख लो उनमें भी heat produce हो रही है लेकर उनसे हम utilize नहीं कर रहे हैं और नहीं करना चाहते हैं नहीं कर सकते हैं तो यह चीज आपको समझ में आ गई अब सवाल यह आता है कि आखिर यह heat आ कहां से रही है यह चीज हमें समझ में आ गई कि conductors के अंदर, electronic devices के अंदर अगर current flow हुआ तो heat आ गई लेकिन यह heat आई कहां से चलो देखते हैं एक बहुती real life example से समझते हैं जब काफी जोरों की ठंड पड़ती है तो हम क्या करते हैं अपने हातों को, अपनी हटेलियों को, palms को क्या करते हैं? रब करते हैं रब करने के से क्या होता है? हमारी हटेलिया गरम हो जाती है अब एक काम करो अब भी तक हम रब कर रहे थे अब आप क्या करो? clap करना शुरू कर दो जैसे ही आप clap करना शुरू करोगे थोड़ी देर बाद आप realize करोगे कि आपकी हटेलिया क्या हो गई है? गरम हो गई है ऐसा क्यों हुआ भई? क्योंकि आप अपने पाम सु क्या कर रहे थे? रब कर रहे थे आप क्या कर रहे थे? clap कर रहे थे तो एक गरम हाट आगई आपके हाथों में गरम हाट क्यों आई? क्योंकि heat produce हो गई अब क्या होता है? हमारे जो electronic devices हैं उसके अंदर क्या present होते हैं? उसके अंदर present होते हैं free electrons क्या present होंगे? free electrons होंगे अब ये free electrons क्या करते हैं? इनको भी clapping करने का मन करता है लेकिन unfortunately इनके पास हाथ भी नहीं है electrons के पास आखे तो पहले ही नहीं थी ये तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं ना तभी तो randomly हर जगा तक्राते फिरते हैं सभी चीजों से अब इनके पास हम बोड़ रहे हैं कि हाथ भी नहीं है ना आखे है ना हाथ है अब ये clapping कैसे करें? लेकिन ये हैं जिद्धी इनको तो clapping करना ही है ये कैसे clapping करेंगे? दूसरे जो free electrons होंगे ना उनके साथ जाकर के टकरा जाएंगे कोलाइड कर जाएंगे ठीक है? यानि कि हमारे जो electrons होते हैं ना उनका जो टकराने की जो प्रोसेस होती है उनकी जो clapping की जो प्रोसेस होती है ना वो vigorous हो जाती है क्यों? क्योंकि हम तो सिर्व अपने हाथों को टकरा रहे थे ये तो पूरे के पूरे जाकर ही टकरा जाते है हमारे हाथों को जब हमने टकराया था तो heat produce होई थी तो electrons भी क्या करेंगे? जब भागी की free electrons से टकराएंगे या adapter के atoms के साथ जाकर जाकर तकराएंगे या foreign atoms के साथ जाके टकराएंगे तो heat produce करेंगे Electrons की clapping थोड़ी vigorous हो जाती है क्यों? क्योंकि उनके पास हाथ नहीं है न लेकिन clapping तो करनी है तो यह क्या करते है? खुदी जाकर के टकरा जाएंगे और इसी टकराने के कारण क्या produce हो जाती है? heat produce हो जाती है और जब collision होता है तो क्या होता है? current का जो flow है या electrons का जो flow है वो क्या हो जाता है? Complicate हो जाता है Complicate क्यों हो जाता है? क्योंकि यह जो electrons का collision हो रहा है न conductor के साथ, foreign atoms के साथ यह हम बहुते हैं कि बागी के free electrons के साथ इसके current क्या होता है? current का जो flow है ना उसमें रुकावट आ जाती है उस रुकावट को ही हम क्या बोलते थे उस रुकावट को ही हम बोलते थे collision और इन collision के current क्या हो जाता है भई resistance हो जाता है यानि कि अब जब हमारा free electrons किसी conductor में flow होंगे तो उनके रास्ते में आ जाएगी रुकावट कि आखेर या resistance आता कहां से है तो भई जो conductor के अंदर free electrons होते हैं वो collide करते हैं इनी collisions के कारण रुकावट आ जाती है electrons के flow में और जिसे हम क्या कहते हैं रुकावटों को हम क्या कहते हैं resistance कहते हैं अगर number of collisions जादा हुए तो क्या होगा resistance भी बढ़ जाएगा है ना अगर number of collisions electron का जादा हो गया तो current के flow में electrons के flow में और रुकावट आ जाएगी जिसके करण क्या होगा resistance बढ़ गया रुकावट मतलब क्या resistance तो रुकावट बढ़ गई मतलब resistance बढ़ गया number of collisions increase हुए तो resistance बढ़ गया ये relation तो हम पहले भी पढ़ रखा है अभी अभी हमने आज नया relation क्या देखा है electrons के collision का और heat के बीच में कि अगर heat कहाँ से produce हो रही है किसी भी conductor के अंदर क्योंकि electrons क्या करते हैं clapping करते हैं याने कि colloid करते हैं collision शो करते हैं अगर number of collisions बढ़ गए तो भाई heat भी तो बढ़ जाएगी ये heat आ कहां से रही थी electrons के टकराने से ही तो आ रही थी और अगर electrons जादा टकराएंगे तो क्या होगा? जादा heat produce हो जाएगी याने कि number of collisions electrons के बढ़ गए तो resistance बढ़ गया number of collisions बढ़ गए मतलब क्या heat भी बढ़ जाएगी तो हम एक relation निकाल लेते हैं heat और resistance के बीच का कि heat जो है directly proportional होती है किसके साथ? आर के साथ जितने number of collisions जादा उतना जादा resistance प्लस उतनी जादा heat production ठीक है? ये relation आया आपको समझ में? ये हुआ क्या first relation? अब आज ओ पांच मिनिट के लिए पांच मिनिट के चार्जिंग के बाद जब आप अपना फोन या उसका चार्जर चूके देखोगे आपको ऐसा लगेगा ने कि heat produce होई है है ना? हो सकते है कि minute temperature बढ़ा हो minute heat produce होई हो लेकिन आपकी हतेलियों ने उसे feel नहीं किया हो अब एक काम करो अपने फोन को दो घंटे चार्ज करके देखो जब आप दो घंटे की चार्जिंग के बाद अपने फोन को या उसके चार्जर को चूओगे तो आपको realize होगा कि भईया अब हुआ है हमारा फोन अच्छे तरीके से गरम और उसका चार्जर भी हो गया है गरम याने कि जितनी देर तक आप क्या करोगे current supply करोगे अपने electronic device को या फोन को उतनी ही ज़ादा क्या होगी heat produce हो जाएगी है ना जितने time तक आपने electric current दिया है अपनी device को उतनी ही heat produce हो जाएगी पांच मिनिट के लिए फोन चार्ज किया था तो जादा heat produce नहीं होई दो घंटे के लिए फोन चार्ज किया था जादा heat produce हो गई याने कि जो हमारी heat है वो directly proportional होती है किसके साथ time के साथ जितने जादा time के लिए electric current दिया अपने device को उतनी ही जादा heat produce हो गई दो घंटे के लिए फोन चार्ज किया था तो heat जादा produce हो गई पांच मिनिट के लिए फोन चार्ज किया था जादा heat produce नहीं होई तो heat directly proportional होती है किसके time के साथ ठीक है एक relation होगया time का heat का resistance के साथ दूसरा हो गया heat का time के साथ अब हम क्या करते हैं हमारे पास जो conductor होना उसमें number of electrons बढ़ा देते हैं हमारे पास जो conductor है उसमें number of electrons हम बढ़ा देंगे अब यह बताओ conductor के अंदर current कैसे flow होता था जब electrons flow करते थे जब conductor के अंदर electrons flow करते थे तब ही हम बोलते थे क्या होता है? Current भी flow होता है मैं आपे क्या बोल रही हूँ? कि यहां पर मैंने number of electrons बढ़ा दिये जब मैंने electrons का number बढ़ा दिये इसका मतलग क्या? कि electrons का क्या हुआ? Flow भी बढ़ गया अगर flow बढ़ गया तो क्या होगा? Current भी बढ़ जाएगा है ना? Number of electrons क्या हुआ? बढ़ा दिये मैंने किसी conductor में number बढ़ाने से क्या हुआ? Electrons का जो flow था वो भी बढ़ जाएगा और जहां flow बढ़ा Electrons का Electric Current भी जो है बढ़ जाएगा लेगेन अगर हमने number of electrons बढ़ाएं हैं तो एक बार बताओ number of collisions भी तो increase हो जाएगे ना? अगर आपने conductor में जादा free electrons जाल दिये तो भीर और जादा हो जाएगी conductor में भीर जादा मतलब क्या? traffic जादा मतलब क्या? टकराने की possibilities और जादा number of collisions हो जाएगे जाएगे जादा और अगर number of collisions हो गए जादा इसका मतलब क्या हुआ? heat जादा produce हो जाएगी तो अगर आपने number of electrons बढ़ाए हैं तो क्या हो गया? electrons का flow बढ़ गया, current बढ़ गया current बढ़ गया मतलब क्या? current बढ़ गया मतलब ये कि heat जादा produce हो गई ठीक है? तो तीसरा relation क्या हो गया? तीसरा relation हो गया कि heat जो है directly proportional होती है I के सिर्फ I नहीं I square ठीक है? I नहीं I square I square क्यों लिए है? क्योंकि भाईया वैसे ही conductor के अंदर बहुत सारे electrons होते हैं उपर से हमने और electrons डाल दिये तो current electrons का flow और जाधा बढ़ जाएगा current भी और जाधा flow होने लगेगा तो heat की जो dependency होती है current के उपर वो बहुत जाधा होती है number of electrons बढ़े तो flow उनका बढ़ गया flow बढ़ा तो मतलब क्या हुआ? current बढ़ गया और अगर number of collisions number of electrons बढ़े तो conductor के अंदर भीड जाधा हो गई तक्राने की possibility जाधा हो गई number of collisions जाधा हो गई collision जाधा हो गई तो heat जाधा produce हो गई ऐक हमें पता है हीड slightly proportional होती है किसके number of collisions के तो number of collisions बढ़ गए तो heat जाधा प्रॉचल हो गई तो heat यहाँपे directly proportional होती है किसके साथ सबसे पहले तो resistance के साथ फिर इसके बाद में time के साथ फिर इसके बाद में current के square के साथ वह यह relation तो हमने अभी अभी observe किया है एक scientist थे जिन्हों ने इस relation को बहुत पहले क्या कर लिया था observe कर लिया था और उस relation को उनने क्या नाम दे दिया Jules's Law of heating यानि कि जो scientist जिन्होंने इस relation को observe किया था वो कौन थे भई वो थे हमारे Jules भाई साब और उन्होंने इसको क्या नाम दे दिया Jules's Law of heating ठीक है अब इसका एक derivation भी होता है derivation में हमें क्या प्रूफ करना होता है कि H is equals to R into T into I square H is equals to जो heat produced हुई है conductor में वो किसके बराबर होती है उसके resistance के बराबर multiplied by time के बराबर multiplied by current के square के ठीक है और हमें इसका derivation exam में पूछा जाता है बड़ा असान होता है derivation अभी मैं आपको सिखा देती हूँ इसका derivation बहुत आता है exam में compulsory होता है देखो कैसे होता है इसका derivation देखो हमने क्या पढ़ा था कि एक conductor के across मैंने क्या किया है एक potential set कर दिया सपोस यहाँ पे किया है 10 volt का यहाँ पे किया है 0 volt का तो conductor के एक end की तरफ मैंने 10 volt का potential set किया दूसरे तरफ कितना किया 0 volt का potential set कैसे होता है भई potential set तब होता है जब आप इसके across क्या लगा दो एक battery या एक cell लगा दो तो मेरे पास था एक conductor उसके across मैंने एक cell लगा दिया इसके कारण क्या हुआ बैटरी के एक end की तरफ 10 volt का potential set हो गया और दूसरे end पे 0 volt का potential set हो गया ठीक conductor के अंदर क्या present होते हैं electrons present होते हैं ये electrons क्या करते हैं positive charges की तरफ move करना शुरू कर देते हैं यानि कि electrons कहा जा रहे हैं low potential to high potential जा रहे हैं याद करो मैंने आको बताया था कि जब चीजें high to low potential जाती हैं तो हमें महनत करने की जर्वत नहीं पड़ती लेकिन जब चीजों को हमें low to high potential लेके आना पड़ता है तो हमें महनत करनी पड़ेगी उस महनत को हमने क्या बोला था work नाम दिया था यहां भी तो इलेक्टरॉंस low potential to high potential जा रहे हैं याने कि यहां पे भी कोई ना कोई work तो कर रहा है क्या हम यहां पे work कर रहे हैं? बिल्कुल भी नहीं पर यह हम थोड़ी ख़ड़े हैं circuit में circuit में कौन है? conductor है और battery है conductor के अंदर तो electrons low to high potential जा रहे हैं याने कि electrons को low to high potential में भीजने के लिए कोई मेहनत कर रहा है कोई काम कर रहा है कोई work कर रहा है work कौन करेगा? जो circuit में होगा circuit में कौन है? तो हमारा battery या हमारी cell याने कि हमारी cell या हमारी battery क्या करती है? work करती है conductor के अंदर जो electrons है उनको low से high potential भेजने के लिए बैटरी क्या करेगी work करेगी conductor के अंदर जो electrons है उनको low से high potential पे भेजने के लिए ये चीज़ आया आपको समझ में तो मेहनत किसमें करी है भई मेहनत करी है हमारी प्यारी बैटरी ने या cell ने अब 9th standard में हमने पढ़ा था कि work done किसके बराबर होता है भाई work done बराबर होता है energy के वाई ये जो आपका work done है ये हम तो पहले भी पढ़ चुके है कहां पढ़ा था हमने potential difference जब हमने पढ़ा था कि potential क्या होता है किसी भी point का potential क्या होता है work done in bringing a positive charge from infinity to that particular point तो formula क्या निकला था? potential का V is equals to W upon Q यह निकला था? एक काम करो यहां से इसी formula से work done का formula निकालो work done का formula कितना आ जाएगा? V into Q is equals to W work done का formula क्या हुआ? W is equals to V into Q 9th standard में हमने पढ़ा है कि work done किसके बराबर होता है? energy के बराबर होता है work done हमने कितना निकाला? V Q निकाला जो कि किसके बराबर है? energy के बराबर है याने कि यह energy दे कौन रहा है? यह energy दे रही बैटरी भाई मैंने आखो क्या भूला था? conductor है, conductor के across आपने क्या कर दिया? एक battery fix कर दी ठीक है? और potential set कर दिया जैसे ही electrons को पता चला conductor के अंदर की भाई यह positive charge आ गए है एक end पे चलो चलते हैं उनके तरफ तो electrons भागने लगे कहां भागे? low to high potential भागे जब चीज़े low to high potential भागती है तो मेहनत करनी पड़ती है हम तो खड़े नहीं सरकेट के अंदर कि हमने जो है ना मेहनत कर दी सरकेट के अंदर कौन है? एक conductor है एक battery है तो भाई मेहनत कौन करेगा? battery करेगी battery ने work done किया electrons को low to high potential भागे 9th standard में हमने पड़ा था कि work done किसके बराबर होता है? energy के बराबर होता है याने कि यह जो हमारी battery है यह क्या कर रही है विसेल हमारा क्या कर रहा है energy प्रोवाइड कर रही है electrons को कि वो low to high potential पे जाए और अभी अभी हमने क्या पड़ा है कि electrons टकराते हैं clapping करते हैं vigorous clapping करते हैं इसलिए heat produce होती है है ना? यह हमने पड़ा है एक बार बताओ battery दे रही है energy किसको? electron को ठीक है? battery क्या कर रही है? electrons को क्या दे रही है? एक energy दे रही है law of conservation of energy क्या बोलता है? कि energy कभी भी ना हम उसको बना सकते हैं ना हम उसको destroy कर सकते हैं battery ने क्या क्या था? महनत करी थी याने कि work done क्या था? इसी work done को हमने बोला energy काई में बैटरी ने मदद करी थी काई किस चीज में बैटरी ने work done किया था electrons को low to high potential लाने पे यानि कि battery ने electrons को क्या provide किया energy provide करी तो जब energy electrons के पास गई तो इस energy का हुआ क्या अभी अभी मैंने आपको क्या बताया कि energy को ना हम create कर सकते ना हम destroy कर सकते हैं ऐसा थो नहीं कि battery ने electron को energy तो electron ने जाकर कि उसको destroy कर दी electron destroy नहीं कर पाएगा तो आखिर फिर इस provided energy का हुआ electrons जो heat produce कर रहे हैं न ये वही heat है ये वही energy है जो कि battery electrons को दे रही थी यानि कि electron ने किया क्या battery से energy ली और उसी energy को heat के form में liberate कर दिया तो हम बोलते हैं कि heat produce हो गई कब जब हमारे electrons colloid करते हैं टकराते हैं, vigorous clapping करते हैं ठीक, आई बत आपको समझ में क्या थी पूरी कहानी conductor था उसके across मैंने एक cell लगा दिया battery लगा दी, potential set हो गया एक end पे 10 volt, दूसरे end पे 0 volt electron को जैसी पता चला कि अरे वाँ, potential आ गया है positive charge आ गया है, पटा फट से भागने लगे वो कहा, low to high potential लेकिन low to high potential में ऐसे ही electrons नहीं चले जाएंगे किसी को महनत करनी पड़ेगी, कौन महनत करेगा जो होगा, उस circuit के अंदर, कौन था circuit के अंदर, cell या battery था तो battery ने क्या करा, work done क्या electron को low to high potential लेके जाने में, ठीक है, इस work done को 9th standard में हमने पड़ा था कितना होता है, work done is equals to energy, work done का formula हमने कहा से निकाला, potential की formula से निकाल गया, potential कि इसके बराबर होता है, work done upon charge तो work done का कितना formula आगया, potential into charge अब क्या हुआ, कि जो heat provide कर रहा था battery, battery ने क्या किया heat provide किया, electrons को energy provide करी, sorry ठीक है, battery ने क्या किया, electrons को energy provide करी, अब इस energy को कुछ ने कुछ तो होने वाला है ना, क्योंकि energy को हम destroy तो कर नहीं सकते हैं, ऐसा तो नहीं कि battery ने energy दी electrons को, तो energy ने जाकर के उसको absorb कर ली, या फिर उसको destroy कर दिया, उसे convert करना पड़ेगा, किस में convert करना पड़ेगा उसको heat में convert करना पड़ेगा तो आखिर ये electrons collision से जो heat produce हो रहे थे, वो heat आई कहां से थी, ये heat तो भाईया convert हो गई, heat में convert हो गई तो electrons जो heat produce कर रहे है वो कहां से कर रहे है, जो energy उनको मिल रही है ना, battery से उसी को वो convert कर रहे है, heat में ये चीज़ आपको समझ में आई, याने कि ये जो energy है ये जो energy है, किसके बराबर है भई, heat के बराबर है किसके बराबर है, heat के बराबर है energy कितनी निकाली थी हमने V by Q, V into Q तो यहाँ पर इसको मैं रब कर देती हूँ energy हमने कितनी निकाली थी work done is equal to कितना था energy, energy कितनी थी V into Q ठीक है, और यह किसके बराबर थी heat के बराबर थी है न, अब क्या करते है heat is equal to V into Q आया, V का formula क्या होता है potential का, अभी बताओ V is equal to IR, इतने जनों से हम पढ़ रहे हैं, तो हम क्या कर देते है V की जगा लिख देते है I into R और यह क्या है Q, Q किसके formula में आता है, current की formula में आता है current का formula क्या होता है, I upon I is equal to Q by T तो Q की जगा हम क्या लिख सकते है I into T लिख देंगे तो यहाँ क्या जाएगा, heat is equal to I square into R into T, यह हो गया क्या Joule's law of heating यह हमें derive करना था इतना derivation आता है आपके examination में ठीक है, I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी क्या हुआ, बैटरी ने work done किया था, उस work done को हमने क्या बोला, V into Q potential difference into charge 9th में बढ़ा था कि work done किसके बराबर होता है energy के बराबर होता है, यानि कि बैटरी ने क्या करा है, बैटरी ने electrons को क्या दी है, energy दी है अब energy को destroy तो कर नी सकते ना बना सकते है, तो electrons ने क्या क्या, इसी energy को convert कर दे किसमें heat में, तो electrons जो heat produce कर रहे हैं, वो कौन सी heat produce कर रहे हैं, कैसे heat produce कर रहे हैं जो energy उनको मिल रही है ना, उसी को convert कर दे रहे हैं, तो इसलिए हमने बोल दे कि energy किसके बराबर हो गई energy बराबर हो गई heat के Energy का formula क्या लगाया हमने V into Q तो heat किसके बराबर हो गया V into Q के बराबर V की जगा हमने क्या लिख दिया IR लिख दिया Current into Resistance और Q की जगा हमने क्या लिख दिया Current into Time तो formula क्या बन गया H is equal to I square into R into T याने की heat किसके बराबर हो गई इस पूरे term के बराबर हो गई और इसी को हम क्या कहते हैं इसी को हम कहते हैं Jules's Law of Heating I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी अब एक काम करो इसका derivation जो है आप इसे copy कर लो चाहिए तो आप screenshot भी ले सकते हो यह रहा इसका screenshot मैं हो जाती हूँ मरला यह रहा इसका पूरा derivation मैं हो जाती हूँ screen के बाहर तो आप इसका screenshot ले लेंगे on the count of 5 ओके, so 5 4 3, 2 and 1, I hope आपने इसका screenshot ले लिया होगा और इसी को हम क्या कहते हैं, Jules's Law of Heating कहते हैं, I hope यह चीज आपको समझ में आई होगी, Jules's Law of Heating बोलतार क्या है, कि भाई heat जो produce होती है, resistor में वो किसके proportional होती है, square of the current for a given resistance, directly proportional किसके होती है, resistance for a given current, directly proportional to the time for which the current flows through the resistor यहने कि Jules's Law of Heating में हम से क्या बोला था, कि जो heat produce होती है resistor में, वो 3 चीज़ों के directly proportional होती है, पहला क्या है, जो current आपने provide किया resistor को उसके square के बराबर होती है या उसके square के directly proportional होती है फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि given current के लिए जो resistance आया है उसके directly proportional हो जाएगी तीसरी चीज़, जो जिस time के लिए current flow हुआ है उस resistor में उसके directly proportional हो जाएगा यानि कि H is equals to I square into R into T बस तो इसकी कहानी अभी खतम नहीं हुए actually हमने अभी तब बस derivation देखा है अभी और कुछ चीज़े हैं Jules Law of Heating के बारे में पढ़नी है इसके उपर बेस्ट हैं में कुछ numerical भी करने है solve तो इस session के लिए इतना ही हम मिलेंगे अपने next session में जहां पे हम Jules Law of Heating के बारे में कुछ और बाते डिसकस करेंगे तक तक आप क्या करेंगे हमारी जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर ली जगा जहां पे आपको सभी chapters की video lectures में ले वाले हैं playlist में साथी साथ सभी topics के वहां पे आपको होंगे notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching hello everyone आज के session में हम बात करने वाले हैं हमारे chapter electricity के last theoretical topic की जिसका नाम है electric power तो इस session में हम बात करेंगे electric power के बारे में देखेंगे कि electric power होती कहा है और you know इसके applications क्या है तो आज के इस session का target मैंने set कर दिया है कि हमें आज के session में electric power पढ़ना है तो जब target हो गया है set तो देखेंगे किस बात की तो चलिए start करते हैं आज का यह हमारा session so this is विभूती करने welcome to magnetbrains जहां पे आपको सभी chapters की video lectures मिले वाले हैं बिल्कुल free of cost यानि कि magnetbrains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि magnetbrains आप सब तक पहुंचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का हमारा session जहां पे हमें बात करनी है electric power की अब इससे पहले कि electric power को समझे कि electric power होती क्या है उसको समझने के पहले थोड़ा सा हम revision करते हैं revision जो कि हमने joules law feeding में जो भी चीज़े पढ़ी है ना उसको हम कर लेते हैं revise पूरा पूरा topic नहीं करेंगे उसमें कुछ 2-3 जरूरी चीज़े हैं जो मुझे आपको revise करानी है तभी जाकर के आप power को समझ पाओगे कैसे सपोज हमारे पास क्या है एक कोई electronic device है यह जी समने अल्रेडी पढ़ी हुई है revise कर रहे हैं बस कि हमारे पास क्या है एक electronic device है ठीक उसका एक end है A और दूसरा end है B सपोज इस electronic device के across मैंने क्या लगा दी एक लगा दी है battery जैसी battery लगाई मतलब क्या हुआ एक potential set हुआ potential set हुआ मतलब क्या सपोज जो मारे पास electronic device है उसका जो end A है उसपे सपोज 20V का potential set हो गया और जो दूसरा end है उसपे सपोज 5V का potential set हो गया क्या किया मैंने एक electronic device ली उसके across मैंने लगा दी क्या एक battery battery लगाने से क्या हुआ एक potential difference generate हो गया पूरे circuit में जो and A था मेरे electronic device का उसपे 20 volt potential set हो गया और जो and B था उसपे 5 volt potential set हो गया अब क्या होगा electronic device है भई उसके अंदर क्या present होगे electrons present होगे जैसे ही electrons को पता चलेगा कि भई potential set हो चुका है एक तरफ 20 तो दूसरी तरफ 5 यानि कि जो and A होगा उसकी तरफ positive charges क्या होगे जादा होगे जो दूसरा and होगा उसकी तरफ negative charges कम होगे तो electrons कहां भागेंगे? electrons भागेंगे towards more positive charges यानि कि electrons कहां flow काणने लागे भाई? low potential से high potential उदर पे 5 volt था इदर पे 20 volt था लेकिन electrons कहां भागे? electrons low to high potential पे भागे हमें पता है कि जब चीजे high concentration to low concentration जाती है high potential to low potential जाती है तो मेहनत की ज़रूरत बिलकुल भी नहीं होती हमें बिलकुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ती लेकिन अगर चीजे low to high potential जा रही है ball अगर ground से आपको height पे फेकनी तो आपको क्या करना पड़ेगा? उसको throw करना पड़ेगा यानि कि आपको work करना पड़ेगा electrons भी low to high potential जा रहे हैं वही हम तो है नहीं circuit में कि हम मेहनत करें कौन मेहनत करेगा? वो चीजें जो circuit में present होंगी कौन present है वही circuit में? circuit में present है हमारी battery वो battery जो कि आपने electronic device के across connect करी थी यही battery क्या करेगी? यही battery work करेगी और electrons को low to high potential ले करके जाएगी 9th class में हम में पढ़ा था कि work done किसके बराबर होता है? work done बराबर होता है energy के हमने बोला कि battery ने work किया है electrons को low to high potential ले के आने में याने कि हमारी battery ने क्या किया है? हमारी battery ने electrons को gift दिया है क्या gift दिया है? energy दी है हमने बोला कि भाई battery ने work done किया है? electrons को, electronic device के अंदर जो present है, उनको low potential से high potential नाने में नाइंथ में हमने ये भी पढ़ाई कि work done किसके बराबर होता है, energy के बराबर होता है याने कि हम क्या बोल सकते हैं कि हमारी battery ने क्या किया है, हमारा जो electronic device के अंदर, जो electrons present थे, free electrons present थे, उनको क्या कर दिया, एक gift दे दिया क्या gift दे दिया भाई, energy दे दी अब क्या होगा जैसे ही electrons flow करना शुरू करेंगे, उनका होगा collision, ठीक है, electrons का क्या होगा, collision हुआ और जहां collision हुआ, वहाँ समझ लो, क्या हो जाएगा भाई, heat liberate हो जाएगी मैंना आको बताया था, joules flow feeding में, कि electronic devices क्या करती है, heat produce करती है आप अपने laptop को या अपने phone को charge करके देखो, एक गंटा या अदा गंटा, आप observe करोगे आप realize करोगे, कि आपका phone आपका charger, आपका laptop आपका जो laptop का adapter है, वो सब क्या हो जाएगा गरम हो जाएगा, गरम क्यों हुआ क्योंकि जैसे ही उन चीजों से electric current होना flow हुआ, heat produce हो गई electric current flow होना मतलब क्या हुआ, electrons का flow होना शुरू हुआ, जैसे ही electronic devices के अंदर electrons का flow start होता है, heat जो है, liberate हो जाती है, heat produce हो जाती है, वो heat produce होती हुए, हमें दिखेगी नहीं लेकिन हा, हम उसे feel जरूर कर सकते हैं, उन्हें touch करके ठीक है, तो electronic devices heat कैसे produce करते हैं, क्योंकि electrons क्या करते हैं, collision करते हैं इसका मैंने आपको बहुत अच्छा example दिया था, कि जब कडाके की ठंड पड़ती है, तो हम क्या करते हैं इस तरह से अपने हातों को rub करते हैं, rub करने के कारेंट क्या होता है, आपको थोड़ी सी अपनी हातेलियों पे, अपने पाम पे गर्माहट फील होने लगती है और अगर ज़ादा गर्माहट चीज़ता produce हुई तो जो हमारे you know electronic devices जो होते हैं उनके अंदर भी electrons होते हैं वो इत्स अशेणेंगे clapping करना चाहेंगे but unfortunately हमारे जो free electrons होते हैं उनके पास नहीं आखे होती है नहीं उनके पास हाथ होते हैं लेकिन clapping तो उनें करनी है कैसे करेंगे वो clapping उनकी clapping हो जाती थोड़ी सी vigorous और वो क्या करते हैं जाके तकरा जाते हैं या तो conductor के atoms के साथ या foreign atoms के साथ या आपने जो भाई बंदू होते हैं free electrons बाकि free electrons उनके साथ जाकर के तकरा जाएंगे तो इस तरह से electrons को क्या होता है collision होता है और इसी collision के कारण electronic devices क्या करती है heat produce कर पाती है यह heat production कब हुआ जब electrons ने क्या क्या collision शो करा जब वो collide हुए collide वो कब होंगे जब जाहिर है चीज़े flow होंगी अगर आप अपनी जगह से हिलो गई नहीं तो आपके टकराने की possibilities तो zero हो जाएंगी electrons अगर clapping कर रहे हैं अगर वो टकरा रहे हैं collision कर रहे हैं इसका मतलब क्या कि electrons definitely क्या कर रहे हैं flow कर रहे हैं जो conductor होता है उसके अंदर चीज़ उसके अंदर तो atoms present होते हैं atoms तो अपनी जगह stationary होते हैं जादा जादा वो क्या करते हैं अपनी जगह पे vibrate कर पाते हैं flow करने की responsibility किसकी होती है electrons की होती है तो अगर electrons टकरा रहे हैं इसका मतलब क्या कि वो flow कर रहे है Electrons flow कहां करते हैं? Low to high potential flow करते हैं और कैसे कर पाते हैं? क्योंकि बैटरी उन पर क्या करती है? मेनत करती है, work करती है और इस work को हम क्या कहते हैं? Energy कहते हैं याने कि अगर battery electrons को energy ना दे पाए तो electrons flow ही नहीं कर पाएंगे Flow नहीं करेंगे तो collision नहीं होगा तो ये जो हमारे electrons heat produce कर रहे हैं विगरस clapping से वो कैसे कर पा रहे हैं? क्योंकि बैटरी उन्हें क्या दे रही है? Energy दे रही है बैटरी क्या कर रही है? काम कर रही है इसी काम को हमने क्या बोला? Energy तो भई बैटरी ने क्या करा? battery ने electrons को क्या दे दी energy दे दी और इसी energy को electrons ने क्या किया heat के form में liberate कर दिया इसलिए electronic devices गरम हो जाती है यह जीज़ आपको समझ में आ रही है मैंने क्या बोला कि हमारे पास एक device थी एक potential difference हमने set कर दिया battery लगा करके high potential low potential set हो गया electrons को जैसी पता चला potential set हो गया है चलो भागते हैं कहां भागते हैं low to high potential लेकिन ऐसे कैसे भागेंगे low to high जाना है तो किसी को महनत करनी पड़ेगी हम तो हैंनी circuit में जो महनत कर ले circuit में कौन है बैटरी है तो बैटरी महनत करेगी electrons को low to high potential लाने में उस महनत को, उस काम को हम क्या बोलते हैं, वर्क डन कहते हैं, नाइन्थ में हमने बढ़ा था, वर्क डन किसके बराबर होता है, एनर्जी के बराबर होता है, याने कि बैटरी क्या करती है, एलेक्टरॉन को एनर्जी देती है, जैसे ही एलेक्टरॉन को एनर्जी मिली, उन्हो के तकराएंगे ठीक है, जैसे कि हम clapping करते हैं, तो हमारे हातों में एक heat produce हो जाती है, similarly एलेक्त्रॉन्स भी क्या करते हैं, heat produce करते हैं, heat produce कैसे करेंगे vigorous clapping वो vigorous clapping ही क्या होती है उनका collision होता है तो electrons heat कैसे produce कर पाए क्योंकि वो कर रहे थे vigorous clapping याने की वो कर रहे थे collision collision कैसे कर पा रहे थे क्योंकि वो flow कर रहे थे अगर आप अपने जगा से हिलो गई नहीं तो आपके टक्राने की possibilities तो zero हो जाएंगी अगर electrons flow नहीं करेंगे तो collision नहीं होगा electrons collide कर रहे है definitely इसका मतलब क्या है कि वो flow कर रहे है flow कर रहे हैं कैसे flow कर पा रहे है क्योंकि भाई battery उन्हें क्या दे रही है एक energy दे रही है तो जितनी energy battery ने electrons को दी है न उतनी energy हमारे electrons क्या करेंगे heat के form में उस energy को liberate कर देंगे हमने law of conservation of energy पढ़ा था कि energy को ना कभी आप बना सकते हो ना उसको कभी आप destroy कर सकते हो वो एक form से दूसरे form में हमेशा क्या होती है convert होती है तो भाई जो energy मिल रही थी electrons को battery से उसी energy को electrons ने convert कर दिया किसमें heat में और इसलिए electronic devices कर जाती है क्या heat produce ठीक है I hope जीज़ आपको समझ में आई होगी याने की मतलब क्या निकला कि हमारे जो electrical appliances होते हैं वो energy consume करते है और energy liberate करते है heat क्या है एक form ही तो है ना energy का heat क्या है एक form है energy का तो हमारी electrical appliances क्या करेंगे energy consume करेंगे और इसके बाद में energy को liberate भी कर देंगे लेकिन अभी तक ये चीज़तों हमने समझनी कि electrical appliance ने energy consume करी और energy liberate भी करी लेकिन कितनी ये तो हमें किसी ने बताया ही नहीं तो ये कौन बताएगा भई ये बताएगा हमारा topic electric power मैंना अको पहले ही बोला था electric power समझने के लिए थोड़ा सा flashback में जाना पड़ेगा थोड़ा से revise करना पड़ेगा तो electrical appliances ने heat consume करी और heat liberate भी करी लेकिन energy consume करी और energy liberate भी करी heat energy liberate करी release करी आखिर कितनी energy consume हुई है पर unit time उसी को हम क्या कहते हैं power कहते हैं power एक बहुत ही लड़ू सा सवाल है बहुत ही लड़ू सा topic है power की definition क्या पोलती है भाई it is defined as the amount of energy electric energy consumed in a circuit per unit time किसी circuit में per unit time में कितनी electric energy consume हुई है उसी को हम क्या कहते हैं power कहते हैं यानि कि हमारी electrical appliances में, electrical appliances ने किसी circuit में कितनी energy consume करी है, या कितनी energy release करी है, liberate करी है, पर unit time में वो हो जाती है, क्या उस particular electrical appliance की power. समझें, power को हम denote कैसे करते हैं, power को हम denote करते हैं, P के साथ, छीक है, इसको मैं रब कर देती हूँ, power को हम कैसे denote करते हैं, capital P के साथ करते हैं, power है क्या, कितनी energy consume करी गई है, by the electrical appliances, divided by per unit time, यानि कि per unit time में कितनी electrical energy consume करी गई है, या कितनी heat energy release करी गई है, वो क्या हो जाएगी, उस electrical appliance की power, ये जीज़ आपको clear है, अब जरा ये बताओ, energy, अभी हम में क्या पढ़ा था कि work done किसके बराबर होता है, energy के बराबर होता है, तो energy की जगा, मैं यहाँ पे work done भी तो लिख सकती हूँ, बिल्कुल सही है, तो power क्या हो जाएगी, work done, power is equal to work done divided by time, यहने कि कितना work done हुआ है, पर unit time, वो क्या हो जाएगा, उस particular electronic device की power, ये पहला formula हो गया, power के दो-तीन formula हैं, और दो-तीन formula उनका derivation आपको कभी नहीं आएगा, सीधे से आपको सवाल दिया जाएगा, और आपको power का formula apply करके power निकालनी पड़ेगी, या जो भी चीज़ पूछी गई, वो आपको निकालनी पड़ेगी, तो पहला formula क्या हो गया power का, भई power होता क्या है, जितनी electrical energy किसी electrical appliance ने consume करी है per unit time, या जितनी heat energy liberate करी है per unit time, that is power of that particular electronic device, energy को हम कैसे लिख सकते है, work done divided by time, यह हो गया इसका पहला formula, चीक, यह जीज़ आई आपको समझ में, अब अच्छा बताओ, हमने joules law of heating पड़ा है, joules law of heating में हमने heat, भई, जो energy, मैं power की definition बार-बार क्या बोल रही हूँ, जितनी energy किसी electronic device ने consume करी है per unit time, यह जितनी heat energy किसी electrical appliance ने liberate करी है per unit time, तो मैं इस E की जगा क्या लिख सकती हूँ, मैं इस E की जगा H भी तो लिख सकती हूँ, H मतलब क्या, जो heat liberate होई है, joules law of heating के according, H की value क्या होती है भई, H की value होती है I square into R into T, H की जगा मैंने I square into R into T रख दिया, divided by time, तो यह T से T cancel out हो गया, power का formula क्या बन गया, P is equals to I square into R, यह हो गया power का second formula, चार formula है power के, वो आप हमेशा ध्यान रखेंगे, ठीक है, I hope यह जीज़ आपको समझ में I होगी, अब क्या करते हैं, Oms law लगा देते हैं, V is equals to कितना होता है भई, I into R होता है, इस R की जगा में क्या लिख देती हूँ, V divided by I लिख देती हूँ, तो यह कितना हो जाएगा, P is equals to I square, R की जगा में क्या लिख दूंगी, V by I, तो एक I से एक I cancel out हो गया, P की value कितनी आगई, P की value आगई, V into I, यह हो गया power का हमारे third formula, पहला formula क्या था, power is equals to energy, जितनी consume करी है, या वो heat energy जो की liberate करी है, किसी electronic device ने per unit time, तो work done divided by time भी लिख सकता है energy को, energy को अब heat भी लिख सकते है, heat का मैंने formula लग दिया, I square into R into T, T से T cancel out हो गया, तो P क्या बचा, P is equals to I square into R बचा, अब क्या करा, R की जगा मैंने क्या लग दिया, ओम सो लगाया, तो R की जगा मैंने V divided by I रग दिया, तो power कितना आगया, P is equals to V into I आगया, अब क्या करूंगी मैं, इस I की जगा, फिर से मैं ओम सो लगा दूँगी, तो I की जगा मैं लिख दूँगी, कितना V by R, कितना हो जाएगा, P is equals to V into I है, I की जगा मैंने क्या लिख दिया, V by R लिख दिया, तो V into V divided by R, तो P is equals to V square by R, यह हो गया, पावर का fourth formula, formula number one, formula number two, formula number three, और यह रहा अपना formula number four, इन्चार formulas को आपको बहुत ही अच्छे तरह से अपने दिमाग के अंदर बिठाना है, क्योंकि power की maximum आपसे definition पूछी जाएगी, और serious से आपको जोना numerical दे दिया जाएगा, कि यह रहा power का formula, ठीक है, power का formula आपको पता होना चाहिए, यह रहा numerical, अब लगाओ power का formula, जो भी चीजे given है उसके according और निकालो जो भी question में पूछा गया है, तो यह चारो formulas आपको by heart learn होने चाहिए, अच्छी तरीके से दिमाग में बिठा लो, कभी भी exam में इसका derivation नहीं पूछा जाता है, जैसे मैंने चारो formulas derive करके बताएं आपको, यह कभी नहीं पूछा जाएगा, आपको सिर्फ 1, 2, 3, 4, यह formulas आपको ध्यान होने चाहिए, और अगर नहीं भी है ना, तो एक जीज़ अमेशा ध्यान रखना, वो क्या है power की definition, power की definition हमसे क्या बोलती है, कि कितना amount of electrical energy किसी electronic device ने consume की है per unit time, या कितने amount की heat energy liberate करी है, किसी electronic device ने per unit time, वो क्या हो जाएगी, उसके power के बराबर हो जाएगी, power की 4 formula है, भई P is equal to energy, जो की किसी electronic device में consume करी है, divided by time, तो इस energy को आप work done भी लिख सकते हैं, इस energy को आप heat energy भी लिख सकते हैं, क्योंकि जितनी energy आप electronic device को दोगे न, उतनी ही वो heat produce करेगा, तो E is equal to H, is equal to H का formula लगा दिया, according to Joule's law of heating, तो I square into R into T, जो also लगा दिया, V divided by I लिख दिया, तो तीसरा formula क्या आँगया, P is equal to V into I, इस I की जगा मैंने क्या लिख दिया, V by R, तो ये चौथा formula आगया, इसका आप लें फटा-फट से एक screenshot, पोईकि ये हैं बहुत जरूरी, ठीक है, तो मैं हजाती ही स्क्रीन के बाहर, आप इसका screenshot लेंगे on the count of 5, so your time starts now, so 5, 4, 3, 2 and 1, I hope आपने इसका screenshot ले लिया होगा, अब हम बात करते हैं थोड़े आगे की, आगे क्या है भाई, पावर की भी तो कोई ऐसा unit होनी चाहिए, क्या हो सकती है, calculate करके निकालते हैं, पावर का मैंने आपको formula क्या बताया, कि ये क्या होती है, work done divided by time, है ना, या आप इसको क्या लिख सकते हो, energy, चाहिए, work done अगर नहीं भी लिखना है, तो छोड़ो, पावर क्या होती है, कि बही कितनी heat, किसी electronic device ने, कितनी energy consume करी है, किसी electronic device ने, या कितनी heat energy, liberate करी है, किसी electronic device ने, per unit time, तो energy divided by time, energy की ऐसा unit क्या होती है, joules होती है, time की कित्ती होती है, seconds होती है, तो joules second inverse क्या हो जाएगा, पावर की ऐसा unit, अब एक scientist है, ठीक है, जिनका नाम James Watt था, उन्होंने पावर की उपर, काफी मेहनत करी थी, तो उनकी मेहनत को respect करने के लिए, हमने क्या करा, James second inverse, सॉरी, जो joules second inverse है, उसको, हमने क्या नाम दे दिया, उसको हमने दे दिया, क्या what, ठीक है, James Watt नाम की scientist है, जिन्होंने पावर की उपर, काफी मेहनत करी थी, तो हमने जूल्स second inverse, जो आया है, उसको हमने नाम दे दिया, क्या what, ठीक है, तो पावर क्या हो जाएगी भाई, पावर का formula हो जाता, पावर की ऐसा unit क्या हो जाती है, पावर की ऐसा unit हो जाती है, आई बात आपको समझ में, आप क्या बोल रहे हैं, इट इस सेट टूबी, अच्छा, फिर इसके बार में, अगर आपको 1 वाट पावर, 1 वाट पावर अगर आपको define करना, तो आप क्या करोगे, if 1 ampere current flows through a circuit, having 1 volt potential difference, तो 1 watt is equals to 1 volt into 1 ampere, अगर आपको 1 watt को इन्होंने define कर दिया है, अगर आपको 1 watt पावर करनी है, define तो आप कैसे करोगे, 1 watt पावर is that power, जो की कोई भी electronic device की होती है, जब वो क्या करे, 1 joule energy consume करे per second, 1 second में कितनी energy consume करे, 1 joule, तो उस electronic device की power क्या हो जाएगी, 1 watt, इतना clear आप सबको, तो अभी जो भी हमने चीज़े पढ़ी है, उसका हम कर लेते हैं, एक जल्दी से quick revision, क्या पढ़ा था हमने, अभी power की बारे में बाते खतम हुई नहीं है, अभी हमें commercial unit of power भी पढ़नी है, क्या होती है commercial unit of power, और क्या ज़रूरत है इसकी ये भी हम देखेंगे, लेकिन अपने next session में, अभी जो चीज़े हमने पढ़ी हैं, उसको हम कर लेते हैं, फटा-फट से revise, क्या पढ़ा हमने, कि भाई power क्या होती है, किसी भी electronic device की, जितनी भी electrical energy, कोई electric appliance consume करता है, पर unit time, या कोई भी electronic device, जो heat energy liberate करेगा, पर unit time, वो हो जाएगी, उस particular electronic device की power, ठीक है, क्योंकि हमें पता है, कि भाई electronic device के अंदर क्या होते हैं, free electrons होते हैं, जैसे ही उस device को आप किसी, battery या cell के across connect करोगे, एक potential difference set हो जाएगा, electrons उस electrical appliance के अंदर, कहां से कहां भागेंगे, low to high potential भागेंगे, low to high potential जाने के लिए, किसी को मेहनत करनी पड़ेगी, work करना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा, वो काम कौन करेगा, battery करेगी, 9th class में हमने पढ़ा था, कि work done किसके बराबर होता है, energy के बराबर होता है, याने कि battery ने क्या किया है, electrons को energy दी है, और इसी electrons के चलते, electrons क्या कर लेते हैं, flow करना शुरू कर देते हैं, जब वो flow करेंगे, तब ही वो collision शो करेंगे, और अगर एक बार electrons ने collision शुरू कर दिया, तो क्या हो जाएगा, heat produce हो जाएगी, electrons को collision मतलब क्या, उनकी vigorous clapping, जिस तरह से हम clapping करते हैं, heat produce होती है, similarly, electrons भी क्या करेंगे, vigorous clapping करेंगे, collision करेंगे, heat produce हो जाएगी, तो electrons heat कैसे produce कर पाए, क्योंकि battery उसे क्या दे रही थी, energy दे रही थी, तो जितनी energy electrons को मिलेगी, उसी energy को वो क्या कर देगा, convert heat में कर देगा, वही energy क्या होती है, energy को ना आप, according to law of conservation of energy, आप जो energy है, उसको ना बना सकते हैं, ना आप उसको destroy कर सकते हैं, वो हमेशा एक form से दूसरे form में convert होगी, तो जो electrical energy, battery ने electrons को दी है, किसके electrons को, उसके electrons को, उसी electrical heat को, उसी electrical energy को, जो electron से वो किस में convert कर देंगे, heat energy में convert कर देंगे, याने कि जो electrical energy है, वो किस में convert हो जाती है, heat energy में convert हो जाती है, कौन करता है, electrons करता है, तो electrons heat कैसे produce कर पा रहे हैं, क्योंकि उनको energy मिल रही थी, battery से, तो एक electronic device ने कितनी energy consume करी है per unit time या कितनी heat energy liberate करी है per unit time ये हो जाएगी उसकी power पावर की 4 formula होते हैं एक तो power का formula होता है work done upon time ठीके दूसरा होता है power is equal to v into i तीसरा होता है power is equal to v square upon r और चौथा होता है p is equal to power is equal to i square into r ये 4 formulas होते हैं power की हमेशा ध्यान रखने है ऐसा unit क्या होती है power की तो देखो हमारा जो power मतलब क्या energy consume divided by per unit time तो energy की ऐसा unit क्या होती है joules time भी कितनी होती है second तो ये कितना हो जाएगा joules second inverse और इसी joules second inverse को हम क्या बोल देते हैं वाट भोल देते हैं क्यों क्योंकि जेम्स वाट नाम की एक scientist आयते है जुन्होंने power के ओपर काफी मेहनत करी थी तो उन्होंने हमने क्या किया जो joules second inverse है उसको हमने वाट नाम दे दिया तो ऐसा unit क्या हो जाएगी power की वाट हो जाएगी बस आज की session के लिए इतना ही अभी power का topic खतम नहीं हुआ है next session में हम बात करेंगे commercial unit of power की क्या होती है commercial unit of power तो इस session के लिए इतना ही हम मिलेंगे अपने next session में तब तक आप क्या करेंगे हमारे जो official website magnetbrains.com उसे visit कर लिजेगा जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिले वाले हैं playlist में साथी साथ सभी topics के वहां पे आपको होंगे notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnet brains thank you for watching Hello everyone, आज के इस session में हम बात करने वाले हैं complex combination of resistors की अब आप बोलेंगे कि मैं resistors का मतलब तो समझ में आता है resistors का combination भी हम पढ़ चुके हैं कौन-कौन से combination एक तो हो गया series, दूसरा हो गया parallel लेकिन ये complex combination क्या होता है तो देखो, अभी तक हम बात करें थे हमारे circuits की जहां पे जो हमारे resistors होते थे या तो वो series में arranged होते थे या फिर वो parallelly arranged हमें देखने को मिलते थे लेकिन अब हम बात करेंगे उन circuits की जहां पे हमारे जो resistors हैं वो series में भी arranged मिलेंगे आपको और parallelly भी arranged मिलेंगे इसलिए इस combination को हम क्या बोलते हैं complex combination बोलते हैं तो आज के इस session का मैंने target fix कर दिया है कि आज के session में हमें complex combination of resistors समझना है और कैसे समझेंगे? numerical से समझेंगे तो भाई जब target होगे set तो फिर देरी किस बात की? तो चली start करते हैं आज का हमारा lecture So this is Vibhuti Khare Welcome to Magnet Brains जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost याने कि Magnet Brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है Quality Education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का यह हमारा session जहां पे हम बात करेंगे Combination of resistors कौन सा combination भई? Complex combination क्योंकि यहां पे हम इस series में भी मिलने वाले resistors और parallelly भी arranged मिलने वाले resistors So, in this combination circuit has some resistors connected in series combination and some in parallel combination This type of combination is called complex circuit उस circuit को हम बोलतेते हैं complex क्योंकि महां पे resistors series में भी arranged मिलेंगे और parallel arrangement में भी मिलेंगे The following are some examples which will help you to solve questions on combination of resistances in series and parallel both I hope आपको complex combination का मतलब समझ में आया होगा complex circuit का मतलब समझ में आया होगा अब अगर आपको ये सारी चीज़ा समझ में आ गई हैं तो हम जल्दी से बढ़ते हैं अपने first question के उपर first numerical के उपर ये वाला जो सवाल है ये आपकी NCRT का है तो भाई जो सवाल NCRT में दिये होते हैं उन्हें solve करना तो हमारा सबसे पहला first बनता है हमारा तो सवाल क्या बोल रहा है हम से In the given figure R1 is equals to 5 ohms R2 is equals to 10 ohms R3 is equals to 15 ohms and R4 is equals to 20 ohms और एक और resistor है भाई R5 भी है कितना है R5? 20 ohms का है and a 15 volt battery is connected to the arrangement calculate the total resistance in the circuit and the total current flowing in the circuit याने कि हमारे पास एक circuit है जिसमें कि 15 volt की battery लगी हुई है और total 5 resistor है 2 ohms का 5 ohms के sorry 2 के नहीं है 5 का है 10 का है 15 का है 20 का है और 25 का है पूछा क्या गया है हम से कि इस पूरे circuit में total resistance कितना होगा और total current कितना बहेगा circuit में अब इस तरह से आपको एक diagram दिया है circuit का जहाँ पर आपको दिख रहा है 5 resistors तो दिये है लेकिन क्या यहाँ पर difference है कि 2 resistors जो है वो एक combination बना रहे है बाकि के जो 3 resistor है R3, R4, R5 ये तीनों मिलके अपना एक अलग combination बना रहे है ठीक है R1, R2 ने अपना combination बनाया कौन सा बनाया भाई देखने से हमें समझ में आ रहा है कि R1, R2 मिलके क्या बना रहे है parallel combination बना रहे है उसी की तरह R3, R4 और R5 भी क्या कर रहे है एक parallel combination बना रहे है अब देखने में तो ये सवाल हमें कैसा लगेगा parallel combination का लगेगा क्यों? क्योंकि हम देख रहे हैं कि सभी resistors कैसे है parallelly arranged है तो फिर इसे हमने complex combination की category में क्यों डाला है क्यों हम complex combination of resistors के topic में इसे पढ़ रहे हैं एक काम करते हैं इसको solve करना शुरू करते है अपने आप आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से ये resistors आपस में series में भी connected है parallel arrangement तो हमें देख रहा है लेकिन series कहां से आएगा ये भी हम देखते हैं देखो एक काम करते हैं एक-एक करकी combination को solve करते हैं सबसे पहले तो हमारे पास जो उपर वाला combination है उसे हम solve कर लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा R1 और R2 कैसे connected होते हैं R1 और R2 connected हैं parallelly और parallelly जब हमारे resistors corrected होते हैं तो हम क्या निकालते हैं सबसे पहले R effective निकालते हैं R effective कैसे निकलता है भाई parallel combination में 1 upon R effective निकलेगा कैसे 1 upon R1 plus 1 upon R2 जब हमें parallel combination में effective resistance निकालना होता है minimum effective resistance तो हम क्या करते हैं जो individual resistors हैं उनके resistance का reciprocal लेते हैं 1 upon कर देते हैं और फिर इसके बार में उन्हें add करते हैं तो यहाँ पर R1 कितना है भाई आरवन हमें सवाल में दिया गया है 5 oohs तो यहाँ पर हम लिख दिया क्या 1 upon 5 R2 कितना दिया गया है भी सवाल में हमको दिया गया है R2 10 ohms तो यहाँ पर हम मुख देते हैं 1 upon 10 ड़ पर신 जब एक करके दोनों ही Kings को solve करते हैं ठीक है तो फिर्स वाला जो मारा combination है उपर वाला यहाँ पर R1 और R2 है पैरलल arrangement में तो पैरलल combination में हम R effective कैसे निकालते हैं इंडिविज्वल रजिस्टर के resistance को हम का हम reciprocal लेते हैं उस reciprocal को हम कर देते हैं add तो R effective कौन सा निकले रहे हैं हाँ पर 1 upon R1 plus 1 upon R2 तो 1 upon 5 plus 1 upon 10 values given हैं सभी resistor के resistance की values हमें given हैं सवाल में अब क्या करेंगे common factor ले लेंगे कितना आ जाएगा 10 5 में ऐसा क्या multiply कर दें कि 10 आ जाए तो आपका जवाब होना चाहिए 2 10 में ऐसा क्या multiply कर दें कि 10 आ जाए तो आपका जवाब होना चाहिए 1 तो हमारा R effective कितना निकला आर एफेक्टिव हमारा निकला 3 upon 10 ohms ठीक है 3 upon 10 ohms निकल गया अब यह जो R effective है यहाँ पे हमारे पास दो combination हैं यानि कि यहाँ पे R effective दो मिलने वाले हैं यह वाला जो R Effective मिला है, Effective Minimum Resistance, यह कौन सा है? यह Minimum Effective Resistance हमारे पास निकला है, यह पहले वाले combination का है. दूसरे वाले combination का भी निकलेगा, तो यह काम करते हैं, इसको अब हम सिर्फ R Effective नहीं बोलेंगे, इसका नाम हम रख देते हैं, R- Effective. क्या रख दिया मैंने इसका नाम? R- रख दिया है. क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो parallel combination है, और दोनों से ही हमको Minimum Effective Resistance मिलने वाला है. यानि कि दो R- Effective मिलेंगे, तो confusion ना हो, इसके लिए मैंने इसका नाम रख दिया है, पहले वाले combination का R- Effective, R- Effective, जो कि कितना आया है? 3 upon 10 Ohms आया है. तो यहाँ पे मैं क्या लिख देती हूँ? R- Effective कितना आया भई? 1 upon R- Effective कितना है? 3 by 10. तो उसका मैं अगर उल्टा कर दो, तो कितना आ जाएगा? 10 upon 3 Ohms. तो R- Effective कितना आया? 10 upon 3 Ohms, यह पहले वाले combination का है. यह चीज़ अगर आपको समझ में आ गई हो, तो अब हम बात करते हैं हमारे दूसरे वाले combination की. मैंने आपको पहले ही बोला था कि हम क्या कर रहे हैं? हम एक के करके दोनों ही combination को देखेंगे. अब क्या हो गए हाँ पे? जो यहारा second वाला combination है, parallel combination उसको हम solve करते हैं. क्या निकालेंगे हम? R- Effective निकालेंगे. R- Effective कैसे निकलेगा? 1 upon R- Effective is equal to 1 upon R2, इसको भी मैं हटा देती हूँ, यहाँ पे कितना आ जाएगा? Is equal to 1 upon R3 plus 1 upon R4 plus 1 upon R5. क्योंकि हमारे पास जो second combination है, उसके पास past resistor है, इसलिए हमने क्या किया? Sorry, 3 resistor है. इसलिए हमने क्या किया? R3, 1 upon R3 plus 1 upon R4 plus 1 upon R5. ठीक है? अब देखो, R3 के value कितनी given है? R3 के value given है 1 upon 15. R4 के value कितनी given है? R4 के given है हमारे question में 20. तो यहाँ पे मैंने 1 upon 20 लिख दिया. फिर R5 की value कितनी given है? R5 के value हमें 25, तो यहाँ पे हमने 1 upon 25 ले लिया. R3, R4 और R5 इन सब ही क्या resistance है, उसको मैंने क्या लिया है? रैसी प्रोकल में ले लिया है. क्यों? क्योंकि हमें 1 upon R effective निकाला है. हमें minimum effective resistance निकाला है हमारे parallel combination में. अब क्या करेंगे? अब एक काम करते है, common factor ले ले लेते हैं. मेरे ख्याल से हमें हमारा common factor है, वो कितना आएगा? 300 आएगा. एक काम करते हैं, इसको solve कर लेते हैं, cross check कर लेते हैं. 15, 20 और यह कितना हो जाएगा? 25. तो 5, 3 is a 15, 5, 4 is a 20, 5, 5 is a 25, फिर 3, 1 is a 3, 4 और 5 as it is नीचे आएगा, फिर आजाएगा 4, 1 is a 4, 5 as it is नीचे, 5, 1 is a 5 यह हो जाएगा. तो common factor कितना निकला भाई? 5, 3 is a 15, 5, 4 is a 20. कितना आगया? 300 आगया. तो common factor हमारा कितना आया? 300. अब 15 में ऐसा क्या multiply कर दें भाई? कि 300 आजाएगा? तो 15 में ऐसा क्या multiply कर देंगे? 5, 4 is a 20 कर देंगे. 20 में ऐसा क्या multiply कर दें कि 300 आजाएगा? तो आपका जवाब होना चाहिए 15. 25 में ऐसा क्या multiply कर दें कि 300 आजाएगा? तो आपका जवाब होना चाहिए 4, 3 is a 12. कितना आ जाएगा इन सबको add कर दो आप तो 300, denominator में तो 300 ही आएगा numerator में कितना आ जाएगा 25 प्लस 15 प्लस 12 कितना जाएगा 7, यह जाएगा 3, यह जाएगा 4 याने कि numerator में आगे अपना कितना 47 तो हमारे पास जो R effective निकला दूसरे वाले combination का जिसमें कि 3 resistors लगे हुए थे हमारे पास R3, R4, R5 तो 1 upon R effective उसका कितना आया भाई 47 upon 300 सही है अब देखो जैसे कि हमने पहले वाले combination में R effective को नाम दे दिया था मैंने आपको पहले ही बोला था कि हमारे पास 2 parallel combination है याने कि हापर R effective कितने मिलेंगे 2 मिलेंगे तो confusion ना हो इसके लिए मैंने इसको R dash effective नाम दे दिया तो उसी की जैसे मैं इसको भी नाम दे दूँगी जो second वाला combination है इसके भी R effective को मैंने नाम दे दिया क्या नाम दे दिया मैंने यहाँ पर मैंने दे दिया R effective double dash उसको single dash था तो इसको मैंने double dash नाम दे दिया कितना आया 1 upon R effective कितना आया है 47 upon 300 तो इसका मैं reciprocal ले लूँगी तो कितना आजाएगा 300 divided by 47 तो यहाँ पे R dash effective R double dash effective कितना आया भाई यह आया हमारा 300 divided by 47 ohms step by step चल रहे हैं पहले वाले combination को solve किया तो कितना आया R dash effective 10 upon 3 दूसरे वाले combination को solve किया तो R double dash effective कितना आया 300 divided by 47 ठीक है अब एक काम करते हैं देखो इस तरह की जो सवाल आता है ना complex combination वाले वहाँ पे हम क्या करते है आर effective आपने एक बार combination का निकाल लिया अब उस combination की जगह पे आप क्या रख देते हैं आप एक resistor रख देते हैं यानि कि क्या बोला चाहरी हूं मैं कि जो हमारे पास complex circuit होता है complex combination होता है जहां पर आपको different combinations देखने को मिलते हैं तो आपको series देखने को मिलेगा या आपको parallel देखने को मिलेगा इस सवाल में हमारे पास दो parallel combination है दोनों ही parallel combination को हमने solve कर लिया अब इन दोनों ही parallel combination की जगह पे हम क्या रख देते हैं एक resultant resistor रख देते हैं यानि की ये वाला जो हमारा Combination है, इसकी जगह पे हम रख देते हैं. एक resultant resistor. ठीक है? और ये जो हमारा दूसरा वाला Combination है, इसकी जगह भी हम क्या रख देते हैं? एक resultant resistor. ठीक है? और फिर इसके बार में, इन दोनों को जोड़ो, बीच में हमारा m meter भी लगा हुआ है अब देखो जारा क्या अब आपको हमारे resistor series में नहीं दिख रहे हैं मैंने क्या किया दोनों ही parallel combination को solve कर लिया दोनों के ही r dash effective r double dash effective निकाल लिये अब ये जो combination है ना इसको मैं हटा दूँगी इस combination की जगा पर मैं सिरफ एक resistor रखूंगी जिसको मैं क्या बोलती हूं resultant resistor यानि कि इस वाले combination का एक resultant resistor निकल के आया है सपोज उसको मैं नाम देती हूं कितना आरवन तो दिया हुआ ना आर ए नाम देती हूं ठीक है इस पूरे combination की जगा पर मैंने क्या रख दिया है एक resultant resistor रख दिया है जिसका नाम क्या है आर है similarly जो मेरे पास दूसरा वाला combination है ना इसकी जगा मैं रख देती हूं क्या एक resultant resistor ठीक है और उसको मैंने क्या नाम दे दिया आर बी नाम दे दिया तो आप आर ए और आर बी का आइंजमेंट देखो आप सीरीज में है ना बीच में एम मीटर ही तो लगा है तो आर ए आर बी यानि की दोनों ही पैरलल कॉंबिनेशन के जो रिजल्टेंट रजिस्टर्स हैं आपस में कैसे कनेक्टड है सीरीज में कनेक्टड है तो अब हम क्या करेंगे अब हमारे पास जो आर इफेक्टिव दोनों जो निकले है आर डैश डबल डैश डबल डैश डबल डैश इफेक्टिव और डैश इफेक्टिव उन दोनों को हम क्या कर देंगे एड कर देंगे क्यों क्योंकि भाई ये देखो ना जो हमारे पास R A आया है उसका कितना है resistance उसका है resistance इतना कांगे हमारा 10 by 3 और जो हमारे पास R B है उसका resistance कितना है उसका resistance आया है 47 divided by 300 चीजे हो रही है आपको clear I hope यह आपको समझ में आ रहा होगा हमने बिल्कुल step by step चीजे solve करी थी उपा वाला combination पहले solve कि ठीके फिर उपा वालों जो combination है उसको हटा करके मैंने एक resistor रख दिया resultant resistor उसका नाम मैंने रखा क्या R A similarly नीचे वाले को भी हटा करके मैंने एक resistor रख दिया जिसका मैंने क्या नाम दिया resultant resistor R B R A का जो R' resistance कितना है तो आप बोलोगे R A का resistance कितना आएगा भाई तो R' effective is equal to 10 by 3 similarly जो R B है हमारे पास उसका resistance कितना आएगा तो R effective double dash is equal to 300 upon 47 R A और R B दोनों कैसे connected हैं आपस मैं series में connected हैं तो अब मैं क्या करने वाली हूँ 10 by 3 plus 300 by 47 करने वाली हूँ क्योंकि series में हमें पता है वह यह parallel में हमको रैसी प्रोकर लेने की जरवरत पड़ती है series में तो हम बिल्कुल add कर सकते हैं तो 300 divided by 47 plus 10 by 3 कर देंगे I hope यह चीज़े आपको clear हो रही होंगी ठीक है? क्या निकलेगा answer? answer आएगा आपका total कितना हो जाएगा resistance? 9.71 ohms यानि कि पूरे circuit का total resistance कितना आया? 9.71 ohms 9.71 ohms कैसे आया भाई? 10 by 3 को solve करोगे तो कितना आएगा? 3.33 और 300 by 47 को solve करोगे तो कितना आएगा? 6.38 दोनों को add कर दो, कितना आजाएगा? 9.71 ohms तो total resistance कितना है हमारे circuit का? 9.71 ohms second सवाल क्या पूछा गया था? total current पूछा गया था तो current, पूरे circuit का current हम कैसे निकालते हैं? भाई, ohms तो लगाते हैं V is equals to I into R यही करते हैं, current पूछा गया था resistance तो हम आज़े निकाल चुके हैं कितना आया है हमारा? 9.71 और voltage हमें पता है कितने voltage की battery लगी हुई थी भाई? हमारे पास, हमारे पास लगी हुई थी 15V की battery तो V की जगा मैंने लिग दिया 15 R की जगा मैंने लिग दिया कितना? अभी अभी calculate किया है 9.71 तो यह कितना हो जाएगा? 1.54 Amperes current पूरे circuit में कितना current flow होगा? 1.54 Amperes ठीक है? I hope यह सवाल आपको समझ में आया होगा यह आपकी NCRT का सवाल है तो NCRT का सवाल तो हम बिलकुल भी नहीं छोड़ते हैं इस भी क्वशन नहीं छोड़ते हैं NCRT का तो I hope मैंने बहुत ही step by step बताया है I hope आपको इस चीज समझ में आई होगी अब बहुत से बच्चों के दिमाग में आएगा कि मैं आपनी जो पहलर कॉम्बिनेशन सॉल किया था तो कॉम्बिनेशन सॉल करने के बाद आपने R' effective निकाल लिया R' डबल डश effective निकाल लिया लेकिन आपने इस कॉम्बिनेशन में इक्विवेलेंट या आप बोल सकते हो कि आपने एक एक रिजिस्टर क्यों रख दिया उठा करके resultant resistor क्यों रखा combination को हटा करके वो इसलिए क्योंकि अगर हमने resultant resistor नहीं रखा पूरे combination को हटा करके तो आपकी जो question है ना वो complex को complex ही रहेगा जब हम किसी question को solve करते तो हम क्या करते हैं उसको simplify करते जाते हैं लेकिन अगर आपने resultant resistor नहीं रखा अपनी understanding के लिए तो फिर आपका चीजें आपके लिए complicated ही रहेंगी वो simplify हो ही नहीं पाएंगी इसलिए मैंने क्या किया दोनों ही combination को हटा करके इन दोनों के ही ऐसे ही नहीं हटा दिया है मैंने पहले combination को मैंने solve किया इसके बाद में दोनों को हटा करके कि मैंने क्या रख दिया एक-एक resultant resistor रख दिया और उस resultant resistor का resistance कौन सा होगा इसका होगा r' effective और इसका होगा r' effective I hope यह आपको समझ में आ गई होंगी चीजें अब अगर आपको इसका लेना है screenshot तो फटा-फट ले लो यह पूरे ही हमारे सवाल का solution है तो on the count of 5 आप इसका screenshot लेंगे So 5, 4, 3, 2, and 1 I hope आप सभी ने इसका screenshot ले लिया होगा अब हम बढ़ते हैं हमारे next question पे Next question क्या है बई? Calculate the effective resistance between points A and B in the networks shown in figure देखो, सवालों का तो यह है कि सवाल जाना endless होते है कितने ही level क्यों ना ले लो आप एक के बाद एक level 1 जो है ना बढ़ता जाएक Level 1 के बाद level 2 आएगा 2 के बाद 3 आएगा ठीक है? तो difficulty levels तो बढ़ते ही जाने हैं और number of questions भी बढ़ते ही जाने हैं हमारा aim क्या होना चाहिए? हमारा aim होना चाहिए कि हम सभी level के at least 1 के question करते जाएं ताकि exam में जब हमारे पास सवाल आए कोई pattern आए तो हम उससे बिलकुल अंजाने नहीं रहे कि अरही वाला pattern तो हमें पता ही नहीं था ठीक है? तो चिंदा मत करो इस chapter में मैं आपको जितने question करा रही हूँ अभी आप उतने कर लो जब आएगी आपके exams की बारी जब हम revision करने पे आएंगे तो revision में आपके पास सिर्फ और सिर्फ सवाली आने वाले हैं क्यों और ही मैं आपको बिलकुल नहीं पढ़ाऊंगी पढ़ाऊंगी जितनी जरूरत होगी revision के लिए उतनी पढ़ा दूँगी मैं ठीक है तो अभी जितने सवाल मैं आपको बता रही हूँ पैटर्न बता रही हूँ उस पैटर्न को देख लो जब exam की बारी आएगी तो revision में हम बहुत सारे question करेंगे ठीक अब देखो यह आपके पास एक सवाल है जहां पे आपको total चार पॉइंट्स दिख रहे होंगे कौन-कौन से यह रहा point A, यह रहा point B, यह रहा point C और यह रहा point D हमें क्या बोल रहे हैं कि effective resistance निकालना है between points A and B A and B points के across हमें क्या निकालना है effective resistance निकालना है अब यह वाला जो pattern है हो सकता है आप लोग को इसमें से बहुत से वच्चों जिसमें आपको समझ में ना आ रहा हो कि यह भाई यह क्या pattern है ना यहाँ पे हमको parallel दिख रहा है resistors का combination ना हमको यहाँ पे series का दिख रहा है एक काम करते हैं एक के करके चीज़ों को solve करते जाते है step by step अपने आप सब दिखने लगेगा देखो अभी थोड़ी तर के लिए सवाल भूल जाओ अभी इधर देखो मेरे पास क्या है एक resistor है कुछ इस तरीके का यह रहा क्या मेरे पास एक resistor resistor 1 नाम दे दिया मैंने नाम करन कर दिया फिर यह रहा क्या मेरे पास दूसरा resistor ठीक है यह क्या है मेरे पास दूसरा resistor है और यह रहा मेरे पास क्या 3rd resistor ठीक है 1st resistor, 2nd and 3rd अब आप एक काम करो क्या आपको 2nd और 3rd resistor सीरीज में नहीं दिख रहे हैं सेकेंड और थर्ड रिजिस्टर क्या आपको सीरीज में नहीं दिख रहे हैं एक काम करते हैं इसको और सिंप्लिफाइ करते हैं अभी पहले वाले को हटा दो अभी सिर्फोकस करो सेकेंड और थर्ड रिजिस्टर पे ये बिल्कुल सीरीज में है कैसे मैंने क्या करा है ना बस wire को उठा करके घुमा दिया है थोड़ा अभी तक मेरा wire कहा जा रहा था horizontally जा रहा था मैंने क्या किया wire को थोड़ा सा उठाया और vertically रग दिया तो ये आपको L shape का structure दिखने लगा लेकिन असलियत में क्या हो रहा है भाई कि जो हमारा resistor है ना second और third कि दोनों आपस में series में ही connected है कैसे अगर मैं इस wire को उठा करके horizontally लिटा दू जैसे पहले था वैसी रग दू मैं तो ये क्या बन जाएगा ये कुछ इस तरह का बन जाएगा है ना कैसा बन जाएगा कुछ इस तरीके का बन जाएगा तो अब देखो क्या अब आपको दोनों resistor series में नहीं दिख रहा है बिल्कुल दिख रहा है सिर्फ visualize करने की जरुवत है आपको इन सवालों में एक बार आपने चीजों को visualize करना सीख लिया आपके लिए ये सभी questions हो जाने वाले है let do क्या करा था मैंने मेरे पास दो resistor से यह रहा second resistor यह रहा मेरे पास third resistor मैंने आपसे बोला कि यह दोनों ही resistors कैसे हैं series में connected हैं आपने बोला नहीं हम कैसे मालने तो कोई बात नहीं मैंने क्या क्या यह वाला जो वायर है ना इसको पकड़के मैंने क्या कर दिया लिटा दिया टू के लेवल पर ही मैं उसको ले आई तो देखो अब एक होरिजॉंटल लाइन बन गई रिजिस्टर की जहां पर हमारा सेकेंड और थर्ड रिजिस्टर कैसा है दोनों ही सीरीज में आपको दिखने लगे अब दिखने लगे इस समय हो सकता है नहीं दिख रहे होंगे ठीक है I hope यह जीज़ आपको समझ में आई होगी अगर यह दोनों रिजिस्टर सीरीज में है तो अगर मैं इस वायर को पकड़के खड़ा कर दू तो भी क्या होगा यह रिजिस्टर इसके सीरीज में ही रहेगा सीरीज का मतलब ऐसा नहीं है कि जब तक आपको स्ट्रेट लाइन में ना दिखें रिजिस्टर तब तक वो सीरीज में नहीं कहलाएंगे यहाँ पे भी आपको क्या मिल रहा है रेजिस्टर सीरीज में ही मिल रहा है एक horizontal line में है लेकिन अगर मैंने इस wire को पकड़ के ऐसे उठा दिया उपर कर दिया तो भी तो क्या होगा रेजिस्टर सीरीज में ही रहेंगे ना parallel थोड़ी बन जाएंगे wire तो दोनों में एक ही connected है इसलिए second और third resistor क्या है अभी सीरीज में है I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी अब मैं इसको wrap कर देती हूँ अब हम combination लेते हैं अपना कौन सा यह वाला resistor हो गया और एक यह वाला resistor हो गया यह हो गया resistor 2 यह हो गया resistor 3 अब ले आओ first वाला resistor जो हमने पहले wrap कर दिया था अब उसे ले आओ वापस यह जो मेरा first वाला resistor है अब इसका combination मुझे बताओ इसका arrangement बताओ second और third के साथ वह second और third के लिए तो हमने बोल दिया कि दोनों कैसे connected है सीरीज में है लेकिन पहले वाले का क्या क्या second और third first resistor के साथ भी सीरीज में connected है बिल्कुल भी नहीं क्यों क्योंकि अब यह वाले जो resistor हमारे second और third यह first वाले के साथ parallelly arranged है कैसे arranged है एक काम करते है सबसे पहले तो जो हमारे second और third resistor है उसको जो combination बना है series combination उसको हम solve कर लेते हैं कैसे solve करेंगे suppose जो हमारा second और resistor था उसका resistance कितना था 1 ohm और third वाले का भी हम दिलेते हैं कितना 1 ohm calculation को easy करने के लिए series में जब resistor connected होते हैं तो effective resistance हम कैसे निकालते हैं R1 प्लस R2 तो यहाँ पे भी मैंने क्या कर दिया R2 प्लस R3 कितना हो जाएगा 1 प्लस 1 यह कितना हो गया 2 ohms यानि कि यहाँ पे आपको resistor 2 और resistor 3 का series combination आपको दिख रहा था उसका effective resistance कितना आया है भाई 2 ohm आया है ठीके कितना आया है 2 ohm आया है अभी अभी मैंने आपको क्या पता था previous सवाल में कि जब आप किसी combination को solve कर लेते हो ना उस combination में कितनी resistors क्यों ना हो चाहे 2 हो चाहे 3 हो चाहे 4 हो एक बड़ आपने combination solve कर दिया उस combination को हटा करके क्या रखोगे आप अब सिर्फ एक resultant resistor रखोगे जिसका resistance कितना होगा effective resistance के बराबर होगा यहाँ पे भी मेरे पास एक series combination था resistor 2 और resistor 3 का उसको मैंने क्या कर दिया solve कर दिया R effective कितना निकाल लिया मैंने 2 ohms निकाल लिये अब क्या होगा इस पूरे combination की जगा पे मैं क्या करूंगी सिर्फ एक resultant resistor रख दोंगी कैसे रख दोंगी इसको हटा देती हूँ अब मैं इसको मैं रब कर देती हूँ तो यहाँ पे मैंने क्या ले लिया एक resultant resistor ले लिया जिसका R effective कितना है 2 ohms है ठीक है यह क्या आगया मेरा यह आगया resultant resistor अब एक बात बताओं यह वाला जो resultant resistor है क्या यह मेरे first वाले resistor के साथ parallel combination में नहीं है बिल्कुल है दिख रहा हमें यह रहा हमारा resistor 1 और यह रहा क्या उसका resultant resistor दोनों कैसे हैं parallel combination में इसका मतलब क्या resultant resistor parallel combination में है first resistor के इसका मतलब क्या जो हमारे second और third resistor थे न वो भी parallel combination में ही थे first resistor के भाई यह resultant resistor आया कहां से जो हमारा series combination था second और third resistor का उसी को solve करके आया है उस combination को हटा करके ही तो मैंने एक resultant resistor रखा है तो अगर मेरा resultant resistor क्या है first वाले resistor के साथ parallely arranged है क्याने की जो मेरे second और third resistor थे न वो भी कैसे थे parallel combination में ही थे first resistor के साथ होगी second और third आपस में series में connected थे बस मैंने क्या करा था wire को उठा करके थोड़ा सा घुमा दिया था vertical यह रख दिया था उस combination को मैंने solve किया तो आर effective कितना निकला भाई 2 ohms निकले उस combination को हटा करके मैंने क्या किया एक resultant resistor रख दिया और मैंने यह observe किया है इसका resistance कितना है 2 ohms है तो अब आप इसका R effective कैसे निकालोगे R effective कैसे निकलता है पैरलल का भाई 1 upon R effective is equal to 1 upon R1 plus 1 upon R कौन सा R है भाई यह हमारा resultant resistor का double R का कितना हो जाएगा R1 की value कितनी है भाई 1 upon 2 और हमारा resultant resistor है उसका भी resistance कितना है था 1 upon 2 यानि कि इस पूरे combination का जो मारा initial combination था ना ये वाला ये रहा हमारा resistor 2 ये रहा 3 और ये रहा क्या 1 इस पूरे combination का resultant resistance कितना आया भाई तो आपकर जवाब होना चाहिए 1 ohms ये मैं क्यों बता रही हूँ क्योंकि ये सहीम चीज second वाले question में apply होने वाली है अगर आपको ये समझ में आ गया है तो ये वाला भी बड़े आसानी से समझ में आ जाएगा ठीक है resistor 2, resistor 3 series में connected थे दोनों को solve किया combination को जो combination हमने निकाला उसकी जगा हम में रख दिया क्या एक resultant resistor जो कि हम में notice किया कि अरे ये तो first वाले resistor के साथ parallel में arranged था फिर हमने क्या किया आर effective निकाल दिया तो हमारे पास पूरे combination का आर effective कितना आ गया 1 ohms I hope इचीज आपको समझ में आई होगी अब एक काम करते हैं अब जो हमारा सवाल है न उस पे आते हैं ठीके हमारा सवाल क्या बोल रहा है भई अब देखो second question हमसे क्या बोल रहा था कि A और B points के across हमें effective resistance निकालना था अब अभी क्या करो हमारा जो बड़ा circuit है वो दो halves में divided है ये रहा उसका first half ये रहा उसका second half अभी के लिए आप क्या करो first half को कर दो ignore second half पे focus करो क्या आपको second half बिल्कुल वही arrangement नहीं दिख रहा बिल्कुल वही combination नहीं दिख रहा जो अभी अभी हम solve करके आए है कैसे देखो ये वाला जो resistor है ये किसके साथ series में connected है ये वाले resistor के ये दोनों ही resistor कैसे connected है आपस में series में और जो हमारे पास ये वाला resistor है ये लंबा वाला इसके साथ parallelly connected है जो अभी अभी हमने सवाल किया है ये बिल्कुल उसी के जैसा है कि दो resistor कैसे है series में connected है आपस में और तीसरे वाले के साथ parallelly arranged है तो एक काम करते है सबसे पहले तो जो हमारे पास combination दिख रहा है series का उसको हम solve कर लेते है यानि कि वो resistor जिसका resistance कितना है 3 ohms और ये वाला resistor जिसका resistance कितना है 2 ohms दोनों कैसे हैं series में connected है तो series में अगर हमें R effective निकालना है तो हम क्या करते हैं 2 plus 3 कर देते हैं कितना आ जाएगा 5 ohms कितना आ गया 5 ohms आ गया आप क्या करेंगे वही step हमारी एक बार आपने क्या निकाल गया R effective निकाल गया किसी भी combination का उस combination को हटा करके आप क्या करोगे एक resultant resistor रख देना तो आपका diagram कैसा बनेगा कुछ इस तरीके का बन जाएगा ये रहा अपना लंबा वाला resistor ठीक है और इसके across अभी दो resistor और लगे हुए है एक combination अभी बचा हुए फर्स्ट हाफ बचा हुए अभी हमने इसको solve नहीं किया है इन दोनों को हमने solve कर लिया इस पूरे combination को इसकी जगा पे मैं क्या रख दूँगी एक resultant resistor रख दूँगी जिसका R effective कितना निकला है भाई पांच ohms निकला है और इस लंबा वाला resistor था इसका resistance कितना है वन ohms है ठीक तो हमने क्या notice कि भाई हमारे पास जो resultant resistor आया है वो हमारे इस लंबे वाले resistor के साथ parallelly arranged है ये चीज़ आपको समझ में आई अब देखो second half को अभी यहीं छोड़ दो अब आजाओ अपने first half पे बई जो हमारा first half है ना वो second half की copy तो है जो हमारा ये वाला resistor है और जो ये वाला resistor है ये आपस में कैसे connected है series में connected है बस मैंने क्या करा है इस वाले wire को नीचे कर दिया है लेकिन series में तो दोनों अभी भी connected है तो एक काम करते हैं ये वाला जो हमारे पास series combination आया है इसको भी हम कर लेते हैं क्या solve तो ये कितना हो जाएगा 3 plus 2 कितना हो जाएगा 5 कितना हो गया 5 तो हमारे पास जो second R effective है वो भी कितना है 5 ohms ही आया अब क्या करेंगे हम ये वाला जो हमारे पास series combination है इसको हटा करके मैं क्या कर दूँगी एक अकेला resultant resistor रख दूँगी जिसका effective resistance कितना निकला है भाई 5 ohms निकला है अब आपको यहाँ पे केबल 3 resistor दिख रहे होंगे जो कि आपस में कैसे connected है पैरलली connected है एक का है R effective 5 दूसरे का है 1 तीसरे का है R effective 5 चीज़े हो गई simplify अब आप इस parallel combination को तो बड़े आसानी से solve कर सकते हो कैसे करोगे 1 upon 5 प्लस 1 upon 1 प्लस 1 upon 5 यह कितना हो जाएगा common factor आगया 5 5 मैं से क्या multiply करें कि 5 ही आए तो आपके जवाब होना चाहिए 1 1 मैं से क्या multiply कर दें कि 5 आजाए तो आपके जवाब होना चाहिए 5 5 मैं से क्या multiply कर दें कि दुबारा आजाए 5 यानि कि 1 यह कितना हो जाएगा 7 upon 5 यहने कि हमारे पास R effective कितना आया है 1 upon R effective 7 upon 5 उर्टा कर दो इसका तो R effective की value कितनी आ जाएगी R effective की value आ जाएगी 5 by 7 और मेरे ख्याल से यह कुछ 0.71 ohms के करीब आएगा answer ठीक है I hope यह वाला सवाल आपको समझ में आया होगा हमने क्या किया है हमें जो जो दिखता गया उसको हम solve करते गए सबसे पहले हमको यह दोनों resistor दिखे थे हमने देखा कि यह दोनों तो आपस में कैसे connected हैं, series में connected है तो FATAC से हमने क्या किया इन दोनों के ही resistance को हमने series combination के according solve किया तो R effective कितना निकला? 5 ohms फिर क्या किया? इस combination को solve करने के बाद combination हटाया और एक resultant resistor मैंने उठा करके रख दिया इस तरीके से मैंने क्या notice किया? जैसे ही मैंने resultant resistor रखा कि यह वाला resultant resistor है यह लंबे वाले resistor के कैसा है? पैरलली अरेंजड है उसके सार फिर क्या किया? जो आपको second half दिख रहा है ठीक है, जो second half आपको दिख रहा है combination का वो combination में भी मैंने क्या किया जो series combination था उसको मैंने सबसे पहले solve किया तो resultant जो मैंने पास R effective वो कितना निकला? फिर से 5 ohms ही निकला इस combination को अटा करके मैंने एक और resultant resistor रग दिया जिसका R effective कितना था? 5 ohms था मैंने क्या notice कि हमारे तीनों जो resistor है ना अब वो कैसे होगा है? पैरलली arranged है तो parallel combination के according मैंने R effective निकाल लिया R effective कितना निकला? 5 by 7 is equal to 0.71 ohms I hope यह सवाल आपको समझ में आया होगा आप फटाग से आप क्या करो? इसका screenshot ले लो ठीक है? मैं हो जाती है उस screen के बाहर और on the count of 5 आप लेंगे इसका screenshot So 5, 4, 3, 2 and 1 I hope आप सभी ने इसका screenshot ले लिया होगा अब हम बात करते हैं हमारे next सवालगी एक और type का question आता है देखो, उसमें क्या होता है न? कि सभी registers मिलके A बना लेते हैं कैसे? For example, यह रहा एक register यह रहा दूसरा register ठीक है? फिर इसके बार में यह आया third register यह आया अपना fourth register और यह आया आया आपने पास fifth register यह वाला सवाल आपको हर किसी book में देखने को मिलेगा जो भी आप book refer करते हो उसमें वाला सवाल आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा ठीक है? Suppose हमने क्या किया है? सभी register का जो resistance है वो कितना ले लिया? 3-3 ohms ले लिया कैसे निकालोगे तो देखो सबसे पहले तो आपको जो उपर वाला combination है जो जो दिखता जा रहा है उसको solve करते जाओ उपर वाला जो combination है वो आपको समझ में आ रहा होगा कि यह वाला जो register है और यह जो register है यह दोनों आपस में कैसे connected है? सीरीज में connected है सीरीज में हम कैसे solve कर लेते हैं भाई? कितना आ जाएगा? r effective r effective is equal to r plus 3 प्लस 3 कितना हो जाएगा? 6 तो यह वाला जो हमारा combination था लो से मैं highlight करती हूँ यह वाला जो हमारा combination था इसका r effective कितना आया भाई? 6 आया combination solve हो गया है अब इस combination को हटा करके आप क्या रख दोगे? एक resultant resistor बना दोगे ठीक है? कैसे बनाओ कि resultant resistor अभी दिखा देती हूँ मैं यह जो नीचे हमारे resistor है वो तो as it is ही रहेंगे जो बीच वाला डंडा है वो भी as it is रहेगा इस पूरे combination की जगा पे मैं क्या रख दोंगी? एक resultant resistor रख दोंगी कुछ इस तरीके से इस resultant resistor का resistance कितना है भाई? 6 ohms है अब आप देख रहे होगे कि यह जो मेरा blue वाला resistor है और यह parallel combination में है किसके साथ parallel combination में है? इस red वाले के साथ है ना? blue वाला resistor, resultant resistor parallel combination में है किसके साथ? red वाले resistor के साथ इस combination को भी हम solve कर लिते हैं parallel में कैसे solve करते हैं? 1 upon 6 plus 1 upon 3 कितना हो जाएगा? 6 और 1 plus 2 यह कितना हो जाएगा? 3 by 6 तो R effective कितना है पर्लेल कॉम्बिनेशन का 6 by 3 is equal to 2 ohms यानि कि हमारे पास यह जो हमारे पास parallel combination आया था दो resistors का इसका R effective कितना निकला? 2 ohms निकला अब मैं क्या करूँगी? इस combination को भी हटा करके मैं एक resultant resistor रख दूँगी कैसे रख दूँगी? इसको मैं rub कर देती हूँ rub कर दिया मैंने इसको हमारे पास अभी भी कितने resistors बाकी है हमारे पास अभी भी दो resistors बाकी है ठीक है? यह रहा पहला वाला यह रहा दूसरा जो हमारे पास combination आया था उसको हटा करके मैं क्या करूँगी? एक और resultant resistor रख दिया मैंने जिसका resistance कितना आया था? 2 ohms आया था अब मैं क्या देख रही हूँ? कि मेरे पास जो resultant resistor आया वो series में connected है किस के साथ? यह वाले resistor के साथ और यह वाले resistor के साथ तो अब मैं क्या करूँगी? फिर से मैं combination निकालूँगी resistance का series combination बन रहा है तो series में हम कैसे करते हैं? 3 plus 2 3 plus 2 plus 3 यह कितना आजाएगा? 8 ohms यानि कि यह हमारा पूरा सवाल था इसका resultant या effective resistance कितना आएगा? 8 ohms आएगा जो जो दिखता जा रहा है उसको solve करते जाओ सबसे पहले यह दोनों आपके पास कैसे थे? यह दोनों series में थे? सबसे पहले इनको solve कर लिया कितना आया? 6 आया अब इस combination को हटा करके आप क्या करोगे? एक resultant resistor रख दोगे जब आप resultant resistor रखोगे तो आप क्या notice करोगे? कि भाई जो resultant resistor है न वो इस वाले resistor के साथ कैसा है? parallelly arranged है इस combination का भी आप क्या निकालोगे? इसके और इसके कैसे था? सीरीज में arranged था सीरीज कॉमिनेशन का फॉर्मूला लगा देना तो आर एफेक्टिव कितना आजाएगा? 8 ohms I hope ये चीज़ आपको समझ में आई होगी ये वाले सवाल भी जो है ना आप देखोगे हो सकता है पेपर में भी आए हों कभी किसी बोर्ट एक्जाम में वो भी हम कवर करेंगे एक पैटर्न है ये भी पैटर्न मैंने आपको बता दिया अब हम बढ़ते हैं हमारे next question पे next question क्या है भाई? Consider the circuit as given if R1 is equal to R2 is equal to R3 is equal to 3 ohms then find the equivalent resistance of the circuit यहाँ पे हमको total 5 resistors मिले हैं और R1, R2 R3, R4, R5 ठीक है? इन सभी का resistance कितना है भाई? 33 ohms रखा हुआ है पूछा गया है कि इस पूरे circuit का हमें equivalent या आप बोल सकते हैं हाँ equivalent resistance हमें calculate करना है कैसे करेंगे? तो भाई जो दिखता जा रहा है उसको solve करते जाओ कैसे solve करेंगे? सबसे पहले शुरुवात हम करेंगे यहाँ से भाई मुझे यहाँ पे R2 और R3 कैसा देख रहा है? series combination में देख रहा है तो फटक से मैंने क्या किया? R effective निकाल दिया R effective कैसे निकाला? 3 plus 3 is equal to 6 ohm ठीक है? तो R2 और R3 R effective निकाल दिया R effective कैसे निकाला? 3 plus 3 is equal to 6 ohm याने कि R2 और R3 का जो R effective हो वो कितना निकाला? 6 ohm अब मैं क्या करूँगी? इस combination को हटा करके मैं एक resultant resistor रख दूँगी इस combination को हटाया मैंने और मैंने क्या करा? एक resultant resistor रख दिया इस resultant resistor का resistance कितना है? भई, effective resistance तो आपका जवाब होना चाहिए 6 ohms अब मैंने क्या notice कि भई, ये जो हमारे पास R resultant आया था ना ये तो मेरे जो R4 है उसके साथ parallel combination में है R2 और R3 series में थे, R effective निकाल दिया R effective निकालने के बाद combination हटा करके मैंने एक resultant resistor रख दिया resultant resistor रखने के बाद मैंने observe कि ये जो मेरे पास resultant resistor है ये R4 के साथ कैसा है? parallelly arranged है तो मेरे पास एक parallel combination आगया उस parallel combination को भी मैं कर लेती हूँ solve, कैसे करूँगी? 1 upon R effective फिर से निकाल दूँगी ये कितना आएगा भाई? 1 upon 3 plus 1 upon 6 ये कितना हो जाएगा? 6 3 2s are 6 plus 3 1s are 3 ये कितना आजाएगा? 3 by 6 is equal to 1 by 2 तो मेरे पास R effective कितना आगया? R effective आगया 2 ohms ठीक है? कितना आगया मेरे पास R effective? 2 ohms आगया अब ये जो मेरे पास Parallel Combination था ना इसको भी मैं हटा दूँगी और इसकी जगह में क्या रख दूँगी? एक Series Combination रख दूँगी जो कि कितने effective resistance का था? 2 ohms effective resistance का था अब मैंने क्या notice कि भाई ये जो मैंने resultant resistor रखा है ना ये resistor 1 और 5 के साथ कैसा है? Series में connected है जो हमने resultant resistor रखा है वो R1 और R5 की कैसा है? उसके साथ Series में arranged है एक और Series Combination फिर से हमने solve कर दिया कैसे solve करेंगे? तो R effective is equals to 3 plus 2 plus 3 ये कितना आ जाएगा? 8 ohms कितना आ गया? 8 ohms आ गया Easy था हमने क्या किया? जैसी हमें देखा हमने सवाल कि R2 और R3 Series में connected है Series Combination आया है Solve कर दो कितना आएगा? Effective Resistance 6 आएगा इस Combination को हटा करके मैंने क्या किया? एक Resultant Resistor रख दिया जब मैंने वो Resultant Resistor रखा तो मैंने क्या नोटिस किया? कि भाई वो जो हमारे पास Resultant Resistor है वो हमारे R4 Resistor के साथ Parallel Combination में है एक Parallel Combination आया फटक से मैंने क्या करा? Parallel Combination को भी मैंने Solve कर दिया तो R Effective कितना आया? 1 by 2 अब इस Parallel Combination को हटा करके मैं क्या करूंगी? एक और Resultant Resistor रख दूंगी ये जो हमारे पास Resultant Resistor होगा न ये Series के साथ Series में Arrange होगा किस के साथ? Resistor 1 के साथ और Resistor 5 के साथ Series Combination आया फिर से? मैंने उसको भी Solve कर दिया Solve करने के बाद कितना आया भाई? Solve करने के बाद आया हमारा Effective Resistance 8 Ohms तो इस पूरे सरकेट का Resultant या Equivalent Resistance कितना आयेगा? जवाब होना चाहिए आपका 8 Ohms ठीक है? I hope ये वाला question भी आपको clear हुआ होगा अब आप क्या करेंगे? इसके solution का आप ले लेंगे फटाक से क्या एक screenshot ठीक है? इसका solution थोड़ा सा बड़ा है वो इसलिए क्योंकि हम इसमें जो resultant resistor है वो कई बार आ रहा है एक के combination को solve करते जा रहा है और solve करने के बाद में resultant resistor आता जा रहा है तो ये रहा इसका first combination जहांपे हमने क्या किया है? जो R2 और R3 है उसको solve करके एक resultant resistor निकाला है जिसकी value कितनी है? 6 Ohms से ठीक है? ये रहा फिर इसके बाद में दूसरी उसमें क्या करा? दूसरे step में दूसरी step में हमने ये जो आपको दिख रहा होगा देखो ये चीज़े बनाना जरूरी होता है अगर आपने resultant resistor बना करके circuit solve नहीं किया न तो marks कट जाते हैं ऐसा नहीं कि मैं आपको easy explanation के लिए मैं अपनी मर्जी से resultant resistor रख रही हूँ भई question solve करने का तरीका ही यही होता है इसलिए आपको EK करके ये सारे diagram भी बनाने पड़ेंगे examination में तब जाकर के examiner को समझ में आएगा कि भई आपने कौन से combination को पहले solve किया है और solve करने के बाद में आपने resistor कैसे रखा है कैसे आप बोल पा रहे हो कि सभी resistor आपस में series में है या parallel में है तो ये steps होनी चाहिए आपके examination में जब आएगा तो ये steps आपको follow करनी पड़ेगी तो क्या आया पहले वाले का 6 आया था 8 आज आएगा ये देखो ये आगया अपना 8 ठीक है R1 प्लस R5 प्लस R double dash कितना आगया अपना 8 ohms I hope ये वाला question भी आपको समझ में आगया होगा अब हम बात करते हैं हमारे आज के session के last question की और ये question थोड़ा सा lengthy है और ये थोड़ा सा high level का भी है find the equivalent resistance of the following circuit also find the current and potential at each resistor आपको क्या बोला गया है कि एक आपके पास combination देया जा रहा है इसमें total कितने resistor है 5 resistor है सभी अलग-अलग resistance के हैं इस पूरे combination में आपको क्या calculate करना है equivalent resistance calculate करना है प्लस आपको हर एक resistor के across current and potential भी measure करना है कैसे करोगे आप measure तो देखो सबसे पहले तो आपको एक parallel combination दिख रहा होगा जो जो दिखता जा रहा है वो उठा के solve करते जाओ R2, R3 और R4 यह आपको उसमें कैसे connected है parallelly connected है तो यह इस parallel combination को हम कर लेते हैं solve कैसे करेंगे भाई तो R effective is equals to 1 upon 1 plus 1 upon 2 plus 1 upon 3 कितना जाएगा? 3 2's are 5 1 5's are 5 ठीके? यह आएको 3 2's are 6 ठीके? 3 2's कितना हो जाएगा? 6 हो जाएगा तो 1 मैंसे क्या multiply करेंगी 6 आजाए? आपको जवाब होना चाहिए 6 2 मैंसे क्या multiply करेंगी 6 आजाए? आपको जवाब होना चाहिए 3 3 मैं से क्या multiply करेंगी 6 आजाए कि आपको जवाब होना चाहिए 2 तो ये कितना हो जाएगा 9, 10, 11, 11 upon 6 ये जो आपके पास R2, R3 और R4 का जो parallel combination है उसका R effective कितना निकलेगा? R effective निकलेगा आपके पास 1 upon R effective कितना निकलेगा? 1 upon R effective निकलेगा 11 upon 6 याने की R effective कितना आया? R effective आजाएगा आपके पास 6 upon 11 अब क्या करोगे आप? अब आप एक काम करना ये जो मारे पास combination आया है ना इस combination जो हमारी steps है वो ही चल रही है एक बार अगर आपने कोई combination solve कर लिया तो उस combination को हटा करके आप क्या करते हो? एक resultant resistor रख देते हो तो आप क्या करोगे? इस तरह से आप एक रख दोगे resultant resistor जिसका R effective अभी हमें कितना निकाला है? 6 upon 11 निकाला है अब आप क्या देख रहे हो कि R1, R5 और ये जो आपके पास resultant resistor आया है ये कैसे connected है आपस में? सीरीज में connected है सीरीज में connected है तो सीरीज में हम R effective कैसे निकालते है R effective निकालने के लिए हम क्या करते है add कर देते है 2 plus 6 upon 11 प्लस कितना हो जाएगा? 2 तो ये कितने बराबर हो जाएगा? 11, 2 मैंसा क्या multiply करें कि 11 आजाए? तो आपका जवाब होना चाहिए 1 मैंसा क्या multiply करें कि 11 आजाए? तो आपको जवाब होना चाहिए 11, 11 into 2 कितना हो जाएगा? 22 फिर 11 मैंसा क्या multiply करें 11 आजाए? आपको जवाब होना चाहिए 1 1 into 6 into 6 फिर 1 मैंसा क्या multiply करें कि 11 आजाए? तो आपको जवाब होना चाहिए 11, 11 into 2, कितना हो जाएगा 22, तो यह कितना हो जाएगा 44 plus 6, that is 50, 50 by 11, तो 50 by 11 क्या आया भई, 50 by 11 आया है, हमारे इस पूरे सरकेट का equivalent resistance, या आप बोल सकते हो, total resistance, कितना आया, 50 by 11, अब क्या calculate करना है हमें, calculate हमें यह करना है कि हर एक resistor के across current कितना काया, और potential difference कितना है, तो भई, series combination में हमें यह चीज़ तो पता होती है, कि current distribute नहीं होगा, लेकिन potential क्या हो जाएगा, distribute हो जाएगा, तो एक काम करते हैं, इस series combination का हम total current निकाल लेते हैं, और वही total current क्या होगा, R1 में भी जाएगा, जो हमारा resultant resistor है, उसमें भी जाएगा, और R5 में जाएगा, कैसे निकालेंगे, V is equals to I into R, कितने वोल्ट की बैटरी लगी है, 9 वोल्ट की लगी हुई है, resistance अभी अभी हमने कितना निकाला है, 50 upon 11 निकाला है, किसके बराबर हो जाएगा, टोटल current के बराबर हो जाएगा, जब आप इसको solve करोगे, तो approximately इसका जवाब कितना आएगा भाई, इसका जवाब आजाएगा, यह देखो, 11 चला जाएगा, उपर यह हो जाएगा, 99 divided by कितना, 50, तो यह approximately कितना हो जाता है, 2 ohms, हमने क्या किया, जो parallel combination था, उसको solve कर लिया, resultant resistor लगा दिया, उसका effective resistance कितना आया भाई, 6 upon 11, फिर हमने क्या notice किया, जो हमारे पा R effective कितना आया भाई, 50 upon 11 फिर क्या किया हमने, हमने current निकाला, current कैसे निकाला भाई, V is equals to I into R, V हमें पता है कितना है, 9 volt है, और current निकालना है हमे, R कितना अभी हमने calculate किया, 50 upon 11, तो current approximately कितना आजाएगा, 2 amperes, यानि कि जो 2 amperes current है यह R1 में भी जाएगा, जो हमारे पास resultant resistor है, उसमें भी जाएगा, और R5 में भी जाएगा, क्योंकि भाई हमें पता है कि series combination में current distribute नहीं होगा, ठीक है, अब अगर R1 और R5 में पहुचने वाला current आपको पता है, और इन दोनों के resistance भी आपको पता है, तो potential भी निकाल लेते हैं, तो R1 का potential कितना आजाएगा, V is equals to I into R current कितना पहुच रहा है, 2 ampere, और resistance कितना है, 2, तो कितना आजाएगा, 4 volt, similarly जो R5 है, उसका potential कितना निकाल जाएगा, 1 into R is equals to, current कितना पहुच रहा है, 2 ampere, resistance कितना है, 2, तो ये हो जाएगा, 4, तो R1 और R5 के पास current कितना पहुच था, 2 ampere, दोनों के potential कितने थे, 4, 4 volt, ये चीज़ आपको clear है, सवार ये है कि हमने resultant resistor में क्यों निकाला potential, वो इसलिए निकाला, क्योंकि हमारे पास resultant resistor है न, वो एक parallel combination से आया है resistors के, उस combination में तीन resistors और है, यानि कि parallel combination में हमने क्या पहुच था, कि भई, जो current होता है, वो क्या हो जाता है, distribute हो जाता है, लेकिन potential सेम रहता है, हमने R1 और R5 में potential कैसे निकाल दिया, क्योंकि उस तक पहुच रहा current हमें पता था, उस तक जो current पहुच रहा था, उसकी value हमें पता थी, कितनी पहुच रही थी, दो ampere पहुच रह जाल दिया, लेकिन यह जो हमारे पास resultant resistor है न, यह कैसा है, parallel combination में आया है, यानि कि हर एक resistor के पास क्या होगा, अलग-अलग current पहुचेगा, तो यानि कि अलग-अलग potential भी निकलेंगे, है ना, आप क्या, sorry, अलग-अलग current पहुचेगा, इसका मतलब क्या होगा, potential parallel combination में तो स calculate करते हैं कैसे calculate करेंगे भाई हमें यह पता है कि इस series combination में क्या होता है current distribute हो जाता है लेकिन जो potential है sorry current same रहता है और voltage जो होता है potential जो होता है वो distribute हो जाता है हो जाता है कैसा हो जाएगा भाई तो v1 plus v2 plus v3 is equals to v total potential कितना है 9 है is equals to थोड़ा सा potential यहां भी पहुँचेगा फिर यहां भी पहुचेगा फिर यहां भी पहुचेगा तो v1 plus v2 plus v3 कितना हो जाएगा 9 के बराबर इसका potential आपको पता है कितना निकाला हमने r1 का 4 निकाला v5 जो r5 है हमारे पास उसका potential आपको पता है कितना हुआ है? 5 आया है तो V2, V2 मतलब वो potential जो की parallel combination के पास पहुँच रहा है resultant resistor के पास पहुँच रहा है उसकी value हमें नहीं given है तो हम V2 निकाल लेंगे कैसे निकालेंगे? V2 is equal to 9, 4 आएगा 9 minus 8 is equal to 1 volt याने की जो मारे पास parallel combination है जो हमारे पास resultant resistor है उसके पास 1 volt potential पहुच रहा था parallel combination में current distribute होता है लेकिन potential क्या होता है? सेम जाता है क्याने की हमारे पास parallel combination था जिसमें की 3 resistors connected थे R2, R3, R4 तीनों के पास potential कितना जाएगा? 1 जाएगा अब आप current निकाल सकते हो कैसे निकाल सकते हो R2 की value आप कैसे calculate करोगे R2 का current R2 is equal to V2 is equal to I into R V2 कितना पहुच रहा है? V2 पहुच रहा है अपने पास 1 और resistance कितना था? R2 का resistance कितना था? 1 था, 2 था, 3 था अच्छा, आप देखो R2 का across आपको क्या calculate करना है? current calculate करना है I into R, V2 आपको पता है कितना है? 1 वोल्ट है तो ये 1 upon resistance कितना है? R, तो resistance कितना आजाएगा? current आजाएगा 1 ampere, similarly जो हमारे पास second resistor था sorry, जो हमारे पास third resistor था जिसका resistance कितना था? 2 था वो आप कैसे calculate करोगे? 1 upon 2 is equal to 0.5 जो हमारे पास third sorry, जो हमारे पास fourth resistor था जिसका resistance कितना था? 2 था कितना था? R4 का कितना था? R4 का हमारे पास था 3 ठीक है? R4 का कितना था? हमारे पास 3 था तब कैसे calculate करोगे? 3 by 2 is equal to 1.5 I hope इचीज आपको समझ में आई होगी हमने क्या किया? एक बड़ मैं summarize कर देती हूं सभी चीजों को तो आपको आसान पढ़ जाएगा हमारे पास सबसे पहले ये parallel combination था इस parallel combination को हमने solve किया हमने R effective निकाला कितना R effective निकाला भाई? कितना था हमारा? 11 upon 6 आया था अब combination को हटा करके मैंने क्या किया? एक resultant resistor रख दिया resultant resistor का R effective कितना था? उसका था R effective कितना? 6 upon 11 ठीक है? कितना था? 6 upon 11 ठीक है? फिर क्या किया मैंने? यहाँ पर अब मेरे पास एक series combination दिकने लगा इस series combination को भी मैंने solve कर दिया तो total resistance कितना आ गया? हमारे पूरे circuit का 50 upon 11 50 upon 11 क्या आ गया? पूरे circuit का resistance आ गया अब पूरे circuit का current मैं निकाल लूँगी कैसे निकाल लूँगी? V is equals to I into R से कितना आ जाएगा? Approximately 2 ampere यानि कि 2 ampere current पूरे circuit में flow हो रहा है R1 के पास भी उतना ही जाएगा R4 के पास भी इतना ही जाएगा R5 के पास भी उतना ही जाएगा क्यों जाएगा? क्योंकि series में हमें पता है कि resistance जो current है वो distribute नहीं होगा जितना पूरे circuit में बहरा है हर एक resistor के पास उतना ही जाएगा 2-2 ampere अब R1 और R5 तक पहुँचने वाला जो current है वो आपको पता है दो ampere इन दोनों resistor के resistance भी आपको पता है तो potential भी निकाल होगे V is equals to I into R कितना आ जाएगा? आजाएगा आपका answer 4,4 volt लेकिन अब हम जो हमारे पास resultant resistor है उसके across current कैसे निकाले क्योंकि हमें पता है कि current parallel combination में distribute होता है voltage वही रहेगा तो एक काम करते हैं voltage निकाल लेते हैं और current अपने आप निकालाएगा क्यों? क्योंकि सभी resistors के हमें resistance तो पता थे न कैसे निकाला हमने? तो V is equals to V1 plus V5 plus V' V' मतलब क्या? यह जो मेरे पास resultant resistor है इसके across कितना potential पहुँच रहा है वो तो total voltage कितना है? 9 V1 कितना हो जाएगा? 4 V5 कितना है? 4 और V' तो हमें निकाल नहीं है V' कितना है? 1V यानि कि हमारे पास जो resultant resistor है उस तक 1V potential पहुँच रहा है अब potential आपको पता है parallel combination में current distribute हो जाता है लेकिन potential नहीं होता R2, R3 और R4 तीनों के पास same potential जाएगा ठीक है? और उसे साब से आप current calculate कर लोगे V is equals to I into R का formula लगा देना I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी इस session के लिए इतना ही हम बात करेंगे अपने next session में कुछ और numericals के साथ Hello everyone आज के इस session में हमारा जो topic है electric power उसके उपर हम कुछ और बाते discuss करेंगे previous session में हमने बात करी थी electric power के बारे में समझा था कि electric power होती क्या है अब उस topics से related कुछ और 2-3 चीज़ें हैं जो मैं चाहती हूँ कि आप अच्छी तरीके से समझ जाए तो उन चीज़ों को उन topics को हम आज के इस session में cover करेंगे तो भाई आज के इस session का target हो गया है तो फिर देरी के इस बात की तो चलिए start करते हैं आज का ही हमारा session तो दिस इस विभूती खरें Welcome to Magnet Brains जहां पे आपको सभी chapters की video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost याने कि Magnet Brains में आपको दो chapters परेने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंच आ रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इस ही अच्छी बात से हम start करते हैं आज का यह हमारा session जहां पर हमें electric power के बारे में कुछ और चीजें पता करनी है समझनी है वह electric power होता क्या है मैं आपको previous session में बताया था electric power की एक classic authentic definition क्या होगी कि कोई एक electrical appliance जो भी energy consume करता है या जो भी और और अगर मैं इस energy को specify कर दूँ तो एक particular electrical appliance की power क्या बोलती है कि उस particular electrical appliance ने कितनी amount of electrical energy consume करी है या फिर कितनी heat energy liberate करी है पर unit time में ठीक है पर unit time में एक particular electronic device ने कितनी electrical energy consume करी या कितनी heat energy liberate करी वो क्या कहलाएगी उस particular electronic appliance की power Suppose मेरे पास क्या है एक tube light है ठीक है क्या है मेरे पास एक tube light है अब इस tube light की power Suppose किती है 50 watts है किती है 50 watts है अब मेरी tube light की ये 50 watt power मुझे क्या बताती है ये power मुझे ये बताती है कि मेरी जो tube light है न वो 50 joules energy consume करती है कितने time पर 1 second पर यानि कि मेरी tube light जिसकी power है 50 watt वो क्या बताती है 50 watt power की tube light है वो एक second में 50 joules energy consume करती है यानि कि 50 joules सिरफ एक second में अब tube light ऐसी चीज है जो कि हम सभी के घरों में होती है ठीक है और एक से जादा ही होती है तो अकेले एक tube light एक second में 50 joules energy consume कर रही है अब आप देखते जाना यह जो number है ना यह किस तरह से increase होने वाला है यह आप देखते जाना अब क्या हुआ फर्स सेकंड की हमने बात करी अब ओविस सी बात है आग के घर में चीज़ ट्यूब लाइट होती है है की नहीं अब देखो अगर tube light एक second में suppose 50 joules energy consume कर रही है energy consume कर रही है तो जरा एक मुझे बात बताओ एक minute में कितनी consume करेगी एक second में उसने consume करी कितनी 50 joules तो एक minute एक minute किसके बराबर होता है 60 second के बराबर होता है तो 60 into 50 कितना हो जाएगा 65 is a 30 तो 3000 joules energy मेरी tube light consume करेगी सरफ एक minute में अब अगर एक minute में consume कर रही है कितनी 3000 तो 60 minutes 60 minutes मतलब कि क्या एक घंटे में कितनी consume करेगी तो 3000 into 60 ये कितना हो जाएगा 63 is a 18 18 और ये 4 0 लगा दो तो 1, 2, 3, 4 याने कि मेरी tube light एक घंटे में 1,80,000 joules energy consume करती है ये number देख रहा है आप कहां से कहां जा रहा है मैंने start करा था मेरी tube light के power के साथ tube light की power कितनी थी 50 watt थी याने कि 1 second में 50 joules energy consume करती है याने कि 1 minute में कितनी consume करेगी 3000 joules एक घंटे में 60 minutes में कितनी consume करेगी 1,80,000 joules और जैसा कि मैंने आपको बताया कि on an average हमारे घर में जो tube light होती है वो 24 घंटों में कम से कम 10 घंटे तो on रहती है तो अगर एक घंटे में 1,80,000 joules energy consume कर रही है तो फिर 10 hours में कितनी करेगी तो आपका जवाब होना चाहिए और अगर मैं आपको बोलूं कि 1 दिन में 10 घंटे चल रही है तो पूरे महिने यानि कि 30 दिन में कितने घंटे चलेगी तो आपका जवाब होना चाहिए भाई 300 hours 1 दिन में 10 घंटे tube light जल रही है तो एक पूरे महिने में यानि कि 300 hours में कितनी energy consume कर लेगी can you imagine ये number इतना ज़ादा बढ़ जाएगा कि ये number पता है हमें कैसा दिखने वाला है ये number हमें दिखने वाला है टोल फ्री number जैसा एक tube light जिसकी power थी 50 watt एक सेकंड में 50 जूल energy consume कर रही थी तो पूरे महिने में हम मानके चलते हैं कि हमारी tube light अगर एक दिन में 10 घंटे चलती है तो 30 दिन में 300 hours चलेगी तो 300 hours में वो कितनी energy consume करेगी वो number हो जाएगा टोल फ्री number जैसा अब हमारे घरों में सिरफ एक ही tube light तो नहीं होती है एक से जादा भी हो सकती है बल्ब हो सकते हैं फैन्स हो सकते हैं ठीक है फ्रिज हो सकता है एसी हो सकता है वाशिंग मशीन जाने कितने तरह के electronic appliances होते हैं अब अगर सिरफ एक tube light की energy consumption एक टोल फ्री number की जितनी आ रही है महीने भर की तो पूरे महीने आपने जितनी भी electronic devices यूज करी है उनने जितना भी energy consumption किया है जरा आप उनके numbers को imagine करके देखो कि वो number कितना पहुंच जाएगा हमारे घरों में एक meter लगा होता है उस meter को हम क्या कहते हैं उसे हम कहते हैं electrical energy meter EEM electrical energy meter लगा होता है जहां पे हर महीने बिजली विभाग से एक आदमी आता है और वो क्या करता है इसको meter reading करके जाता है ये जो meter है ये बताता क्या है ये meter हमें बताता है हमें नहीं उस person को कि पूरे महीने में कितना energy consumption आपके घर के electronic appliances ने किया है याने कि पूरे महीने में कितनी बिजली की कितने energy की खपत हुई है आपके घर में अब अगर आप सिरफ joules के form में energy बताने लगे कि भई हमारी tube light थी और हमारे पूरे महीने में कम से कम 300 hours चली है और उसका जो energy consumption है वो एक toll free number के बराबर है तो जरा सोचो कि वो इनसान सुबे से लेके शाम तक नोट करता रह जाएगा कि आपके एक पंखे ने आपके एक tube light ने आपके एक bulb ने एक refrigerator ने कितनी energy consume करी है पूरे महीने सुबे से लेके शाम तक यही होने वाला है अब क्या करें कोई न कोई इसका रास्ता तो निकालना पड़ेगा तब कौन आता है भाई तब आता है commercial unit of energy commercial unit of energy आती है हमारे rescue के लिए यह जो toll free number जैसे energy consumption के values आ रही है उसको हटाने के लिए कौन आता है commercial unit of energy क्या होती है commercial unit of energy भाई 1 kilowatt hour 1 kilowatt नहीं hour यहाँ पे सिर्फ kilowatt hour ठीक है energy की commercial unit क्या होती है kilowatt hour याने की जो commercial level पे हम energy के consumption की जब हम बात करते हैं तो हम अभी तक तो हम energy का consumption उसको हम joules में बता रहे थे अब हम joules में नहीं बताएंगे अब हम किसमें बताएंगे kilowatt hour में बताएंगे k मतलब kilo w मतलब watt h मतलब आर यह kilowatt क्या है commercial unit of energy है हमारे घरों में महीने भर में जितनी भी energy consumption होता है उसे हम joules में नहीं बोलेंगे अगर joules में बोला तो millions में नंबर चला जाएगा हम उसे उस particular energy consumption को हम kilowatt hour में describe करते हैं सिर्फ हमारे घरों में ही नहीं बड़ी बड़ी factories में जहां पर heavy machinery होती है वहाँ पर अगर आप joules में लिखने बैड गए energy consumption तो एक साल हो जाएगा तब तक और energy consume कर लेंगी आपकी machines तो इसलिए कोई ना कोई एक छोटी unit होनी चाहिए जिसके help से जो massive consumption हो रहा है energy का उसको हम easily उसको represent कर सके तो इसके लिए कौण आठता है commercial unit of energy that is kilowatt hour अब जैसे हम बोलते हैं यह बिल्कुर ऐसी है जैसे कि हम बोलते हैं कि एक किलो मीटर में इसके बाद में एक केजी में कितने ग्राम्स होते हैं तो थाउजन ग्राम्स होते हैं यानि कि केजी ग्राम्स किलो मीटर मीटर यह दोनों unit क्या है distance की ही है similarly जो किलो वाट आर है यह भी किस की unit है energy की है जो joules हम पढ़ रहे थे अभी तक वो भी क्या है यूनिट है एनर्जी की तो किलो मीटर मीटर केजी ग्राम्स इन में एक रिलेशन है ना सेम रिलेशन किलो वोट आर और जूस में भी होना चाहिए कैसे निकालते हैं चलो उसको देखते हैं तो हम ही निकालना है कि जिस तरह से किलो मीटर, मीटर, ग्राम, केजी, ग्राम्स आपस में रिलेट करते हैं दोनों युनिट कैसी है, केजी और ग्राम्स दोनों युनिट कैसी है, मास की है, युनिटी कै, मीटर और किलो मीटर दोनों युनिट किस की है, डिस्चेंस की है kilowatt, r और joules भी कैसी है, energy की ही दोनों unit है तो दोनों की बीच में कोई ना कोई relation तो होना चाहिए यानि कि 1 kilowatt कितने joules के बराबर होती है हमें ये calculate करना है ठीक, कैसे calculate करते हैं सबसे पहले तो ये जो r है ना इसको मैं लिख देती हूँ seconds में ठीक है, तो ये किसके बराबर हो जाएगा 1 kilowatt, r r को 1r में ले रही हूँ तो 1r में कितने seconds होते हैं 1r में seconds होते हैं 3600, 3600 एक गंडे में कितने seconds होते हैं 3600 होते हैं अब ये जो kilo है ना, kilo को भी मैं कैसे लिख देती हूँ 1000 में लिख देती हूँ तो 1k watt और ये 3 ये होगा कितना, ये होगा अपना 3600 इसको मैं क्या लिख देती हूँ kilo को मैं 1000 में convert कर दूँगी तो ये हो जाएगा 1000 into 3600 ठीक है, seconds into ये क्या है अपना, अभी भी W upon sorry, W है अपना क्या किया मैंने, मैंने बोला कि commercial unit of energy किती होती है, 1kWh ठीक है, kilowatt hour होती है अब इस kilowatt hour को मैं relate कर रही हूँ किसके साथ Jules के साथ, जो की दूसरी unit है energy की, कैसे मैंने relate किया सबसे पहले ये जो hour है इसको मैंने लिख दिया seconds में एक गंटे में कितने seconds होते हैं, 3600 seconds पर ये जो kilo है, kilo को मैंने लिख दे कितना thousand तो अब ये कितना हो गया, thousand into hours को मैंने seconds में लिख दे कितना हो गया, 3600 seconds into watt ठीक, watt की ऐसा unit watt को आप कैसे लिखते हो watt को आप लिखते हो, watt आया कहां से है तो आपको पता होगा Jules पर सेकेंड से आया है power की हमें ऐसे unit क्या निकाली थी Jules पर सेकेंड ही तो निकाली थी वो तो respect देने के लिए हमने उसको क्या बोल दे Jules पर सेकेंड को watt नाम दे दिया तो अब इस watt की जगा पे मैं क्या लिख देती हूं Jules पर सेकेंड लिख देती हूं तो ये कितना हो जाएगा इन्टू 10 to the power 5 J, इसको मैं 3.6 into 10 to the power 5 J, sorry 6 J भी लिख सकती हूँ, तो यह किसके बराबर हो जाएगा, यह हो जाएगा 1 किलो वाट आर के बराबर, तो यह आ गया क्या, relation, 1 किलो वाट आर किसके बराबर होता है, तो आपका जवाब होना चाहिए, 3.6 into 10 to the power 6 J के बराबर होता ह है, कैसे निकाला, इस किलो वाट आर को मुझे रिलेट करना है, जूल की साथ, कैसे करूँगी मैं, आर्ट को सबसे पहले लिख दिया, मैंने किसमें सेकेंड में, के की जगा मैंने क्या लिख दिया, 1000 लिख दिया, तो यह कितना हो गया, 36 into 10 to the power 5 J, ठीके, और फिर इसके बा मैंने अंदर ले लिए, तो हुआ कितना, 3.6 into 10 to the power 6 J, यह क्या है, 1 किलो वाट कर रिलेशन है, जूल के साथ, यानि कि हमारा पास दो यूनिट है, एनर्जी की, एक है J, और दूसरी कौन सी है, कमर्शल यूनिट है, दोना की बीच में रिलेशन क्या होता है, यह होता है, औ तो 1 किलो वाट किसके बराबर हो जाएगी, 3.6 into 10 to the power 6 J, अब अगर आपको यह समझ में आ गया होगा, तो हम क्या करते हैं, इस पर बेश कुछ, नुमेरिकल सॉल कर लेते हैं, नुमेरिकल क्या है भई, अन एलेक्रिक फैन रन, from the 220 वोल्ट mains, the current flowing through it is 0.6 Ampere, at what rate is the electrical energy transformed by a fan, how much energy is transformed in 2 minutes, ठीक है, सबसे पहले तो हम से क्या पूछाईए, कि कितने rate पे electrical energy को transform किया है, fan ने, electrical energy का rate पूछ रहा है, rate मतलब क्या होता है, power की मैंने आपको definition क्या बताई थी, कि कितनी energy consume करी गई है, per unit time में, कोई भी आप electrical appliance लेलो, तो आप क्या करोगे, energy divided by क्या कर दोगे, time कर दोगे, हैना, किसी भी quantity के साथ, अगर आप उसके denominator में क्या कर दो, उसको divide किस से कर दो, time की साथ कर दो, तो वो क्या बन जाता है, उस quantity का rate बन जाता है, यानि कि power क्या है, power है energy का rate, तो सबसे पहले हम से पूछा गया है, बही, सबसे पहले हम से transform किया याने कि यहां पे fan के power की बात हो रही है power के लिए हमको दिया क्या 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 निकालने को बोला है power सबसे पहले निकालने को बोला है तो power निकालने के लिए क्या क्या चीज़ें को दी गई है हमको सबसे पहले तो voltage दिया गया है और current दिया गया है पावर की मैंने आपको बहुत सारे formula's बताये थे, एक तो ये वाला था, दूसरा कौन सा था, work done upon time था, तीसरा कौन सा था, v into i था, चोथा कौन सा था, i square into r था, दूसरा कौन सा था, v square upon r था, अब यहाँ पे जितने भी formula's दिये गए हैं, उसमें से मैं ये वाला formula use कर सकती हू क्योंकि मुझे voltage भी दिया गया है और current भी दिया गया है, तो यहाँ पे मैं क्या करूंगी, power का formula यहाँ पे मैं लगा दूंगी, p is equals to v into i, v कितना दिया गया है, 220 into current कितना दिया गया है, 0.6, तो यह कितना हो जाएगा, 132 watt, तो मेरा जो fan है, वो किस rate पे electrical energy को transform करेगा, वो क fan की power कितनी आ गई, 132 watt, इतना clear आप सबको, पहले जिस तो clear हो गई, दूसरी क्या पूची गई, how much energy is transformed in 2 minutes, 2 minute में कितनी energy transform हुई, भाई यह जो power आई यह fan की, यह मुझे क्या बता रहा है, अभी अभी हमने देखा था, कि जैसे मेरे पास क्या थी, एक tube light थी, जिसकी power किती यह 50 watt थी, यह 50 watt power मुझे क्या पताती है, कि मेरे tube light एक सेकेंड में 50 joule energy consume करती है, तो यहाँ पे जो हमने power निकाली है fan की, वो कितनी आई है, 132 watt की, 132 watt क्या बताता है, कि मेरे जो fan है, वो 1 second में कितनी energy consume करेगा भाई, 132 joules energy consume करेगा, एक सेकेंड में कितनी consume कर रहा है, 132, और पूछा कितना जा रहा है? दो मिनिट, दो मिनिट में, दो मिनिट को आप seconds में convert कर लो, कितना हो जाएगा? 2 into 60 याने की 120, एक second में 132 joules energy consume कर रहा था, तो 120 seconds में कितनी consume करेगा भई? तो 120 into 132 ये कितने के बराबर हो जाएगा 15840 joules फैन जो है वो 2 मिनेट या 120 सेकंड में 15840 joules energy consume करेगा आए आपको बात समझ में सवाल क्या था फैन दिया गया था और उसके across current कितना run हो रहा है ये बता दिया 0.6 ampere उसके across voltage कितना आ रहा है ये बता दिया कितना 220 volts पूछा क्या गया था सबसे पहले उसकी power पूछी गई थी फिर 2 मिनेट में वो कितनी energy consume करेगा ये पूछा गया था power निकालने के लिए हमको formula हमने कौन से यूज किया V into IQ क्योंकि हमको voltage भी given है current भी given है कितनी power आई 132 watt 132 watt power क्या बताती है कि हमारा जो fan है वो 1 second में 132 joules energy consume करता है तो 2 मिनेट में कितनी करेगा 120 seconds में कितनी करेगा 15840 joules I hope इचीज आपको समझ में आई होगे यह वाला question आपको हुआ होगा clear अब अगर आपको लेना है इसका screenshot तो आप जल्दी से ले लीजे on the count of 5 आप इसका screenshot लेंगे so your time starts now 5, 4, 3, 2, and 1 I hope आप सभी ने इसका screenshot ले लिया होगा अब हम बरते हैं अपने next question पे मैंना आपको पहले काता previous session में कि कभी भी आपको power की जो different formulas हमें पढ़े हैं वो derive करना कभी भी नहीं पूछा जाएगा हमेशा आपको इसी तरह के examples दिये रहते हैं और आपको क्या करना पड़ता है formula जो भी given values हैं उसके according formula आपको लगाना पड़ता है अगर current given है, voltage given है तो P is equals to V into I लगा दो अगर voltage given है, resistance given है तो V square upon R लगा दो अगर current given है, resistance given है तो I square into R लगा दो अब क्या है आपे next question अन electric refrigerator rated 500 watt operates 6 hours a day what is the cost of the energy to operate it for 30 days at Rs. 4.5 per kilowatt hour याने कि क्या है हमारे पास एक refrigerator है जिसकी power कितनी है भाई 500 watt है इस 500 watt का मतलब क्या होता है कि हमारा जो refrigerator है ना वो 500 joules सिरफ 1 second में ही क्या कर रहा है खर्च कर रहा है ठीक है 500 joules energy 1 second में ही convert कर रहा है और वो दिन में कितने घंटे चलता है वो दिन में 6 घंटे चलता है तो अगर मेरा वो refrigerator 30 दिनों के लिए चला एक दिन में कितना चलता है 6 घंटे तो 30 दिन में कितना चलेगा भाई 6 into 30 into 6 कर दो कितना हो जाएगा 6 0 is a 0 6 3 is a 18 याने कि 180 hours आपका refrigerator पूरे महीने चलता है अगर 1 kWh जो 1 kWh जो energy है उसके लिए कितना rate cost करती है government 4.5 तो जब आपका refrigerator 180 घंटे चलेगा जो भी energy consume करेगा तो उसके लिए कितना आपको pay करना पड़ेगा ये पूछा गया है आपसे कैसे solve करोगे भाई तो देखो सबसे पहले तो आपको जो energy है ना इसको convert करना पड़ेगा किसमें? kilowatt hour में क्योंकि 1 kilowatt hour की value आपको दी गई है एक kilowatt hour के लिए energy के लिए कितनी rate लिया जाता है 4.5 रुपीज लिया जाता है तो आप महीने भर में आपकी refrigerator ने kilowatt hour में कितनी energy consume करी है वो निकालो और multiply करदो के साथ 4.5 के साथ तो cost आ जाएगी कैसे करोगे? तो देखो इधर क्या करना है? 500 watt कितनी दनों के लिए चल रहा है? 6 गंटे के लिए चल रहा है और कितनी दनों के लिए 30 तो आप क्या करोगे? 500 into watt into क्या करदोगे? odds करदोगे multiply 6 into कितने दिन हो रहा है? total 30 days हो रहा है यह किसके बराबर हो जाएगा, 6, 3, 18, 18, into 5, कितना होता है, 90 होता है, तो यह हो जाएगा कितना 90, 1, 2, 3, ठीक है, अब यह जो 1, 2, 3 आए है, इसको आप क्या लिख सकते हो, किलो लिख सकते हो, तो यह कितना हो जाएगा, किलो वाट आर, मैंने क्या किया है, मैंने simply, जो energy है, refrigerator क कि जो वो consume कर रहा है, 30 days में, उसको केलो वाट आर में represent किया है, कैसे किया है, तो भाई, अगर एक दिन में, 6 घंटे चल रहा है, तो टोटल पूरे 30 दिन में, कितने घंटे चलेगा, तो 300, into क्या कर दो, 6 कर दो, याने कि 180, तो 500, into आपने क्या कर दिया, 180 कितना हो जाएगा, 90 हो जाएगा, और 7 में, इसका 0, और 2 इसके 0, तो जाएगा, 1, 2, 3, इस 1, 2, 3, को मैंने क्या लिख दिया, इसको मैंने लिख दिया, किलो, और वाट में तो मैं ले ही रही थी, और आर्ट में भी मैंने convert कर दिया है, तो जाएगा, 90 किलो वाट पा, आर, यानि आपका जो इतना पेव करना पड़ता है आपको 4.5 रुपीज तो 90 किलो वाट आर के लिए कितना पेव करना पड़ेगा तो 90 इंडू 4.5 अंसर आजाएगा आपका 405 अगर आपका रेफिजरेटर दिन में 6 घंटे चलता है 500 वाट का है याने कि पूरे महिने में वो कितने दिन चलेगा 180 चलेगा उस 180 आर्स को आप डिवाइड कर दोगे किस के साथ वाट के साथ 500 वाट के साथ तो किस में आ जाएगी वैल्यू 90,000 वाट आर्स में लेकिन हमें तो किलो में चाहिए है तो इन तीन जिरो को मैंने किलो में कनवर्ट कर दिया तो कितना हो जाएगा 90 किलो वाट आर ए आपको हो गया होगा क्लियर तो भाई आज के इस सेशन के लिए इतना ही इसी के साथ में हमारा जो टॉपिक है इलेक्ट्रिक पावर वो होता है कॉम्प्लीट एलेक्ट्रिक पावर क्या होता है यह मैंने आपको एक्स्प्रेइन कर दिया और किस तरग के इस टॉपिक से रेलेटेड वो भी हमें देख लिया तो कुल मिला करके यह टॉपिक हमने कर लिया है कवर आज के सेशन के लिए इतना ही और मुझे लगता है कि इस ट की टिकल टॉपिक हमारे चाप रहveer आपिर गये हुष हैै कंपिली अब बहर जाते ही निवेड़िकव कि की एकसाईस चुछ निग तो मिलेंगे अपने नेक्शलच से सभी के व्युक्च्ट प्लेज्टच अवेलिबल्स in और चर्श में यहां कि सब्सक्तिल learning with magnet brains thank you for watching